जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं लूसेंट सामान्य ज्ञान, जिसमें हमारा चल रहा है भारतीय संविधान। ये इसका MASTER VIDEO है। MASTER VIDEO का मतलब हुआ पूरा संविधान इसमें कंप्लीट है। एक्सरसाइज एक से लेकर एक्सरसाइज थर्टी नाइन तक जो भी लूसेंट में दिया गया है सबको मैंने इसमें कंप्लीट किया है। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा Telegram ग्रुप पे, वो मैंने शेयर आज कर दिया है, ठीक ना, तो वो डाउनलोड कर लीजिएगा। Telegram और Instagram दोनों जगह मेरे से जुड़ जाइएगा, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। साथ ही जिस तरह से आप लोग सपोर्ट बनाए हुए हैं, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए, क्योंकि आप ही के बलबूते पे चल रहा है ये चैनल, ठीक ना। तो आप लोगों की सपोर्ट की काफ़ी अधिक ज़रूरत है। ओके, तो शेयर वेयर करते रहिएगा ताकि हम भी मोटिवेट रहें और इसी तरह से इंपॉर्टेंट बुक आप लोगों के लिए लाते रहें। तो चलिए वीडियो को एंजॉय कीजिए और ध्यान से देखिएगा ताकि एग्जाम में कहीं कोई दिक्कत ना हो। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं लूसेंट सामान्य ज्ञान। मैंने एक कम्युनिटी पे पोस्ट डाला हुआ था कि कौन सा सब्जेक्ट आपको पढ़ना है, तो सबसे अधिक संविधान पे था। साथ ही बायोलॉजी जो आपका है ना वो भी कंप्लीट होने के कगार पे है, तो उसको भी हम नहीं छोड़ेंगे, साइंस का भी आता रहेगा और संविधान भी चलेगा और एसपीडी भी चलेगा, ठीक है ना। पर संविधान पे थोड़ा हम अधिक जोर देंगे, जैसा कि कम्युनिटी में परसेंटेज था उस हिसाब से हम भी जोर लगाएंगे। ओके, तो अभी हम पढ़ेंगे भारतीय संविधान, पूरा कंप्लीट किया जाएगा, सात से आठ दिन में कंप्लीट हो जाएगा अगर मैं रेगुलर इस पर काम किया और आप लोगों का सपोर्ट मिला तो। ओके, तो आप लोगों का काम है अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए, अच्छा लगे तो लाइक वाइक कर दिया कीजिए। और मेरे से बात करने के लिए Instagram पे फॉलो कर लीजिए, ठीक है ना, मैं वहाँ पे रिप्लाई दे पाऊँगा अच्छे से। और वीडियो का लिंक, कोई भी वीडियो का चाहिए लिंक, तो उसके लिए मैं Telegram पे शेयर कर दूंगा, आप किसी वीडियो में कमेंट करना तो मैं वहाँ पे शेयर कर दूंगा, क्योंकि मैंने बहुत सारे बुक कंप्लीट कर दिए हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी दिया गया है, तो एक बार जरूर देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट बुक सब मैंने कवर किया है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा जो एक्सरसाइज है उसमें दिया गया है भारतीय संविधान के विकास का संक्षिप्त इतिहास। वीडियो कम से कम तीस से पैंतीस मिनट का वीडियो होगा, उसमें जितना लेसन कंप्लीट हो जाए। तो भारतीय संविधान के विकास और संक्षिप्त इतिहास, मतलब संविधान का विकास कैसे क्या हुआ। सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी की प्लासी की लड़ाई और सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी के बक्सर के युद्ध को अंग्रेज द्वारा जीत लिए जाने के बाद बंगाल पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन का शिकंजा कसा। मतलब ओवरऑल ये हुआ कि सत्रह सौ सत्तावन और सत्रह सौ चौंसठ में जो चाहे बक्सर हो प्लासी का जो युद्ध हुआ, उसमें अंग्रेज़ों ने भारत पर एक तरह से या बंगाल पर शिकंजा कस लिया। इसी शासन को अपने अनुकूल बनाए रखने के लिए अंग्रेजों ने समय समय पर एक्ट पारित किया। एक्ट होता है ना कि जैसे कि आपका मान लो एनटीपीसी का एग्जाम नज़दीक है तो आप रूटीन बनाते हो ना, ऐसे काम करना है, क्या करना है, तो अंग्रेज ने भी यही सब काम किया, उसको उसने एक्ट कहा।
एक्ट होता है जिस पर प्रेसिडेंट या गवर्नर का सिग्नेचर हो, उसको हम कहते हैं एक्ट। अगर वो सिग्नेचर नहीं हुआ तो उसको हम कहते हैं बिल। प्रश्न आ जाएगा बिल और एक्ट में क्या अंतर है, तो याद रखिएगा। जो संवि-, जो भारतीय संविधान के विकास की सीढ़ियां बनी, यही जो एक्ट सब हुआ, इसी से क्या हुआ, हमारे भारतीय संविधान का विकास हुआ, ऐसा माना जाता है। 1773 ईस्वी का रेगुलेटिंग एक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एट फर्स्ट तो ये पहला एक्ट था और साथ ही इसमें बहुत कुछ हुआ। तो सबसे पहला एक्ट कौन सा हुआ, 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। इस अधिनियम का अत्यधिक महत्व है, संवैधानिक महत्व है, जैसे कि भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों को नियमित और नियंत्रित करने की दिशा में ब्रिटिश सरकार द्वारा उठाया गया यह पहला कदम था। अर्थात कंपनी के शासन पर संसदीय नियंत्रण स्थापित किया गया। कंपनी के शासन पर संसदीय नियंत्रण स्थापित किया गया। इसके द्वारा पहली बार कंपनी के प्रशासनिक और राजनीतिक कार्यों को मान्यता मिली। ये जो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 था, इसके द्वारा पहली बार कंपनी के प्रशासनिक और राजनीतिक कार्यों को मान्यता मिल गया। इसके द्वारा केंद्रीय प्रशासन की भी नींव रखी गई। 1773 के द्वारा केंद्रीय प्रशासन की नींव रखी गई। इसके अंतर्गत और क्या सब हुआ, देखो जो इंपॉर्टेंट होगा मैं उसको बार बार रिपीट कर दूंगा, ओके, याद हो जाएगा आपको। इस अधिनियम द्वारा बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल पद नाम दिया गया तथा मुंबई एवं मद्रास के गवर्नर को इसके अधीन किया गया। इस एक्ट के तहत बनने वाला प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? Warren Hastings. याद रखिएगा, वारेन हेस्टिंग जो था वो पहला गवर्नर जनरल था। किस प्रांत का था? तो बंगाल का था, बंगाल का, ओके। बंगाल के अंतर्गत ही मुंबई प्रेसिडेंसी जो था उसको वो शामिल कर लिया गया था। इस एक्ट के अंतर्गत कलकत्ता प्रेसिडेंसी में एक ऐसी सरकार स्थापित की गई जिसमें गवर्नर जनरल और उसकी परिषद के 4 सदस्य थे जो अपनी सत्ता का उपयोग संयुक्त रूप से करता था। इस अधिनियम के अंतर्गत कलकत्ता में 1774 ईस्वी में एक उच्चतम न्यायालय की स्थापना किया गया। काफी इंपॉर्टेंट है। एक तो यहाँ पे ये कि पहला गवर्नर जनरल कौन था, तो वारेन हेस्टिंग, वारेन हेस्टिंग। और 1774 ईस्वी में जो उच्चतम न्यायालय का स्थापना किया गया ये किसका एक्ट का था, तो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 का ही प्रावधान के अंतर्गत ये किया गया, जिसके मुख्य न्यायाधीश और 3 अन्य न्यायाधीश थे, जिसमें प्रथम जो मुख्य न्यायाधीश होता है उनका नाम याद रखिएगा सर एजिला इम्पे थे, सर एजिला इम्पे। अन्य 3 न्यायाधीश भी पढ़ लो, चेम्बर्स, लेमेस्टर और हाइट।
इसके अंतर्गत मतलब 1773 के अंतर्गत कंपनियों के कर्मचारियों को निजी व्यापार करने और भारतीय लोगों से उपहार व रिश्वत लेने पर प्रतिबंध लगा दिया गया। क्योंकि उस टाइम जो अंग्रेज में जो गवर्नर बन के आता था ना, वो काफ़ी धन लूट के जाता था। तो ये सब रिश्वत या सब कुछ जो हो ना, एक संसदीय प्रणाली के अंतर्गत कर दिया गया, मतलब घूस लेने की व्यवस्था को खत्म कर दिया गया। रिश्वत एक तरह से ये उपहार जो होता है ना, अगर आप रिश्तेदारी में करते तो ठीक होता है, नहीं तो ऑफिशियली ये एक प्रकार का घूस ही हुआ। ओके, इस अधिनियम के द्वारा ब्रिटिश सरकार को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के माध्यम से कंपनी पर नियंत्रण सशक्त हो गया। इसे भारत में इसके राजस्व, नागरिक और सैन्य मामलों की जानकारी ब्रिटिश सरकार को देना आवश्यक कर दिया गया। मतलब कोई भी होगा, चाहे सैन्य जानकारी हो, राजनीतिक या कोई भी बिल पास करेगा, कुछ भी करेगा, इसकी जानकारी वो ब्रिटेन को देगा। दूसरा एक्ट आया एक्ट ऑफ सेटलमेंट। 1773 में जो एक्ट आया था ना, उसमें कुछ कमियां रह गई थी, उसको सेटलमेंट करने के लिए दूसरा एक्ट आया 1781 ईस्वी में। रेगुलेटिंग एक्ट की कमियों को दूर करने के लिए इस एक्ट का प्रावधान किया गया। इस एक्ट के अनुसार कलकत्ता की सरकार को बंगाल, बिहार और उड़ीसा के लिए भी विधि मतलब नियम बनाने का अधिकार प्रदान हो गया। मतलब इससे पहले जो था वो ओनली कलकत्ता का सरकार जो था बंगाल का बनाता था। अब बंगाल, बिहार, उड़ीसा और ये जो मुंबई था ना, वो पहले ही आ गया था इसके अधीन, तो इस सब का भी नियम वो खुद बनाता। सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में आता है पिट्स इंडिया एक्ट। ये पहला पिट्स इंडिया एक्ट था, याद रखिएगा, सत्रह सौ चौरासी में आया। इस एक्ट के द्वारा दोहरे प्रशासन प्रारंभ हुआ, दोहरा प्रशासन। पहला बोर्ड ऑफ डायरेक्टर व्यापारिक मामलों के लिए और दूसरा बोर्ड ऑफ कंट्रोलर राजनीतिक मामलों के लिए। देखो दोहरा प्रशासन मतलब एक क्या हो गया, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोलर। तो बोर्ड ऑफ कंट्रोलर क्या करता था, राजनीतिक मामला को देखता था, और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर क्या करता था, व्यापारिक मामले को देखता था। सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी का चार्टर अधिनियम, सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी का चार्टर अधिनियम, इसके द्वारा नियंत्रण बोर्ड के सदस्यों तथा कर्मचारियों के वेतन आदि को भारतीय राजस्व से देने की व्यवस्था की गई। मतलब इस सबको जो वेतन मिलेगा वो कहाँ से मिलेगा, तो भारत का जो राजस्व कोटा था, संचित भंडार जो था, उससे वो देना शुरू हो गया। अठारह सौ तेरह ईस्वी का चार्टर अधिनियम, इस अधिनियम की मुख्य विशेषता पहला क्या था, कंपनी के अधिकार पत्र को 20 वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया। कंपनी के अधिकार पत्र को 20 वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया। प्रश्न ऐसे आ जाएगा कि कंपनी के अधिकार को 20 वर्ष के लिए किस अधिनियम के तहत बढ़ा दिया गया था, तो 1813 का चार्टर एक्ट अधिनियम था। याद रखिएगा चार्टर एक्ट अधिनियम जो था ना, वो प्रत्येक 20 वर्ष के बाद आता था। तो पहला आया था तिहत्तर में, सत्रह सौ सत्रह सौ तिहत्तर, फिर बीस साल का तिरानवे, फिर अठारह सौ तेरह, फिर अब आएगा अठारह सौ तैंतीस, फिर अठारह सौ तिरपन और फिर अठारह सौ अंठावन के बाद तो वो वायसराय बन गया, फिर दूसरा ही होना शुरू हो गया। तो यह प्रत्येक बीस साल के बाद आता था, तो आसानी से आप एग्जाम में टिक कर पाओगे। तो अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट अधिनियम में क्या हुआ था, कंपनी के अधिकार पत्र को बीस वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया था। कंपनी के भारत के साथ व्यापार करने के एकाधिकार को छीन लिया गया था। कंपनी के भारत के साथ व्यापार करने के एकाधिकार को छीन लिया गया था, किंतु उसे चीन के साथ व्यापार एवं पूर्वी देशों के साथ चाय का व्यापार करने के संबंध में बीस वर्षों के लिए एकाधिकार प्राप्त था। मतलब चीन के साथ व्यापार कर सकता था, साथ ही पूर्वी देशों के साथ, मतलब ईस्ट में जो कंट्री है, म्यांमार हुआ, बांग्लादेश हुआ, तो इस सब के साथ जो व्यापार करेगा या और भी कोई कंट्री आगे में ताइवान सब है, तो चाय का व्यापार वो कर सकता था। कुछ सीमाओं के अधीन सभी ब्रिटिश नागरिकों के लिए भारत के साथ व्यापार खोल दिया गया। अठारह सौ तेरह से पहले ईसाई पादरियों को भारत में आने की आज्ञा नहीं थी, मतलब धर्म प्रचार का छूट मिल गया उसको, ओके। परंतु अठारह सौ तेरह ईस्वी के अधिनियम के द्वारा ईसाई पादरियों को आज्ञा प्राप्त करके भारत आने की सुविधा मिल गई थी। ये पादरी हो चाहे वो मोंक हो, जो भी हो, वो क्या करता है, धर्म का प्रचार करता है। तो अठारह सौ तेरह ईस्वी में ईसाई पादरियों को, ईसाई मिशनरियों को धर्म प्रचार की छूट मिल गई भारत में, तभी वो आ सकते थे। फिर बीस साल के बाद अठारह सौ तैंतीस का आता है चार्टर अधिनियम। इस अधिनियम की मुख्य विशेषता थी कि इसके द्वारा कंपनी के व्यापारिक अधिकार को पूर्णतः समाप्त कर दिया गया। मतलब जो चीन के साथ और चाय का व्यापार वो ईस्टर्न कंट्री के साथ कर सकता था, उस सब पे वो पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया गया। प्रश्न आ जाएगा कि कंपनी के व्यापारिक अधिकार को पूर्णतः कब खत्म कर दिया गया, तो अठारह सौ तैंतीस का चार्टर एक्ट अधिनियम के अंतर्गत। अब कंपनी का कार्य ब्रिटिश सरकार की ओर से मात्र भारत का शासन करना रह गया था। बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। काफी इंपॉर्टेंट है। बंगाल का गवर्नर जनरल अब भारत का गवर्नर जनरल हो गया किस चार्टर एक्ट के अंतर्गत? अठारह सौ तैंतीस का चार्टर एक्ट। बंबई तथा मद्रास के परिषदों की विधि निर्माण शक्तियों को वापस ले लिया गया। विधिक परामर्श हेतु गवर्नर जनरल के परिषद एवं विधि सदस्य के रूप में चौथे सदस्य को शामिल कर लिया गया। मतलब विधिक परामर्श, संवैधानिक जो परामर्श होता है, तो गवर्नर जनरल की परिषद में विधि सदस्य जोड़ दिया गया। काफी इंपॉर्टेंट है, मतलब संवैधानिक जो गतिविधि होगा उसके लिए विधि सदस्य भी जोड़ दिया गया अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट में। भारत में दास प्रथा की विधि को विधि विरुद्ध घोषित कर दिया गया। काफी इंपॉर्टेंट है। इससे पहले दास प्रथा जो भारत में था उसको अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट में खत्म कर दिया गया, मीन्स इसको कहा दिया गया कि ये गलत है। अठारह सौ तैंतालीस में इसका अनुमूलन कर दिया गया, हटा ही दिया गया।
अधिनियम की धारा सतासी के तहत कंपनी के अधीन पद धारण करने के लिए किसी व्यक्ति को धर्म, जन्मजात, मूल वंश या रंग के आधार पर अयोग्य न ठहराए जाने की उपबंध किया गया। मतलब इस सब के आधार पर भेदभाव, डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा। गवर्नर जनरल की परिषद को राजस्व के संबंध में पूर्ण अधिकार प्राप्त करते हुए गवर्नर जनरल को संपूर्ण देश के लिए एक ही बजट तैयार करने का अधिकार प्रदान किया गया। मतलब पूरे देश के लिए अब वो एक बजट तैयार करेगा। 1833 का ये सब एक्ट है, ठीक ना। भारतीय कानून का वर्गीकरण किया गया तथा इस कार्य के लिए विधि आयोग की नियुक्ति की व्यवस्था की गई। 1834 में लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में प्रथम विधि आयोग का गठन किया गया। 1834 में लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में प्रथम विधि आयोग का गठन किया गया। काफी इंपॉर्टेंट है, लॉर्ड मैकाले आगे पढ़ोगे। हालांकि 1835 में मैकाले प्रस्ताव आया था जिसमें इंग्लिश शिक्षा के लिए एक लाख रुपया दिया गया था। राजा राम मोहन राय काफी मीन्स वो अनुरोध किए थे। अठारह सौ तिरपन, फिर 1833 के 20 साल के बाद अठारह सौ तिरपन का चार्टर अधिनियम आता है। इस अधिनियम की मुख्य विशेषताएं थी कि पहला था, इस अधिनियम में या इस अधिनियम के द्वारा सेवाओं में नमाजदगी का सिद्धांत समाप्त कर कंपनी की महत्वपूर्ण पदों को प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर भरने की व्यवस्था कर दी गई। ये लॉर्ड डलहौजी का टाइम है जिस टाइम भारत में ट्रेन आया था। प्रश्न ये पूछ भी सकता है कि पहले क्या था कि नामजदगी था, मतलब अगर पिता जो है पोस्ट पे है ना, उसका बेटा भी उसी पोस्ट पे जाएगा। लेकिन बाद में क्या कर दिया गया कि कंपटीशन आयोग मीन्स जो उसमें प्रतियोगी परीक्षा होता है वो उसमें लागू कर दिया गया। तो ये किसने किया? तो लॉर्ड डलहौजी ने किया था अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट अधिनियम के अंतर्गत। इसके लिए अठारह सौ चौवन ईस्वी में मैकाले समिति की नियुक्ति की गई। इस अधिनियम के द्वारा गवर्नर जनरल के परिषद के विधायी एवं प्रशासनिक कार्यों को अलग कर दिया गया। यहाँ पे विधायी कार्य और प्रशासनिक कार्य दोनों को अलग कर दिया गया। इसके तहत परिषद में छह नए परिषद जोड़े गए जिन्हें विधान पार्षद कहा गया। कितने जोड़े गए? छह नए पार्षद जोड़े गए जिसे विधान पार्षद कहा गया। अब यहां से काफी इंपॉर्टेंट, देखो वो भी इंपॉर्टेंट है, पर यहां से ट्रैक थोड़ा चेंज होता है। अठारह सौ अंठावन, अठारह सौ अंठावन यह भारत शासन अधिनियम, भारत शासन अधिनियम। इस अधिनियम की विशेषता क्या है? तो भारत का शासन कंपनी से लेकर ब्रिटिश क्राउन के हाथों में सौंप दिया गया। <clears throat> इससे पहले अठारह सौ अंठावन से पहले जो शासन चल रहा था वो कंपनी के अधीन चल रहा था, लेकिन अठारह सौ अंठावन से क्या हो गया कि ब्रिटिश क्राउन जो थी, ब्रिटिश की महारानी जो थी, वो शासन संभालने लगी। भारत में मंत्री पद की व्यवस्था की गई। पंद्रह सदस्यों की भारत परिषद का सृजन किया गया, जिसमें आठ सदस्य ब्रिटिश सरकार द्वारा और सात सदस्य कंपनी के निदेशक मंडल के द्वारा लिया गया था। भारतीय मामलों पर ब्रिटिश संसद का सीधा नियंत्रण स्थापित किया गया। मुगल सम्राट के पद को समाप्त कर दिया गया।
इस अधिनियम के द्वारा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोल को समाप्त कर दिया। काफी इंपॉर्टेंट है। अठारह सौ अंठावन के अंतर्गत बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोल जो ऊपर पढ़े थे, डायरेक्टर था कंपनी के लिए और कंट्रोल था प्रशासन के लिए, उसको समाप्त कर दिया गया। भारत में शासन संचालन के लिए ब्रिटिश मंत्रिमंडल में एक सदस्य के रूप में भारत के राज्य सचिव, secretary of state for India की नियुक्ति की गई। वह अपने कार्यों के लिए ब्रिटिश संसद के प्रति उत्तरदायी होता था। भारत के प्रशासन पर इसका संपूर्ण नियंत्रण था। उसी का वाक्य अंतिम वाक्य होता था, मतलब वह जो नियम बनाएगा वही होगा, चाहे वह नीति के विषय में हो या उसके बारे में नहीं हो। आगे दिया गया कि भारत, देखो यहाँ पे गवर्नर जनरल वाइसराय इसका नाम नहीं दिया गया है क्योंकि वो सब इतिहास का ये हो जाता है, संविधान का वो नहीं होता। हालांकि जहाँ पे जो इंपॉर्टेंट होगा मैं बता दूंगा। ओके, भारत के गवर्नर जनरल का नाम बदलकर वाइसराय कर दिया गया। प्रथम वाइसराय कौन था? दिया गया लॉर्ड केनिंग था। लॉर्ड केनिंग, इन्होंने पहला जो महारानी का पत्र पढ़ा था इलाहाबाद में पढ़ा था, तो ये सब याद रख लेना, ये सब हिस्ट्री का पोर्शन हुआ। इस समय गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड केनिंग थे। तो ये अंतिम गवर्नर जनरल हो गया और प्रथम वाइसराय हो गया। प्रश्न ये आता है कि महारानी का पत्र जो है वो पहली बार कहाँ पढ़ा गया था? तो इलाहाबाद में पढ़ा गया था। किसके द्वारा? लॉर्ड केनिंग के द्वारा। आगे अठारह सौ इकसठ ईस्वी का भारत परिषद अधिनियम, अठारह सौ इकसठ ईस्वी का भारत परिषद अधिनियम। इस अधिनियम की विशेषताएं क्या सब थी? तो गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी परिषद का विस्तार किया गया, विभागीय प्रणाली का प्रारंभ हुआ, लॉर्ड कैनिंग के द्वारा यह प्रारंभ हुआ। गवर्नर जनरल को पहली बार अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई। ऐसे अध्यादेश की अवधि मात्र छह महीने की थी। गवर्नर जनरल को बंगाल, उत्तर पश्चिमी सीमा सीमांत और पंजाब में विधान परिषद स्थापित करने की शक्ति प्रदान की गई। पांचवा है, इसके द्वारा कानून बनाने की प्रक्रिया में भारतीय परिनिधियों को शामिल करने की शुरुआत हुई। वाइसराय कुछ भारतीयों को विस्तारित परिषद में गैर सरकारी सदस्यों के रूप में नामित कर सकता था। नोट में दिया गया है अठारह सौ बासठ ईस्वी में लॉर्ड केनिंग ने तीन भारतीय कौन कौन सा, बनारस के राजा, पटियाला के महाराजा और सर दिनकर राव को विधान परिषद में मनोनीत किया। मतलब जहां भी हल्ला गुल्ला होता था ना मेनली, तो उस टाइम से एक लोगों को जोड़ देता था ताकि वहां का हल्ला गुल्ला शांत हो जाए। अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी का अधिनियम, इस अधिनियम द्वारा यह उपबंध किया गया कि ईस्ट इंडिया कंपनी को किसी भी समय भंग किया जा सकता है। एक जनवरी अठारह सौ चौरासी को ईस्ट इंडिया कंपनी को औपचारिक रूप से भंग कर दिया गया। एक जनवरी अठारह सौ चौरासी को ईस्ट इंडिया कंपनी को औपचारिक रूप से भंग कर दिया गया। शाही उपाधि अधिनियम अठारह सौ छिहत्तर, इस अधिनियम द्वारा गवर्नर जनरल की केंद्रीय कार्यकारिणी में छठे सदस्य की नियुक्ति कर उसे लोक निर्माण विभाग का कार्य सौंपा गया। 28 अप्रैल 1876 ईस्वी को एक घोषणा पत्र महारानी विक्टोरिया को भारत की सामग्री घोषित किया गया। फिर से रिपीट कर लो, 28 अप्रैल 1876 ईस्वी को एक घोषणा के द्वारा महारानी विक्टोरिया को भारत की सम्राज्ञी नहीं, मीन्स भारत का भी वो महारानी बन गई घोषित कर दिया गया। वर्तमान में जो कॉमनवेल्थ गेम है ना, कॉमनवेल्थ, उस देश की महारानी से भी, हालांकि इंडिया को नहीं कहा जाता ऐसा, ऑस्ट्रेलिया से पूछोगे ना कि उसका महारानी कौन है, तो जो ब्रिटेन की महारानी होगी वही उसकी महारानी होगी। ओके, अठारह सौ बिरानवे में, क्योंकि हम लोग आज़ाद हुए हैं, वो आज़ाद नहीं, उसको छोड़ दिया गया। अठारह सौ बिरानवे में भारत परिषद अधिनियम, इस अधिनियम की मुख्य विशेषता क्या सब है? पहला, अप्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली की शुरुआत हुई, अप्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली की शुरुआत हुई। इसके द्वारा राजस्व एवं व्यय अथवा बजट पर बहस करने की कार्यकारिणी से प्रश्न पूछने की शक्ति प्रदान कर दी गई। कब? अठारह सौ बिरानवे में। फिर आता है 1909, काफी इंपॉर्टेंट है, 1909, 1919, 1935, ये सब काफी इंपॉर्टेंट है। डेट आपको तो टिप्स पे याद होना चाहिए। 1909 का भारत परिषद अधिनियम, इसको कहा जाता है मार्ले मिंटो सुधार। मार्ले मिंटो सुधार पहली बार मुस्लिम समुदाय के लिए पृथक प्रतिनिधित्व का उपबंध किया गया। किसमें? तो 1909 का भारत परिषद अधिनियम के अंतर्गत। इसके अंतर्गत मुस्लिम सदस्यों का चुनाव मुस्लिम मतदाता ही कर सकते थे। भारत सरकार अधिनियम के तहत पहली बार विधायिका में कुछ निर्वाचित प्रतिनिधित्व की मंजूरी दी गई। इस प्रकार इस अधिनियम में सांप्रदायिकता को वैधानिकता प्रदान की गई और लॉर्ड मिंटो को सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक के रूप में जाना गया। सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक किसे कहा गया? लॉर्ड मिंटो को। दूसरा इसमें था कि भारतीयों को भारत सचिव एवं गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी परिषद में नियुक्ति की गई। केंद्रीय एवं प्रांतीय विधान परिषदों में पहली बार बजट पर वाद विवाद करने, सार्वजनिक हित के विषय पर प्रस्ताव पेश करने, पूरक प्रश्न पूछने और मत देने का अधिकार मिला। प्रांतीय विधान परिषद की संख्या में वृद्धि की गई। सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा वायसराय की कार्यपालिका परिषद के प्रथम भारतीय सदस्य बने, उन्हें विधि सदस्य बनाया गया। इस अधिनियम के तहत presidency corporation, chambers of commerce, विश्वविद्यालय और जमींदारी के लिए अर्तक अलग प्रतिनिधित्व का प्रावधान किया गया। नोट में दिया गया है 1909 में लॉर्ड मिंटो इंग्लैंड में भारत के राज्य सचिव थे और लॉर्ड मिंटो भारत के वायसराय थे। लॉर्ड मिंटो भारत के वायसराय और लॉर्ड मार्ले क्या थे? भारत सचिव थे। याद रखिएगा, मार्ले मिंटो में मार्ले क्या था और ये मीन्स मिंटो क्या था और मार्ले क्या था। 1919 ईस्वी का भारत शासन अधिनियम।
मॉन्टेस्क्यू चेम्सफोर्ड सुधार, इस अधिनियम के अनुसार क्या सब विशेषताएं थी? 1919, याद रखिए काफी इंपॉर्टेंट है, ये था मॉन्टेस्क्यू चेम्सफोर्ड सुधार। केंद्रीय में द्वैतात्मक विधायिका की स्थापना की गई। प्रथम राज्य परिषद और दूसरा था केंद्रीय विधानसभा। राज्य परिषद के सदस्यों की संख्या 60 थी। राज्य परिषद के सदस्यों की संख्या कितनी थी? 60 थी, जिसमें 34 निर्वाचित होते थे, जिसका कार्यकाल 5 वर्षों का होता था। केंद्रीय विधानसभा के सदस्यों की संख्या 144 थी, जिसमें 104 निर्वाचित थे और 40 मनोनीत होते थे। इनका कार्यकाल 3 वर्षों का था। दोनों सदनों के अधिकार समान थे, जिनमें सिर्फ एक अंतर था कि बजट पर स्वीकृति प्रदान करने का अधिकार निचले सदन को था। बजट पर स्वीकृति प्रदान करने का अधिकार किसको था? निचले सदन को था। प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली का प्रवर्तन किया गया। प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली का प्रवर्तन किया गया। प्रांतों में द्वैत प्रशासन के जनक लियोनस कार्टियस थे। लियोनस कार्टियस। इस योजना के अनुसार प्रांतीय विषयों को दो उपसर्गों में विभाजित किया गया। पहला था आरक्षित और दूसरा था हस्तांतरित, या उसी को कहा जाता है अंतरित। जिसके अंदर आरक्षित विषय में क्या सब था? तो वित्त, भूमि कर, अकाल सहायता, न्याय, पुलिस, पेंशन, आपराधिक जातियां, छापाखाना, समाचार पत्र, सिंचाई, जलमार्ग, खाना सॉरी खान, कारखाना, बिजली, गैस, वायलर, श्रमिक कल्याण, औद्योगिक विवाद, मोटर गाड़ियां, छोटे बंदरगाह और सार्वजनिक सेवाएं, ये सब आरक्षित विषय था, रिजर्व्ड सब्जेक्ट। अब हस्तांतरित क्या सब था? शिक्षा, पुस्तकालय, संग्रहालय, स्थानीय स्वयंवित शासन, चिकित्सा सहायता, सार्वजनिक निर्माण विभाग, आबकारी उद्योग, तौल एवं माप, सार्वजनिक मनोरंजन पर नियंत्रण, धार्मिक एवं अग्रहार दान, ये सब हस्तांतरित था। नोट में दिया गया है कि आरक्षित विषय का प्रशासन गवर्नर और उसकी कार्यकारी परिषद के माध्यम से किया जाता था, जबकि हस्तांतरित विषय पर जो प्रशासन था वो गवर्नर द्वारा विधान परिषद के प्रति उत्तरदायी मंत्रियों की सहायता से किया जाना था। इस द्वैत शासन प्रणाली को 1935 के एक्ट के द्वारा समाप्त कर दिया गया। 1935 में जो आया उसको समाप्त कर दिया। 1935 में क्या आया था? भारत सरकार अधिनियम। चौथा इसका प्रावधान था कि भारतीय सचिव को अधिकार दिया गया कि वह भारत के महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कर सके। इस अधिनियम ने भारत में एक लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान किया। अतः 1926 ईस्वी में ली गई आयोग की सिफारिश पर सिविल सेवकों की भर्ती के लिए केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन किया गया। इस अधिनियम के अनुसार वायसराय की कार्यकारी परिषद में छह सदस्यों में से तीन सदस्यों का भारतीय होना आवश्यक था। छह में से तीन यानी फिफ्टी परसेंट क्या था, भारतीय होगा। लेकिन याद रखिए कमांडर इन चीफ जो था वो भारतीय नहीं होगा। इसके सांप्रदायिक आधार पर सिखों, भारतीय ईसाइयों, आंग्ल भारतीयों और यूरोपियों के लिए भी पृथक निर्वाचन के सिद्धांत को विस्तृत कर दिया गया।
इसमें पहली बार केंद्रीय बजट को राज्यों के बजट से अलग कर दिया गया। पहले क्या था, सब में एक ही, अब क्या हुआ, केंद्रीय बजट अलग और राज्य बजट क्या हो गया, अलग हुआ। इसके अंतर्गत एक वैधानिक आयोग का गठन किया गया। इसका कार्य 10 वर्ष बाद जांच करने के बाद उसकी रिपोर्ट प्रस्तुत होता था। इस अधिनियम में केंद्रीय विधानसभा में वायसराय के अध्यादेश जारी करने की शक्तियों को निम्न रूप में बनाए रखा गया। कुछ विषयों से संबंधित विधेयक को विचारार्थ प्रस्तुत करने के लिए उसकी पूर्व अनुमति आवश्यक थी। उसे भारतीय विधान सॉरी उसे भारतीय विधानसभा द्वारा पारित किसी भी विधेयक को वीटो करने या सम्राट के विचार के लिए आरक्षित करने की शक्ति थी। इसे आगे है, उसे यह शक्ति थी कि विधानमंडल द्वारा नामंजूर किए गए या पारित ना किए गए किसी विधेयक या अनुदान को प्रमाणित कर दे तो ऐसा प्रमाणित विधेयक विधानमंडल द्वारा पारित विधेयक के समान हो जाता है। फिर से रिपीट कर लो इसको। उसे यह शक्ति था कि विधानमंडल द्वारा नामंजूर किए गए किसी भी पारित विधेयक या अनुदान से प्रमाणित कर दे तो उसे प्रमाणित विधेयक विधानमंडल द्वारा पारित विधेयक के समान माना जाएगा। यह आपात स्थिति में अध्यादेश बन सकता था जिसका अस्थायी अवधि के लिए विधिक प्रभाव होता था, मतलब कितने टाइम के लिए रहेगा इसका एक संवैधानिक किया था। मोंटेस्क्यू चेम्सफोर्ड सुधार भारत शासन अधिनियम 1919 को कहा गया। इसके द्वारा भारत में पहली बार महिलाओं को वोट देने का अधिकार दिया गया। काफी इंपॉर्टेंट है। महिलाओं को वोट देने का अधिकार कब दिया गया? 1919 का भारत सरकार अधिनियम या मोंटेस्क्यू चेम्सफोर्ड सुधार के अंतर्गत। इस टाइम इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? Lloyd George. Lloyd George. आगे 1935 ईस्वी का भारत शासन अधिनियम। 1935 ईस्वी में 321 अनुच्छेद और 10 अनुसूचियां थी। इस अधिनियम की मुख्य विशेषताएं इस प्रकार थी। पर अभी रुको, थोड़ा समझ लो एक चीज। हमारा देश उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ था, संविधान हमारा 1950 में बन के मीन्स इंप्लीमेंट हुआ। तो ये जो बीच का टाइम पीरियड था ना, इसमें जो संविधान चला या नियम कानून जो चला वो भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत ही चला। पूछा जाता है ये प्रश्न आगे हमारा कि 1935 के अंतर्गत क्या सब हुआ। तो पहला अखिल भारतीय संघ। यह संघ 11 ब्रिटिश प्रांत, 6 चीफ कमिश्नर के क्षेत्रों और उन देशी रियासतों से मिलकर बनाना था जो स्वेच्छा से संघ में सम्मिलित हो। प्रांतों के लिए संघ में सम्मिलित होना अनिवार्य था, किंतु देशी रियासतों के लिए यह ऐच्छिक था। देशी रियासतें संघ में सम्मिलित नहीं हुई और प्रस्तावित संघ की स्थापना संबंधी घोषणा पत्र जारी करने का अवसर ही नहीं आया। दूसरा दिया गया प्रांतीय समन्वयता। इस अधिनियम के द्वारा प्रांतों में द्वैत शासन व्यवस्था का अंत कर दिया गया और उन्हें एक स्वतंत्र एवं स्वास्तिक संवैधानिक आधार प्रदान किया गया। केंद्र में द्वैत शासन की स्थापना की गई, काफी इंपॉर्टेंट है। केंद्र में द्वैत शासन। इस अधिनियम में विधायी शक्तियों को केंद्र एवं प्रांतीय विधानमंडलों के बीच विभाजित कर दिया गया, जिसके तहत परिसंघ सूची, प्रांतीय सूची और समवर्ती सूची का निर्माण हुआ। पर याद रखिएगा, हमारे देश में जो समवर्ती सूची, राज्य सूची और एक सूची केंद्र सूची, वो ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है।
आगे दिया गया उसमें परिसंघ सूची के विषय पर परिसंघ विधानमंडल को विधान बनाने की अनन्य शक्ति थी। इस सूची में विदेशी कार्य, करेंसी एवं मुद्रा, नौसेना, सेना, वायुमंडल, जनगणना जैसे विषय थे। प्रांतीय सूची के विषय पर प्रांतीय विधान मंडलों की अनन्य अधिकारिता थी, यानी इस सूची में वर्णित विषय पर प्रांतीय विधानमंडल को कानून बनाने का अधिकार था। प्रांतीय सूची में कुछ विषय थे जैसे पुलिस, प्रांतीय लोक सेवा और शिक्षा, ये सब प्रांतीय सूची का विषय था। समवर्ती सूची के विषय पर परिसंघ और प्रांतीय विधानमंडल दोनों कानून बना सकते थे। समवर्ती सूची के कुछ विषय थे जैसे दंड विधि और प्रक्रिया, सिविल प्रक्रिया, विवाह एवं विवाह विच्छेद आदि। ऊपर उल्लेखित उपबंधों के अधीन रहते हुए किसी भी विधानमंडल को दूसरे की शक्तियों का अतिक्रमण करने का अधिकार नहीं था, लेकिन वायसराय द्वारा आपात की उद्घोषणा किए जाने पर परिसंघ विधानमंडल को प्रांतीय सूची के विषय में विधि बनाने की शक्ति थी। दो प्रांतीय विधानमंडलों के अनुरोध पर भी परिसंघ विधानमंडल प्रांतीय विधानमंडल के विषय में विधान बना सकती थी। समवर्ती सूची के विषय पर परिसंघ विधि प्रांत की विधि पर अभिभावी होता था, प्रभावी होता था। हालांकि इसका मतलब यही हुआ। इस अधिनियम में अवशिष्ट विधायी शक्ति वायसराय को दी गई थी। सबसे जो अधिक पावरफुल था वो किसके पास था? वायसराय के पास था। 1835 में ही था कि संघीय न्यायालय की व्यवस्था की गई थी। इसका अधिकार क्षेत्र प्रांतों और रियासतों तक विस्तृत था। इस न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश तथा दो अन्य न्यायाधीशों की व्यवस्था की गई थी। न्यायालय से संबंधित अंतिम शक्ति प्रिवी काउंसिल जो कि लंदन में था उसे प्राप्त था। आगे ब्रिटिश संसद की सर्वोच्चता इसमें की गई थी। इस अधिनियम में किसी भी प्रकार की प्रवर्तन का अधिकार ब्रिटिश संसद के पास थी। प्रांतीय विधानमंडल और संघीय व्यवस्थापिका इसके किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं कर सकता था। मीन्स जो ब्रिटिश से आएगा उसका सर्वोच्चता था, उसमें कोई संशोधन नहीं किया जाएगा। भारत परिषद का अंत कर दिया गया, काफी इंपॉर्टेंट है। 1935 का जो अधिनियम था इसमें भारत परिषद को अंत कर दिया गया। इस अधिनियम के द्वारा भारत परिषद का अंत कर दिया गया। सांप्रदायिक निर्वाचन पद्धति का विस्तार, संघीय एवं प्रांतीय व्यवस्थापिकाओं के विभिन्न संप्रदाय को प्रतिनिधित्व देने के लिए सांप्रदायिक निर्वाचन पद्धति को जारी रखा गया और उसका विस्तार दलित जातियों, महिलाओं और मजदूर वर्ग तक कर दिया गया। इस अधिनियम में प्रस्तावना का अभाव था। इस अधिनियम में प्रस्तावना का अभाव था। इसके द्वारा बर्मा, जो कि अभी म्यांमार है, बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया। अदन को इंग्लैंड के औपनिवेशिक कार्यालय के अधीन कर दिया गया और बरार को मध्य प्रांत में शामिल कर लिया गया। इसके अंतर्गत जो भी है ना, इसके अंतर्गत अठारह सौ पैंतीस, सॉरी, उन्नीस सौ पैंतीस है ये। इसके अंतर्गत देश की मुद्रा और साख पर नियंत्रण करने के लिए रिजर्व बैंक का स्थापना किया गया। काफी इंपॉर्टेंट है, रिजर्व बैंक का स्थापना किया गया।
इसने मताधिकार का विस्तार किया। लगभग 10 प्रतिशत जनसंख्या को मत अधिकार मिल गया था, 10 प्रतिशत आबादी को। आगे हमारा उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी का भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम, इसे भी हम इसी वीडियो में कंप्लीट करते हैं, ठीक ना, क्योंकि देखो जल्दी कंप्लीट करना है, वीडियो को फास्ट फास्ट बनाएंगे हम। ब्रिटिश संसद में 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम प्रस्तावित किया गया, जो 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को स्वीकृत हो गया। इस अधिनियम में 20 धाराएं थी। इस अधिनियम के प्रमुख प्रावधान निम्नलिखित हैं। पहला तो था कि दो अधिराज्यों की सॉरी दो अधिराज्यों की स्थापना। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत एवं पाकिस्तान नामक दो अधिराज्य बना दिए जाएंगे और उनको ब्रिटिश सरकार सत्ता सौंप देगी। सत्ता का उत्तरदायित्व दोनों अधिराज्यों की संविधान सभा को सौंपी जाएगी। दूसरा है, भारत एवं पाकिस्तान दोनों अधिराज्यों में एक एक गवर्नर जनरल होंगे, जिनकी नियुक्ति उनके मंत्रिमंडल की सलाह से की जाएगी। संविधान सभा का विधानमंडल के रूप में कार्य करना, जब तक संविधान सभाएं संविधान का निर्माण नहीं कर लेती तब तक वे विधान विधानमंडल के रूप में कार्य करती रहेगी। भारत मंत्री भारत मंत्री के पद समाप्त कर दिए जाएंगे। 1935 के भारतीय शासन अधिनियम द्वारा शासन जब तक संविधान सभा द्वारा नया संविधान बनाकर तैयार नहीं किया जाता है तब तक उस समय 1935 को भारतीय शासन अधिनियम द्वारा ही शासन किया जाएगा। ये मैं कह रहा था। देसी रियासतों पर ब्रिटेन की सर्वोपरिता का अंत कर दिया गया। उसको भारत या पाकिस्तान किसी भी अधिराज्य में सम्मिलित होने और उसके भावी संबंधों का निश्चय करने की स्वतंत्रता प्रदान की गई। इस अधिनियम इस अधिनियम के अधीन भारत डोमिनियन को सिंध, बलूचिस्तान, पश्चिमी पंजाब, पूर्वी बंगाल, पश्चिमी उत्तर सीमा प्रांत और असम के सिलहट जिले को छोड़कर भारत का शेष राज्य क्षेत्र मिल गया। अब नोट में दिया गया है, सिलहट जिले ने भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी के प्रवृत्त होने के पूर्व जनमत संग्रह में पाकिस्तान के पक्ष में मत दिया था, फिर बाद में इंडिया मिला। अब दूसरा जो हमारा एक्सरसाइज है भारतीय संविधान सभा, इसको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। सेशन अगर अच्छा लग रहा हो तो जरूर लाइक और शेयर कीजिए। आप ही लोगों का सपोर्ट रहेगा तभी काफ़ी फास्ट में कंप्लीट हो पाएगा। अगर अच्छा नहीं लग रहा तो, तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, पर कारण जरूर बताइएगा ताकि वीडियो को इम्प्रूव कर पाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं lucent GK का संविधान, जिसमें हमारे दूसरा वीडियो भी है और दूसरा एक्सरसाइज भी है। आज का जो एक्सरसाइज है वो है भारतीय संविधान सभा।
आप लोगों से रिक्वेस्ट है, इसको अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए। जितना अधिक लोगों तक आप शेयर कीजिएगा, पहुंचाइएगा, जितना सपोर्ट मिलेगा उतना फास्ट मैं और कंप्लीट करूंगा और भी सारे बुक को। ओके, तो अभी हम स्टार्ट करते हैं। साथ ही अगर बुक का पीडीएफ या फिर वीडियो नहीं मिल पा रहा है तो Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा और साथ ही इंस्टाग्राम, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, दोनों जगह आप मेरे से जुड़ जाइएगा। अब पढ़ते हैं। देखो, कैबिनेट मिशन की संतुतियों के आधार पर भारतीय संविधान की निर्माण करने वाली संविधान सभा का गठन जुलाई उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में किया गया था। फिर से रिपीट कर लेते हैं, संविधान सभा का गठन कब हुआ था? जुलाई 1946, जुलाई 1946। कैबिनेट मिशन के सदस्य पर sir Stafford Cripps, Lord Pethick Lawrence और ए बी अलेक्जेंडर थे। ये तीन सदस्य थे। नोट में दिया गया है, भारत के लिए संविधान सभा की रचना हेतु संविधान सभा का विचार सर्वप्रथम स्वराज पार्टी ने 1924 में प्रस्तुत किया था। काफी इंपॉर्टेंट है, इसको फिर से रिपीट करो। भारत के लिए संविधान सभा की रचना हेतु संविधान सभा का विचार सर्वप्रथम स्वराज पार्टी ने 1924 में प्रस्तुत किया था। कब? 1924। आगे है कि संविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या तीन सौ नवासी निश्चित की गई थी, जिसमें दो सौ बिरानवे सदस्य जो थे वो ब्रिटिश प्रांत से थे और चार चीफ कमिश्नर क्षेत्र के प्रतिनिधि एवं तिरानवे देसी रियासत से थे। फिर से रिपीट कर लो, तिरानवे हो गया देसी रियासत से, दो सौ बिरानवे हो गया ब्रिटिश प्रांत से और चार जो था वो चीफ कमिश्नर क्षेत्र के प्रतिनिधि थे। ये सब याद रखिएगा, तीन सौ नवासी मेंबर में कौन कहां से कितना था। प्रश्न ऐसे आ जाएगा कि संविधान सभा में ब्रिटिश प्रांत से कितने सदस्य थे, तो दो सौ बिरानवे, ठीक ना, ऐसे याद रखना है। तिरानवे सदस्य देसी रियासत से थे। मिशन योजना के अनुसार जुलाई 1946 ईस्वी में संविधान सभा का चुनाव हुआ। कुल तीन सौ नवासी सदस्यों में से प्रांतों के लिए निर्धारित दो सौ छियानवे सदस्य के लिए चुनाव हुआ, जिसमें या जिन्हें विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा चुना गया था, जिनमें कांग्रेस को दो सौ आठ, मुस्लिम लीग को तिहत्तर स्थान एवं पंद्रह अन्य दलों के साथ स्वतंत्र उम्मीदवार निर्वाचित हुआ। फिर से रिपीट कर लो, कांग्रेस के कितने उम्मीदवार? दो सौ आठ, मुस्लिम लीग के तिहत्तर और अन्य कितने थे? पंद्रह सदस्य उसमें उम्मीदवारी करके जीते हुए थे। नौ दिसंबर 1946 ये वही तिथि है जिस दिन संविधान सभा का पहला मीटिंग हुआ था। नौ दिसंबर 1946 को संविधान सभा की प्रथम बैठक बैठक नई दिल्ली स्थित कौंसिल चैम्बर के पुस्तकालय भवन में किया गया था।
सभा की सबसे बुजुर्ग सदस्य डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। याद रखिएगा, ये अस्थायी अध्यक्ष है, क्योंकि ये प्रश्न फ्रीक्वेंटली कई बार पूछा जा चुका है कि संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन था और संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन था। अस्थायी होगा तो सच्चिदानंद सिन्हा और अस्थायी होगा तो राजेंद्र प्रसाद। दूसरा मीटिंग जो हुआ था 11 दिसंबर को, उसमें राजेंद्र प्रसाद को अध्यक्ष बना दिया गया। ओके, अभी हम पढ़ रहे हैं कि सच्चिदानंद सिन्हा जो हैं वो 9 दिसंबर वाले मीटिंग की अध्यक्षता कर रहे थे, जो कि अस्थायी अध्यक्ष थे। मुस्लिम लीग ने इस बैठक का बहिष्कार किया और पाकिस्तान के लिए बिल्कुल अलग संविधान सभा की मांग की। किसने? मुस्लिम लीग ने। नोट में यह दिया गया है कि हैदराबाद एक ऐसी रियासत थी जिसके प्रतिनिधि संविधान सभा में सम्मिलित नहीं हुए थे। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। कौन सा देसी रियासत ऐसा था जिसका मेंबर संविधान सभा में शामिल नहीं हुआ था? तो वो था हैदराबाद। प्रांतों या देसी रियासतों को उनकी जनसंख्या के अनुपात में संविधान सभा में प्रतिनिधित्व दिया गया था। साधारणतः 10 लाख की आबादी पर एक स्थान का आवंटन किया गया था। फिर से रिपीट करो, कितने का? 10 लाख की आबादी पर एक मेंबर पार्टिसिपेट कर रहा था। प्रांतों का प्रतिनिधित्व मुख्यतः तीन प्रमुख समुदायों की जनसंख्या के आधार पर विभाजित किया गया था। ये समुदाय थे मुस्लिम, सिख एवं साधारण। मुस्लिम, सिख और साधारण। अब यहाँ पे संविधान सभा की प्रमुख समितियां एवं उसके अध्यक्ष दिए गए हैं। ये सारा आपको टिप्स पे याद रखना है, ठीक ना। संचालन समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संघीय संविधान समिति, संघीय संविधान समिति के पंडित जवाहरलाल नेहरू। प्रांतीय संविधान समिति सरदार वल्लभ भाई पटेल। प्रारूप समिति भीमराव अंबेडकर। प्रारूप समिति भीमराव अंबेडकर। संघ शक्ति समिति पंडित जवाहरलाल नेहरू। मौलिक अधिकार एवं अल्पसंख्यकों संबंधी परामर्श सरदार वल्लभ भाई पटेल। राष्ट्रीय ध्वज संबंधी तदार्थ समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। लगभग हर के पास दो मंत्रालय या दो कमेटी का अध्यक्ष उनको नियुक्त किया गया था। मौलिक अधिकार एवं अल्पसंख्यकों संबंधी परामर्श समिति के दो उपसमितियां थी। पहला तो था मौलिक अधिकार समिति उपसमिति और दूसरा था अल्पसंख्यक उपसमिति, जिसमें मौलिक अधिकार उपसमिति के अध्यक्ष कौन थे? जेबी कृपलानी और एच सी मुखर्जी थे अल्पसंख्यक उपसमिति के अध्यक्ष।
संविधान सभा में ब्रिटिश प्रांतों के दो सौ छियानवे प्रतिनिधियों का विभाजन सांप्रदायिक आधार पर किया गया। 213 सामान्य, 79 मुसलमान तथा चार क्या थे? सिख थे। संविधान सभा के सदस्यों में अनुसूचित जनजाति के सदस्यों की संख्या 33 थी। फिर से रिपीट कर लो, अनुसूचित जनजाति के सदस्यों की संख्या कितनी थी? 33 थी। संविधान सभा में महिला सदस्यों की संख्या 15 थी। संविधान सभा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी? 15 थी। तो महिला सदस्य जो 15 है उसका नाम यहाँ पे दिया गया है, पहले एक बार उसको रिपीट कर लेते हैं। अंबु स्वामीनाथन, एनी मेस्क्रीन, बेगम इजाज रसूल, दक्षियानी बेलियाउद्दीन, जी दुर्गाबाई, हंसा मेहता, कमला चौधरी, लीला रे, मालती चौधरी, पूर्णिमा बनर्जी, रेणुका राय, सरोजनी नायडू, राजकुमारी अमृत कौर, सुचेता कृपलानी, विजय लक्ष्मी पंडित। ये पंद्रह महिला थी। नीचे का जो चार पांच इसको फिर से रिपीट कर लो। विजय लक्ष्मी पंडित, सुचेता कृपलानी, राजकुमारी अमृत कौर, सरोजनी नायडू। ये सब काफ़ी मीन्स आगे भी पढ़ोगे इसके बारे में नाम आएगा। 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष निर्वाचित हुए। अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा। संविधान सभा की कार्यवाही 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू द्वारा पेश किए गए उद्देश्य प्रस्ताव के साथ प्रारंभ हुआ। उद्देश्य प्रस्ताव किसने पेश किया था? तो जवाहरलाल नेहरू ने। कब किया था? 13 दिसंबर को, 13 दिसंबर को। और फिर आगे 22 जनवरी का मीटिंग हुआ, उसमें उद्देश्य प्रस्ताव को स्वीकृत कर लिया गया। 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को उद्देश्य प्रस्ताव की स्वीकृति के बाद संविधान सभा ने संविधान निर्माण हेतु अनेक समितियां नियुक्त की, जिनमें प्रमुख कौन-कौन से थी? वार्ता समिति, संघ संविधान समिति, प्रांतीय संविधान समिति, संघ शक्ति समिति और प्रारूप समिति। बी एन राव द्वारा तैयार किए गए संविधान के प्रारूप पर विचार विमर्श करने के लिए संविधान सभा द्वारा 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को एक संकल्प पारित करके प्रारूप समिति का गठन किया गया। इसके अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को चुना गया। प्रारूप समिति के सदस्यों की संख्या सात थी। प्रारूप समिति के सदस्यों की संख्या कितनी थी? सात थी, जो इस प्रकार है। पहला डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो कि अध्यक्ष थे। प्रश्न यही बार बार आता है कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? भीमराव अंबेडकर। और उसके अन्य भी मेंबर थे एन गोपाल स्वामी अयंगर, अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर, कन्हैयालाल मणिकलाल मुंशी, सैयद मोहम्मद सदुल्लाह, एन माधव राव, ये बी एल मित्र के स्थान पर आए थे। डी पी खेतान 1948 में इनकी मृत्यु के बाद टी टी कृष्णमचारी को सदस्य बनाया गया था, डी पी खेतना। संविधान सभा में अंबेडकर का पहली बार निर्वाचन बंगाल से तथा देश बंटवारे के बाद उनका निर्वाचन बम्बई से हुआ था। बहुत इंपॉर्टेंट है। संविधान सभा में जो अंबेडकर चुन के गए हुए थे, वो पहले तो वो बंगाल से चुनकर गए थे, पर देश का बंटवारा जब हो गया सैंतालीस, उसके बाद वो कहाँ से चुन के आए? बम्बई से चुन के आए। देखो मीन्स हालांकि पढ़ाई से लिंक के बोल रहा हूँ, पर अभी जो है फ्रॉड कॉल काफ़ी अधिक आते हैं। मैं अभी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इस बीच में दो से तीन फ्रॉड कॉल आया है। मतलब यही कि बैंक से पैसा निकालने वाला सब इशू आता है, ठीक है ना। तो आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है, अननोन नंबर से जो अजीब टाइप का नंबर आए, फ़ोन नहीं रिसीव करो, लिंक पे क्लिक नहीं करो। बहुत सारे लेटर आता है आजकल, मतलब अजीब अजीब आ रहा है, तो साइबर से रिलेटेड थोड़ा अवेयर रहो, क्योंकि फ्रॉड बहुत अलग लेवल का आजकल हो रहा है, तो उससे बचिए। ओके, आगे देखो, तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी की योजना के अनुसार देश का बंटवारा हो जाने पर भारतीय संविधान सभा की कुल सदस्य संख्या 324 नियत की गई, जिसमें 235 सदस्य प्रांतों के लिए और नवासी सदस्य देशी रियासत से लिए गए थे। अब यहाँ पे कैबिनेट मिशन 1945 के प्रस्ताव पर गठित अंतरिम मंत्रिमंडल, जो कि 2 सितंबर 1946 तक मिल रहा, तो वो कैसा था देखते हैं। मंत्री में जवाहरलाल नेहरू के पास कार्यकारी परिषद के उपाध्यक्ष, विदेशी मामले तथा राष्ट्रमंडल, ये सब किनके पास था? जवाहरलाल नेहरू के पास। वल्लभ भाई पटेल गृह मंत्री, सूचना और प्रसारण मंत्री थे। बलदेव सिंह रक्षा मंत्री, जॉन मथाई उद्योग तथा आपूर्ति मतलब मंत्री, सी राजगोपालाचारी शिक्षा मंत्री, सी राजगोपालाचारी शिक्षा मंत्री, सी एच भाभा खान एवं बंदरगाह और कार्य मंत्री थे। राजेंद्र प्रसाद खाद्य और कृषि मंत्री, आसफ अली RAILWAY मंत्री और जगजीवन राम श्रम मंत्री थे। मंत्रिमंडल में शामिल मुस्लिम लीग के सदस्य कौन कौन से पोस्ट पे थे? तो लियाकत अली खां ये वित्त मंत्री थे, आई आई चुंदरीगर वाणिज्य मंत्री, अबुल राव नस्तर संचार मंत्री, जोगेंद्र नाथ मंडल विधि यानी बंगाल के सीआईएसएफ चीफ थे, गजांतर अली खां स्वास्थ्य मंत्री थे। देश विभाजन के बाद संविधान सभा का पुनर्गठन 31 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को किया गया और 31 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को संविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या दो सौ निन्यानवे थी। फिर से रिपीट करो इसको, 31 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को संविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? दो सौ निन्यानवे, दो सौ निन्यानवे, जिसमें प्रांतीय सदस्य कितने थे? दो सौ उनतीस और देशी रियासत के सत्तर सदस्य थे। प्रारूप समिति ने संविधान के प्रारूप पर विचार विमर्श करने के बाद 21 फरवरी 1948 को संविधान सभा को अपनी रिपोर्ट पेश की।
कब? 21 फरवरी 1948 को। कौन? तो प्रारूप समिति, जिसमें सदस्यों की संख्या कितनी थी? सात थी। अध्यक्षता कौन कर रहे थे? भीमराव अंबेडकर। संविधान सभा में संविधान का प्रथम वाचन 4 नवंबर से 9 नवंबर 1948 तक चला। संविधान का दूसरा वाचन 15 नवंबर 1948 से प्रारंभ हुआ और 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी तक चला। संविधान सभा में संविधान का तीसरा वाचन 14 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक चला और संविधान सभा द्वारा संविधान को पारित कर दिया गया। इस समय संविधान सभा में दो सौ चौरासी सदस्य उपस्थित थे। जब संविधान पारित किया गया तब कितने थे? मतलब 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जब उस पर हस्ताक्षर किया गया तब दो सौ चौरासी सदस्य उपस्थित थे। ये काफी बार पूछा जाएगा, दो सौ चौरासी याद रखिएगा। और स्टार्टिंग में जहां मैंने फोकस किया था इस नंबर को, उस पर भी थोड़ा याद रखिएगा। अब यहाँ पे है स्वतंत्र भारत का पहला मंत्रिमंडल जो था, ये मीन्स पहले मंत्री सब जो सब थे, तो उनका नाम भी आपको टिप्स पे याद रखना है, क्योंकि भारत के नागरिक के नाते तो याद रखना ही है और कंपटीशन के पर्सपेक्टिव से तो इसको घोर के पी जाना है। मतलब जैसे टू टू या फोर निकलता है ना, दो एक दो दो दूनी चार निकलता है ना फटाक से अपने मुंह से, वैसे ये सब निकलना चाहिए आपके मुंह से। जवाहरलाल नेहरू ये प्रधानमंत्री, राष्ट्रमंडल तथा विदेशी मामलों और वैज्ञानिक शोध के मंत्री थे। सरदार वल्लभ भाई पटेल ये गृह, सूचना व प्रसारण मंत्री और राज्य के मामलों के मंत्री थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद खाद्य एवं कृषि मंत्री थे। मौलाना अबुल कलाम आजाद शिक्षा मंत्री थे, शिक्षा मंत्री। जॉन मथाई RAILWAY एवं परिवहन मंत्री थे। जॉन मथाई RAILWAY एवं परिवहन मंत्री। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विधि नीति निर्माता, जिसको कानून मंत्री कहते हैं। जगजीवन राम श्रम मंत्री। सरदार बलदेव सिंह रक्षा मंत्री। राजकुमारी अमृत कौर, मैंने कहा था महिला में अमृत कौर काफी इंपॉर्टेंट है, स्वास्थ्य मंत्री थी ये। सी एच भाभा वाणिज्य मंत्री। रफी अहमद किदवाई संचार मंत्री। आर के शनमुखम शेट्टी वित्त मंत्री। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी उद्योग एवं आपूर्ति मंत्री, उद्योग एवं आपूर्ति मंत्री। बी एन गाडगिल कार्य खान एवं ऊर्जा मंत्री थे। बी एन गाडगिल कार्य खान एवं ऊर्जा मंत्री थे। संविधान निर्माण की प्रक्रिया में कुल दो वर्ष ग्यारह महीना और अठारह दिन लगे थे। संविधान के प्रारूप पर कुल 114 दिन बहस हुई थी। संविधान के प्रारूप पर कुल कितना दिन बहस हुआ था? 114 दिन बहस हुआ था। संविधान निर्माण कार्य में कुल मिलाकर तिरसठ लाख छियानवे हजार सात सौ उनतीस व्यय हुआ था। इतना रुपया लगा था संविधान बनाने में, समझ रहे हो, उस टाइम का इतना रुपया तिरसठ लाख छियानवे, मतलब चौसठ लाख के आसपास।
संविधान को जब 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को संविधान सभा द्वारा पारित किया गया, तब उसमें कुल 22 भाग, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां थी। वर्तमान समय में संविधान में 22 भाग, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और 12 अनुसूचियां हैं। अनुच्छेद अब 400 से अधिक हो गया है। ओके, संविधान के कुल अनुच्छेदों में 15 अनुच्छेद, मतलब जैसे 5, 6, 7, 8, 9, 60, 324, 366, 367, 379, 80, 88, 91, 92, 93 अनुच्छेद को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को ही परिवर्तित कर दिया गया, जबकि शेष अनुच्छेद को 26 जनवरी 1950 ईस्वी को लागू कर दिया गया। संविधान सभा की अंतिम बैठक 24 जनवरी 1950 को हुआ था। ये काफी इंपॉर्टेंट है। संविधान सभा का अंतिम बैठक कब हुआ था? 24 जनवरी 1950, 26 जनवरी से दो दिन पहले। उसी दिन संविधान सभा के द्वारा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का प्रथम राष्ट्रपति चुना गया था। एक दिन मीन्स इसमें एक चीज और हुआ था, हमारा जो राष्ट्रीय गीत है ना, वो भी 24 जनवरी को ही जोड़ा गया था। संविधान सभा 26 जनवरी 1950 से 1951 से बावन में हुए आम चुनावों के बाद बनने वाली नई संसद के निर्माण तक भारत की अंतरिम संसद के रूप में काम किया। संविधान सभा द्वारा किए गए कुछ अन्य कार्य, इनमें मई उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता का सत्यापन किया। इसने 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया। 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गान एवं 26 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गीत को अपनाया। फिर से रिपीट कर लो, 24 जनवरी को राष्ट्रीय गान, ठीक ना, और 26 जनवरी को राष्ट्रीय गीत को अपनाया। 22 जुलाई कहाँ गया? 22 जुलाई को झंडा मनाया, मीन्स राष्ट्रीय झंडा, इसीलिए 22 जुलाई को हम क्या मनाते हैं? झंडा दिवस मनाते हैं। आगे नोट में दिया गया है कि 26 जुलाई 1947 को गवर्नर जनरल ने पाकिस्तान के लिए पृथक संविधान सभा का स्थापना का घोषणा किया था। ऊपर में जो तिरसठ लाख अस्सी हजार के आसपास जो मीन्स वो था, संविधान सभा में ने संविधान बनाने में कितना खर्चा किया, वो एनसीईआरटी क्लास 7 से लिया गया है, तो वो यहाँ पे दिया गया है कि स्रोत कहाँ से है वो। चलो हम आगे हैं तीसरे एक्सरसाइज पे। तीसरा एक्सरसाइज क्या है हमारा? भारतीय संविधान की उद्देशिका एवं प्रस्तावना, काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए वीडियो में कोशिश करूंगा कि तीस, पच्चीस, तीस के आसपास जाए, 35 तक जाए, इसके आसपास रहे, ठीक है ना। तो उसमें जितना एक्सरसाइज हो जाए उसको हम पढ़ देंगे, क्योंकि बुक को तेजी से कंप्लीट करना है। तो अभी हम पढ़ रहे हैं भारतीय संविधान की उद्देशिका अथवा प्रस्तावना। चाहते हो कि वीडियो छोटा बने या बड़ा बने तो वो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा, उसकी कार्रवाई की जाएगी उस बात पे, वीडियो उसी के अकॉर्डिंग बनेगा। पर हाँ, वीडियो अगर पूरा देखते हो तभी ऐसी बात बोले, ऐसा नहीं कि 2 मिनट देख लिए और फिर कहने लगे कि नहीं सर वीडियो लंबा बनाइए, ऐसा नहीं।
आगे यहाँ पे दिया गया नेहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य संकल्प में जो आदर्श प्रस्तुत किया गया उन्हें ही संविधान की उद्देशिका में शामिल कर लिया गया। संविधान के बयालीसवें संशोधन द्वारा यथा संशोधित यह उद्देशिका निम्न प्रकार है। हम भारत के लोग, ये उद्देशिका है, कोशिश करो कि आप लोगों को भी याद हो जाए। अभी अब एग्जाम है, अभी नहीं याद करो, मतलब जब टाइम रहता है ना याद कर लो इसको। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, मीन्स प्रश्न कैसे आएगा देखो, प्रस्तावना की शुरुआत कहाँ से होती है, तो हम भारत के लोग से होती है, ठीक ना। इसमें कितने प्रकार का न्याय का प्रावधान किया गया है? तीन प्रकार का। कौन कौन सा? सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। ओके। विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता है। टोटल पांच प्रकार का स्वतंत्रता है, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना का। प्रतिष्ठा और अवसर की समता है। प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास मिति मार्ग शुक्ल सप्तमी सप्तम 2006 विक्रमी को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मपित करते हैं। यहाँ पर देखा छब्बीस जनवरी का जिक्र संविधान के प्रस्तावना में हुआ है तो नहीं हुआ है, छब्बीस नवंबर का हुआ है, ठीक है ना। इसको थोड़ा याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है। आगे प्रस्तावना की मुख्य बात है। संविधान की प्रस्तावना को संविधान की कुंजी कहा जाता है। संविधान की कुंजी। प्रस्तावना संविधान का आरंभिक अंक होते हुए भी कानूनी तौर पर उसका भाग नहीं माना जाता है, कानूनी भाग इसका नहीं माना जाता है। प्रस्तावना के अनुसार संविधान के अधीन समस्त शक्तियों का केंद्र बिंदु अथवा स्रोत कहाँ होता है? भारत के लोग में होता है, क्योंकि इसकी शुरुआत कहाँ से होती है? हम भारत के लोग से। प्रस्तावना में लिखित शब्द कि हम भारत के लोग इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मपित करते हैं, भारतीय लोगों की सर्वोच्च संप्रभुता की उद्घोषणा करता है कि भारत में सबसे हेड कौन है? यहाँ के भारत का लोग। पर सबसे प्रधान व्यक्ति कौन होता है? तो राष्ट्रपति। प्रस्तावना को न्यायालय में परिवर्तित नहीं किया जा सकता। यह निर्णय यूनियन बैंक ऑफ इंडिया बनाम मदन गोपाल उन्नीस सौ सत्तावन के निर्णय में घोषणा किया गया था कि प्रस्तावना को न्यायालय में परिवर्तित नहीं किया जाएगा। यानी यदि सरकार या कोई नागरिक प्रस्तावना की अवहेलना करता है तो उसकी रक्षा के लिए हम अदालत की सहायता नहीं ले सकते हैं।
अब है बेरूबारी यूनियन विवाद 1960 में हुआ था। इसमें सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया था कि जहां संविधान की भाषा संदिग्ध हो वह प्रस्तावना विधिक निर्वाचन में सहायता करती है। जहां संविधान की भाषा संदिग्ध हो वहां पे प्रस्तावना कानून निर्वाचन में वो हेल्प करता है। आगे है बेरूबारी बाद में ही सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को संविधान का अंग नहीं माना, इसलिए विधायिका प्रस्तावना में संशोधन नहीं कर सकती है। विधायिका प्रस्तावना में संशोधन नहीं कर सकती है, परंतु सर्वोच्च न्यायालय के केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य का एक मुकदमा था 1973 का, उसमें कहा गया कि प्रस्तावना संविधान का अंग है, इसीलिए विधायिका उसमें संशोधन कर सकती है। केशवानंद भारती बाद में यह सर्वोच्च न्यायालय ने मूल ढांचा का सिद्धांत means theory of basic structure जो है वो दिया था। प्रस्तावना को संविधान का मूल ढांचा माना, मतलब मूल ढांचे में कभी कोई चेंजेज नहीं होगा, याद रखिएगा इस चीज को। संसद संविधान की मूल ढांचा को नकारात्मक संशोधन नहीं कर सकता, स्पष्टता संसद वैसा संशोधन नहीं करता जिससे मूल ढांचा का विस्तार और मजबूतीकरण होता है। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी के द्वारा इसमें समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता सब जोड़े गए। याद रखिएगा, बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में इंदिरा गांधी का टाइम था, जिसमें समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता शब्द को जोड़ा गया था। भारत के संविधान की प्रस्तावना में तीन प्रकार के न्याय हैं, कौन कौन सा? सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। पांच प्रकार की स्वतंत्रता है, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना, और दो प्रकार की समानता है, प्रतिष्ठा और अवसर का। तो अगर प्रस्तावना याद रहेगा ना तो इसके रिलेटेड जो भी प्रश्न है उसको आप आसानी से मीन्स झेल लोगे। भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित एवं सर्वाधिक व्यापक संविधान है। यह अंशतः कठोर और अंशतः लचीला है। नोट में दिया गया है, लिखित संविधान की अवधारणा फ्रांस की देन है। लिखित संविधान की अवधारणा किसकी देन है? फ्रांस की। आगे भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में संविधान सर्वोच्च है। संविधान सर्वोच्च है। भारत का संविधान अपना प्राधिकार भारत की जनता से प्राप्त करता है। भारत सरकार अधिनियम 1935 वह संवैधानिक दस्तावेज है जिसका भारतीय संविधान तैयार करने में गहरा प्रभाव पड़ा। भारत सरकार 1935 जो आया था उसे संविधान का दो तिहाई हिस्सा लिया गया। आगे पढ़ेंगे हम। भारत के संविधान में संघीय शासन शब्द का प्रयोग कहीं भी नहीं किया गया। संघीय शासन का संविधान में भारत को राज्यों का संघ कहा गया है, ये अनुच्छेद एक में ही कहा गया है। अब चौथा जो हमारा एक्सरसाइज है वो है भारतीय संविधान के विदेशी स्रोत। तो ये एक्सरसाइज थोड़ा लंबा है, नहीं छोटा ही है, ठीक है ना, तो इसको हम कंप्लीट कर ही लेते हैं। इसके बाद जो होगा वो लंबा लंबा एक्सरसाइज होगा। तो क्या से विदेशी स्रोत है? भारत के संविधान निर्माण में जो संविधान की सहायता ली गई थी कहाँ कहाँ से, तो पहला आता है संयुक्त राज्य अमेरिका, इसे मौलिक अधिकार, न्यायिक पुनरावलोकन, संविधान की सर्वोच्चता, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, निर्वाचित राष्ट्रपति एवं उस पर महाभियोग, उपराष्ट्रपति, उच्चतम एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की विधि एवं वित्तीय आपात, ये सब कहाँ से लिया गया है? संयुक्त राज्य अमेरिका से। याद रखना, आपात का और सब दूसरे देश से लिया गया है, पर वित्तीय आपात जो है 360 में वो अमेरिका से लिया गया है। ब्रिटेन, ब्रिटेन से संसदात्मक शासन प्रणाली, एकल नागरिकता एवं विधि निर्माण प्रक्रिया कहाँ से लिया गया है? ब्रिटेन से। आयरलैंड से नीति निर्देशक सिद्धांत, राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल की व्यवस्था, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में साहित्य, कला, विज्ञान व सामाजिक सेवा इत्यादि क्षेत्र से ख्याति प्राप्त व्यक्तियों का मनोनयन, ये आयरलैंड से लिया गया है। आगे है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की भाषा समवर्ती सूची, वन मिनट, साहित्य, कला, विज्ञान व समाज सेवा इत्यादि के क्षेत्र से ख्याति प्राप्त व्यक्तियों को मनोनीत किया जाता है, ये आयरलैंड से लिया गया है। ऑस्ट्रेलिया से प्रस्तावना की भाषा, समवर्ती सूची का प्रावधान, ये काफी इंपॉर्टेंट है। देखो इंपॉर्टेंट सब कुछ है। समवर्ती सूची का प्रावधान ये पूछा गया प्रश्न था तो इसलिए मुझे याद आ गया। समवर्ती सूची का प्रावधान, केंद्र एवं राज्य के बीच संबंध तथा शक्तियों का विभाजन, संसदीय विशेषाधिकार, ये सब कहाँ से लिया गया? ऑस्ट्रेलिया से। ये भी बिहार ऐसे का मेंस हुआ था ना, इसमें यह प्रश्न आया था कि समवर्ती सूची जो है वो किस देश के संविधान से लिया गया, तो ऑस्ट्रेलिया। जर्मनी से आपात उपबंध का प्रावधान, राष्ट्रपति के मौलिक अधिकार संबंधी कर दिया। याद रखिएगा आपातकाल और वित्तीय आपात दोनों में अंतर है। ये जर्मनी से है आपातकाल और जो वित्तीय आपात है वो अमेरिका के संविधान से है। कनाडा से संघात्मक विशेषताएं, अवशिष्ट शक्तियां जो केंद्र के पास है, राज्यपाल की नियुक्ति विषयक प्रक्रिया, संघ एवं राज्य के बीच शक्ति का विभाजन, ये सब है कनाडा से। दक्षिण अफ्रीका से संविधान संशोधन की प्रक्रिया का प्रावधान, रूस से मौलिक कर्तव्य और जापान से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। नोट में दिया गया है, भारतीय संविधान के अनेक देशी और विदेशी स्रोत हैं, लेकिन भारतीय संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव भारतीय शासन अधिनियम 1935 का है। भारतीय संविधान के तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद में से लगभग दो सौ पंचानवे अनुच्छेद किससे है? भारत सरकार अधिनियम 1935 से है। तो शब्दतः ले लिया गया है या फिर उसमें बहुत थोड़ा परिवर्तन करके वो ले लिया गया है, यानी टू बाय थर्ड जो है ना वो 1935 से लिया गया है, ठीक ना। तो अभी हम सेशन को एंड करते हैं, क्योंकि अगला जो हमारा एक्सरसाइज है वो हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे, भारतीय संविधान की अनुसूची। सेशन अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें। आपका शेयर ही हमारा सपोर्ट होता है। ओके, तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं भारतीय संविधान lucent GK बुक का।
ये इसका तीसरा वीडियो होगा जिसमें हम पांचवा एक्सरसाइज पढ़ रहे हैं, भारतीय संविधान की अनुसूचियां। बहुत सारे कमेंट ये आ रहे हैं कि आप वीडियो कम बना रहे हैं सर। देखो वीडियो अधिक नहीं बन रहा क्योंकि मुझे अभी काफ़ी अधिक सर्दी हो गया है, अधिक बोलता हूँ ना तो खांसी काफ़ी अधिक होना शुरू हो जाता है, तो जितना हो पा रहा है मैं उतना कर रहा हूँ। और कई सारे नेगेटिव कमेंट भी आजकल आ रहे हैं कि सर आप बहुत कमा रहे हैं ये वो। एनटीपीसी पहले आप लोग एग्जाम दे दो, फिर मैं दिखाऊंगा कि मेरी इनकम क्या आ रही है, तब यकीन हो जाएगा कि ये कमाई के पर्पज़ से चल रहा है कि बस वैसे ही चल रहा है। ये भी जानना जरूरी है। ओके, पहले एनटीपीसी एग्जाम दे लेते हैं। तो अनुसूची में जो भी है उसको ध्यान से देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है तो Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, साथ ही इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लीजिएगा, मेरे से बात हो पाएगी। ओके, तो यहाँ पे प्रथम अनुसूची जो है वो है, इसमें भारतीय संघ के घटक राज्य उनतीस राज्य व संघ शासित प्रदेश सात क्षेत्रों का उल्लेख है। पर वर्तमान में अब क्या हो गया होगा, अट्ठाईस राज्य और नौ केंद्र शासित प्रदेश का उल्लेख किया गया है। संविधान के 69वें संशोधन के द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया। काफी इंपॉर्टेंट है। दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी का दर्जा दिया गया किस संविधान संशोधन के द्वारा? उनहत्तरवा उनहत्तरवा सिक्सटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के द्वारा। इसको भी थोड़ा सही कर लीजिएगा। ट्वेंटी नाइन स्टेट तो सही है, पर नौ केंद्र शासित प्रदेश हो गया था जम्मू कश्मीर लद्दाख, फिर दमन एंड दीव को मिला लिया गया, तो वर्तमान में आठ केंद्र शासित प्रदेश है। हो सकता है आगामी एग्जाम में पूछ दे, इंश्योर रहिएगा। अट्ठाईस राज्य है और आठ केंद्र शासित प्रदेश है। क्लियर हो गया होगा। उनहत्तरवां संविधान संशोधन का संबंध किससे है? तो इसके अंतर्गत दिल्ली को राज्य राजधानी घोषित कर दिया गया। द्वितीय अनुसूची, इसमें भारतीय राज्य व्यवस्था के विभिन्न पदाधिकारियों जैसे कि राष्ट्रपति, राज्यपाल, लोकसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति एवं उपसभापति, विधानसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, विधान परिषद के सभापति और उपसभापति, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश या उच्च न्यायालय के न्यायाधीश और भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को प्राप्त होने वाले वेतन एवं भत्ते और पेंशन संबंधी उल्लेख है। मतलब अगर सिंपल भाषाओं में कहें तो इसमें पदाधिकारियों के वेतन, भत्ते और पेंशन के बारे में दिया गया है। अनुसूची दो क्या है? तो इसमें पदाधिकारियों के वेतन, भत्ते और पेंशन के बारे में दिया गया है। क्लियर। तृतीय अनुसूची, इसमें विभिन्न पदाधिकारियों के पद ग्रहण के समय ली जाने वाली शपथ, मतलब पहले क्या हो गया कि वेतन भत्ता का बात हो गया, अब उसको क्या करेगा, शपथ दिलवाएगा। तो तृतीय अनुसूची क्या है, पदाधिकारियों को शपथ दिलाएगा, जिसे मंत्री है, उच्च न्यायालय है, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश है, जो भी इस पोस्ट पे है, जिसको भी शपथ दिलाया जाता है, वो तृतीय अनुसूची में है। चौथी अनुसूची में है कि इसमें राज्यों और संघीय क्षेत्रों मतलब केंद्रीय क्षेत्रों की राज्यसभा में प्रतिनिधित्व का विवरण कर देना, मतलब यहाँ पे सीटों का बंटवारा किया गया है मेनली, ठीक ना। पांचवी अनुसूची, इसमें विभिन्न अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में दिया गया है। आपको रफली ये याद करना है, पांचवी अनुसूची का संबंध अनुसूचित जाति और जनजाति के प्रशासन को नियंत्रण करने के बारे में दिया गया है। छठी अनुसूची, इसमें असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में प्रावधान है। छठी अनुसूची में जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट है, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, इस सब के जनजाति क्षेत्रों में प्रशासन के बारे में दिया गया है। याद रखिएगा, पांचवी अनुसूची में जो पूरा है, पूरे देश का अनुसूचित जाति और जनजाति है, उसके प्रशासन और निरीक्षण के बारे में दिया गया है। लेकिन छठी अनुसूची में जो कुछ सर्टेन स्टेट है, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, इसके जनजाति क्षेत्रों के बारे में दिया गया है। क्लियर। सातवीं अनुसूची, इसमें केंद्र और राज्य के बीच शक्तियों का बंटवारा है। मैंने चार में क्या कहा था, सीटों का बंटवारा है, यहाँ पे शक्तियों का बंटवारा कर दिया गया है। तथा इसी अनुसूची में सरकार द्वारा शुल्क एवं कर लगाए लगाने के अधिकारों का उल्लेख है। इसके अंतर्गत तीन सूचियां हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। काफी इंपॉर्टेंट है सातवीं सूची, आपको याद रखना है सातवीं सूची का संबंध किससे है, तो इसमें सूची का बंटवारा है। सातवीं सूची का संबंध सूची का बंटवारा, सातवीं अनुसूची सूची का बंटवारा। सूची तीन है, एक तो हो गया स्टेट लिस्ट, सेंट्रल लिस्ट और दूसरा होता है कंकरेंट मतलब समवर्ती सूची। एक यहाँ पे इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, RAILWAY जो है, इंडियन RAILWAY, वो किसका है, संघ सूची का विषय है। लेकिन RAILWAY पुलिस फोर्स जो होता है ना, आरपीएफ, वो किसका सब्जेक्ट है, राज्य सूची का सब्जेक्ट। अच्छा, कमेंट बॉक्स में आपको एक आंसर बताना होगा। अब आरपीएफ का नाम चेंज कर दिया गया है, ठीक ना, उसका नया नाम क्या है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। थोड़ा गूगल कर लो, समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे तीन सूची अलग अलग दिया गया है। पहला है संघ सूची, इस सूची में दिए गए विषय पर केंद्र सरकार कानून बनाता है। संविधान के लागू होने के समय इसमें संतानवे विषय था। ओके, वर्तमान में अभी एक सौ से अधिक हो गया है। संघ सूची के कुछ, मतलब एक आइडिया रखो कि सौ के आसपास है, ठीक ना, सौ से अधिक है हालांकि। अब संघ सूची के कुछ महत्वपूर्ण विषय है देश की प्रतिरक्षा, विदेशी मामले, युद्ध एवं शांति, रेल, डाक तार, मुद्रा बैंकिंग, परमाणु शक्ति, ये सब क्या है, संघ सूची का विषय है। आगे दिया गया है राज्य सूची।
इस सूची में दिए गए विषय पर राज्य सरकार कानून बनाता है। राष्ट्रीय हित से संबंधित होने पर केंद्र सरकार भी कानून बना सकता है। संविधान के लागू होने के समय इसके अंतर्गत छियासठ विषय थे। राज्य सूची में छियासठ विषय था पहले, वर्तमान में क्या है, इकसठ विषय है। राज्य सूची में शामिल हुए विषय शांति और व्यवस्था, पुलिस। देखो एक बात का मीन्स रखो, जो भी पुलिस है, चाहे वो RAILWAY पुलिस हो या जो भी पुलिस हो, वो स्टेट का हो गया, तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। जेल, स्थानीय शासन, कृषि, जन जन स्वास्थ्य, राज्य के अंदर होने वाला व्यापार, न्याय विभाग या फिर भूमि से रिलेटेड जो भी है, मेला कर, ये जो भी है, वो सब राज्य सूची के अंतर्गत आता है। आगे है समवर्ती सूची, मतलब जो दोनों में है समवर्ती सूची, इसमें वर्तमान में 52 सब्जेक्ट आता है समवर्ती सूची में। इसके अंतर्गत दिए गए विषय पर केंद्र और राज्य दोनों सरकार कानून बना सकता है, परंतु कानून के विषय समान होने पर केंद्र सरकार द्वारा बनाया गया कानून ही मान्य होगा। इसको थोड़ा ध्यान रखना, अच्छे एग्जाम में आपको कथन स्टेटमेंट करके ये पूछ सकता है। इस सेंटेंस को फिर से रिपीट करते हैं। कानून के विषय समान होने पर केंद्र सरकार द्वारा बनाया गया कानून ही मान्य होगा। राज्य सरकार द्वारा बनाया गया कानून केंद्र सरकार के साथ बनने वाले कानून को समाप्त हो जाता है। मतलब जहां पे राज्य का कोई कानून है और केंद्र अपना कानून बना दिया तो राज्य का कानून वहां क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। सिंपल शब्दों में ये कह सकते हैं कि समवर्ती सूची में जो कानून है वहां पे केंद्र सरकार का पावर अधिक है। ओके, संविधान के लागू होने के समय समवर्ती सूची की संख्या कितनी थी, सैंतालीस थी, वर्तमान में बावन है। कौन कौन से? दीवानी और फौजदारी, कानून एवं प्रक्रिया, विवाह तथा तलाक, शिक्षा, आर्थिक नियोजन, बिजली, समाचार पत्र, श्रमिक संघ, वन, ये सब क्या हो गया है, समवर्ती सूची में आता है। याद रखिएगा बिजली जो है, अब राइट टू बिजली, बिजली का भी अधिकार की बात की जा रही है, तो आगामी टाइम में जैसे शिक्षा का अधिकार एक कानून मतलब हमारा मौलिक अधिकार हो गया है, तो हो सकता है बिजली का अधिकार भी आने वाले टाइम में, क्योंकि जिस प्रकार शिक्षा काफ़ी ज़रूरी है ना, तो उसी प्रकार बिजली भी काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि शिक्षा कब मिलेगा, आजकल तो पूरा मॉडर्न है, टेक्निकल मीन्स शिक्षा मिल रहा है सबको, आप लोग भी पढ़ रहे हो, अगर बिजली ही चली जाए तो कैसे शिक्षा लोगे। तो मोदी जी ने हालांकि चौदह दिसंबर को जो एक मीटिंग हुआ था ना, उस दिन ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है, उस दिन उन्होंने कहा कि बिजली को मनाया जाएगा, ये राइट टू इलेक्ट्रिसिटी की बात कही है। देखो अब कितना हद तक ये सही हो पाता है। अब यहाँ पे नोट दिया गया है, समवर्ती सूची का प्रावधान जम्मू कश्मीर राज्य के संबंध में नहीं है। समवर्ती सूची हालांकि अब ये गलत हो जाएगा, जम्मू कश्मीर के बारे में भी सही है, क्योंकि जम्मू कश्मीर को तीन सौ सत्तर आर्टिकल जो था अलग प्रोविजन देता था, अब वो हट गया है।
अब आगे आठवीं अनुसूची काफी इंपॉर्टेंट है, सारे अनुसूची आपको याद होनी चाहिए, कम से कम ये याद होना चाहिए कि इसमें यह किससे रिलेटेड है। ओके, तो आठवीं अनुसूची का संबंध किससे है? तो इसमें 22 क्षेत्रीय भाषाओं का उल्लेख है। इसमें पूरा लाइन पढ़ते हैं, इसमें भारत की 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है। मूल रूप से आठवीं अनुसूची में 14 भाषाएं थी। जहां भी मूल रूप लिखा गया है मतलब प्रारंभिक टाइम में जब संविधान बना हुआ था, मतलब 26 जनवरी 1950 जिस दिन संविधान लागू हुआ था, उससे पहले जो चीज़ उसमें इंडल्ज हो गया वो हो गया मूल संविधान, ठीक ना। तो उसमें 14 भाषाएं थी। उन्नीस सौ सड़सठ में 21वां संविधान संशोधन होता है और जिसमें सिंधु को, सिंधी भाषा को जोड़ा गया। उन्नीस सौ बिरानवे में इकहत्तरवां संविधान संशोधन होता है जिसमें कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली को जोड़ा गया। 2003 में बिरानवा संविधान संशोधन, जो कि भाषा के रिगार्डिंग लेटेस्ट जो संविधान संशोधन है वो बिरानवा संविधान संशोधन 2003 में हुआ था, जिसमें मैथिली, संथाली, डोगरी और बोडो को आठवीं अनुसूची में जोड़ दिया गया। वर्तमान में कितने हैं? 22। याद रखिएगा, इंग्लिश, भोजपुरी ये सब जो है आठवीं अनुसूची में नहीं है, क्योंकि इंग्लिश और भोजपुरी दोनों थोड़ा पॉपुलर लैंग्वेज है पर संविधान में नहीं है, तो इसके रिगार्डिंग कई सारे प्रश्न बन जाते हैं। संस्कृत है या नहीं है? संस्कृत है, आठवीं अनुसूची में संस्कृत ऑलरेडी ऐड है। अब है नौवीं अनुसूची। भारत में यह अनुसूची प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी के द्वारा जोड़ा गया। इसके अंतर्गत राज्य द्वारा संपत्ति के अधिग्रहण की विधियों का उल्लेख किया गया है। इस सूची में सम्मिलित विषयों को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। वर्तमान में इस अनुसूची में दो सौ चौरासी अधिनियम है। नौवीं अनुसूची में कितने अधिनियम है? दो सौ चौरासी अधिनियम है। और साथ ही पहला संविधान संशोधन जो है वो किससे संबंधित है? तो वो नौवीं अनुसूची में ही संशोधन किया गया था, जो कि उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। अब यहाँ पे नोट में दिया गया है कि अब तक यह मान्यता था कि संविधान की नौवीं अनुसूची में सम्मिलित कानून की न्यायिक समीक्षा नहीं की जा सकती। ग्यारह जनवरी 2007 ईस्वी के संविधान पीठ के एक निर्णय द्वारा यह सत्यापित किया गया कि नौवीं अनुसूची में सम्मिलित किसी भी कानून को इस आधार पर चुनौती दी जा सकती है कि वह मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है तथा उच्चतम न्यायालय इस कानून की समीक्षा कर सकता है। ओके, क्योंकि मौलिक अधिकार का जो उल्लंघन, उल्लंघन करेगा वो क्या करेगा, मतलब कानून के समक्ष उसको लाया जा सकेगा। अब है दसवीं अनुसूची। दसवीं अनुसूची में दल बदल कानून है। दल बदल आपको याद रखना है, जब भी दसवीं अनुसूची कोई बोले आपके दिमाग में आना चाहिए दल बदल। ओके, यह संविधान में बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी के द्वारा जोड़ा गया था। इसमें दल बदल से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख है। दल बदल।
ग्यारहवां अनुसूची, यह मतलब यह अनुसूची संविधान के तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा जोड़ा गया है। इसमें पंचायती राज संस्थापकों का कार्य करना है। इसमें उनतीस विषय प्रदान किए गए हैं। आपको याद रखना है ग्यारहवीं अनुसूची का संबंध किससे है? पंचायती राज से है। इसमें कितने विषय दिए गए हैं? तो उनतीस। और कौन सा संविधान संशोधन है? तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे। आगे बारहवीं अनुसूची, सबसे लास्ट अनुसूची है बारहवीं। ये चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में ही जोड़ा गया था, जिसमें स्थानीय स्वशासन की बात की गई है। स्थानीय स्वशासन, नगर पालिका जिसको कहते हैं, नगर पालिका की बात की गई है, स्थानीय स्वशासन की बात की गई है, जिसमें अठारह विषय प्रदान किए गए हैं। अब हमारा छठा एक्सरसाइज है देसी रियासत का भारत में विलय। देसी रियासत का भारत में विलय। रियासतों को भारत में सम्मिलित करने के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में रियासती मंत्रालय बनाया गया था। रियासती मंत्रालय किसके मतलब नेतृत्व में बनाया गया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिसकी प्रतिमा है एक सौ बेरासी मीटर ऊंची प्रतिमा है और ये दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है, तो याद रखिएगा। जूनागढ़ जूनागढ़ रियासत को जनमत संग्रह के आधार पर हैदराबाद की रियासत को पुलिस कार्रवाई के माध्यम से और जम्मू कश्मीर रियासत को विलय पत्र पर हस्ताक्षर के द्वारा भारत में मिलाया गया था। देशी रियासतों को भारतीय संघ का अंग बनाने में सरदार वल्लभ भाई पटेल एवं बीपी मेनन ने सबसे महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। किस किसने? सरदार वल्लभ भाई पटेल और बीपी मेनन, बीपी मेनन और सरदार वल्लभ भाई पटेल। आगे जो सातवां एक्सरसाइज है, संघ और उसका राज्य क्षेत्र। संघ और उसका राज्य क्षेत्र। देखो सारे एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट है और मैं कोशिश करता हूं कि आपके एनटीपीसी एग्जाम से पहले इसको कंप्लीट कर दूं, तो ध्यान से देखिएगा और साथ ही अगर सेशन अच्छा लग रहा हो तो अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए, ओके, ताकि अधिक लोगों तक पहुंच पाए। भारत राज्यों का संघ है। भारत क्या है? राज्यों का संघ है, जिसमें संप्रति अट्ठाईस राज्य, फिर ये गलत है यहाँ पे कित-, चलो अट्ठाईस राज्य तो सही है अपना, और केंद्र शासित प्रदेश अब कितने हैं? आठ है। अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश। अनुच्छेद एक क्या कहता है कि भारत अर्थात इंडिया जो है राज्यों का संघ है, यूनियन ऑफ स्टेट है, राज्यों का संघ। राज्य और उसके राज्य क्षेत्र वे होंगे जो पहली अनुसूची में विनिर्दिष्ट है। भारत के राज्य क्षेत्र में अर्जित किए गए अन्य राज्य क्षेत्र समाविष्ट होंगे। अनुच्छेद दो कहता है कि भारत की संसद को विधि द्वारा ऐसे निबंधनों और शर्तों पर जो एक ठीक समझे संघ में नए राज्य का प्रवेश या उसकी स्थापना की शक्ति प्रदान की गई है। फिर से रिपीट करेंगे इसको हम अनुच्छेद दो को कि भारत की संसद को विधि द्वारा ऐसे निबंधनों और शर्तों पर जो वह ठीक समझे। संघ में नए राज्य का प्रवेश या उसकी स्थापना की शक्ति प्रदान की गई है। नए राज्य के प्रवेश से मतलब है कि नए राज्य का गठन भी कर सकता है या दूसरे देश से अगर नया राज्य कोई सी अपने में मिलाएगा तो उसका भी बात किया गया है अनुच्छेद दो के अंतर्गत। अनुच्छेद तीन में है नए राज्यों के निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्र और सीमाओं या नामों में परिवर्तन संसद विधि द्वारा कर सकती है। ये काफी इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद तीन तो इंपॉर्टेंट है ही, पर ये लाइन जो है ना वो इंपॉर्टेंट है कि राज्य का जो नाम चेंज करेगा ना वो कौन करेगा, संसद विधि के द्वारा करेगा, संसद का नियम करेगा, संसद नाम चेंज करेगा। राज्य का जो नया बाउंड्री होता है या फिर जो नया स्टेट बनेगा उसमें कौन करेगा, संसद करेगा। भारतीय संविधान के भाग यहाँ पे दिए गए हैं, काफी अच्छे से पढ़ो, याद हो जाए ताकि, क्योंकि एक बार अगर ये याद हो गया ना तो आप आसानी से थोड़ा एलिमिनेट करके क्वेश्चन को बना पाओगे। तो संघ और राज्य क्षेत्र के बारे में दिया गया अनुच्छेद एक से चार तक, इसमें बार बार रिपीट करूंगा। अनुच्छेद एक से लेकर चार तक क्या है कि संघ और उसका राज्य क्षेत्र से संबंधित कानून। अनुच्छेद एक से चार तक क्या है, संघ और उसका राज्य क्षेत्र। पाँच से लेकर ग्यारह के बारे में नागरिकता के बारे में दिया गया, सिटीजनशिप के बारे में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक। अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक क्या दिया गया है, नागरिकता के बारे में। नागरिकता के बारे में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह, पाँच से ग्यारह, फिर ग्यारह, फिर बारह से पैंतीस तो क्या है, मौलिक अधिकार है, फंडामेंटल राइट है। बारह से पैंतीस क्या है, मौलिक अधिकार है। नीति निर्देशक तत्व, नीति निर्देशक तत्व ये कहाँ से लिया गया है, ये प्रश्न पूछ दिया था अभी बिहार एसएससी का जो मेंस हुआ था ना, बिहार एसएससी मेंस, उसमें पूछ दिया गया था। छत्तीस से इक्यावन तक है, ये आयरलैंड से लिया गया, ये पूछा गया था कि कहाँ से लिया गया। नीति निर्देशक तत्व छत्तीस से इक्यावन तक है। मूल कर्तव्य, मूल कर्तव्य इक्यावन के कौम है, रसिया से लिया गया है, रसिया, फेडरल रसिया। संघ, संघ के बारे में मिलेगा आपको बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक। संघ के बारे में, केंद्र के बारे में इक्यावन, सॉरी बावन से लेकर एक सौ इक्यावन, बावन से लेकर एक सौ इक्यावन। राज्य के बारे में एक सौ बावन से लेकर दो सौ सैंतीस, एक सौ बावन से लेकर दो सौ सैंतीस। पहली अनुसूची के भाग ख के राज्य दो सौ अड़तीस में है। संघ राज्य क्षेत्र मतलब यूनियन टेरिटरी जिसे कहते हैं वो दो सौ उनचालीस से लेकर बयालीस तक है, दो सौ उनचालीस से लेकर बयालीस तक है। पंचायत के बारे में दो सौ तैंतालीस और उसका क से लेकर नौ तक, दो सौ तैंतालीस किससे संबंधित है, पंचायत से। नगर पालिका दो सौ तैंतालीस का तो से लेकर य यक्ष तक है। सहकारी समिति य ज से लेकर य नौ तक है, दो सौ तैंतालीस ही है ये सारा, ठीक ना। अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए दो सौ चौवालीस का क है, दो सौ चौवालीस और दो सौ चौवालीस का क। संघ और राज्यों के बीच संबंध यह है दो सौ पैंतालीस से दो सौ तिरसठ, दो सौ पैंतालीस से दो सौ तिरसठ।
वित्त संपत्ति संविदाएं और वाद दो सौ चौंसठ से दो सौ चौंसठ से तीन सौ का क, दो सौ चौंसठ से तीन सौ का क, वित्त संपत्ति संविदाएं। भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार वाणिज्य एवं समागम है तीन सौ एक से तीन सौ सात, तीन सौ एक से तीन सौ सात। संघ एवं राज्य के अधीन सेवाएं तीन सौ आठ से लेकर तीन सौ तेईस। मैं इसका स्क्रीनशॉट जो है ना, ये जो लिस्ट है उसका मैं Telegram ग्रुप पे सेंड कर दूंगा, तो उसको भी देख लीजिएगा एक बार, इसे रिवाइज कर लीजिएगा जोर से थोड़ा पढ़ के, जैसे पढ़ रहा हूँ ना अभी वैसे ही। अधिकरण तीन सौ तेईस से लेकर तीन सौ तेईस ख तक। निर्वाचन के बारे में दिया गया है तीन सौ चौबीस से लेकर तीन सौ उनतीस निर्वाचन। कुछ वर्गों के संबंध में विषय उपबंध तीन सौ तीस से तीन सौ बयालीस। राज्य भाषा तीन सौ तैंतालीस में मेन है कि हिंदी हमारी राज्य भाषा है, पर राज्य भाषा के बारे में तीन सौ तैंतालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन तक। आपात उपबंध तीन सौ बावन से तीन सौ साठ, आपात उपबंध तीन सौ बावन से तीन सौ साठ। प्रकीर्णन तीन सौ इकसठ से लेकर तीन सौ सड़सठ। संविधान संशोधन तीन सौ अड़सठ में दिया गया, काफी इंपॉर्टेंट है, संविधान संशोधन तीन सौ अड़सठ में दिया गया है। अस्थायी संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध यह तीन सौ उनहत्तर से लेकर तीन सौ बिरानवे तक। संक्षिप्त नाम, प्रारंभ, हिंदी की प्राधिकृत पाठ और निरसन तीन सौ तिरानवे से लेकर तीन सौ पंचानवे तक। अब आगे जो हमारा एक्सरसाइज है वो है राज्य का पुनर्गठन, तो इसको भी हम इसी वीडियो में कंप्लीट करेंगे। वीडियो का आप ध्यान से देखना है, एक बार में अगर पूरा नहीं देख पा रहे हो तो अभी आधा देख लो, फिर अगले टाइम में आधा देख लेना, पर पूरा ध्यान से देखना, तभी एग्जाम में आपको हेल्प करेगा। राज्य का पुनर्गठन, भाषा के आधार पर राज्य का पुनर्गठन उचित है या नहीं, इसकी जांच के लिए संविधान सभा के अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद ने इलाहाबाद उच्च न्यायालय के अवकाश प्राप्त न्यायाधीश एस के धर की अध्यक्षता में चार स्तरीय चार संसदीय आयोग की नियुक्ति की। इस आयोग ने भाषा के आधार पर राज्य के पुनर्गठन का विरोध किया और प्रशासनिक सुविधा के आधार पर राज्यों के पुनर्गठन का समर्थन किया। मतलब समझ रहे हो, पहला जो एक सम्मेलन बना था उसमें कहा गया था कि राज्य के आधार, भाषा के आधार पर अगर राज्य बनाते हो ना तो ये गलत है, ये गलत है। कभी मैं अच्छे से डिटेल में बताऊंगा, थोड़ा ब्रीफली बता देता हूँ क्यों गलत है। अगर आप भाषा के आधार पर, कास्ट के आधार पर अगर भेदभाव करके स्टेट बनाते हो ना, तो आज ना कल ये आप फिक्स कर देते हो कि कल वो भाषा के आधार पर वो बोलेगा कि हमें एक अलग देश भी घोषित कर दो, क्योंकि वे दूसरे स्टेट से अपने आप को अलग महसूस करते हैं। भाषा लिंक जोड़ता है। अगर आपको ये एहसास कब होता होगा ना, जब आप मान लो, मैं अपनी एक बात बता रहा हूँ, मैं कश्मीर गया हुआ था, ठीक ना, मुझे मैथिली आती है, तो कश्मीर गया हुआ था, वहाँ पे एक दुकानदार जो था ना, मतलब हम लोगों से हिंदी में बात कर रहा था, कुछ कुछ खरीद रहे थे हम लोग, मूंगफली अखरोट खरीद रहे थे, तो उसके घर से फ़ोन आ गया और वो उसने मैथिली में कहा। तो ऐसा नहीं था कि वो मुझे डिस्काउंट कर देता या कुछ ऐसा था, पर मुझे एक अजीब सी फीलिंग आई, मतलब एक एनर्जी होती है ना अंदर से, वो आ जाना कि चलो अपना आदमी यहाँ भी है, पूरा भारत एक ही है। मैं ये नहीं कह रहा कि वो हमारे दुश्मन थे या कुछ ऐसा, पर ऐसा लगने लगता है। तो भाषा काफ़ी कोरिलेट करता है। आपके साथ भी होता होगा जब आप दिल्ली या कहीं पे जाते होगे या किसी अपने दोस्त को देखते होगे या आपका जो रीजनल लैंग्वेज है उसमें कोई बात कर रहा है ना, तो आपके अंदर एक एनर्जी आ जाता है, मीन्स एक अलग चमक आ जाती है कि चलो ये भी अपना ही है। तो भाषा के आधार पे कभी भी देश को नहीं बांटना चाहिए, राज्य को नहीं बांटना चाहिए, ये गलत कर देता है आगे। तो अगर कभी इंटरव्यू में आपको इस टाइप के प्रश्न आए तो आप ऐसा लिख कह सकते हो। ओके, आगे दिया गया है धर आयोग ने धर आयोग के निर्णय की परीक्षा करने के लिए कांग्रेस कार्य समिति ने अपने जयपुर अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया की एक समिति का गठन किया। इस समिति ने भाषाई आधार पर राज्य के पुनर्गठन मांग को खारिज कर दिया। पर याद रखिएगा, भाषाई आधार पर ही पहला राज्य बना था आंध्र प्रदेश, लेकिन वो सही नहीं है। ओके, नेहरू, पटेल एवं सीतारमैया समिति की रिपोर्ट के बाद मद्रास राज्य के तेलुगु भाषियों ने पोटी श्री रामुल्लू के नेतृत्व में आंदोलन प्रारंभ कर दिया। अंठावन दिन के अमरण अनशन के बाद 15 दिसंबर उन्नीस सौ बावन को रमालू की मृत्यु हो गई, जो इस अनशन पे बैठा हुआ था। रमालू की मृत्यु के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र, उस टाइम में ये थे, नेहरू थे, जवाहरलाल नेहरू ने तेलुगु भाषियों के लिए पृथक आंध्र प्रदेश का गठन की घोषणा कर दी। 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी को आंध्र प्रदेश राज्य का गठन हो गया। यह राज्य स्वतंत्र भारत में भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य था। ओके, याद रखिएगा, भाषा के आधार पर बनने वाला, गठित होने वाला पहला राज्य कौन सा था? तो आंध्र प्रदेश था। उस समय आंध्र प्रदेश की राजधानी कहाँ थी? कर्नूल थी, कर्नूल। राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष फजल अली थे। राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? फजल अली, फजल अली। इसके अन्य सदस्य भी थे पंडित हृदयनाथ कुंजरू, पंडित हृदयनाथ कुंजरू और सरदार के एम पनिक्कर, सरदार के एम पनिक्कर। राज्य पुनर्गठन अधिनियम जुलाई उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में पास किया गया। राज्य पुनर्गठन अधिनियम जुलाई उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में पास किया गया। इसके अनुसार भारत में चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेश स्थापित किए गए। राज्य पुनर्गठन आयोग उन्नीस सौ तिरपन में गठित हुआ। कब हुआ? उन्नीस सौ तिरपन में, उन्नीस सौ तिरपन। नवंबर उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को कांग्रेस की सरकार ने अपनी सभी बस्तियां पुदुचेरी, यानम, चंद्रनगर और केरिकल को भारत को सौंप दिया। अट्ठाईस मई उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी को इस संबंध में संधि पर हस्ताक्षर हो गया। इसके बाद इन सभी को मिलाकर पांडिचेरी संघ राज्य क्षेत्र का गठन किया गया। पांडिचेरी संघ राज्य क्षेत्र का यूनियन टेरिटरी का गठन किया गया।
भारत सरकार ने 18 दिसंबर 1961 को गोवा, दमन व द्वीप की मुक्ति के लिए पुर्तगालियों के विरुद्ध कार्रवाई की और उन पर पूर्ण अधिकार कर लिया। बारहवें संविधान संशोधन द्वारा गोवा, दमन व द्वीप को प्रथम परिशिष्ट में शामिल करके भारत का अभिन्न अंग बना लिया गया। प्रश्न ये आ सकता है कि दमन और द्वीप को, गोवा को भारत का अभिन्न अंग कब बनाया गया? 1961 में। बारहवां संविधान संशोधन इसी से संबंधित है। वर्तमान समय में भारत में, फिर गलत है यहाँ पे, 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश है। इन्हें ही संविधान की प्रथम अनुसूची में शामिल किया गया है। अब आगे है क्षेत्रीय परिषद। आगे एक लिस्ट दिया गया, उसको हम पढ़ते हैं कुछ देर में। क्षेत्रीय परिषद, भारत में 5 क्षेत्रीय परिषद है। इनका गठन राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है और केंद्रीय गृह मंत्री और राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत केंद्रीय मंत्री क्षेत्रीय परिषद का अध्यक्ष होता है। जो केंद्रीय मंत्री होता है, राष्ट्रपति द्वारा जो मनोनीत केंद्रीय मंत्री होता है, वही इस क्षेत्रीय परिषद का अध्यक्ष होता है। संबंधित राज्यों के मुख्यमंत्री उपाध्यक्ष होते हैं, जो प्रतिवर्ष बदलते रहते हैं। यह राज्य या, यह केंद्र राज्य संबंधों को सुधारने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। क्षेत्रीय परिषद को 1956 ईस्वी में राज्य पुनर्गठन अधिनियम के तहत स्थापित किया गया। अतः यह संवैधानिक निकाय है, किंतु यह संवैधानिक निकाय नहीं है। मतलब मूल संविधान में नहीं था, बाद में जोड़ा गया, तो संवैधानिक निकाय तो है किंतु संवैधानिक निकाय नहीं है। आगे पहला दिया गया यहाँ पे उत्तर क्षेत्रीय परिषद, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, जम्मू कश्मीर राज्य तथा चंडीगढ़ एवं दिल्ली संघ राज्य क्षेत्र है। मध्य क्षेत्र परिषद में उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड और छत्तीसगढ़। पूर्वी क्षेत्रीय प्रदेश में बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, झारखंड, असम, सिक्किम, मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम। पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद की बात करें तो गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, दमन एंड दीव और दादर तथा नगर हवेली संघ राज्य क्षेत्र है। दक्षिणी क्षेत्रीय परिषद में आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु और पुदुचेरी। और पूर्वोत्तर परिषद, छठा लास्ट पूर्वोत्तर परिषद है, इसका गठन संघीय अधिनियम पूर्वोत्तर परिषद अधिनियम 1971 द्वारा किया गया। यह 8 अगस्त 1972 को अस्तित्व में आया। इसके सदस्यों में असम, मणिपुर, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मेघालय, त्रिपुरा और सिक्किम सम्मिलित है। उन्नीस सौ चौरानवे में सिक्किम पूर्वोत्तर परिषद का आठवां सदस्य बना। इसके कार्य कुछ अतिरिक्त कार्य सहित वही हैं जो क्षेत्रीय परिषद के हैं। अच्छा, इसमें कुछ कुछ छूट गया, उसको पहले कंप्लीट करते हैं। यहाँ पे राज्य में गठित क्षेत्रीय परिषद में तो उत्तरी क्षेत्रीय का हेडक्वार्टर आपको कहाँ मिलेगा? नई दिल्ली। मध्य वाले का इलाहाबाद, पूर्वी वाले का मिलेगा कोलकाता, पश्चिमी क्षेत्र का मुंबई और दक्षिण क्षेत्र का चेन्नई। यहाँ एक लिस्ट दिया गया है राज्य का गठन कब किसका हुआ, तो एक बार ब्रीफली याद कर लो, क्योंकि उस दिन वो स्टेट डे मनाया जाता है तो ये पूछा जाता है एग्जाम में। अच्छा भी पूछा गया था बिहार एसएससी वाले में कि म्यांमार कब स्वतंत्र हुआ था, तो 1971 में। तो ऐसे प्रश्न आजकल पूछे जा रहे हैं, तो याद रखिएगा।
आंध्र प्रदेश एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ तिरपन, जिस बार राज्य पुनर्गठन आयोग का स्थापना किया गया था। महाराष्ट्र एक मई 1960 और गुजरात एक मई 1960, दोनों एक ही साथ, महाराष्ट्र गुजरात, महाराष्ट्र गुजरात, महाराष्ट्र गुजरात एक मई उन्नीस सौ इकसठ, एक मई उन्नीस सौ इकसठ। महाराष्ट्र और गुजरात में मजदूर बहुत जाता है क्योंकि उस दिन एक मई को मजदूर दिवस मनाते हैं, तो महाराष्ट्र और गुजरात का 1960 में। नागालैंड एक दिसंबर, नागालैंड एक दिसंबर, नागालैंड एक दिसंबर, नागालैंड एक दिसंबर, ऐसे याद करो, नागालैंड जाओगे तो एड्स हो जाएगा एक दिसंबर, कैसे भी मतलब गलत नहीं लेगा लेना कोई, वैसे याद करने के लिए बोल रहा हूँ। नागालैंड एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ तिरसठ। हरियाणा एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ, हरियाणा एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ। हिमाचल प्रदेश पच्चीस जनवरी, हिमाचल प्रदेश पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर हिमाचल प्रदेश। मेघालय इक्कीस जनवरी, मेघालय त्रिपुरा मणिपुर सबका एक ही दिन है, इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर। फिर से रिपीट करो, मेघालय मणिपुर त्रिपुरा, मेघालय मणिपुर त्रिपुरा, मेघालय मणिपुर त्रिपुरा, मेघालय मणिपुर त्रिपुरा, मेघालय मणिपुर त्रिपुरा इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर, इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर। आगे सिक्किम, सिक्किम का होता है छब्बीस अप्रैल, इक्कीस, सिक्किम का छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर। मिजोरम का बीस फरवरी उन्नीस सौ सतासी, बीस फरवरी उन्नीस सौ सतासी। अरुणाचल प्रदेश का बीस फरवरी उन्नीस सौ सतासी को ही। गोवा का तीस मई उन्नीस सौ सतासी, गोवा का तीस मई उन्नीस सौ सतासी। छत्तीसगढ़ छब्बीसवां राज्य बना था, हालांकि ये सब भूल जाओ छब्बीसवां सत्ताईसवां, क्योंकि अब सब कुछ चेंज हो गया है। छत्तीसगढ़ एक नवंबर दो हज़ार को, उत्तराखंड नौ नवंबर दो हज़ार को, झारखंड पंद्रह नवंबर दो हज़ार को, तेलंगाना दो जून दो हज़ार चौदह। तो जैसे दो जून है ना, उस दिन मनाएंगे तेलंगाना दिवस। पंद्रह नवंबर को ये झारखंड दिवस, क्योंकि बिरसा मुंडा का भी जन्म हुआ था उसी दिन। अब देखो आगे जो लेसन है वो है भारतीय नागरिकता, इसको अब हम अगले वीडियो में कंप्लीट करेंगे। सेशन अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक और शेयर करना आपका काम है, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करो। पसंद नहीं आ रहा तब तो कोई बात नहीं, डिसलाइक करो, पर कारण जरूर बताओ ताकि वीडियो को इंप्रूव कर पाए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं lucent GK यानी लूसेंट सामान्य ज्ञान का बुक है, सब्जेक्टिव बुक है, जिसमें हमारा चल रहा है भारतीय संविधान और आज पढ़ रहे हैं नौवां एक्सरसाइज। देखिए हो सकता है आपको कुछ एक्सरसाइज में नहीं मिल रहा होगा क्योंकि मैंने एक ही वीडियो में कई सारे एक्सरसाइज कंप्लीट कर दिए हैं, ठीक ना, क्योंकि वीडियो थोड़ा लंबा बनाना है और बुक को तेज़ी से कंप्लीट करना है। तो अगर आप एक लाइन से उसको देखते हो ना, क्योंकि अभी तक चार से पाँच वीडियो आया है और हम नौवें एक्सरसाइज पे हैं, तो वीडियो आपका मतलब हर लेसन का बना हुआ है, स्किप नहीं हुआ है, लेकिन आपको पूरा एक लाइन से देखना होगा तभी वो मिल पाएगा। ओके, मैं क्या करूँगा, प्लेलिस्ट जो है उसका लिंक Telegram पे सेंड कर दूंगा, प्लेलिस्ट में पूरा वीडियो दिया रहता है, आपको आसानी से मिल जाएगा। ओके, तो आज पढ़ रहे हैं भारतीय नागरिकता और जो भी एक्सरसाइज आगे होगा उसको कवर करेंगे।
ये आपके भाग दो में है, अनुच्छेद पाँच सौ पाँच से लेकर ग्यारह तक। भाग एक जो था, भाग एक उसमें एक से लेकर चार तक था, जिसमें हम पढ़े थे कि संघ राज्य क्षेत्र के बारे में था। और अभी क्या है, भाग दो अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह, इसमें है नागरिकता के बारे में। भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान है। पहले कभी जम्मू कश्मीर में दोहरी नागरिकता हुआ करता था, पर अब ऐसा है नहीं, पूरे भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान है। भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 ईस्वी के अनुसार निम्न में से किसी एक आधार पर नागरिकता प्राप्त की जा सकती है। किस किस के आधार पर? तो पहला है जन्म के आधार पर। प्रत्येक व्यक्ति जिसका जन्म संविधान लागू होने अर्थात 26 जनवरी 1950 ईस्वी को या उसके पश्चात भारत में हुआ हो, वह जन्म से भारत का नागरिक होगा। अपवाद, राजनयिकों के बच्चे, विदेशियों के बच्चे, वो सब भी क्या होगा, भारतीय होगा। जैसे मान लो कोई अमेरिकन है, यहाँ इंडिया घूमने के लिए आया, इंडिया में उसके बच्चे का जन्म हुआ, तो उसके पास नागरिकता किसका हो जाएगा? उस बच्चे के पास भारत का नागरिकता हो जाएगा। एक कंट्रोवर्शियल टॉपिक है, जैसे कि मान लो कोई प्लेन से जा रहा है, ठीक ना, मैंने इंडिया में चढ़ा और अमेरिका में उतरना है, ठीक, तो उस दौरान अगर किसी को बच्चा हो गया, मान लो बीच में इराक पड़ता है, मान लो इंडिया से अमेरिका जा रहा है, ठीक ना, बीच में इराक है, अब उस बच्चे का जन्म वहां पे इराक के ऊपर में हो गया, तो उस बच्चे के पास किसकी नागरिकता होगी? तो जहां तक का प्लेन जा रहा है ना, अमेरिका तक जा रहा था, तो उस बच्चे के पास अमेरिका की नागरिकता होगी। क्लियर? ये कुछ दिन पहले ये जजमेंट आया हुआ था। आगे वंश परंपरा द्वारा नागरिकता। भारत के बाहर अन्य देश में 26 जनवरी 1950 ईस्वी के पश्चात जन्म लेने वाला व्यक्ति भारत का नागरिक माना जाएगा यदि उसके जन्म के समय उसके माता-पिता में से कोई भारत का नागरिक हो तो। जैसे कि कल्पना चावला सब थी, तो उनके माता-पिता क्या थे, भारतीय थे, और उनका जन्म हो गया अमेरिका में, या फिर माता-पिता यहाँ के हैं, 26 जनवरी से पहले अगर कहीं बाहर जन्म हुआ तब भी वो क्या होगा, भारत का नागरिकता होगा। भारत की नागरिकता के आधार पर विदेश में जन्म लेने वाले को नागरिकता प्रदान करने का प्रावधान नागरिकता संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे द्वारा किया गया है। ये सूत्र याद रखिएगा, पूछा जाता है। नागरिकता प्राप्त करने का प्रावधान नागरिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे के द्वारा दिया गया है, जिसमें विदेश में जन्म लेने पर नागरिकता मिलती है। देशीयकरण द्वारा नागरिकता। भारत सरकार से देशीयकरण का प्रमाण पत्र प्राप्त कर भारत की नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं। भारत सरकार से देशीयकरण का प्रमाण पत्र प्राप्त करके भारत की नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं।
आगे है पंजीकरण द्वारा नागरिकता। निम्नलिखित वर्गों में आने वाले लोग पंजीकरण के द्वारा भारत की नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं, जैसे कि वे व्यक्ति जो पंजीकरण प्रार्थना पत्र देने की तिथि से छह माह पूर्व से भारत में रह रहे हो, वे भारतीय जो विभाज्य भारत से बाहर किसी देश में निवास कर रहे हो, वे भारतीय जो अविभाज्य भारत से बाहर किसी भी देश में निवास कर रहे हो, वे स्त्रियां जो भारतीयों से विवाह कर चुकी है या भविष्य में विवाह करेगी, तो इन सबको नागरिकता मिल जाएगा। भारतीय नागरिकों के नाबालिग बच्चे, राष्ट्रमंडल देशों के नागरिक जो भारत में रहते हो या भारत सरकार की नौकरी कर रहे हो, आवेदन पत्र देकर भारत की नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया। ये राष्ट्रमंडल देश थोड़ा याद रखिएगा। राष्ट्रमंडल देशों के नागरिक जो भारत में रहते हो या भारत सरकार की नौकरी कर रहे हो, आवेदन पत्र देकर भारत की नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं। भूमि विस्तार द्वारा यदि किसी नए भूभाग को भारत में शामिल किया जाता है तो उस क्षेत्र में निवास करने वाले व्यक्ति को स्वतः भारत की नागरिकता मिल जाएगी। क्लियर। भारतीय नागरिकता संशोधन अधिनियम 1986 में क्या आया था। इस अधिनियम के आधार पर भारतीय नागरिकता संशोधन अधिनियम 1955 के निम्नलिखित संशोधन किए गए हैं। 1955 में जो अधिनियम आया था तो 1986 में उसी को संशोधन किया गया, जिसमें अब भारत में जन्मे केवल उस व्यक्ति को नागरिकता प्राप्त की जाएगी जिसके माता-पिता में से एक भारत का नागरिक हो। दोनों होगा तब तो ऑलरेडी नागरिकता मिल ही जाएगा। जो व्यक्ति पंजीकरण के माध्यम से भारतीय नागरिकता प्राप्त करना चाहता है उन्हें अब भारत में कम से कम पाँच वर्ष तक निवास करना होगा। पहले यह अवधि छः माह की थी, मतलब पंजीकरण से छः महीना पहले भारत में आ जाओ नागरिकता मिल जाएगी। अब ये पाँच वर्ष कर दिया गया है। आगे है देशीयकरण द्वारा नागरिकता तभी प्रदान की जाएगी जबकि संबंधित व्यक्ति कम से कम दस वर्ष तक भारत में रह चुका हो। पहले यह अवधि पाँच वर्ष की थी। नागरिकता संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में यानी जम्मू कश्मीर और असम सहित भारत के सभी राज्यों पर लागू होता है। भारतीय नागरिकता का अंत, यह था नागरिकता हासिल करने के लिए क्या सब करना है। अब आगे दिया गया है कि नागरिकता कैसे खत्म कर दिया जाएगा, उसके भी निम्न प्रकार है। पहला दिया गया है नागरिकता का परित्याग करने पर, मतलब स्वेच्छा से आप चाहते हो कि हम छोड़ रहे हैं तो छोड़ दो। किसी अन्य देश की नागरिकता स्वीकार कर लेने पर, सरकार द्वारा नागरिकता छीनने पर, चाहे देशद्रोह का हुआ या कोई भी अन्य गतिविधि जिसके कारण सरकार नागरिकता छीन लेती है, तो ये सब कारण है।
जम्मू कश्मीर राज्य के विधानमंडल को निम्न विषयों के संबंध में राज्य में अस्थायी रूप से निवास करने वाले व्यक्तियों को अधिकार तथा विशेषाधिकार प्रदान करने की शक्ति प्रदान की गई है, जिसके अंतर्गत पहला है कि राज्य के अधीन नियोजन के संबंध में, राज्य में अचल संपत्ति के अर्जन के संबंध में, राज्य में अस्थायी रूप से बस जाने के संबंध में, छात्रवृत्तियां अथवा इसी प्रकार की सहायता जो राज्य सरकार प्रदान करते हैं तो वो विधानसभा को अलग से कुछ शक्ति प्रदान है। अब आगे हमारा है मौलिक अधिकार, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए मैं कहता हूँ कि जब भी कोई वीडियो देखते हो ना, चाहे अब अब कोई भी लूसेंट का, तो मैं एक ही वीडियो में कई सारे एक्सरसाइज कंप्लीट कर रहा हूँ, तो बीच बीच में बहुत अच्छा अच्छा एक्सरसाइज पड़ जा रहा है, तो पूरा आप ध्यान से देखो। देखो सारा इंपॉर्टेंट है, पर कुछ एक्सरसाइज से क्या होता है ना, अधिक प्रश्न आते हैं, जैसे कि अभी मौलिक अधिकार है तो काफ़ी अधिक प्रश्न आते हैं। तो ये आपका किस में है, भाग तीन में है। मौलिक अधिकार किस में है, भाग तीन में है, सॉरी पाँच लिख दिया मैंने, भाग तीन में है, और ये बारह से लेकर पैंतीस तक है, अनुच्छेद बारह से लेकर पैंतीस तक है। इससे पहले हम क्या पढ़े थे, भाग दो पढ़े थे पाँच से लेकर ग्यारह तक। उससे पहले क्या पढ़े थे, भाग एक अनुच्छेद एक से लेकर चार तक। ये आप श्रेणी क्रम में इसे याद रखो तो बहुत सारा क्वेश्चन को आप आसानी से डील कर पाओगे। अब देखो मौलिक अधिकार, इसे संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। मौलिक अधिकार को संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। इसका वर्णन संविधान के भाग तीन अनुच्छेद बारह से लेकर पैंतीस के मध्य वर्णित है। संविधान के भाग तीन को भारत का अधिकार पत्र, इनसे मैग्ना कार्टा कहा जाता है। इसे मूल अधिकारों का जन्मदाता भी कहा जाता है, क्योंकि मूल अधिकार इसी में है, तो मूल अधिकार का जन्मदाता किसको कहा जाएगा, भाग तीन को। मौलिक अधिकारों में संशोधन हो सकता है एवं राष्ट्रीय आपात के दौरान, जैसे तीन सौ बावन चल रहा होगा राष्ट्रीय आपात, तो जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता के आधार को छोड़कर अन्य मौलिक अधिकारों को स्थगित किया दिया जाता है। मतलब जो भी मौलिक अधिकार है उसमें एक तो जीवन जीने की, मतलब उन्नीस और इक्कीस, इस दोनों को छोड़कर जो भी मौलिक अधिकार है उसको खत्म कर दिया जाता है जब राष्ट्रीय आपातकाल लगा होता है। ओके, ये थोड़ा याद रखिएगा, जीवन जीने और व्यक्तिगत स्वतंत्रता को छोड़कर जो भी अधिकार है उसको बंद कर दिया जाता है। मूल संविधान में सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन चौवालीसवां संविधान संशोधन जो उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ था मोरारजी देसाई के टाइम में, संपत्ति के अधिकार को यानी अनुच्छेद तीस एवं उन्नीस का क जो था, मौलिक अधिकार की सूची से हटाकर इसको संविधान के अनुच्छेद तीन सौ एक के अंतर्गत कानूनी अधिकार के रूप में रख दिया गया। प्रश्न यहाँ से ये बनता है कि वर्तमान में संपत्ति का अधिकार कैसा अधिकार है? तो संपत्ति का अधिकार जो है वो कैसा अधिकार है? कानूनी अधिकार है। संपत्ति का अधिकार कैसा अधिकार है? कानूनी अधिकार है। चौवालीसवां संविधान संशोधन का संबंध किससे है? तो मूल अधिकार में संशोधन किया गया था। चौवालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? और भी कुछ कुछ हुआ था, पर 1978 में हुआ था। उस टाइम प्रधानमंत्री कौन थे? मोरारजी देसाई। संपत्ति का अधिकार अब किस अनुच्छेद में है? 300 के ए में है, 300 के ए में है। ओके, आगे बढ़ते हैं। 1931 में कराची अधिवेशन, अध्यक्ष उस टाइम में सरदार वल्लभ भाई पटेल थे कांग्रेस के, ने कांग्रेस के घोषणा पत्र में मूल अधिकार की मांग की। मूल अधिकारों का प्रारूप जवाहरलाल नेहरू ने बनाया था। काफी इंपॉर्टेंट है। प्रारूप समिति का अलग मीन्स अध्यक्ष कोई और थे, लेकिन मूल अधिकार का प्रारूप जो है वो किसने बनाया था? जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा इनका नाम। मूल अधिकार का प्रारूप किसने बनाया? जवाहरलाल नेहरू ने। और मूल अधिकार की मांग सबसे पहले किनके द्वारा किया गया था? तो 1931 के कराची अधिवेशन में सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा किया गया था, सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा। अब यहाँ पे जो मौलिक अधिकार है उनका नाम याद रखो और साथ ही वो किस अनुच्छेद में वो भी आपको याद करना है। समता का अधिकार, जिसको कहते हैं कानून के समक्ष सभी समान है, यह अनुच्छेद 14 से लेकर अनुच्छेद 18 तक। समानता का अधिकार, समानता का अधिकार रिपीट करो, बहुत इंपॉर्टेंट है। समानता का अधिकार अनुच्छेद 14 से 18, समानता का अधिकार अनुच्छेद 14 से 18। स्वतंत्रता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 19 से लेकर 22 तक। इसमें ये सब आता है, फ्रीडम ऑफ स्पीच, मतलब कहीं पे आप जो चले जाते हो जुलूस करने के लिए, स्वतंत्रता है ना वो सब, तो बोलने की स्वतंत्रता, ये सब क्या है? स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 19 से लेकर 22 तक है, अनुच्छेद 19 से लेकर 22 तक है। शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, यह अनुच्छेद 23 से लेकर 24। जैसे अभी सुनते होंगे कि मतलब काम अधिक होता है, वेतन कम मिलता है, समान काम समान वेतन, ये सब हल्ला हो रहा है ना, तो वो सब है शोषण के विरुद्ध अधिकार, ठीक ना। तो ये अनुच्छेद 23 से लेकर 24 तक है, अनुच्छेद 23 से लेकर 24 तक है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, जिस धर्म में आपकी रुचि है वो रखो, अनुच्छेद 25 से लेकर 28, अनुच्छेद 25 से लेकर 28 धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार अनुच्छेद 29 से लेकर 30 तक, अनुच्छेद 29 से लेकर 30 तक। और आगे है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, यह है अनुच्छेद 32, संवैधानिक उपचार अनुच्छेद 32, ये काफी इंपॉर्टेंट है, देखते हैं कुछ दिया गया है इसके बारे में, हाँ आगे दिया गया होगा, ठीक है ना, लेकिन अभी समझ लो, ये संवैधानिक उपचार है ना, भीमराव अंबेडकर ने इसे संविधान का आत्मा कहा है। इसमें 5 रिट जारी किया गया है, तो आगे हालांकि दिया गया हो क्योंकि सबका हेडलाइन दिया गया है।
समता का या समानता का अधिकार पहला टॉपिक है इसमें, या पहला मूल अधिकार है, फंडामेंटल राइट। अनुच्छेद इसमें चौदह दिया गया है कि कानून के समक्ष समानता है। विधि मतलब हुआ कानून, तो विधि के समक्ष समानता। इसका अर्थ यह है कि राज्य सभी व्यक्तियों के लिए एक समान कानून बनाएगा तथा उन पर एक समान लागू करेगा। मतलब कानून जो होगा वो एक जैसा बनेगा हर नागरिक के लिए। ओके, यह है अनुच्छेद चौदह। अनुच्छेद पंद्रह में दिया गया है कि धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या जन्म स्थल के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। राज्य के द्वारा धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग एवं जन्म स्थान आदि के आधार पर नागरिकों के प्रति जीवन जीवन के किसी भी क्षेत्र में भेदभाव नहीं किया जाएगा। अनुच्छेद सोलह में आता है कि लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता। राज्य के अधीन किसी पद पर नियोजन या नियुक्ति से संबंधित विषयों में सभी नागरिकों के लिए अवसर की समानता होगी। अपवाद है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं पिछड़ा वर्ग। अनुच्छेद सोलह है ये। अनुच्छेद सत्रह है अनटचेबिलिटी, स्पर्शता का अंत। अस्पृश्यता के उन्मूलन के लिए इसे दंडनीय अपराध घोषित कर दिया गया है। अनुच्छेद अठारह में है उपाधियों का अंत। सेना या विधि संबंधी सम्मान के सिवाय अन्य कोई भी उपाधि राज्य द्वारा प्रदान नहीं की जाएगी। भारत का कोई नागरिक किसी अन्य देश में बिना राष्ट्रपति की आज्ञा के कोई उपाधि स्वीकार नहीं कर सकता है। यह है अनुच्छेद अठारह। अनुच्छेद अठारह। साथ ही ये अनुच्छेद अठारह कह लो या अनुच्छेद चौदह भी है, अगर आप इसको कोरिलेट करो, जैसे उपाधियों का अंत है। अगर मान लो आप कोई काम, मतलब गलत काम या कोई अच्छा काम कर रहे हो ना, तो वहाँ पे आपका उपाधि मीन्स जो तारीफ बटोरने की बात आती है, दंड होता है, तो आपका उपाधि अंत हो जाता है। आपके साथ समान ट्रीटमेंट किया जाएगा जैसे समान नागरिक के साथ होता है। तो वही हुआ, कानून के समक्ष सभी समान है। आगे अपना नोट में दिया गया है यहाँ पे कि भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री एवं सेना द्वारा परमवीर चक्र, महावीर चक्र, वीर चक्र आदि पुरस्कार अनुच्छेद अठारह के तहत दिए जाते हैं। दूसरा जो मूल अधिकार है हमारा वो है स्वतंत्रता का अधिकार। अनुच्छेद उन्नीस में है वो। अनुच्छेद उन्नीस क्या है? स्वतंत्रता का अधिकार। मूल संविधान में सात तरह की स्वतंत्रता का उल्लेख है, अब सिर्फ छह है, क्योंकि संपत्ति के अधिकार को क्या कर दिया गया, कानूनी अधिकार करा दिया गया। ये उन्नीस के ऐप में था। चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा इसको हटा के तीन सौ कौ में जोड़ दिया था, अभी पढ़े थे ऊपर। छह तरह का अधिकार क्या सब है, तो उसमें अनुच्छेद उन्नीस A B C D E F G, F नहीं है, जी कर दिया गया है। तो जिसमें पहला है बोलने की स्वतंत्रता, बोलने की आज़ादी, शांतिपूर्वक बिना हथियार के एकत्रित होने और सभा करने की स्वतंत्रता, जिसे हम लोग कहते हैं ना कि अनशन कर रहे हैं उस टाइप का।
वो है। संघ बनाने की स्वतंत्रता, यूनियन बनाने की स्वतंत्रता है। देश के किसी भी क्षेत्र में आवागमन की स्वतंत्रता है। पर याद रखिएगा, अब ऐसा नहीं कि आपातकाल लगा है तो आप घूम रहे हो, ऐसा नहीं। देश के किसी भी क्षेत्र में निवास करने और बसने की स्वतंत्रता, अपवाद था जम्मू कश्मीर, अब वो भी हट गया। कोई भी व्यापार एवं जीविका चलाने की स्वतंत्रता, कोई भी व्यापार और जीविका, आप कोई भी व्यापार कर सकते हो। अब ऐसा नहीं कि आप ड्रग्स बेचना शुरू कर दो, ऐसा नहीं है, मतलब जो देश के हित में हो वो। ओके, नोट दिया गया प्रेस की स्वतंत्रता का वर्णन अनुच्छेद 19 के क में किया, 19 के ए में किया गया, काफी इंपॉर्टेंट है। प्रेस का जो स्वतंत्रता, मतलब बोलने की जो आज़ादी है, फ्रीडम ऑफ स्पीच, जैसे हम लोग प्रधानमंत्री को भी गाली दे देता है कोई, तो ये जो बोलने की आज़ादी है ना, ये अनुच्छेद 19 के ए में दिया गया, अनुच्छेद 19 के ए में। आगे आपका अनुच्छेद 20, अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। इसके तहत तीन प्रकार की स्वतंत्रता का वर्णन है। पहला है, किसी भी व्यक्ति को एक अपराध के लिए सिर्फ एक बार सजा मिलेगी। किसी भी व्यक्ति को एक अपराध के लिए सिर्फ एक बार सजा मिलेगी। अपराध करने के समय जो कानून है उसी के तहत सजा मिलेगी, ना कि पहले और बाद में बनने वाले कानून के तहत। मतलब ऐसा नहीं कि एक बार किसी ने कोई क्राइम किया, उसके लिए सजा मिल चुकी है, फिर पुलिस को मन किया कि नहीं इसको फिर से जेल करेंगे उसी क्राइम के लिए, तो ऐसा नहीं होगा। ओके, किसी भी व्यक्ति को स्वयं के विरुद्ध न्यायालय में गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। किसी भी व्यक्ति को स्वयं के विरुद्ध न्यायालय में गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। ये सब है अनुच्छेद 20। अनुच्छेद 21 में है प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण। किसी भी व्यक्ति को कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त उसके जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता है। व्यक्तिगत अधिकार। अनुच्छेद 21 के तहत प्रत्येक सरकार का दायित्व बनता है कि वह अपने नागरिक को स्वस्थ एवं स्वच्छ पर्यावरण उपलब्ध करवाए। इसके लिए भारतीय सरकार ने संसद में राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 पारित करवाया। अक्टूबर 2010 में राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की स्थापना की गई। राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण के मुख्य पीठ नई दिल्ली में है, जो ग्रीन ट्रिब्यूनल है वही है, जबकि चार अन्य पीठ भोपाल, पुणे, कोलकाता, चेन्नई में है। राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण देश में पर्यावरण से संबंधित मामलों के लिए उत्तरदायी है। अब ये प्रश्न जो है ना पूछ लिया था कि अब जय बिहार एसएससी में पूछा था कि राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण का स्थापना कब हुआ था, तो 2010 आपको टिक करना था उसमें। अनुच्छेद 21 का क, राज्य 6 से, यहाँ पे क्या लिखा है, अनुच्छेद 21 में क्या है कि 6 से 14 वर्ष की आयु के समस्त बच्चे को ऐसे ढंग से फिर से चलो इसको हम वैसे ही बोल देते हैं। अनुच्छेद 21 में दिया गया है कि 6 वर्ष से लेकर 14 वर्ष तक के बच्चे को शिक्षा निःशुल्क और अनिवार्य जो है वो राज्य करवाएगा, ठीक ना। ये छियासीवां संविधान संशोधन 2002 में ऐड किया गया और साथ ही शिक्षा जो है हमारे इसमें आता है, समवर्ती सूची में आता है, कंकरेंट लिस्ट में, स्टेट और राज्य दोनों का विषय है। ओके, आगे अनुच्छेद 22, कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध में संरक्षण। अगर किसी भी व्यक्ति को मनमाने ढंग से हिरासत में ले लिया गया है तो उसे तीन प्रकार की स्वतंत्रता प्रदान की गई है। पहला, हिरासत में लेने का कारण बताना होगा। 24 घंटे के अंदर आने जाने के समय को छोड़कर उससे दंडधीरता के समक्ष, मतलब न्यायाधीश जो होता है उसके समक्ष पेश किया जाएगा। उसे अपने पसंद के वकील से सलाह लेने का अधिकार है। ये जो किसी को पकड़ के जेल में डाल दो ना, ये 1919 में जो रॉलेट एक्ट आया था ना, सेम यही कानून अभी भी हमारे देश में लग रहा है। ये काफ़ी गलत है, ठीक ना। यहाँ पे पुलिस की मनमानी चलना शुरू हो जाता है। पुलिस कह लो या राज्य जो स्टेट गवर्नमेंट होता है उसका, किसी को पकड़ के जेल में डाल दो, चाहे आप एक सप्ताह भी या तीन दिन भी डाल देते हो तो काफ़ी गलत इम्पैक्ट पड़ जाता है ना वो। निवारक निरोध, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 22 के खंड 3, 4, 5 तथा 6 में तत्संबंधी प्रावधानों का उल्लेख है। निवारक निरोध कानून के अंतर्गत किसी व्यक्ति को अपराध करने के पूर्व ही गिरफ्तार किया जाता है। देख रहे हो ना, अपराध करने के पूर्व ही गिरफ्तार किया जाता है। निवारक निरोध का उद्देश्य व्यक्ति को अपराध के लिए दंड देना नहीं, वरन उसे अपराध करने से रोकना है। वस्तुतः यह निवारक निरोध राज्य की सुरक्षा, लोक व्यवस्था बनाए रखने एवं भारत की सुरक्षा संबंधी कारणों से हो सकता है। जब किसी व्यक्ति के निवारक निरोध में किसी विधि के अधीन गिरफ्तार किया जाए तब कैसे हो सकता है? सरकार ऐसे व्यक्ति को केवल तीन महीने तक अभिरक्षा के निरुद्ध कर सकती है। यदि गिरफ्तार व्यक्ति को तीन माह से अधिक समय के लिए निरुद्ध करना होता है तो उसे एक सलाहकार बोर्ड का प्रतिवेदन प्राप्त करना होता है। अभी हम देख रहे थे, एक मतलब पढ़ रहे थे, बुक पुराना ही था, इसरो का बहुत पुराना जो एक साइंटिस्ट था ना, जो काफ़ी मतलब अगर अब वो जेल नहीं गया होता तो बहुत आगे चला जाता हमारा जो स्पेस ऑर्गेनाइजेशन है। उसको कोई विदेशी मतलब ऐसा मिल के प्लानिंग होता है ना, उसके तहत उसको जेल में डलवा दिया गया। यहाँ पे कोई क्राम लगा के कि पाकिस्तान को वो यहाँ का जो खुफिया जानकारी था ना वो भेज रहा था, गलत इन्फॉर्मेशन था ये, और उसको बारह साल का जेल हुआ। बाद में ये फिक्स हुआ कि वो निर्दोष था। तो समझ रहे हो, बारह साल तक बिना किसी कारण बस उसको सजा हो गई, मतलब कोई प्रूफ भी नहीं होता है कि आपने ये काम किया या नहीं किया, और उसको पकड़ के जेल में डाल दो, ये काफ़ी गलत है। उसके लिए एक ऐसा कस्टडी बना दे कि वो अपना जो दिनचर्या का काम है वो करता रहे, जिस फील्ड में है वो काम करता रहे, और हाँ हिरासत में भी रहे, मतलब उसकी पहुंच पुलिस तक रहे, ऐसा होना चाहिए। आगे देखो यहाँ पे दिया गया है, इस प्रकार निरुद्ध व्यक्ति को यथाशीघ्र निरोध के आधार पर सूचित किया जाएंगे, किंतु जिन तथ्यों को निरस्त करना लोकहित के विरुद्ध समझा जाएगा उसे प्रकट करना आवश्यक नहीं है। निरुद्ध व्यक्ति को निरोध आदेश के विरुद्ध अभ्यावेदन करने के लिए शीघ्रातिशीघ्र अवसर दिया जाना चाहिए। आगे दिया गया है निवारक निरोध से संबंधित अब तक बनाई गई विधियां। उसमें पहला है 1950 में जो नियम बना था निवारक निरोध अधिनियम। भारत की संसद ने 26 फरवरी 1950 ईस्वी को पहला निवारक निरोध अधिनियम पारित किया। इसका उद्देश्य राष्ट्रीय विरोधी तत्वों को भारत की प्रतिरक्षा के प्रतिकूल कार्य से रोकना था। इसे 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को समाप्त हो जाना था, किंतु समय समय पर इसका जीवन काल बढ़ाया जाता रहा। अंततः यह 31 दिसंबर 1971 को समाप्त हुआ। जैसे देखो ये सब कुछ इशू है ना, जो पॉलिटिकल पार्टी जो है वो अपना दबदबा बनाए रखने के लिए ये सब काम करता है। जैसे मान लो किसी को जेल में डालना है नहीं डालना है, जो भी नया पार्टी जैसे नया उठ के आ रहा है ना, क्या करो उसको कोई आरोप लगा के जेल में डाल दो, तो ऐसा करता है। ये सब क्या होता है ना, मतलब क्या कहते हैं उसको, पावर बढ़ाने के लिए जो पॉलिटिकल पार्टी है उसका ये सब हथियार होता है। हालांकि उसको उन्नीस सौ इकहत्तर में खत्म कर दिया गया। आगे है आंतरिक सुरक्षा व्यवस्था अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर, चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ था। इसके प्रतिकूल था और इस कारण अप्रैल 1979 में यह समाप्त कर दिया गया। विदेशी मुद्रा संरक्षण व तरक्की निरोध अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर, पहले इसमें तस्करों के लिए नज़रबंदी की अवधि एक वर्ष थी। इसे 13 जुलाई उन्नीस सौ चौरासी को एक अध्यादेश के द्वारा बढ़ाकर दो वर्ष कर दिया गया। मतलब जिस पे डॉट होगा ना कि ये गलत कर रहा है उसको पकड़ के नज़रबंद कर दो दो वर्ष के लिए, तो कितना गलत है ये सब। और जानते हो नज़रबंद ऐसा थोड़ा होगा कि आप कसाब को पकड़ा गया तो कसाब को नज़रबंद कर देगा, नहीं। उसमें जनरली क्या होता है ना कि जो रियलिटी बता रहा हूँ मैं, जो वर्तमान में पॉलिटिकल पार्टी है ना, अगर कोई मान लो जैसे बीजेपी का है, कांग्रेस का कोई नया लीडर जो है वो उभर रहा है, कांग्रेस थोड़ा बड़ा पार्टी मान लो, कोई नया पार्टी जैसे बन रहा है और वो उभर रहा है ऊपर, तो उस पर क्या करेगा ना, क्योंकि वो जाहिर सी बात है नया पार्टी आ रहा है तो वो सरकार का बुराई करेगा, तो उस पर देशद्रोह या कुछ ऐसा आरोप लगा के उसको दो साल की नज़रबंद कर देगा। मतलब कैरियर चौपट करने का किसी का भी ये काफ़ी मतलब कहते हैं निंजा टेक्निक है वो है ये। राष्ट्रीय सुरक्षा कानून उन्नीस सौ अस्सी जम्मू कश्मीर के अतिरिक्त अन्य सभी राज्यों में लागू किया गया। आतंकवाद एवं विध्वंसकारी गतिविधियां निरोधक कानून, जिसको टाडा कहा जाता है, निवारक निरोध व्यवस्था के अंतर्गत अब तक जो कानून बने उसमें यह सबसे अधिक प्रभावी था और सर्वाधिक कठोर कानून था, जो कि 23 मई उन्नीस सौ पंचानवे को समाप्त कर दिया गया, 23 मई उन्नीस सौ पंचानवे को। आगे है POTA, prevention of terrorism ordinance 2001, इसे 25 अक्टूबर 2001 को लागू किया गया। पोडो टाडा का ही एक रूप है। इसके अंतर्गत कुल 23 आतंकवादी गुटों को प्रतिबंधित किया गया।
आतंकवादी और आतंकवादियों से संबंधित सूचना को छिपाने वाले को भी दंडित करने का प्रावधान किया गया है। पुलिस शक के आधार पर किसी को भी गिरफ्तार कर सकती है, किंतु बिना आरोप पत्र के तीन माह से अधिक हिरासत में नहीं रख सकती है। पोटा के अंतर्गत गिरफ्तार व्यक्ति हाईकोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकता है, लेकिन यह अपील भी गिरफ्तारी के तीन माह बाद की जा सकती है। पोटो 28 मार्च 2002 को अधिनियम बनाने के बाद पोटा, यानी इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा, पोटा का प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म एक्ट हो गया। इकतीस सॉरी इक्कीस सितंबर 2004 को इसके अध्यादेश के द्वारा इसे समाप्त कर दिया गया। तीसरा हमारा मूल अधिकार है शोषण के विरुद्ध अधिकार। शोषण के विरुद्ध अधिकार, इसमें अनुच्छेद तेईस जो है मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम का प्रतिषेध है। इसके द्वारा किसी व्यक्ति की खरीद बिक्री, मानव तस्करी जो कहते हैं, बेगारी और इसी प्रकार के अन्य जबरदस्ती किया गया श्रम निषिद्ध ठहराया जाता है। इसका उल्लंघन विधि के अनुसार दंडनीय अपराध है। जरूरत पड़ने पर राष्ट्रीय सेवा करने के लिए बाध्य किया जा सकता है। अनुच्छेद 24 है कि बालकों के नियोजन का प्रतिषेध। 14 वर्ष से कम आयु वाले किसी बच्चे को कारखाने, खानों या अन्य किसी जोखिम भरे काम पर निःशुल्क सॉरी नियुक्त नहीं किया जाएगा। चौदह, याद रखिएगा यहाँ पे थोड़ा ध्यान देना है कि चौदह वर्ष से जो कम आयु का बच्चा होगा ना, वो कारखाने, खान और किसी जोखिम भरे काम में काम नहीं करेगा। बहुत सारे बच्चे मीन्स हमारे भी जान पहचान के हैं, मीन्स वो बच्चे जो सब्सक्राइब किए हुए हैं मुझे, वो लोग भी पोस्ट करते रहते हैं कभी कभी कि जो मजदूर जो काम करता है ना कंपनी में वो तो सही है, पर जो फिल्म में काम करता है वो बाल ये मतलब बाल श्रम नहीं है। तो नहीं मेरे भाई, वो नहीं है। जो जोखिम भरे कामों में काम करेगा ना, जोखिम भरे काम पे, वो होता है बाल श्रम, ठीक ना। आप मजे से काम कर रहे हो तो उसमें क्या दिक्कत है, इसको थोड़ा समझना होगा। आगे चौथा दिया गया धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, अनुच्छेद 25, अंतःकरण की ओर धर्म के अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता। किसी भी व्यक्ति किसी भी धर्म को मान सकता है और उसका प्रचार प्रसार भी कर सकता है। अनुच्छेद 26, धार्मिक कार्यों का प्रबंध की स्वतंत्रता। व्यक्ति को अपने धर्म के लिए संस्थानों की स्थापना व पोषण करने, विधि समस्त विधि समाप्त संपत्ति के अर्जन, स्वामित्व व प्रशासन का अधिकार है। आगे है अनुच्छेद 27, राज्य किसी भी व्यक्ति को ऐसे कर देने के लिए बाध्य नहीं कर सकता जिसकी आय किसी विशेष धर्म अथवा धार्मिक संप्रदाय की उन्नति या पोषण में व्यय करने के लिए विशेष रूप से निश्चित कर दी गई है, तो उसमें वो टैक्स नहीं लगाएगा। आगे अपना है अनुच्छेद 28, राज्य विधि की राज्य विधि से पूर्णतः पोषित किसी शिक्षा संस्था में कोई धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। ऐसे शिक्षण संस्थान अपने विद्यार्थी को किसी धार्मिक अनुष्ठान में भाग लेने या किसी धर्मोपदेश को बलात् सुनने हेतु बाध्य नहीं कर सकता है। मतलब जबरदस्ती उसको कोई धर्म के बारे में नहीं सिखाएगा अगर उसको नहीं सीखने का मन है तो। पांचवा है संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार। अनुच्छेद उनतीस, अल्पसंख्यक वर्ग के हितों का संरक्षण है। इसमें कोई भी अल्पसंख्यक वर्ग अपनी भाषा, लिपि और संस्कृति को सुरक्षित रख सकता है और केवल भाषा, जाति, धर्म और संस्कृति के आधार पर उसे किसी भी सरकारी शैक्षणिक संस्था में प्रवेश से नहीं रोका जाएगा। वर्तमान में दिया गया है कि वर्तमान में छह समुदाय मुस्लिम, पारसी, ईसाई, सिख, बौद्ध एवं जैन, जो अल्पसंख्यक वर्ग का दर्जा प्राप्त किया हुआ है। अल्पसंख्यक समुदाय के विकास को समुचित अधिकार प्रदान करने के लिए 2005 के तत्कालीन केंद्र सरकार के द्वारा प्रधानमंत्री का 15 सूत्रीय कार्यक्रम प्रारंभ किया गया। 2005 में प्रधानमंत्री कौन थे? ये थे, मतलब क्या नाम है इनका, मनमोहन सिंह थे। ओके, 2004 से लेकर 2014 तक वे रहे थे। अनुच्छेद 30, शिक्षा संस्थाओं की स्थापना। याद रखिएगा ये जो क्या नाम था, फिर भूल गया मैं इनका, मनमोहन सिंह, वो वित्त मंत्री भी रह चुके हैं, आरबीआई के गवर्नर भी रह चुके हैं, ये जो प्लानिंग कमीशन बनता है उसके भी अध्यक्ष रह चुके हैं, तो ये सब रह चुके हैं। प्रश्न ये आ जाएगा, एक प्रश्न देखा हुआ था अभी हाल फिलहाल के एग्जाम में, ये दिया गया था कि भारत के कौन से ऐसे प्रधानमंत्री हैं जिनका हस्ताक्षर आपको भारतीय नोटों पे मिल सकता है। तो भारतीय नोट पे हस्ताक्षर किसका होगा? गवर्नर का होगा, आरबीआई के गवर्नर का। तो एकमात्र है मनमोहन सिंह जो कि गवर्नर रह चुके हैं, पंद्रहवें गवर्नर थे वो आरबीआई के, ठीक ना। तो उस पर आपको टिक करना होता है। देखो अनुच्छेद तेईस क्या है, शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार। कोई भी अल्पसंख्यक वर्ग अपनी पसंद का शैक्षणिक संस्था चला सकता है और सरकार उसे अनुदान देने में किसी भी तरह का भेदभाव नहीं करेगी। अनुदान मतलब हुआ लाइसेंस। छठा आपका दिया गया संवैधानिक उपचारों का अधिकार। संवैधानिक उपचारों का अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का आत्मा कहा है। इस लाइन को नहीं भूलना, बहुत इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद बत्तीस इसके अंतर्गत मौलिक अधिकारों को प्रवर्तित करने के लिए समुचित कार्रवाई के द्वारा उच्चतम न्यायालय में आवेदन करने का अधिकार प्रदान किया गया है। इस संदर्भ में सर्वोच्च न्यायालय को पांच तरह का समावेश यानी रीट, रीट ही शब्द अधिक पॉपुलर है, रीट का शक्ति प्रदान किया गया है, जिसमें पहला है बंदी प्रत्यक्षीकरण, हेबस कॉर्पस, परमादेश, प्रतिषेध लेख, उत्प्रेषण, अधिकार परीक्षा लेख। देखो हिंदी इन लोग का काफी क्लिष्ट था, मतलब पता नहीं कितना हार्ड इंग्लिश, मतलब हिंदी वो लोग बोलते होंगे, तो ये पांचों वर्ड आपको थोड़ा याद रखना है। बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध लेख, उत्प्रेषण और अधिकार परीक्ष लेख।
बंदी प्रत्यक्षीकरण क्या होता है? यह उस व्यक्ति की प्रार्थना पर जारी किया जाता है जो यह समझता है कि उसे अवैध रूप से बंदी बनाया गया है। मतलब किसी को पकड़ के जबरदस्ती जेल में डाल दिया गया है तो वो तो यही समझेगा। इसके द्वारा न्यायालय बंदीकरण करने वाले अधिकारी को आदेश देता है कि वह बंदी बनाए गए व्यक्ति को निश्चित स्थान और निश्चित समय के अंदर उपस्थित करे, जिससे न्यायालय बंदी बनाए जाने के कारणों पर विचार कर सके। मतलब किसी को पकड़ के अगर जेल में डाल दिया गया है तो उससे ये कानून जो है ये कहता है कि तुम इसे जल्दी न्यायालय में पेश करो कि उसको तुमने क्यों जेल में बंद करके रखा है। ओके, आगे है परमादेश। परमादेश का लेख उस समय जारी किया गया है जब कोई पदाधिकारी अपने सार्वजनिक कर्तव्य का निर्वहन नहीं करता है। इस प्रकार की आज्ञा पत्र के आधार पर पदाधिकारी को उसके कर्तव्य का पालन करने का आदेश जारी किया जाता है। जैसे घूस लेके काम करता है ना कोई अधिकारी, तो उसको कहता है कि नहीं मेरे भाई तुमको पैसा मिलता है, तुम फ्री में काम करोगे, तो ये है वो परमादेश। प्रतिषेध लेख, यह आज्ञा पत्र सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालयों द्वारा निम्न न्यायालयों व अर्धन्यायिक अर्थव्यवस्थाओं को जारी करते हुए आदेश दिया जाता है कि इस मामले में अपने यहाँ कार्रवाई ना करें, क्योंकि यह मामला उनके अधिकार क्षेत्र के बाहर आता है। यह है प्रतिषेध लेख। आगे आता है उत्प्रेषण। इसके द्वारा अधीनस्थ न्यायालय को यह आदेश दिया जाता है कि वे अपने पास लंबित मुकदमे के न्याय निर्णायक के लिए उसे वरिष्ठ न्यायालय को भेज दे। जो उनके पास मुकदमा पड़ा हुआ है उसको वरिष्ठ न्यायालय में भेज दे। अधिकार परीक्षा काफी इंपॉर्टेंट है। जब कोई व्यक्ति ऐसे पदाधिकारी के रूप में कार्य करने लगता है जिसके रूप में कार्य करने के लिए उसे वैधानिक रूप से अधिकार नहीं है, तो न्यायालय अधिकार परीक्षा से आदेश के द्वारा उस व्यक्ति से पूछता है कि वह किस अधिकार से कार्य कर रहा है, और जब तक वह इस बात का संतोषजनक उत्तर नहीं देता यह कार्य नहीं कर। जैसे मान लो होता है ना कि कोई सिंपल पुलिस या चौकीदार भी कभी कभी क्या करता है ना, लाइसेंस चेकिंग करना शुरू कर देगा। जैसे RAILWAY का कोई स्टाफ जो होता है टिकट चेक करना शुरू कर देगा, जहाँ पैसा आता है ना तो वहां पे रोकता है उसको अधिकार परीक्षा लेख। ओके, अब आगे दिया गया है मौलिक अधिकार में संशोधन। मौलिक अधिकार में संशोधन, देखो इसको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। अगले वीडियो में आपका मौलिक अधिकार में संशोधन और साथ ही नीति निर्देशक तत्व भी कंप्लीट होगा, क्योंकि संशोधन भी काफी लंबा चलेगा, क्योंकि सड़सठ में हुआ था, फिर आपका बयालीसवां संविधान संशोधन चौवालीसवां हुआ था, तो ऐसे कई सारे संविधान संशोधन हुए हैं, तो वीडियो काफी लंबा बन जाएगा और तीस मिनट का टारगेट वैसे ही मैंने कंप्लीट कर लिया है। तो यहाँ वीडियो को एंड करते हैं। कुछ सीखने का मौका मिला हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, नहीं पसंद आया हो तब तो डिसलाइक भी कर सकते हो, पर कारण जरूर बताना ताकि वीडियो को इम्प्रूव कर पाए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं लूसेंट सामान्य ज्ञान का बुक। हमारा चल रहा है इसमें संविधान और मौलिक अधिकार का कुछ रह गया था वो पढ़ेंगे, नीति निर्देशक तत्व और फिर मूल कर्तव्य जो भी आगे है उसको आज हम पढ़ेंगे।
तो पहले अभी है मौलिक अधिकार में संशोधन। देखो आप पूरा देखना, अभी मैंने चार वीडियो तक कंप्लीट किया है और नौ एक्सरसाइज मैंने कंप्लीट कर दिया है। तो एक ही वीडियो में दो से तीन एक्सरसाइज मैं कंप्लीट कर रहा हूँ, तो जब आप पूरा देखोगे तभी आपको अच्छे से पता चल पाएगा। और इस वीडियो में जो इससे पहले वाला था उससे मैंने मूल अधिकार किया था कंप्लीट, एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो उसको जरूर देखिएगा। तो अभी देखो इसमें संशोधन का क्या है। गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य का एक केस था के निर्णय से पूर्व दिए गए निर्णयों में यह निर्धारित किया गया था कि संविधान के किसी भी भाग में संशोधन किया जा सकता है जिसमें अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ एवं मूल अधिकार को शामिल किया गया था। मतलब संविधान के किसी भी अनुच्छेद में संशोधन किया जा सकता है, चाहे वो मूल अधिकार हो या अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ हो। फिर जब पंजाब में उनका ये खत्म नहीं हुआ तब वो गोलकनाथ जो थे वो सर्वोच्च न्यायालय में अपने आप को ले गए। तो सर्वोच्च न्यायालय ने गोलकनाथ बना पंजाब राज्यवाद में निर्णय निर्णय में <coughs> सॉरी अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में निर्धारित प्रक्रिया के माध्यम से मूल अधिकार में संशोधन पर रोक लगा दी। सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, मूल अधिकार में संशोधन पर रोक लगा दिया, अर्थात संसद मूल अधिकार में संशोधन नहीं कर सकता है। यह उन्नीस सौ सड़सठ की बात। फिर चौबीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर के द्वारा अनुच्छेद तेरह और अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संशोधन किया गया तथा यह निर्धारित किया गया कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में दी गई प्रक्रिया द्वारा मूल अधिकारों में संशोधन किया जा सकता है। मतलब समझ रहे हो ना, सड़सठ से पहले भी संशोधन हो सकता था, इकहत्तर के बाद भी हो सकता था, पर यह टाइम पीरियड जो था सड़सठ से लेकर इकहत्तर तक, उसमें संशोधन नहीं हो सकता था। फिर आता है केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद के निर्णय में इस प्रकार के संशोधन को विधि मान्यता प्रदान की गई, अर्थात गोलकनाथ बना पंजाब राज्य के निर्णय को निरस्त कर दिया गया कि वो सब जो केस था वो किसी काम का नहीं था। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर हुआ। इसमें अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के खंड चार और पाँच जोड़े गए तथा यह व्यवस्था की गई कि इस प्रकार किए गए संशोधन को किसी न्यायालय में प्रसंगत नहीं किया जा सकता है। अगर इसमें संशोधन होगा तो किसी न्यायालय में उस पर ऑब्लिगेशन नहीं लगाया जाएगा। इंदिरा गांधी का मेन टारगेट था कि मूल अधिकार को वो कम कर रही थी और नीति निर्देशक तत्व को अधिक वरीयता दे रही थी, मतलब एक डिक्टेटर वाला काम वो कर रही थी। ओके, तो यह था बयालीसवां संविधान संशोधन। फिर आता है मिनर्वा मिल मिल्स बनाम भारत संघ उन्नीस सौ अस्सी का के निर्णय के द्वारा भारत के द्वारा यह निर्धारित किया गया कि संविधान के आधारभूत लक्षणों की रक्षा करने का अधिकार न्यायालय को है और न्यायालय इस आधार पर किसी भी संशोधन का पुनरावलोकन कर सकता है।
इसके द्वारा बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा की गई व्यवस्था को भी समाप्त कर दिया गया। ओके, अब आते हैं ग्यारहवां लेसन है हमारा राज्य के नीति निर्देशक तत्व। देखो आजकल पता नहीं क्यों इतना हमको फीवर हो रहा है, इसलिए वीडियो भी थोड़ा आपको कम मिल रहा होगा, तो थोड़ा कोऑपरेट कीजिएगा, फिर जब भी तबीयत ठीक हो जाएगा फिर हम उसी ट्रैक पे आ जाएंगे। तो अभी हम पढ़ रहे हैं राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड से, भाग चार में है ये, भाग चार में छत्तीस से इक्यावन। अभी तक आप लोगों ने क्या सब पढ़ा? भाग एक जो कि अनुच्छेद एक से चार तक था, भाग दो जो था पाँच से ग्यारह तक था नागरिकता के बारे में, बारह से लेकर पैंतीस तक था मूल अधिकार, और भाग एक में क्या था, ये सब था, मतलब संघ राज्य क्षेत्र के बारे में था। तो सारा आपको ऐसे याद करना, जैसे जैसे हम बढ़ते जाएंगे ना आगे, आपको जितना बार एक्सरसाइज नया करेंगे पुराना फिर से रिपीट कर लेना, जिससे क्या होगा ना कि लंबे समय तक आपको याद रह जाएगा। मैं ना भी करूं आप लोग जरूर कर लेना। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत का वर्णन संविधान के भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक किया गया है। इसकी प्रेरणा आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। इसे न्यायालय द्वारा लागू नहीं किया जा सकता, यानी इसे वैधानिक शक्ति प्राप्त नहीं है, किंतु फिर भी इस भाग में अधिकथित तत्व देश के शासन में मूलभूत है और कानून बनाने में इस तत्व को लागू करना राज्य का कर्तव्य होगा। मतलब कोई अगर राज्य कानून बनाता है तो नीति निर्देशक तत्व को ध्यान में रख के बनाएगा। यानी भारतीय संविधान के अनुसार राज्य का नीति निर्देशक तत्व शासन के लिए आधारभूत है। याद रखिएगा। अच्छा, आगे लिखा भी गया है कि नीति निर्देशक तत्व जो है राज्य के कल्याणकारी विकास के लिए वो लिया गया है। ओके, भारत के संविधान में कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेश राज्य का नीति निर्देशक तत्व के सिद्धांत में किया गया है। ये जो मतलब शब्द है ना, कल्याणकारी राज्य की अवधारणा, जब भी आप ऐसा दिखो तो आप टिक करो नीति निर्देशक तत्व पे, अधिक समझना नहीं है इसको। कल्याणकारी राज्य की अवधारणा तो नीति निर्देशक तत्व। ओके, कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र की स्थापना करना होता है। सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र, सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र का स्थापना करना होता है। <coughs> सॉरी, यानी सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र की स्थापना के उद्देश्य से ही संविधान में नीति निर्देशक तत्वों को शामिल किया गया है। फिर से रिपीट कर लेते हैं, सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र की स्थापना के उद्देश्य से ही संविधान में नीति निर्देशक तत्वों को शामिल किया गया है। अब यहाँ पे नोट में दिया गया है कि भारत सरकार अधिनियम 1935 में अंतःवृष्टि अनुदेश प्रपत्र को भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व के रूप में समाविष्ट किया गया है।
यह प्रपत्र 1935 के 1935 के अधिनियम के तहत ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत के गवर्नर जनरल और प्रांतों के गवर्नर जनरल को जारी किया जाता था। मतलब जब भारत गुलाम था, भारत सरकार अधिनियम 1935 आया था, तो उसमें भी इसी टाइप की रूपरेखा चल रही थी नीति निर्देशक तत्व के अकॉर्डिंग ही। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत निम्नलिखित है। तो कौन कौन सा अनुच्छेद महत्वपूर्ण है? तो अनुच्छेद 38 में है कि राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए सामाजिक व्यवस्था बनाएगा, जिससे नागरिक को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय मिलेगा। सामाजिक और आर्थिक और राजनीतिक न्याय, सामाजिक, आर्थिक और न्यायिक, सॉरी, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय मिलेगा। ये किसमें लिखा गया है? आर्टिकल 38 में। अनुच्छेद उनचालीस के क में है कि सामान्य न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता, समान कार्य के लिए समान वेतन, इसकी व्यवस्था की गई है। मतलब न्याय जो होगा, जो पुलिसकर्मी या फिर जो वकील आपको न्याय दिलवाएगा वो बिल्कुल फ्री है, ऐसा हमारे संविधान में <coughs> सॉरी लिखा गया है। अनुच्छेद 39 का ख, सार्वजनिक धन का स्वामित्व तथा नियंत्रण इस प्रकार करना है ताकि सार्वजनिक हित का सर्वोत्तम साधन हो सके। उनचालीस के गौ में है कि धन का समान वितरण, धन का जैसे अभी है ना कि इंडिया में कोई बहुत गरीब है कोई बहुत अमीर है, तो ऐसा नहीं करना था। धन का समान वितरण हो, गरीब और अमीर के बीच का जो वो ना अंतर वो काफी कम होना चाहिए था। अनुच्छेद 40, ग्राम पंचायतों का संगठन, ग्राम पंचायतों का गठन। अनुच्छेद 41 में है कुछ दशाओं में काम, शिक्षा और लोक सहायता पाने का अधिकार। 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे से प्रभाव में आया राष्ट्रीय सामाजिक कार्यक्रम भारतीय संविधान के अनुच्छेद 41 के प्रावधानों की पूर्ति करता है। इसका उद्देश्य गरीबों को सामाजिक सहायता उपलब्ध कराना। वर्तमान में इसमें 5 योजनाएं शामिल की गई है जिसके अकॉर्डिंग गरीबों को सामाजिक सहायता पहुंचती है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धा पेंशन योजना, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विधवा पेंशन योजना, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विकलांगता पेंशन योजना, राष्ट्रीय परिवार लाभ योजना, अन्नपूर्णा योजना। तो ये सब 5 योजना है। अनुच्छेद 42, काम की न्यायसंगत और काम की न्यायसंगत और मानवोचित दशाओं का तथा प्रसूति सहायता का उपलब्ध उपबंध। अनुच्छेद 43, कर्मगारों के लिए निर्वाचन मंजूरी एवं कुटीर उद्योग को प्रोत्साहन। कर्मगारों के लिए निर्वाचन मजदूरी एवं कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहन। अनुच्छेद 44, नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता। नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता।
अनुच्छेद छियालीस में दिया गया है अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों और अन्य दुर्बल वर्गों के शिक्षा और अर्थ संबंधी हितों की अभिवृद्धि, पोषाहार स्तर, जीवन स्तर को ऊंचा करने तथा लोक स्वास्थ्य के सुधार करने और राज्य का ये कर्तव्य है। ये दिया गया है अनुच्छेद सैंतालीस में। अनुच्छेद अड़तालीस है कृषि एवं पशुपालन का संगठन, कृषि एवं पशुपालन का संगठन। अनुच्छेद 48 के क में दिया गया है पर्यावरण का संरक्षण तथा संवर्धन तथा वन एवं वन्य जीवों की रक्षा। अनुच्छेद उनचास राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों, स्थानों व वस्तुओं का संरक्षण। अनुच्छेद 50 में है कार्यपालिका एवं न्यायपालिका का पृथक्करण, कार्यपालिका एवं न्यायपालिका का पृथक्करण। इक्यावन में है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि। उपयुक्त अनुच्छेद के अतिरिक्त कुछ ऐसे अनुच्छेद भी हैं जो राज्य के लिए निदेशक सिद्धांत के रूप में कार्य करते हैं, जैसे कि अनुच्छेद 350 का क जो है वो देता है प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा का शिक्षा, मतलब मातृभाषा जो भी है, और मातृभाषा हिंदी किसमें दिया गया है? अनुच्छेद 343 में। अनुच्छेद 351 क्या है? हिंदी को प्रोत्साहन करना, हिंदी को प्रोत्साहन करना। नोट में यहाँ पे दिया गया है राज्य का नीति निर्देशक तत्व एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा किया जाएगा। यह कथन किसके द्वारा कहा गया था? के टी शाह के द्वारा। फिर से रिपीट कर लो, काफी इंपॉर्टेंट है। के टी शाह ने नीति निर्देशक तत्व के बारे में क्या कहा था कि यह एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा किया जाएगा। <coughs> अब यहाँ पे मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक सिद्धांत में कुछ अंतर दिया गया है, ये आपको याद करना होगा, हालांकि याद हो ही गया होगा। अब देखो, नीति निर्देशक सिद्धांत लिया गया है आयरलैंड से, मौलिक अधिकार लिया गया है यूएसए से, ये भाग चार में है, नीति निर्देशक सिद्धांत भाग चार में है, और मूल अधिक मौलिक अधिकार क्या है, भाग तीन में है। ये छत्तीस से इक्यावन तक है और ये बारह से पैंतीस तक है। आगे सेंटेंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नीति निर्देशक सिद्धांत जो है न्यायालय में चेंज नहीं होगा, ठीक है ना, परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन मूल अधिकार क्या होगा, न्यायालय में परिवर्तनीय है, न्यायालय में आप उसको चेंज करवा सकते हो। नीति निर्देशक सिद्धांत जो है ये समाज के लिए, समाज के लिए, लेकिन ये क्या है, व्यक्ति के लिए, व्यक्ति के अधिकार के लिए है। इसमें राजनीतिक मान्यता है और इसमें कानूनी मान्यता है। इसमें राजनीतिक जिसमें लीडर जाता है ना, मेनली ये होता है इसमें, और इसमें कानूनी मान्यता है। सरकार के अधिकारों को ये बढ़ाता है जबकि सरकार के महत्व को घटाता है। यहाँ पे नागरिकता को हेड करता है, जो व्यक्ति है ना वो यहाँ पे मतलब महान है, यहाँ पे लीडर महान है। तो मूल अधिकार क्या होना चाहिए, स्ट्रांग होना चाहिए। यह राज्य सरकार के द्वारा लागू करने के बाद ही नागरिक को प्राप्त होता है। यह अधिकार नागरिकों को स्वतः प्राप्त, अगर आपके पास भारत का नागरिकता है तो आपको ये अधिकार स्वतः प्राप्त हो जाता है। आगे हमारा देखो मूल मौलिक कर्तव्य है, ये इक्यावन के क में दिया गया है, रसिया से लिया गया, ठीक ना।
इसको अभी नहीं कंप्लीट करेंगे, काफ़ी अधिक मतलब ये हो रहा है, बोलने में दिक्कत हो रही है, तो इसको हम आगे कंप्लीट करेंगे। सेशन अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक और शेयर जरूर कर दिया करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से हम पढ़ रहे हैं लूसेंट सामान्य ज्ञान, जिसमें हमारा चल रहा है अभी भारतीय संविधान। साथ ही बहुत सारा कमेंट आजकल आ रहा है कि सर आपने लूसेंट जनरल साइंस जो एक अलग सा बुक आता है लूसेंट का, वो आपने कंप्लीट किया है। तो हाँ मेरे भाई, मैं उसका ऑब्जेक्टिव कंप्लीट कर लिया हूँ, बहुत सारे बुक कंप्लीट किया है मैंने। मैं हर वीडियो में नहीं कहता क्योंकि वीडियो फालतू का लंबा हो जाता है उसके कारण से, ओके, और कोई उसका औचित्य नहीं है हर वीडियो में कहना। मैं क्या करूंगा, आज फिर से जितना भी मैंने कंप्लीट किया है उसका लिंक जो है Telegram ग्रुप पे सेंड कर दूंगा। कमेंट में लिंक शेयर करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि वीडियो से डायरेक्ट कॉपी का ऑप्शन मेरे में नहीं आता, तो मैं किसी थर्ड जगह भेजता हूँ, फिर वहाँ कॉपी करता हूँ, फिर कमेंट में पेस्ट करता हूँ, तो काफ़ी दिक्कत होता है। तो Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, सर्च कीजिएगा वहाँ ADHYAYAN_KENDRA, यानी तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से चले जाइए, वहाँ आपको हर वीडियो का लिंक जब कहोगे कमेंट में हम वहाँ भेज दिया करेंगे, वो आसान होता है मेरे लिए। ओके, तो चलो अभी हम स्टार्ट करते हैं मौलिक कर्तव्य। मौलिक कर्तव्य याद रखना, कोई भी वीडियो देखते हो संविधान या कोई भी तो पूरा देखा करो, क्योंकि वीडियो थोड़ा लंबा बनता है तो बीच में कोई इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज आपका रह जाएगा, इसके कारण से पूरा देखो तब पूरा बुक कंप्लीट हो पाएगा। तो चलो मौलिक कर्तव्य स्टार्ट करते हैं। मौलिक कर्तव्य कौन से अनुच्छेद में है? तो इक्यावन के क में है, इक्यावन के क में है। ओके, और ये कहां से लिया गया है? रसिया से लिया गया है। इसके संदर्भ में एक विषय मतलब इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन कि ये किस भाग में है, क्योंकि भाग तो एक दो तीन हमने पढ़ लिया है, चार भी पढ़ लिया, नीति निर्देशक तत्व, ये किस में है? तो ये चार के क में है। मौलिक कर्तव्य किस में है? चार के क में है। अब चलो पढ़ते हैं क्या सब दिया गया है। सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा मौलिक कर्तव्य को संविधान में जोड़ा गया। इसे रूस के संविधान से लिया गया। यहां देखो कुछ कुछ इंपोर्टेंट, बहुत इंपोर्टेंट है। स्वर्ण सिंह समिति का संबंध किससे है? स्वर्ण सिंह समिति का संबंध किससे है? तो मौलिक कर्तव्य से, मौलिक कर्तव्य से, क्योंकि इसी के अनुशंसा पर संविधान में बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया। बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ छिहत्तर में। मौलिक कर्तव्य किस संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था? बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के अकॉर्डिंग, ठीक ना। इस टाइम में जो प्रधानमंत्री थी वो इंदिरा गांधी थी, और इसे कहां से लिया गया है? रूस से, या कहीं कहीं सोवियत संघ लिखा जाएगा, यूएसएसआर भी लिखा जा सकता है, तो उस पर थोड़ा ध्यान देना। इसे भाग चार के क में अनुच्छेद इक्यावन के क के तहत रखा गया है। याद रखना कहीं कहीं इक्यावन का ए भी लिखा रहेगा, कहीं कहीं इक्यावन का फर्स्ट भी लिखा रहेगा, तो क ए फर्स्ट ये सब एक ही है, ठीक है ना। तो इसको थोड़ा ध्यान रखना, ऐसा नहीं गलती करके आ जाना।
अब दिया गया मौलिक कर्तव्य की संख्या कितनी है? ग्यारह है, जो कौन कौन सा है? जब मूल संविधान तो नहीं कह सकते, जब छिहत्तर में जोड़ा गया था तब ये जो ड्यूटी था वो दस था। ओके, वर्तमान में कितना हो गया है? ग्यारह हो गया है। प्रत्येक पहला देखो सब आपको याद करना पड़ेगा इसमें, क्योंकि प्रश्न दे देगा कि इसमें से कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है, तो पूरा याद रहेगा तभी आप एलिमिनेट कर पाओगे। प्रत्येक नागरिक का यह कर्तव्य होगा कि वह संविधान का पालन करे, वह उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करे। इनडायरेक्ट वे में यह कह सकते हैं कि जो भी हमारा राष्ट्रीय धरोहर है, सरकारी संपत्ति है, उसका हम आदर करेंगे। ओके, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में संयोज कर रखेंगे और उनका पालन करेंगे। मतलब हमारे देश को जिसने स्वतंत्र करवाया उनके प्रति भी हमारा क्या होना चाहिए? आदर होना चाहिए। भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुण्ण रखें, बरकरार रखें, मतलब देश की रक्षा करें, ये सब मौलिक कर्तव्य है। भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भारतीत्व की भावना का निर्माण करें, मतलब सेम और ब्रदरहुड, मतलब भ्रात जैसा बिहेव, ब्रदर जैसा बिहेव करना है। हमारी सामसिक संस्कृति और गौरवशाली परंपरा का महत्व समझे और उसका परिरक्षण करें। प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा और उसका संवर्धन करें। यही आपसे बहुत बार ऑप्शन में रहेगा कि ये मूल कर्तव्य में है या नहीं है, बिल्कुल है। पर्यावरण का रक्षा और संवर्धन जो है वो भी हमारे मूल कर्तव्य में है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण और ज्ञान अर्जन की भावना का विकास करना, ये सब मेन है, ये सब रहेगा आपके ऑप्शन में। सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित करना, सार्वजनिक मतलब पब्लिक प्रॉपर्टी, पब्लिक प्रॉपर्टी मतलब RAILWAY, ये सब जो हुआ पब्लिक प्रॉपर्टी, बैंक, ये सब का पीसीयू के अंतर्गत जो आता है। व्यक्तिगत एवं सामूहिक गतिविधि के सभी क्षेत्रों के उत्कर्ष की ओर बढ़ते हुए सतत प्रयास रखें। माता पिता या संरक्षक द्वारा 6 से 14 वर्ष के बच्चे हेतु प्राथमिक शिक्षा प्रदान करना, ये सीमा संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया। पहले जिस टाइम में 1976 में मूल संविधान में, मूल संविधान तो नहीं कह सकते हैं, मूल कर्तव्य ऐड हुआ था तो उसमें 10 था, ग्यारहवां कौन सा है तो 6 से लेकर 14 वर्ष तक के बच्चा को शिक्षा देना, ये हमारा मूल कर्तव्य है। और ये ग्यारहवां जोड़ा गया छियासीवां संविधान संशोधन के द्वारा। क्लियर। अब आगे जो हमारा तेरहवां एक्सरसाइज है वो है संघीय कार्यपालिका। कार्यपालिका के अंतर्गत क्या सब आता है तो राष्ट्रपति आता है, लोकसभा आता है और राज्यसभा आता है। बहुत इंपॉर्टेंट है यही चीज। पूछा जाएगा कि इसमें से कौन सा संघीय कार्यपालिका के तहत नहीं आता है या आता है, जैसे भी आए तो आपको ये तीनों याद रखना है, राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा, भूलना नहीं इसको।
भारतीय संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है। कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होता है? राष्ट्रपति में निहित होता है। यह है आपका अनुच्छेद तिरपन के अंतर्गत। याद रखिएगा, अनुच्छेद बावन से ही स्टार्ट होता है राष्ट्रपति के बारे में, लेकिन तिरपन में यह लिखा गया है कि कार्यपालिका शक्ति किसके पास होगा? राष्ट्रपति के पास होगा। भारत में संसदीय व्यवस्था को अपनाया गया है। भारत में कैसी व्यवस्था है? संसदीय व्यवस्था है, जो कि ब्रिटेन से लिया गया। ऊपर पढ़े हुए थे हम लोग, क्योंकि मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है, अतः राष्ट्रपति नाम मात्र की कार्यपालिका है तथा प्रधानमंत्री व उसका मंत्रिमंडल वास्तविक कार्यपालिका। इस सेंटेंस को फिर से पढ़ेंगे। देखो, भारत में संसदीय व्यवस्था अपनाया गया, ये तो क्लियर है, क्योंकि मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति, फिर से रिपीट करो इसको, मंत्री परिषद जो होता है, पूरा मंत्री परिषद वो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, अतः राष्ट्रपति जो है नाम मात्र की कार्यपालिका है तथा प्रधानमंत्री व उसका मंत्रिमंडल वास्तविक कार्यपालिका। इसको समझा, संवैधानिक तौर पर जो कार्यपालिका का हेड है वो कौन है? राष्ट्रपति के पास है, लेकिन रियलिटी अलग है। रियलिटी में क्या है? प्रधानमंत्री और उसका मंत्री परिषद जो होता है वास्तविक कार्यपालिका होता है। प्रश्न इसमें आपको फंसाता है अच्छे एग्जाम में। अब देखो राष्ट्रपति पढ़ते हैं, इसके अंतर्गत कार्यपालिका हम लोग राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा पढ़ेंगे। तो पहले हमारा राष्ट्रपति है, इसको पढ़ते हैं। अनुच्छेद बावन, अनुच्छेद बावन, फिफ्टी टू, राष्ट्रपति देश का संवैधानिक प्रधान होता है। राष्ट्रपति देश का संवैधानिक मतलब प्रधान होता है। एक बार फिर से देखो रिपीट करते हैं, कैसे रिपीट करेंगे। भाग एक जो था, भाग एक, एक से लेकर अनुच्छेद चार तक था। इसमें क्या था कि भारत राज्यों का संघ है। ओके, भाग दो आया था उसके बाद पांच से लेकर ग्यारह तक था। इसमें क्या था? नागरिकता के बारे में था, नागरिकता। भाग तीन बारह से लेकर पैंतीस तक था। इसमें क्या था? फंडामेंटल राइट, मतलब मूल अधिकार, मूल अधिकार। फिर आया भाग चार, भाग चार में हम लोगों ने क्या पढ़ा? छत्तीस से लेकर इक्यावन तक मूल कर्तव्य, सॉरी मूल कर्तव्य नहीं, नीति निर्देशक तत्व, नीति निर्देशक तत्व। और उसके बाद भाग चार का क में हम लोगों ने क्या पढ़ा? इक्यावन के क में मूल कर्तव्य। अब अगर प्रश्न आपका यह आ जाए कि राष्ट्रपति के बारे में यानी कार्यपालिका के बारे में कौन से भाग में दिया गया है, आसानी से टिक करना आप भाग पांच और अनुच्छेद बावन से ये स्टार्ट होगा। इसमें गलती नहीं करना। देखो थोड़ा बेसिक आपका कंप्लीट रहता है ना, तो जिस प्रश्न का आपको आंसर नहीं भी पता होगा तो थोड़ा एक तुक्का तो नहीं कह सकते हैं ना, थोड़ा अनुभव के आधार पर आप उसको टिक कर पाओगे। तो ये रिवीजन एक बार अपने मन में फिर से रिपीट कर लेना वीडियो देखने के बाद। <clears throat> चलो आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रपति देश का संवैधानिक प्रधान, प्रधान होता है, साथ ही भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? तो आपका आंसर क्या होना चाहिए? राष्ट्रपति। द्वितीय नागरिक कौन सा होता है? तो उपराष्ट्रपति। गलती से प्रधानमंत्री पे टिक नहीं करना। द्वितीय हेड कौन होता है? उपराष्ट्रपति होता है। प्रथम हेड राष्ट्रपति होता है।
राष्ट्रपति भारत का प्रथम नागरिक कहलाता है। राष्ट्रपति भारत का प्रथम नागरिक कहलाता है। राष्ट्रपति पद की योग्यता, संविधान के अनुच्छेद अंठावन के अनुसार कोई भी व्यक्ति राष्ट्रपति होने के योग्य तभी होगा जब वो भारत का नागरिक हो। आप लोग भी हैं भारत के नागरिक। 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, नहीं यहाँ पे आप लोग छट गए हो। लोकसभा का सदस्य निर्वाचित किए जाने योग्य हो, चुनाव के समय लाभ का पद धारण नहीं करता हो। ये चारों योग्यता अगर आ गया आप में तो आप राष्ट्रपति बन सकते हो। फिर से रिपीट कर लेते हैं, भारत का नागरिक हो, राष्ट्रपति बनने के लिए कम से कम कितना आयु चाहिए? 35 वर्ष। याद रखिएगा मैक्सिमम आयु, अधिकतम आयु की कोई सीमा नहीं है, ये भी बहुत बार आ गया है, अधिकतम सीमा कुछ नहीं है। लोकसभा का सदस्य निर्वाचित किए जाने योग्य हो, लोकसभा का, लोकसभा के सदस्य निर्वाचित किए जाने योग्य हो, चुनाव के समय किसी लाभ पद पर, सरकारी पोस्ट पे ना हो, अलग से बिजनेस कर सकता है, ठीक ना, वो भी लाभ ही होता है, लेकिन सरकारी पोस्ट पे ना हो, चपरासी भी ना हो वो। अब आगे देखो नोट, यदि व्यक्ति राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के पद पर हो या संघ अथवा किसी राज्य के मंत्री परिषद का सदस्य हो तो वह लाभ का पद नहीं माना जाएगा। देखो फिर से रिपीट करो, यदि व्यक्ति राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के पद पर हो या संघ अथवा किसी राज्य के मंत्री परिषद का सदस्य हो तो वह लाभ का पद नहीं माना जाएगा। मतलब किसी अगर मंत्री पोस्ट पे है ना तो वह लाभ का पद नहीं है। वैसे भी जो लीडर होता है ना वो लाभ का पद नहीं होता, वो सेवा का पद होता है। इसको आपको समझना होगा, ठीक ना, सेवा का पद होता है, वो लोग सेवा करते हैं, कितना अच्छा सेवा करते हैं, सब वाकिफ है इससे। आगे हमारा राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए निर्वाचक मंडल, अनुच्छेद चौवन में दिया गया है निर्वाचक मंडल के बारे में कि राष्ट्रपति का निर्वाचन जो होगा वो कैसे होगा, ठीक है ना। अनुच्छेद चौवन का संबंध किससे है, राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होगा। देखो मैं बार बार रिपीट करता हूं इसलिए कि ताकि आपको याद हो जाए। अगर रिपीट करना आपको पसंद नहीं आता हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करना, तब हम वैसे ही पढ़ते चले जाएंगे, ठीक है ना। अगर अच्छा लग रहा हो तो यही बताना। अब देखो चौवन में क्या दिया गया है, इसमें राज्यसभा, लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य रहते हैं। फिर से रिपीट कर लो, चौवन में जो दिया गया है राष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में, तो राष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन-कौन हिस्सा लेगा, तो राज्यसभा, लोकसभा, राज्य के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। नवीनतम व्यवस्था के अनुसार पुदुचेरी विधानसभा तथा दिल्ली की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भी सम्मिलित किया जाएगा। देखो अभी तक जो है पुदुचेरी और दिल्ली ही है, आगे आने वाले समय में आपको लद्दाख जो है वो भी इसमें शामिल हो सकता है, ठीक ना, एक दो साल के बाद ऐसा होगा, अभी नहीं है। अभी आपको ये याद रखना है कि लोकसभा, राज्यसभा, राज्य के विधानसभा और दिल्ली और पुदुचेरी, ये दोनों केंद्र शासित प्रदेश है, उसका भी विधानसभा का निर्वाचित सदस्य, इस पर गौर करना, निर्वाचित सदस्य, निर्वाचित सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेगा। ओके, क्लियर हो गया होगा।
राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए निर्वाचक मंडल के 50 सदस्य प्रस्तावक तथा 50 सदस्य अनुमोदक होते हैं। एक ही व्यक्ति जितनी बार चाहे राष्ट्रपति के पद पर निर्वाचित हो सकता है, लेकिन अभी तक एकमात्र राजेंद्र प्रसाद थे जो अपना दो मतलब दो टेन्योर यानी दस वर्ष तक अपना कार्यकाल किए, उसके बाद कोई भी राष्ट्रपति दो बार निर्वाचित नहीं हुआ। ओके, तो ये भी याद रखिएगा, राजेंद्र प्रसाद ओनली वन है। राष्ट्रपति का निर्वाचन समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के आधार पर होता है। ओके, और एकल संक्रमणीय मत पद्धति के आधार पर होता है। अनुच्छेद 55 में दिया गया है कि किस प्रोसेस के अंतर्गत होता है। इसमें क्या होता है ना कि जैसे मान लो चार कैंडिडेट खड़ा हो गया तो आपको चारों कैंडिडेट को वोट करना होता है, सबको रेटिंग दो, एक दो तीन चार ऐसे रेटिंग दिया जाता है। मतलब टीचर का जो लीडर चुना जाता है ना वो भी इसी प्रोसेस से चुना जाता है कि आपको एकल या एकल संक्रमणीय पद्धति यानी तो सम, समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के आधार पर किया जाता है। याद रखना, समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली पूरा याद रखना क्योंकि पूरा आपको कंफ्यूज करेगा। समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली और एकल संक्रमणीय मत के द्वारा यह चुनाव होता है अनुच्छेद 55 के अंतर्गत। राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवादों का निपटारा उच्चतम न्यायालय द्वारा किया जाता है। चुनाव होगा राष्ट्रपति का तो उसका निपटारा कौन करेगा? उच्चतम न्यायालय। उच्चतम न्यायालय। निर्वाचन अवैध घोषित होने पर उसके द्वारा किए गए कार्य अवैध नहीं होते हैं। निर्वाचन अवैध घोषित होने पर उसके द्वारा किए गए कार्य अवैध नहीं होते हैं। राष्ट्रपति अपने पद ग्रहण की तिथि से पांच वर्ष की अवधि तक पद धारण करेगा। उसके पद की समाप्ति के बाद भी वह पद पर तब तक बना रहेगा जब तक कि उसका उत्तराधिकारी पद ग्रहण नहीं कर लेता है। यह अनुच्छेद छप्पन में दिया गया। छप्पन में क्या दिया गया है कि राष्ट्रपति का पद जो है खाली नहीं रहेगा जब तक दूसरा राष्ट्रपति नहीं बनता, पहला राष्ट्रपति उस पद पर बना रहेगा। क्लियर? चाहे चुनाव हुआ हो नहीं हुआ हो कोई फर्क नहीं पड़ता है। हालांकि राष्ट्रपति के चुनाव में कभी देरी नहीं होता क्योंकि उसमें कुछ अधिक आयोजन करना नहीं पड़ता है। राज्यसभा का मतलब एक संयुक्त मीटिंग आता है उसके अंतर्गत हो जाता है वो। ओके, आगे आपका पद धारण करने से पूर्व राष्ट्रपति को एक निर्धारित प्रपत्र पर भारत के मुख्य न्यायाधीश अथवा उनका अनुपस्थिति में उच्चतम न्यायालय के वरिष्ठतम न्यायाधीश के सम्मुख शपथ लेना पड़ता है। जो राष्ट्रपति होता है अपना शपथ किसके पास लेगा? तो मुख्य न्यायाधीश जो होता है सुप्रीम कोर्ट का उसके पास लेगा। और अगर वो अनुपस्थित है तो सुप्रीम कोर्ट का ही जो वरिष्ठतम न्यायाधीश होगा उसके पास शपथ लेगा। अब देखो प्रश्न आपसे कैसे पूछता है घुमा के। जैसे अभी रामनाथ कोविंद है, कौन? राष्ट्रपति है। प्रश्न पूछा जाएगा कि वर्तमान राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को उसके पद और गोपनीयता की शपथ किसने दिलवाया था? तो ऐसे बोबडे ने। तो ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे। अब मुख्य न्यायाधीश देखो यही पूछा जाता है, पर अगर टफ करेगा तो ऐसे पूछ देगा तो ऐसे प्रश्न को भी थोड़ा ध्यान रखना है। इसके लिए क्या होगा कि इससे पहले जो दो तीन या जो फेमस जो राष्ट्रपति रहे हैं उस टाइम में कौन मुख्य न्यायाधीश रहा उनका भी नाम थोड़ा याद कर लेना, क्योंकि ये आपको एग्जाम में दिक्कत में डाल सकता है। अनुच्छेद 77 का क या ए, ठीक ना, या वन कह लो, के अनुसार भारत सरकार की समस्त कार्यपालिका कार्यवाही शक्ति राष्ट्रपति के नाम पर हो जाएगी। मतलब क्योंकि संवैधानिक अकॉर्डिंग क्या है, कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में है, तो जो भी कार्यपालिका का काम होगा वो राष्ट्रपति के नाम पर होता है। और अनुच्छेद 77 का जो तीन है इसके अनुसार राष्ट्रपति भारत सरकार का कार्य अधिक सुविधापूर्वक किए जाने के लिए और मंत्रियों में उक्त कार्य के आवंटन के लिए नियम बनाएगा। अब यहाँ पे एक लिस्ट दिया गया है राष्ट्रपति और उनका कार्यकाल। कोशिश करो कि ये सब याद रहना चाहिए आपको, अगर जनरल कंपटीशन की तैयारी करते हो, वैसे भी एज ए भारत का नागरिक होने के कारण आप लोगों को ये सब याद रहना चाहिए, क्या पता कभी कोई बच्चा ही पूछ ले। ओके, तो सबसे पहले राष्ट्रपति कौन है? पहले क्या करो, एक लाइन से ये क्रम याद कर लो, जैसे राजेंद्र प्रसाद, एस राधाकृष्णन, ऐसे करके फिर उनका टेन्योर याद करो, याद हो जाएगा आसानी से। राजेंद्र प्रसाद 1950 से बासठ, 1950 से बासठ, इनका कार्यकाल 12 वर्ष का रहा, सबसे अधिक दिन तक रहे ये। एस राधाकृष्णन बासठ से सड़सठ, जाकिर हुसैन सड़सठ से उनहत्तर, ये ओनली दो वर्ष तक रहे थे, सड़सठ से उनहत्तर, अकाल पड़ा था, याद होगा उसी टाइम में। बेबी गिरी 69 से 74, 69 से 74, फारूक अली अहमद चौहत्तर से सतहत्तर, चौहत्तर से सतहत्तर, नीलम संजीव रेड्डी सतहत्तर से बेरासी, नीलम संजीव रेड्डी सतहत्तर से बेरासी, ज्ञानी जेल सिंह, ज्ञानी जेल सिंह बेरासी से सतासी, आर वेंकटरमन सतासी से बेरानवे, सतासी से बेरानवे, डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा बेरानवे से संतानवे, शंकर दयाल शर्मा बेरानवे से संतानवे, के आर नारायण संतानवे से 2002, संतानवे से 2002, अब्दुल कलाम 2002 से 2007, 2002 से 2007, प्रतिभा पाटिल 7 से 12, प्रतिभा पाटिल पहली वोमेन थी ये, 7 से 12 तक रही थी। प्रणब मुखर्जी 12 से लेकर 17, प्रणब मुखर्जी 12 से लेकर 17 और रामनाथ कोविंद वर्तमान में 2007 से लेकर अभी तक है ये, 22 तक रहेंगे। अब नोट में यहाँ पे दिया गया है वीवी गिरी ये उनहत्तर से लेकर मतलब 3 मई से लेकर 20 जून तक रहे ओनली। न्यायमूर्ति मोहम्मद हिदायतुल्लाह 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर से 24 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर तक एवं बी डी जैती 11 फरवरी 1977 से 25 जुलाई 1977 तक कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में रहे। मतलब वो राष्ट्रपति छुट्टी पे थे या उनका देहांत हो गया तो ये कार्यवाहक के राष्ट्रपति थे, ये तीन थे। ओके, आगे आते हैं, राष्ट्रपति निम्न दशाओं में पांच वर्ष से पहले भी त्यागपत्र दे सकता है। तो पहले आपके दिमाग में यही आएगा अगर मृत्यु हो जाएगा तो फिक्स है, मृत्यु होगा तब तो वो दे ही देगा त्यागपत्र, देना भी ना पड़ेगा उसको, ठीक ना। आगे क्या सब दिया गया, उपराष्ट्रपति को संबोधित करके अपना त्यागपत्र द्वारा, मतलब उपराष्ट्रपति को कह देगा कि हम त्याग दे रहे हैं और वो अपना त्यागपत्र दे देगा, ठीक है। यह त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को संबोधित किया जाएगा जो उसकी सूचना लोकसभा के अध्यक्ष को देगा। ओके, ये अनुच्छेद छप्पन के दो में दिया गया है। आपको ऐसे याद रखना है कि छप्पन के दो में क्या दिया गया है कि राष्ट्रपति अपना त्याग कैसे देगा। ओके, महाभियोग द्वारा हटाए जाने पर अगर महाभियोग लग जाएगा, अनुच्छेद इकसठ बहुत इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद इकसठ क्या है, तो महाभियोग के थ्रू राष्ट्रपति को कैसे हटाया जाएगा, महाभियोग है या राष्ट्रपति को हटाने का प्रोसेस है, अनुच्छेद इकसठ। महाभियोग याद रखो काफी इंपॉर्टेंट है, महाभियोग अनुच्छेद इकसठ। और इकसठवां संविधान संशोधन क्या है, तो मताधिकार का आयु जो इक्कीस से अठारह किया गया था वो था। ओके, महाभियोग के लिए केवल एक ही आधार है जो अनुच्छेद इकसठ के क में उल्लेखित है, वह है संविधान का अतिक्रमण। संविधान का अगर अतिक्रमण करेंगे मतलब गलत यूज करेंगे तो उन पे लग जाएगा महाभियोग। राष्ट्रपति पर महाभियोग अनुच्छेद इकसठ, ये नहीं भूलना, बहुत इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रपति पर महाभियोग अनुच्छेद इकसठ। राष्ट्रपति द्वारा संविधान के प्रावधानों के उल्लंघन पर संसद के किसी सदन द्वारा उस पर महाभियोग लगाया जा सकता है, परंतु इसके लिए आवश्यक है कि राष्ट्रपति को चौदह दिन पहले लिखित सूचना दी जाए, जिस पर उस सदन के एक चौथाई सदस्यों का हस्ताक्षर हो। एक चौथाई सदस्यों का। संसद के उस सदन जिसमें महाभियोग का प्रस्ताव पेश गया है उसे दो तिहाई सदस्य द्वारा पारित कर देने पर प्रस्ताव दूसरे सदन में जाएगा। तब दूसरा सदन राष्ट्रपति पर लगाए गए आरोपों की जांच करेगा और या कराएगा, और ऐसी जांच में राष्ट्रपति के ऊपर लगाए गए आरोपों को सिद्ध करने वाला प्रस्ताव दो तिहाई बहुमत से पास हो जाता है या हो जाना चाहिए, तब राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया पूरी समझी जाएगी और इस तिथि से राष्ट्रपति को पद त्याग करना पड़ेगा। यहां पे थोड़ा और समझो, प्रश्न यह आएगा कि राष्ट्रपति पे जो महाभियोग लगाने के लिए प्रस्ताव पारित होता है तो वो किस, कहां से होगा, लोकसभा या राज्यसभा से? तो किसी भी सदन से हो सकता है, चाहे वो लोकसभा हो राज्यसभा हो, पर दोनों जगह दो तिहाई बहुमत से वो बिल पास करना होगा। क्लियर? और मतलब चौदह दिन पहले जो है राष्ट्रपति को अलर्ट करना पड़ेगा कि आप चाहे तो बिना महाभियोग आप पे लगे आप त्यागपत्र दे दो। तो वही जनरली होता है, जिनको अपने पोस्ट से उतना प्यार नहीं होता, प्यार तो सबको होता है लेकिन उसके लिए मरते नहीं है, वो क्या कर देते हैं, अपना त्यागपत्र दे देते हैं ताकि उनकी बदनामी ना हो। ओके, आगे हमारा राष्ट्रपति, वन मिनट, राष्ट्रपति की रिक्ति को छह महीने के अंदर भरना होता है, मैक्सिमम छह महीना ही है, छह महीना से पहले उसको भरना जाता है। अभी तक छह महीना हालांकि खाली ही नहीं रहा, ठीक है ना, छह महीना मैक्सिमम है। जब राष्ट्रपति पद की रिक्ति पदावधि पांच वर्ष की समाप्ति से हुई है तो निर्वाचन पदावधि की समाप्ति से पहले ही कर लिया जाएगा। यह अनुच्छेद बासठ के क में लिखा गया है कि राष्ट्रपति के कार्यकाल जब कंप्लीट होगा उससे पहले ही क्या होगा, उपराष्ट्रपति मतलब राष्ट्रपति का चुनाव कर लिया जाएगा, ताकि राष्ट्रपति का सीट जो है वो खाली ना रहे और वो काम जो है वो भी विलंब ना हो। किंतु यदि उसे पूरा करने का कोई विलंब हो जाता है तो राज अंतराल ना हो पाए, इसलिए यह उपबंध है कि राष्ट्रपति अपने पद की अवधि समाप्त हो जाने पर भी तब तक पद पर बना रहेगा जब तक कि उसका उत्तराधिकारी पद पर धारण ना आ जाए। तो ये किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद बासठ के क में, अनुच्छेद बासठ के क में है। और ऐसा निर्देश क्यों दिया गया है कि कोई उपबंध ना आ जाए, ठीक है ना, मतलब कोई विलंब ना हो जाए काम में, इसीलिए ऐसा किया गया है। ओके, अनुच्छेद छप्पन का फर्स्ट ग में दिया गया है कि ऐसी दशा में उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य नहीं कर सकेगा। मतलब ऐसा नहीं है कि अगर राष्ट्रपति नहीं चुना गया तो उपराष्ट्रपति उसके पद पे आ जाएगा और वो काम करना शुरू हो जाएगा, नहीं, पुराना राष्ट्रपति ही काम करेगा। काफी अच्छा लाइन है ये, इसी लाइन से प्रश्न सब आता है। आगे आपका अन्य आकस्मिकताओं में राष्ट्रपति के कृत्यों का निर्वहन अनुच्छेद सत्तर में दिया गया है कि जब राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति दोनों का पद रिक्त हो तो ऐसी स्थिति में अनुच्छेद सत्तर राष्ट्रपति के कृत्यों के निर्वहन का उपबंध करता है। इसके अनुसार संसद जैसा उचित समझे वैसा उपबंध कर सकती है। इसी उद्देश्य से संसद से राष्ट्रपति उत्तराधिकार अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी पारित किया गया, जो इस उपलब्धि जो इस उपबंधित करता है कि यदि उपराष्ट्रपति भी किसी कारणवश उपलब्ध नहीं है तो उच्चतम न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश होंगे या जो वरिष्ठतम न्यायाधीश होगा वो उपलब्ध होगा और राष्ट्रपति कृत्यों को संपादित करेगा। इसको हम सिंपल भाषा में अगर कहें तो अगर राष्ट्रपति अपने सीट पे नहीं है और उपराष्ट्रपति भी अपने सीट पर नहीं है तो उस पोस्ट को कौन निर्वाहित करेगा? जो सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश होगा वो, और अगर वो भी नहीं है तो जो वरिष्ठतम न्यायाधीश होगा वो उस काम को क्रियान्वित करेगा। ऐसा तो कोइंसिडेंट ही हुआ कि चारों नहीं है तो ऐसा नहीं होता मेरे भाई। ऐसा होगा तो मैं आपको फोन करके बुला लूंगा, आपसे काम करवा लूंगा, ठीक है ना। आगे देखो, राष्ट्रपति के वेतन एवं भत्ते। राष्ट्रपति का वेतन है पांच लाख रुपया। अगर आपको पांच लाख रुपया पर मंथ कमाना है तो राष्ट्रपति बन जाओ। राष्ट्रपति का वेतन आयकर से मुक्त है, आपको टैक्स भी इसमें नहीं भरना पड़ेगा, टैक्स भी नहीं देना पड़ेगा। राष्ट्रपति को निःशुल्क निवास स्थान व संसद द्वारा स्वीकृत अन्य भत्ते प्राप्त है, जैसे कि टेलीफोन बिल है, गाड़ी का तेल है, ये सब चीज जो है निवास के साथ आपको फ्री मिलेगा, रेंट भी ना देना पड़ेगा। राष्ट्रपति के कार्यकाल के दौरान उसके वेतन तथा भत्ते में किसी भी प्रकार की कमी नहीं की जा सकती।
मतलब चाहे कुछ भी हो जाए आपको वेतन जो है टाइम से मिलेगा। मैं तो कहता हूँ राष्ट्रपति बन जाओ आप लोग। राष्ट्रपति के लिए 9 लाख रुपये वार्षिक पेंशन निर्धारित किया गया, मतलब एक साल में जब रिटायर कर जाता है ना तो एक साल का 9 लाख रुपया मिलता है, एक साल का 9 लाख रुपया मिलता है, मतलब अप्रॉक्स पचासी छियासी हजार के आसपास पर मंथ। ओके, अब आ गया राष्ट्रपति के अधिकार एवं कर्तव्य। देखो हम लोकसभा या जब मतलब लोकसभा राज्यसभा आज नहीं करेंगे, राष्ट्रपति का जो भी आज हम पूरा कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक ना, चाहे वीडियो कितना भी लंबा बन जाए। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखिएगा और अच्छा लग रहा हो तो शेयर मेरे पे कर दिया करो। राष्ट्रपति के अधिकार और कर्तव्य में दिया गया पहला है नियुक्ति संबंधी अधिकार। नियुक्त कैसे होता है? राष्ट्रपति निम्न की नियुक्ति करता है। अच्छा, राष्ट्रपति किनको नियुक्त करता है, ठीक ना, ये सारा लिस्ट आपको याद रहना चाहिए, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है याद करना, पर एक बार सुनोगे तो याद हो जाएगा। देखो, प्रधानमंत्री को नियुक्त करेगा और प्रधानमंत्री की सलाह पर मंत्री परिषद को, इसको समझो, जैसे कोई अन्य मंत्री होता है ना, जैसे मान लो रेल मंत्री है पीयूष गोयल, तो उसको कौन नियुक्त करेगा? सलाह देगा प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री कहेगा कि हमको जो है ना पीयूष गोयल को रेल मंत्री बनाना है, तो राष्ट्रपति बोलेगा अच्छा ठीक है हम कर देते हैं स्वीकृत। तो ऐसा होगा, ठीक है ना, मनमानी चलेगा इसका प्रधानमंत्री का, लेकिन सिग्नेचर जो होगा ना ये उसी का होगा। सर्वोच्च एवं उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का, जो मतलब हाई कोर्ट है या सुप्रीम कोर्ट, उसका जो मुख्य न्यायाधीश होगा उसका नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा। एक ही समझो, जो भी इंडिपेंडेंट है ना, मतलब इंडिपेंडेंट पोस्ट जानते हो ना, जैसे कि चुनाव आयुक्त हो गया, ये सब, तो इस सब का भी नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति ही करेगा। एक छोटा मोटा मतलब एक दिमाग में ये आ जाएगा, जैसे राष्ट्रपति है, कैग है, ये सब जो है, अटॉर्नी जनरल हो गया, यूपीएससी का हेड हो गया, यूजीसी का हो गया, ये सब जो है ना, सबका नियुक्ति कौन करेगा? मतलब राष्ट्रपति करेगा। ओके, अब आगे देखो, भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, मतलब क्या यही हुआ, भारत के राज्यपाल, सॉरी राज्य का राज्यपाल होगा, राज्य का राज्यपाल, मुख्य चुनाव आयुक्त या अन्य चुनाव आयुक्त, महान्यायवादी, राज्य के मध्य समन्वय के लिए अंतर्राज्यीय परिषद के सदस्य, संघीय लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष और अन्य सदस्य, संघीय क्षेत्रों के मुख्य आयुक्त, वित्त आयोग का सदस्य, भाषा आयोग का सदस्य, पिछड़ा वर्ग आयोग का सदस्य, अल्पसंख्यक आयोग का सदस्य, भारत के राजदूत और अन्य राजनयिक, अनुसूचित जाति और प्रशासन संबंधी रिपोर्ट देने वाले आयोग के सदस्य आदि। मतलब इस सब पे क्या होता है ना, प्रधानमंत्री का जोर जबरदस्ती या मुख्यमंत्री का जोर जबरदस्ती नहीं चलेगा। अगर चलेगा तो फिर बर्बाद ही हो जाएगा ये सब भी, इसीलिए राष्ट्रपति इसका नियुक्ति करता है। क्लियर। अब विधायी शक्ति में क्या करता है राष्ट्रपति? तो राष्ट्रपति संसद का अभिन्न अंग होता है, ये तो पता ही है।
इसे निम्न विधायी शक्तियां प्राप्त है। कौन कौन सा? तो संसद के सत्र को आहूत करने, सत्रावासन करने तथा लोकसभा भंग करने संबंधी अधिकार है। मतलब संसद को आहुति करने, शुरू करने, सत्रावासन करने और उसको भंग करना, इस सब का पूरा अधिकार है। यहाँ पे एक मिनट रुको, देखो लोकसभा को भंग कर सकता है, राज्यसभा को कौन भंग करेगा? राज्यसभा को मेरे भाई राज्यसभा कभी भंग नहीं होगा, कभी नहीं, चाहे राष्ट्रपति आ जाए, प्रधानमंत्री आ जाए, चाहे आप भी पहुंच जाओ चाकू लेके, राज्यसभा भंग नहीं होगा। क्लियर? लोकसभा भंग होगा। दूसरा है संसद के एक सदन में या एक साथ सम्मिलित रूप से दोनों सदनों में अभिभाषण करने की शक्ति है इसके पास। लोकसभा के लिए प्रत्येक साधारण निर्वाचन के पश्चात प्रथम सत्र के आरंभ में तथा प्रत्येक वर्ष के प्रथम सत्र के आरंभ में सम्मिलित रूप से संसद के अभिभाषण करने की शक्ति भी है राष्ट्रपति के पास। ये सब आता है विधायी शक्ति के अंतर्गत, मतलब कानूनी शक्ति। संसद द्वारा पारित विधेयक राष्ट्रपति के अनुमोदन के बाद ही कानून बनेगा, उससे पहले रहेगा बिल, लेकिन जब राष्ट्रपति उस पर सिग्नेचर कर दिया तो वो बन गया एक्ट, मतलब कानून, नियम बन गया वो। जैसे पढ़े थे ना C A B, citizen amendment bill, फिर बन गया सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट। का है? क्योंकि राष्ट्रपति सिग्नेचर कर दिया उस पर, तो एक्ट बन गया वो। संसद में निम्न विधेयक को पेश करने के लिए राष्ट्रपति की पूर्व सहमति आवश्यक है, जैसे कि नए राज्यों के निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्र सीमाओं या नाम का परिवर्तन भी हो रहा है ना, जैसे योगी आदित्यनाथ नाम चेंज कर रहे हैं तो सिग्नेचर कौन कर रहा होगा वहां पे? राष्ट्रपति कर रहा होगा। धन विधेयक अनुच्छेद 110 के अंतर्गत, संचित निधि में व्यय करने वाला विधेयक अनुच्छेद 177 के 3 के अंतर्गत, ऐसे कराधान पर जिसमें राज्य हित जुड़ा हुआ हो प्रभाव डालने वाले विधेयक पर, राज्यों के बीच व्यापार वाणिज्य और समागम का निर्बंधन लगाने वाले विधेयक पर अनुच्छेद 304 के अंतर्गत ये होता है। यदि किसी साधारण विधेयक पर दोनों सदनों में कोई असहमति हो तो उसे सुलझाने के लिए राष्ट्रपति दोनों सदनों का संयुक्त बैठक भी बुला सकता है। काफी इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद 108 क्या है कि राष्ट्रपति दोनों सदनों का बैठक भी बुला सकता है अगर साधारण बहुमत मतलब साधारण विधेयक को लेकर असहमति है तब। ओके, नोट में दिया गया है कि किसी अनुदान की मांग राष्ट्रपति की सिफारिश पर ही की जाएगी, अन्यथा नहीं की जाएगी। ये शक्ति है 113 के 3 के अंतर्गत। अब आपका तीसरा दिया गया है कि संसद सदस्यों का मनोनयन का अधिकार में क्या सब है। तो जब राष्ट्रपति को यह लगे कि लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के व्यक्ति का समुचित प्रतिनिधित्व नहीं है, तो याद रखना लोकसभा में 2 सदस्य का और राज्यसभा में 12 सदस्यों का मनोनयन राष्ट्रपति करता है। तो तब क्या करेगा, समुदाय में 2 व्यक्ति को लोकसभा के सदस्य के रूप में नामांकित करेगा अनुच्छेद 331 के अंतर्गत, और कला, साहित्य, पत्रकारिता, विज्ञान और सामाजिक क्षेत्र से 12 व्यक्तियों को राज्यसभा में नियुक्त करेगा 80 के 3 के अंतर्गत। फिर से रिपीट करो, अनुच्छेद 30 के 3 के अंतर्गत राष्ट्रपति 12 सदस्यों का मनोनयन राज्यसभा में करेगा, जबकि अनुच्छेद 331 के तहत लोकसभा में 2 सदस्यों का मनोनयन राष्ट्रपति करेगा। 331 याद रखना, यही है साउंड का स्पीड 331.7 मीटर पर सेकेंड। अध्यादेश जारी करने की शक्ति संसद के स्थग संसद के स्थगन के समय अनुच्छेद 123 बहुत इंपॉर्टेंट है के तहत अध्यादेश जारी करता है। राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है अनुच्छेद 123 के अंतर्गत। इसका प्रभाव संसद के अधिनियम के समान होता है। इसका प्रभाव संसद सत्र के शुरू होने के 6 सप्ताह तक रहता है, परंतु राष्ट्रपति राज्य सूची के विषयों पर अध्यादेश नहीं जारी कर सकता। जब दोनों सदन सत्र होते हैं तब राष्ट्रपति को यह शक्ति नहीं होती है। मतलब राज्य विषय के लिए, जैसे 3 लिस्ट है ना, मतलब स्टेट लिस्ट, सेंट्रल लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट, तो राज्य सूची के लिए वो अध्यादेश जारी नहीं कर सकता है। अध्यादेश जारी किस अनुच्छेद के अंतर्गत होता है? तो 123, 123। अब है सैनिक शक्ति। सैन्य बलों का सर्वोच्च शक्ति राष्ट्रपति में सन्निहित होता है, किंतु इसका प्रयोग विधि द्वारा नियमित है। वैसे नहीं कि मन होगा कि चलो पाकिस्तान पे हमला कर दो, ऐसा नहीं, विधि द्वारा यह नियमित होता है। आगे आपका राजनैतिक शक्ति। दूसरे देशों के साथ कोई भी समझौता या संधि राष्ट्रपति के नाम से ही किया जाएगा। राष्ट्रपति विदेशों के लिए नए राजदूतों की नियुक्ति करता है एवं भारत के विदेशों के राजदूत की नियुक्ति का अनुमोदन भी करता है। अच्छा, यहां तक इतना पढ़े हैं, ये तो प्रश्न आया ही नहीं कि भारत में राष्ट्रपति का पद लिया कहां से गया है, यूएसए से लिया गया है, ठीक है ना। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों का पद। क्षमादान की शक्ति के अंतर्गत अनुच्छेद 72 के अंतर्गत राष्ट्रपति किसी अपराध के लिए दोषी ठहराए गए किसी व्यक्ति के दंड को क्षमा कर, मतलब कोई भी कांड उसने कर दिया हो उसको वो माफ कर सकता है, ठीक है ना। इसका प्रलंबन, परिहार और लघु कारण की शक्ति प्राप्त है। क्षमा में दंड और बंदीकरण दोनों हटा दिया जाता है तथा दोषी को पूर्णतः मुक्त कर दिया जाता है। लघुकरण में दंड के स्वरूप को बदलकर कम कर दिया जा सकता है, जिसे मृत्यु दंड का लघुकरण कर कठोर या साधारण कारावास में परिवर्तित करता है। परिहार में दंड की प्रकृति में परिवर्तन किए बिना उसकी अवधि कम कर दी जाती है, जैसे 2 वर्ष के कठोर कारावास को 1 वर्ष के कठोर परिवास में मतलब चेंज कर सकता है। परिलंबन में किसी दंड पर विशेषकर मृत्युदंड रोक लगाना है ताकि दोषी व्यक्ति क्षमा याचना कर सके। विराम में किसी दोषी की सजा की विशेष स्थिति को कम किया जा सकता है, जैसे गर्भवती स्त्री की सजा को कम कर देना। देखो यहाँ पे बहुत सारा ये जो है ना ये लूप होल होता है। देखो समझो, जैसे मान लो कोई क्राइम किया है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, ओके, तो पहले वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाता है, वहां क्या हुआ, जो मतलब गुनहगार है ना, उसको सजा सुना दिया गया, तो गुनाहगार क्या बोलता है कि मैं कन्फर्म नहीं हूँ, इन्होंने गलती सजा सुना दिया। मतलब गुनाहगार का पैसा होना चाहिए, जो भी लीडर होता है पैसा होता ही है, तो वो चला जाएगा हाई कोर्ट में। अब हाई कोर्ट ले लेगा दो से तीन साल का टाइम लेता ही है। अब वहां पे मान लो फिर सजा सुना दिया कि चलो आपको तो जेल होगा ही, आपको मरना ही पड़ेगा, मृत्युदंड है, तो फिर वो क्या करेगा, सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, अपील कर देगा, सुप्रीम कोर्ट भी लगा देगा दो साल। फिर वहां भी क्या होगा कि बोलेगा कि नहीं आपको तो मरना ही पड़ेगा। फिर वो जो है ना वो कर देगा राष्ट्रपति के पास कि राष्ट्रपति अब हमको मतलब फैसला सुनाएगा। अब वहां लग जाएगा दस साल, समझ रहे हो। तो मतलब पूरा जिंदगी में उसको फांसी वांसी नहीं पड़ेगा, वो बच जाएगा। तो ये काफी लूप होल है यहाँ तक में। एक फिक्स कर देना चाहिए कि ऐसे अपराधी को लगातार दो सदन में अगर फांसी दे दिया गया है या कारावास सुना दिया गया है तो आपको अब कारावास फिक्स ही हो जाएगा, ऐसा कुछ कर देना चाहिए, ठीक है ना। लेकिन ऐसा नहीं है। और साथ ही जो विक्टिम है ना उसके पास वो शक्ति नहीं होना चाहिए कि आप अपील करो। एक दो में कोर्ट में आप अपील कर लो, जिनको दूसरा विक्टिम है ना, जो मतलब भुक्तभोगी हो रहा है, जिनको दुख हुआ है, उनको इस टाइप का ये होना चाहिए, ठीक है ना। ये गलत हो जाता है इसमें। चलो आगे आते हैं। नोट में दिया गया है, जब क्षमादान के पूर्व याचिका राष्ट्रपति ने रद्द कर दी हो तो दूसरी याचिका दायर नहीं की जा सकती। ये थोड़ा अच्छा है, लेकिन पहले में ही काफी टाइम लग जाता है। राष्ट्रपति अगर फैसला करना शुरू कर दे तो समझ सकते हो ना कितना टाइम लगेगा। अब आठवां है राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां, काफी इंपॉर्टेंट है ये तो। आपातकाल से संबंधित उपबंध भारतीय संविधान के भाग 18, बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं भूलना। भाग 18 में क्या है, राष्ट्रीय आपातकाल। राष्ट्रीय आपातकाल अनुच्छेद तीन सौ बावन से तीन सौ साठ के अंतर्गत आता है। मंत्री परिषद के परामर्श से राष्ट्रपति तीन प्रकार का आपात लगा सकता है। पहला तो है युद्ध, युद्ध या बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह के कारण लगाया गया आपात, यह होता है अनुच्छेद तीन सौ बावन। दूसरा होता है आपका अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत अगर संवैधानिक तंत्र विफल हो जाए, मतलब रूल ऑफ लॉ हो जाए, मतलब कानून को कोई मान ही नहीं रहा है, ठीक ना, अलग ही चल रहा है, पुलिस के साथ जनता भिड़ गई है, ऐसा होता है ना, तो वो होता है तीन सौ छप्पन लगता है वहां पे राष्ट्रपति शासन। और एक होता है वित्तीय आपातकाल, न्यूनतम अवधि इसका दो महीना है, कम से कम ये दो महीने के लिए लगेगा। इसमें होता है आर्थिक संकट आ गया है, इन्फ्लेशन काफी बढ़ गया है, लोग भूखे मर रहे हैं, ठीक है ना, इस स्थिति में ऐसा लगता है तीन सौ साठ। ये अभी तक एक भी बार नहीं लगा, इसको फिर से रिपीट कर लो। प्रश्न आ जाता है कि राष्ट्रीय आपातकाल कब लगता है, तो राष्ट्रीय आपात जो होता है ना, ये आपात जो होता है तीन सौ बावन होता है, इसमें सशस्त्र विद्रोह हो रहा है, युद्ध और बाह्य आक्रमण किसमें लगेगा। अगर संवैधानिक तंत्र विफल हो गया, मतलब काफी करप्शन हो रहा है, घोटाला वोटाला हो रहा है, तो उसमें लगेगा राष्ट्रपति शासन तीन सौ छप्पन के अंतर्गत। और वित्तीय आपात समझ गए तीन सौ साठ के अंतर्गत, ये अभी तक एक भी बार नहीं लगा है और ये न्यूनतम है दो महीने के लिए।
नौवां पॉइंट दिया गया है कि राष्ट्रपति किसी सार्वजनिक महत्व के प्रश्न पर उच्चतम न्यायालय के अनुच्छेद 143 के अधीन परामर्श ले सकता है, लेकिन यह परामर्श मानने के लिए बाध्य नहीं है। ये काफी इंपॉर्टेंट है कि उच्चतम न्यायालय से वो परामर्श ले सकता है, लेकिन वो मानेगा जरूरी नहीं है। जैसे मतलब होता है ना कि आपको कोई सजेशन दे रहा है कि अरे ऐसा करो, आप लोग चार बजे उठा करो, सजेशन तो ले रहे हो लेकिन आप करोगे नहीं वो, तो वही होता है यहाँ भी। ओके, राष्ट्रपति की किसी विधेयक पर अनुमति देने या ना देने के निर्णय लेने की सीमा का अभाव होने के कारण राष्ट्रपति जेबी वीटो का प्रयोग कर सकता है। राष्ट्रपति भी वीटो का प्रयोग कर सकता है क्योंकि अनुच्छेद 111 केवल यह कहता है कि यदि राष्ट्रपति विधेयक लौटाना चाहता है तो विधेयक को उसे प्रस्तुत किए जाने के बाद यथाशीघ्र लौटा देगा। जेबी वीटो शक्ति का प्रयोग का उदाहरण है उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में संसद द्वारा पारित भारतीय डाकघर संशोधन विधेयक, जिस पर तत्कालीन राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह ने कई निर्णय नहीं लिए थे। तीन वर्ष पश्चात उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में अगले राष्ट्रपति आर वेंकटरमन ने इस विधेयक को नई राष्ट्रीय मोर्चा सरकार के साथ पुनर्विचार हेतु भेज दिया, परंतु सरकार ने इसे रद्द करने का फैसला लिया। भारत के राष्ट्रपति के द्वारा संघ वित्त आयोग की सिफारिश, नियंत्रक महालेखा परीक्षक के प्रतिवेदन, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग एवं राष्ट्रीय जनजाति आयोग के प्रतिवेदन को संसद के पटल पर रखवाया जाता है या रखवाया जा सकता है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। वे लगातार दो बार राष्ट्रपति निर्वाचित हुए, एकमात्र थे अभी तक। राष्ट्रपति एस राधाकृष्णन लगातार दो बार उपराष्ट्रपति रहे और एक बार ये राष्ट्रपति भी रहे। केवल बीबी गिरी निर्वाचन के समय दूसरे चक्र की मतगणना करनी पड़ी थी, मतलब फिर से मतगणना को चेकिंग किया गया, वो थे केवल बीबी गिरी। नीलम संजीव रेड्डी एक बार चुनाव हार गए थे, फिर बाद में निर्विरोध जीते, मतलब कोई अगेंस्ट में नहीं था, मतलब रेस में अकेले दौड़े थे और टॉप किए थे। ओके, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल है। चलो आगे, अब उपराष्ट्रपति है। यहाँ मैं सेशन को एंड करता हूँ। सेशन अगर अच्छा लग रहा हो तो मेरे भाई लाइक और शेयर जरूर कर दिया करो। ओके, और जितना हो सके शेयर करो। पसंद नहीं आ रहा तब तो कोई बात नहीं, डिसलाइक करने के लिए मैं कहता हूँ, पर कारण जरूर बताओ ताकि वीडियो को इंप्रूव कर पाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं लूसेंट सामान्य ज्ञान, यानी लूसेंट का ये सब्जेक्टिव बुक है जिसमें हमारा चल रहा अभी भारतीय संविधान, तो ध्यान से देखिएगा। आज हम पढ़ेंगे इसमें उपराष्ट्रपति के बारे में। अगर इसे पहला वाला नहीं देखे होगे देख लेना, एक लाइन से पढ़ रहे हैं तो एक लाइन से पढ़ोगे आप भी तो आपको एग्जाम में भी हेल्प करेगा और एक बेस भी क्लियर होता चलेगा। उपराष्ट्रपति के बारे में दिया गया है अनुच्छेद तिरसठ में। अनुच्छेद तिरसठ किससे संबंधित है? उपराष्ट्रपति से।
संविधान में उपराष्ट्रपति से संबंधित प्रावधान अमेरिका के संविधान से लिया गया है। याद रखना, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों का जो लिया गया है, किस तर्ज पे लिया गया है, तो अमेरिका के संविधान के तर्ज से लिया गया है। भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। जो भारत का उपराष्ट्रपति बनेगा वही क्या होगा, राज्यसभा का सभापति बनेगा। तो कोई पूछते वर्तमान में राज्यसभा का सभापति कौन है, तो जो उपराष्ट्रपति है, मतलब एम वेंकैया नायडू। अनुच्छेद चौसठ और अनुच्छेद नवासी में यही दिया गया है कि उपराष्ट्रपति क्या होगा, राज्यसभा का सभापति होगा। याद रखना, राज्यसभा कभी भी भंग नहीं होगा। आगे, उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं हो सकता। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उपराष्ट्रपति जो होता है राज्यसभा का सभापति तो हो जाता है, पर उसका सदस्य नहीं होता है। अतः इसे मतदान का अधिकार नहीं है, किंतु सभापति के रूप में निर्णायक मत देने का अधिकार उसे प्राप्त है। निर्णायक मत क्या होता है, जैसे मान लो कोई बिल है, जैसे मान लो कोई सी ए ए, ठीक है ना, ये सी ए बी कर लो, सिटीजन अमेंडमेंट बिल, इसमें राज्यसभा में वोटिंग होना था, एक सौ लोगों ने इसके पक्ष में वोट दिया, एक सौ लोगों ने विपक्ष में वोट दिया। तो अब एक वोट चाहिए निर्णय के लिए कि कौन सा सही होगा कौन सा गलत है। उस टाइम में क्या होगा, जो उपराष्ट्रपति होगा वो वोटिंग करेगा और <clears throat> डिसीजन को क्लियर करेगा। क्लियर? तो निर्णायक मत दे सकता है। योग्यता, कोई भी व्यक्ति उपराष्ट्रपति निर्वाचन होने के योग्य तभी होगा जब वो पहला में है कि भारत का नागरिक हो, पैंतीस वर्ष की आयु पूरा कर चुका हो, राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने के योग्य हो, निर्वाचन के समय किसी प्रकार के लाभ के पद पर नहीं हो। देखो, लाभ के पद का मतलब है सरकारी नौकरी। अगर कहीं मंत्री बन के बैठा हुआ है तो फिर वो कर सकता है। जैसे कि राष्ट्रपति हम लोगों ने बात किया था कि अगर मान लो आप कोई मंत्री हो तो क्या राष्ट्रपति पद पे जा सकते हो? बिल्कुल जा सकते हो, आप उसका चुनाव लड़ सकते हो। कोई सरकारी, जैसे मान लो किसी स्कूल के आप चपरासी हो, <laughs> मतलब मजाक में कह रहा हूँ, ठीक है ना, चपरासी हो और चाहते हो कि राष्ट्रपति का चुनाव लड़ ले, तो आपको पहले क्या देना होगा, इस्तीफा देना होगा। क्लियर? वह संसद के किसी सदन या राज्य के विधानमंडल के किसी सदन का सदस्य नहीं हो सकता है, और यदि ऐसा व्यक्ति उपराष्ट्रपति निर्वाचित हो जाता है तो वह समझा जाएगा कि उसने उस सदन में अपना स्थान अपने पद ग्रहण करने की तारीख से रिक्त कर दिया है। मतलब जब वो पद ग्रहण करेगा उपराष्ट्रपति का, तब ये जिस पोस्ट पे है उस पोस्ट को क्या कर देगा, खाली कर देगा। ये क्लियर हो गया होगा। एक बार पैंतीस वर्ष आयु पढ़ लो, थोड़ा इंपॉर्टेंट होता है। मिनिमम आयु कितना है, पैंतीस वर्ष है, और यही आयु राष्ट्रपति के लिए भी है, मैक्सिमम आयु की कोई सीमा नहीं है। उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए निर्वाचन मंडल अनुच्छेद छियासठ के क में दिया गया है कि उपराष्ट्रपति का निर्वाचन संसद के दोनों सदनों के सदस्यों से मिलकर बनने वाले निर्वाचक गण के सदस्यों द्वारा अनुपातिक प्रतिनिधित्व के अनुसार एकल संक्रमणीय मत के द्वारा किया जाएगा और ऐसे निर्वाचन में मतदान क्या होता है, गुप्त होता है। ओके, तो यहाँ तक तो क्लियर है। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति में अंतर क्या है, तो उसमें भी लिखा गया है कि निर्वाचन सदस्य के दोनों सदनों के सदस्यों, मतलब यहाँ पे लिखा सदनों के निर्वाचित सदस्य, ठीक है ना, मतलब जो वहां पे जीत के आया है ना वही वोटिंग करेगा, इसमें सब वोटिंग कर रहा है, क्लियर। और दोनों में प्रोसेस कौन सा है, अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के अनुसार एकल संक्रमणीय मत के द्वारा इलेक्शन होता है। संसद के, अच्छा इसका इलेक्शन कैसा होता है, अप्रत्यक्ष होता है, हम लोग डायरेक्ट नहीं चुनते ना, हम लोग जनता वोट नहीं करता, जनता जिसको वोट करेगा वो होगा प्रत्यक्ष चुनाव। और ये क्या होता है, राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति, ये सब क्या होता है, अप्रत्यक्ष चुनाव होता है, या फिर राज्यसभा का मेंबर, ये सब अप्रत्यक्ष चुना जाता है। नोट यहाँ पे दिया गया है, संसद के दोनों सदनों से बनने वाले निर्वाचक गण में निर्वाचित एवं मनोनीत दोनों सदस्य शामिल होते हैं। मतलब उपराष्ट्रपति में क्या होता है, निर्वाचित और मनोनीत, यहाँ पे सॉरी, निर्वाचित और मनोनीत दोनों सदस्य क्या होते हैं, इसमें शामिल होते हैं। राष्ट्रपति में ओनली निर्वाचित। ओके, अब आगे आपका भारत का उपराष्ट्रपति का जो लिस्ट दिया गया है, कोशिश करो कि एक लाइन से याद रहे। डॉक्टर एस राधाकृष्णन ये पहले उपराष्ट्रपति थे जो दो टेन्योर तक रहे और फिर बाद में क्या बन गए, राष्ट्रपति भी बने। तो डॉक्टर एस राधाकृष्णन बावन से लेकर बासठ तक, बावन से लेकर बासठ तक। जाकिर हुसैन दूसरे राष्ट्रपति थे, बासठ से लेकर सड़सठ, बासठ से लेकर सड़सठ। बीबी गिरी सड़सठ से उनहत्तर, दो वर्ष तक रहे ये बीबी गिरी। गोपाल स्वरूप पाठक, गोपाल स्वरूप पाठक उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर, उनहत्तर से चौहत्तर। बी डी जत्ती चौहत्तर से सेवेंटी नाइन, उनासी। न्यायमूर्ति मोहम्मद हिदायतुल्लाह, ये न्यायमूर्ति भी थे, सेवेंटी नाइन से एटी फोर तक। आर वेंकटरमन चौरासी से सतासी, चौरासी से सतासी। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा, डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा सतासी से बिरानवे, डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा उन्नीस सौ सतासी से उन्नीस सौ बिरासी। के आर नारायणन, के आर नारायणन बिरानवे से संतानवे, के आर नारायणन बिरानवे से संतानवे। श्रीकांत, श्रीकांत रहे थे संतानवे से दो हज़ार दो, श्रीकांत संतानवे से दो हज़ार दो। भैरव सिंह शेखावत, भैरव सिंह शेखावत दो हज़ार दो से दो हज़ार सात।
उसके बाद हमीद अंसारी सात से सत्रह तक, और वेंकट, ये जो वेंकैया नायडू हैं वो सत्रह से अभी तक है, मतलब बाईस तक इनका तो कार्यकाल ही है, सत्रह से बाईस तक। उपराष्ट्रपति बनने से पहले डॉक्टर एस राधाकृष्णन सोवियत संघ में राजदूत थे, एम्बेसडर थे वहां पे सोवियत संघ में। उपराष्ट्रपति को अपना पद ग्रहण करने से पूर्व राष्ट्रपति अथवा उनके द्वारा नियुक्त किसी व्यक्ति के समक्ष शपथ लेना पड़ता है। मतलब शपथ कौन दिलवाएगा? राष्ट्रपति दिलवाएगा, या नहीं तो राष्ट्रपति जिसको नियुक्त करता है, जैसे कि उच्च न्यायालय का न्यायाधीश या फिर सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश, जिसको भी कैग, जिसको भी नियुक्त करता है, वो क्या करेगा, उसको शपथ दिलवा सकता है। पर एग्जाम में राष्ट्रपति रहेगा या नहीं तो मुख्य न्यायाधीश रहेगा, तो उसी पे आपको टिक करना होता है। उपराष्ट्रपति की पदावधि अनुच्छेद सड़सठ में क्या दिया गया है उपराष्ट्रपति के पद के बारे में, और उपराष्ट्रपति का अनुच्छेद कहां से शुरू होता है? बासठ से। ओके, उपराष्ट्रपति पद ग्रहण का तारीख से पांच वर्ष की अवधि तक पद ग्रहण करेगा, परंतु उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को संबोधित अपने हस्ताक्षर सहित लेख द्वारा अपना त्यागपत्र दे सके। अगर चाहेगा कि मुझे अब राष्ट्रपति नहीं बनना है, मेरा नौकरी बैंक में हो गया, तो वो क्या करेगा, उपराष्ट्रपति के पद से क्या करेगा, राष्ट्रपति को संबोधित करके त्यागपत्र दे देगा। उपराष्ट्रपति राज्यसभा के ऐसे संकल्प द्वारा अपने पद से हटाया जा सकेगा जिसे राज्यसभा के तत्कालीन व समस्त सदस्यों के बहुमत से पारित किया जाता है और जिससे लोकसभा सहमत है, किंतु इस खंड के प्रयोजन के लिए कोई संकल्प तब तक प्रस्तावित नहीं किया जाएगा जब तक कि उस संकल्प को प्रस्तावित करने के आशय की कम से कम चौदह दिन की सूचना ना दी गई हो। मतलब इसको महाभियोग कहते हैं ना, तो जहां भी महाभियोग हो तो जिसके खिलाफ महाभियोग लगेगा उसको चौदह दिन पहले सूचना करना होगा कि आपके खिलाफ महाभियोग लगेगा, इन इन कारणों से आपको इस्तीफा देना है तो दे दीजिए, नहीं तो हम लोग जबरदस्ती आपको हटा देंगे। क्लियर? तो ये चौदह दिन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उपराष्ट्रपति अपने पद की अवधि समाप्त हो जाने पर भी तब तक पद धारण करता रहेगा जब तक कि उत्तराधिकारी अपना पद ग्रहण नहीं कर लेता। सेम राष्ट्रपति में भी था कि जब तक नया राष्ट्रपति नहीं बन जाएगा, शपथ नहीं ले लेगा, तब तक पुराना राष्ट्रपति क्या होगा, कार्य का संपादन करेगा। उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवादों का निपटारा भी राष्ट्रपति की तरह उच्चतम न्यायालय द्वारा किया जाता है। राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवादों का निपटारा भी राष्ट्रपति की तरह उच्चतम न्यायालय द्वारा किया जाता है। निर्वाचन अवैध होने पर उसके द्वारा किए गए कार्य अवैध नहीं होंगे। फिर से रिपीट कर लो इसको। उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवादों का निपटारा भी राष्ट्रपति की तरह कहाँ होता है? उच्चतम न्यायालय में होता है।
निर्वाचन अवैध होने पर उसके द्वारा किए गए कार्य क्या होते हैं, अवैध नहीं होते हैं। मतलब मान लो कोई राष्ट्रपति चुना गया और उसने कोई काम कर दिया, फिर बाद में पता चला कि अच्छा चुनाव में तो घोटाला हो गया था, तो वो काम बंद हो जाएगा? नहीं, वो काम जो हुआ था वो अवैध नहीं होगा, ठीक ही रहेगा। राष्ट्रपति के पद खाली रहने पर उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति की हैसियत से कार्य करता है। ये अनुच्छेद पैंसठ में दिया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। अनुच्छेद पैंसठ क्या कहता है कि अगर राष्ट्रपति अपने पोस्ट पे नहीं है, थोड़ा वो घूमने के लिए चला गया है, तो उपराष्ट्रपति उस पोस्ट को संभालेगा। ये कहा गया है अनुच्छेद पैंसठ में। उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति के रूप में कार्य करने की अधिकतम अवधि छह महीने की होती है। छह महीना वो अधिक से अधिक राष्ट्रपति की तरह काम कर सकता है। इस दौरान राष्ट्रपति का चुनाव करा लेना अनिवार्य होता है। राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते समय उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति की सब शक्तियां, अनुमुक्तियां, उपलब्धियां, भत्ता और विशेषाधिकार का अधिकार प्राप्त होगा। मतलब पूरी तरह से वो क्या होता है, राष्ट्रपति ही समझो बन जाता है, क्योंकि उसको सब अधिकार मिल जाते हैं, वेतन तक मिल जाएगा उसको। अब आगे है, नोट में दिया गया है, जिस व्यक्ति का, जिस किसी कालावधि उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है वह राज्यसभा के सभापति के पद के कार्यों को नहीं करेगा और अनुच्छेद संतानवे के अधीन राज्यसभा के सभापति के वेतन या भत्ते का हकदार नहीं होगा। यहाँ पे एक चीज और देखो, अच्छा चीज लिखा गया है कि राज्यसभा के सभापति के वेतन के भत्ते का हकदार नहीं होगा। राष्ट्र, वो तो उपराष्ट्रपति है, उसको तो वेतन क्या मिलना चाहिए, उपराष्ट्रपति का वेतन मिलना चाहिए, लेकिन नहीं मेरे भाई, उसको उपराष्ट्रपति का वेतन नहीं मिलता है। उसको वेतन इसलिए मिलता है कि वो राज्यसभा का सभापति होता है। समझ रहे हो इस बात को कि कोई नौकरी पे रखा है मान लो गार्ड के लिए, लेकिन उससे क्लर्क का काम करवा रहा है और उसे कहे कि देखिए आपको गार्ड पे रखे हैं, लेकिन गार्ड का पैसा आपको नहीं मिलता है, आप जो क्लर्क का काम करते हैं ना, इसके लिए पैसा मिलता है। तो वही है, उपराष्ट्रपति को जो चुना जाता है, तो उपराष्ट्रपति का कोई वेतन नहीं होता, वेतन होता है राज्यसभा के सभापति का। वेतन कम नहीं है, आप लोग ही बन जाओ, चार लाख रुपया महीना है, ठीक ना, राष्ट्रपति से एक लाख रुपया कम, तो तब वो सभापति का वेतन उसको नहीं मिलेगा, ओनली राष्ट्रपति का वेतन मिलेगा। ऐसा नहीं कि दो जगह काम करके खूब पैसा कमाएगा। <clears throat> अब आगे राष्ट्रपति हो गया, उपराष्ट्रपति हो गया, आगे हमारा है प्रधानमंत्री एवं मंत्री परिषद। तो इसको भी कोशिश करते हैं कंप्लीट कर दें। देखिए आप लोग वीडियो पूरा देखिए, ठीक ना। कमेंट में मतलब मुझे बहुत हंसी आता है, अगर मैं संविधान का वीडियो डालूं तो आप लोग कहते हो कि सर बायोलॉजी का कर दीजिए, दोनों चल रहा है तो सर करंट का डाल दीजिए, मैंने भाई सब कुछ डाला जा रहा है, ठीक ना। अब एक साथ तो पूरा हो नहीं पाएगा, डालने धीरे धीरे हम, ठीक ना, हो जाएगा सब कुछ। और वीडियो पूरा देखिए, आप ही लोगों ने कहा कि वीडियो सर लंबा बनाइए, तो वीडियो मैं अब लंबा बनाता हूँ तीस मिनट के आसपास, और एवरेज स्टूडेंट देख रहे हैं चार मिनट तक, दो मिनट तक वीडियो देखते हैं, तो फिर क्या फ़ायदा इतना लंबा वीडियो बनाने का। तो थोड़ा पूरा देखिए, ठीक ना, आप ही लोगों को हेल्प मिलेगा। मेरा तो जो मेहनत है वो तो हो गया, मतलब मैंने बना दिया, अब आप लोग अपना पढ़िए उसको सही से। आगे संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर के अनुसार, मतलब ये प्रधानमंत्री और मंत्री परिषद पढ़ेंगे अब। संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर के अनुसार राष्ट्रपति को उसके कार्यों के संपादन व सलाह देने हेतु एक मंत्री परिषद होता है, जिसका प्रधान कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। मंत्री परिषद का प्रधान कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। और ये सब क्यों बनाया जाता है? ताकि राष्ट्रपति को कार्य करने में सहूलियत हो, क्योंकि राष्ट्रपति का काम क्या करना है? सिग्नेचर करना है। तो सिग्नेचर वो किस पे करेगा? डॉक्यूमेंट पे करेगा। डॉक्यूमेंट बना के कौन देगा? तो यही ना, मंत्री परिषद, प्रधानमंत्री, यही सब देता है डॉक्यूमेंट बना के। तो ये अनुच्छेद चौहत्तर में ऐसा लिखा गया, अनुच्छेद चौहत्तर। संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर के अनुसार, देखो अभी अगर अनुच्छेद चाहोगे ना तो याद हो जाएगा, बाद में एक लेसन है इसमें अनुच्छेद के बारे में, वह एक लाइन से पढ़ेंगे अनुच्छेद, एक ये है, दो ये है, तीन ये है, उसमें याद करना थोड़ा दिक्कत होता है, अभी कोशिश करो याद हो जाए। संविधान का अनुच्छेद पचहत्तर के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा। प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर करेगा। कॉमा लगा दो यहाँ पे, मतलब प्रधानमंत्री कहेगा, आपका नाम क्या है वो कमेंट बॉक्स में लिख देना कि प्रधानमंत्री कहेगा, चलो हम प्रदीप मान लेते हैं, सुदीप बहुत कमेंट करता है, तो हम क्या कहेंगे, प्रधानमंत्री कहेगा चलो सुदीप को रेल मंत्री बना दो, तो राष्ट्रपति क्या कहेगा, अच्छा ठीक है सुदीप जी बन जाएंगे रेल मंत्री, ठीक ना, ऐसा होगा। मंत्री परिषद में मंत्रियों की कुल संख्या प्रधानमंत्री को शामिल करके लोकसभा के कुल सदस्यों की संख्या पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगी। फिर से इसको रिपीट करो, देखो मंत्री परिषद में मंत्रियों की कुल संख्या प्रधानमंत्री को शामिल करके लोकसभा के कुल सदस्यों की संख्या पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगा, ठीक ना। जितना भी सदस्य है उसका पंद्रह प्रतिशत ही क्या होगा, मंत्री परिषद में शामिल होगा। इक्यानवा संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार तीन में ये बात कही गई है। अगर प्रश्न ये आ जाए कि इक्यानवा संविधान संशोधन कब आया था, तो दो हज़ार तीन में आया था। इसका संबंध किससे है, तो इसमें यह लिखा गया है कि लोकसभा में जितना सदस्य होगा उसका पंद्रह प्रतिशत जो है वो मतलब मंत्री परिषद में आ सकता है। <clears throat> आगे आपका अनुच्छेद पचहत्तर का दो, इसके अनुसार मंत्री राष्ट्रपति और प्रसाद पर्यंत पद धारण करेंगे और अनुच्छेद पचहत्तर तीन के अनुसार मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगा। सामूहिक रूप से मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी है? लोकसभा के प्रति, लोकसभा के प्रति। पद ग्रहण से पूर्व प्रधानमंत्री सहित प्रत्येक मंत्री को राष्ट्रपति के सामने पद और गोपनीयता का शपथ लेना पड़ता है। ये पचहत्तर के चार में, मतलब आप बन गए रेल मंत्री, आप चाहो कि मैं तो अब किसी के सामने शपथ नहीं लूंगा, मैं तो हो गया हीरो, ठीक ना। लेकिन ऐसा नहीं होगा, आपको जाना पड़ेगा राष्ट्रपति के पास। राष्ट्रपति कहेगा कि चलो शपथ ले लो कि हम रेल मंत्री हैं और इस काम को सही से करेंगे। ये शपथ कौन दिलाएगा? राष्ट्रपति दिलवाएगा। ओके, देखो फिर से यहाँ पे समझो, कोई भी मंत्री परिषद का जो सदस्य है उसको मतलब चुनेगा राष्ट्रपति, लेकिन सलाह कौन देगा? प्रधानमंत्री देगा। शपथ कौन दिलाएगा? राष्ट्रपति दिलवाएगा। बस प्रधानमंत्री कहेगा कि चलो इसको बना दो, इसको बना दो, ऐसा कहेगा वो। आगे मंत्री परिषद का सदस्य बनने के लिए वैधानिक दृष्टि से यह आवश्यक है कि व्यक्ति संसद के किसी सदन का सदस्य हो। यदि व्यक्ति मंत्री बनते समय संसद सदस्य नहीं हो तो उसे छह माह के अंदर संसद सदस्य बनाना अनिवार्य है, नहीं तो उसे अपना पद छोड़ना पड़ेगा। ये काफी इंटरेस्टिंग है। देखो जैसे मान लो आपको मतलब कोई वोट ही नहीं दिया, कोई पहचाना ही नहीं आपको, और आपकी पहचान मोदी से काफी तगड़ी है, ठीक ना। तो आपने कहा मोदी को मुझे ना गृह मंत्री बना दो भाई, तो वो आपको बना दिया गृह मंत्री, लेकिन आपके पास वोटिंग है नहीं, किसी भी सदस्य की सदस्यता नहीं है, तो आपको छह महीने का टाइम मिलेगा, आप अच्छे से प्रचार करो, अच्छे से काम करो, जैसा भी हो सदस्यता हासिल कर लो, उसके बाद फिर आप बन जाओगे, मंत्री परिषद में रहोगे, नहीं तो फिर आपको पद छोड़ना पड़ेगा। तो ये डिसीजन आपके हाथों में है, ठीक ना। यह है पचहत्तर के पांच में। सभी मंत्रियों, राज्य मंत्रियों और उप मंत्रियों को निःशुल्क निवास स्थान तथा अन्य सुविधाएं प्राप्त होती है। सभी मंत्रियों, राज्य मंत्रियों और उप मंत्रियों को निःशुल्क निवास स्थान और अन्य सुविधाएं भी प्राप्त होती है। अन्य सुविधा मतलब यही, पेपर पढ़ने के लिए पैसा मिलेगा, गाड़ी का पेट्रोल का पैसा मिलेगा, टेलीफोन बिल मिलेगा, तो ढेर सारा पैसा मिलता है। यदि लोकसभा किसी एक मंत्री के विरुद्ध अविश्वास का प्रस्ताव पारित करे अथवा उस विभाग से संबंधित विधेयक को रद्द कर दे तो समस्त मंत्रिमंडल को त्यागपत्र देना पड़ता है। काफी इंपॉर्टेंट है ये। यदि लोकसभा किसी एक मंत्री के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित करे अथवा उस विभाग से संबंधित विधेयक को रद्द कर दे तो समस्त मंत्रिमंडल को क्या करना पड़ेगा? त्यागपत्र देना पड़ेगा। और मंत्रिमंडल क्या होता है, मतलब भंग हो जाता है, लोकसभा भंग हो जाता है।
मंत्री तीन प्रकार के होते हैं, पहला तो है कैबिनेट मंत्री, फिर होता है राज्य मंत्री और एक होता है उपमंत्री। कैबिनेट मंत्री विभाग का अध्यक्ष होता है। प्रधानमंत्री एवं कैबिनेट मंत्री को मिलकर मंत्रिमंडल का निर्माण होता है। याद रखिएगा, प्रधानमंत्री और कैबिनेट मंत्री, कैबिनेट मंत्री वही मतलब जो लोकसभा का पंद्रह प्रतिशत है वही, तो वो क्या होता है, मंत्रिमंडल का निर्माण करता है। क्या मंत्रिमंडल में राज्य मंत्री आएगा? बिल्कुल नहीं। उपमंत्री आएगा? बिल्कुल नहीं। उसमें कैबिनेट मंत्री और प्रधानमंत्री, मतलब मेन मेन जो लीडर है ना, वो आता है मंत्रिमंडल में। काफी सर्दी हो गया है। प्रधानमंत्री लोकसभा का नेता है, प्रधानमंत्री लोकसभा का नेता है। वो राष्ट्रपति को संसद का सत्र आहूत करने एवं सत्रावासन करने को स्टार्ट करने और खत्म करने, ये हुआ इसका मतलब, संबंधी परामर्श देता है। वह किसी भी समय लोकसभा को विघटित यानी भंग कर सकता है, मतलब भंग करने की सिफारिश राष्ट्रपति को कर सकता है। फिर से रिपीट कर लो, यहाँ पे दिया क्या गया है कि प्रधानमंत्री जो होता है वो लोकसभा का नेता होता है और राष्ट्रपति को संसद का सत्र आहूत और सत्रावासन करने संबंधी परामर्श देता है कि इसको लोकसभा को आप क्या कर दो, शुरू करो और इसको बंद करो। साथ ही लोकसभा को विघटन करने की सिफारिश राष्ट्रपति से कर सकता है। क्लियर। प्रधानमंत्री सभा पटल पर सरकार की नीतियों की घोषणा करता है। प्रधानमंत्री सभा पटल पर सरकार की नीतियों की घोषणा करता है। प्रधानमंत्री नीति आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद, राष्ट्रीय एकता परिषद, अंतर्राष्ट्रीय परिषद, अंतर्राज्यीय परिषद है तथा राज्य जल संसाधन परिषद का अध्यक्ष होता है। साथ ही परमाणु मंत्रालय भी होता है, वो भी इसी के पास होता है और एक्स्ट्रा कुछ कुछ भी अपने पास ले लेता है। प्रधानमंत्री राष्ट्रपति एवं मंत्री परिषद के बीच संवाद की मुख्य कड़ी है। यह है आपका अनुच्छेद अठहत्तर किसे संबंधित है। इसमें लिखा गया है कि प्रधानमंत्री जो होता है राष्ट्रपति और मंत्री परिषद के बीच डाक व्यवस्था काम करता है। मतलब वो बोलेगा राष्ट्रपति को कि आप मंत्री परिषद में ये बिल पास कर दो, तो राष्ट्रपति बोलेगा अच्छा ठीक है कर दो। संवाद वाला काम करता है वो, जैसे पहले नारद जी करते थे ना, प्रधानमंत्री वही काम करता है। प्रधानमंत्री राष्ट्रपति को विभिन्न अधिकारी जैसे कि भारत का महान्यायवादी, भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा उसके सदस्य, चुनाव आयुक्तों, वित्त आयोग का सदस्य, अध्यक्ष एवं उसके सदस्य और अन्य नियुक्ति संबंध में परामर्श देता है। मतलब परामर्श देगा कि चलो इसको जो है ना दीपक जी को बना दो आप अटॉर्नी जनरल, तो राष्ट्रपति बोलेगा अच्छा ठीक है बना देते हैं इनको अटॉर्नी जनरल, तो ऐसा होगा। आगे प्रधानमंत्री किसी मंत्री को त्यागपत्र देने अथवा राष्ट्रपति को उसे बर्खास्त करने की सलाह दे सकता है। प्रधानमंत्री किसी मंत्री को त्यागपत्र देने अथवा राष्ट्रपति को उसे बर्खास्त करने की सलाह दे सकता है। वह मंत्री परिषद बैठक की अध्यक्षता करता है तथा अपने पद से त्यागपत्र देकर मंत्रिमंडल को बर्खास्त कर सकता है।
नोट में दिया गया है, प्रधानमंत्री मंत्री परिषद का प्रमुख होता है, अतः जब प्रधानमंत्री त्यागपत्र देता है अथवा उसकी मृत्यु हो जाती है तो अन्य मंत्री कोई भी कार्य नहीं कर सकता। अन्य शब्दों में प्रधानमंत्री की मृत्यु अथवा त्यागपत्र देने से मंत्री परिषद स्वयं विघटित हो जाता है और एक शून्यता उत्पन्न हो जाती है। मतलब कोई सरकार नहीं होता, मंत्री परिषद क्या होता है, गिर जाता है, फिर राष्ट्रपति शासन लग जाता है। क्या राज्यसभा कभी मतलब विघटित होगा? अगर मान लो उपराष्ट्रपति मर गया, जो सचिव हेड है वही मर गया तो कुछ नहीं फर्क पड़ेगा। राज्यसभा जो होता है कभी भंग नहीं हो, चाहे कुछ भी हो जाए, भूकंप आ जाए, सुनामी आ जाए, सब मर जाए, फिर भी वो राज्यसभा चलता रहेगा। आपको याद रखना है कि वो अमर है, कभी खत्म नहीं होगा। प्रधानमंत्रियों की सबसे बड़ा कार्यालय सॉरी कार्यकाल प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू का रहा, जो कुल 16 वर्ष 9 महीना और 12 दिन तक वो अपने पद पर बने रहे। प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू। देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी बनी। वे ऐसी पहली व्यक्ति रही जो दो अलग अलग अवधियों में प्रधानमंत्री रही। वो पहली ठीक रही, उसका और भी बना। पहली बार इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी तो वो राज्यसभा की सदस्य थी, राज्यसभा की सदस्य थी। अपना ये जो मनमोहन सिंह है वो भी राज्यसभा के सदस्य थे, असम से थे शायद। चरण सिंह एकमात्र, चौधरी चरण सिंह एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री रहे जो कभी लोकसभा में उपस्थित नहीं हुए और विश्वास प्रस्ताव पारित करने में असफल रहे। प्रथम प्रधानमंत्री विश्वनाथ प्रताप सिंह हुए। मतलब <coughs> सॉरी, विश्वास मत प्राप्त करने में असफल होने वाले प्रथम प्रधानमंत्री कौन हुए? विश्वासनाथ प्रताप। एक कार्यकाल में सबसे कम समय तक प्रधानमंत्री के पद पर रहने वाले अटल बिहारी वाजपेयी हुए मात्र तेरह दिन तक, मात्र तेरह दिन तक। अब आगे है भारत का प्रधानमंत्री, ठीक ना। इसका जो ये लिस्ट है उसको भी हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। अभी पढ़ने से हो सकता है आपको याद भी ना हो, अभी राष्ट्रपति पढ़े थे, तो इसको हम अगले वीडियो में कंप्लीट करेंगे। सेशन अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच पाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं लुसेंट सामान्य ज्ञान, जिसमें हमारा चल रहा है भारतीय संविधान। बायोलॉजी आपका पूरी तरह से कंप्लीट हो गया, MASTER VIDEO आ जाएगा, आज आ जाए या कल आ जाए आपको मिल जाएगा वो, उसको देख लेना, पूरा रिवाइज हो जाएगा। अभी संविधान हम स्टार्ट कर रहे हैं और आपका एसपीडी जो है वो भी चलेगा, पर फास्ट ट्रैक पे पहले संविधान चलेगा, फिर एसपीडी तो चलता ही है। ओके, तो ध्यान से देखिएगा। अभी यह भारत का प्रधानमंत्री, पहले ये लिस्ट दिया गया है प्रधानमंत्री के बारे में, इसे पिछले वीडियो में हमने कुछ पढ़ लिया था। पहला है जवाहरलाल नेहरू। देखो आप पूरा कर्म याद रखो, ठीक ना, पहले कर्म याद कर लो और फिर वो कब मतलब कितना दिन तक रहे थे ना, वो भी थोड़ा इंपॉर्टेंट होता है, पर पहले कर्म आपका इंपॉर्टेंट होता है। प्रश्न दे देगा कि मतलब जैसे 79 में या फिर बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, उस टाइम में प्रधानमंत्री कौन थे, तो आपको अगर कर्म और ये ईस्वी याद रहेगा ना, तब आप इसको सही से टिक कर पाओगे। तो पहला अपने जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, दूसरे हैं लाल बहादुर शास्त्री, जवाहरलाल नेहरू सैंतालीस से लेकर चौंसठ तक रहे थे, सैंतालीस से लेकर चौंसठ तक रहे थे। लाल बहादुर शास्त्री चौंसठ से लेकर छियासठ तक, ओनली दो वर्ष रहे थे, चौंसठ से लेकर छियासठ वर्ष तक, छियासठ तक। इंदिरा गांधी छियासठ से सतहत्तर, ग्यारह वर्षों तक रही थी, छियासठ से लेकर सतहत्तर तक। मोरारजी देसाई सतहत्तर से सेवेंटी नाइन, उनासी तक। चौधरी चरण सिंह सेवेंटी नाइन से एट्टी तक, चौधरी चरण सिंह सेवेंटी नाइन से एट्टी तक। यहाँ पे देखो छिहत्तरवां संविधान, ये बयालीसवां संविधान संशोधन जो हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर में, उस टाइम में कौन रहे होंगे? इंदिरा गांधी। और फिर सेवेंटी एट में हुआ था चौवालीसवां संविधान संशोधन, उसमें कौन थे? मोरारजी देसाई। दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। बहुत बार पूछा गया प्रश्न है ये कि जब बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था उस टाइम प्रधानमंत्री कौन थे, या फिर चौवालीसवां हुआ था उस टाइम प्रधानमंत्री कौन थे। आगे फिर इंदिरा गांधी बनी उन्नीस सौ अस्सी से लेकर चौरासी तक, राजीव गांधी बने चौरासी से लेकर नवासी तक, एटी नाइन तक। विश्वनाथ प्रताप सिंह ये बने एटी नाइन से लेकर नाइन्टी तक, एक साल तक रहे थे ये, एक साल ही पूरा नहीं रह पाए थे। चंद्रशेखर, चंद्रशेखर रहे थे नब्बे से लेकर इक्यानवे तक। नरसिम्हन राव इक्यानवे से लेकर छियानवे तक, पीवी नरसिम्हन राव। अटल बिहारी वाजपेयी, अटल बिहारी वाजपेयी ये ग्यारहवें नंबर के थे, छियानवे से लेकर छियानवे तक, काफ़ी कम समय, मतलब एक महीना अप्रोक्स भी सही से नहीं रह पाए थे ये। H D Deve Gowda, H D Deve Gowda शायद ये तेरह दिन तक रहे थे। एच डी देवगौड़ा छियानवे से लेकर संतानवे तक। आई के गुजराल, आई के गुजराल संतानवे से लेकर अंठानवे तक। अटल बिहारी वाजपेयी फिर बने अंठानवे से लेकर निन्यानवे तक। अटल बिहारी वाजपेयी फिर से बने थे निन्यानवे से लेकर दो हज़ार चार तक। डॉक्टर मनमोहन सिंह दो हज़ार चार से लेकर दो हज़ार चौदह तक। नरेंद्र मोदी दो हज़ार चौदह से लेकर अभी तक है ये। सबसे लंबा कार्यकाल जो था वो सोलह वर्ष नौ महीना बारह दिन का था। वो किनका था? ये क्या कहते हैं उसको, जवाहरलाल नेहरू का, जवाहरलाल नेहरू का। देखो अभी तो मैं फास्ट में पढ़ दिया, आप लोगों का काम है जो भी सत्रह हमारे प्रधानमंत्री हुए उनका नाम आपको याद रखना है। अगर व्यक्ति के क्रम में देखें तो नरेंद्र मोदी पंद्रहवें प्रधानमंत्री हैं, ठीक ना, पंद्रहवें हैं। मैंने पूरा लिस्ट कहा था। अभी जो उपराष्ट्रपति हैं वो तेरहवें नंबर के हैं वेंकैया नायडू, और प्रेसिडेंट जो है रामनाथ कोविंद वो चौदहवें नंबर के हैं। तो आपको वो लिस्ट भी याद रखना जरूरी है। और ये एक लाइन से पूरा आपको राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और उपराष्ट्रपति, कम से कम राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री, इस सब का लिस्ट आपको अच्छे से याद करना जरूरी है अगर कंपटीशन की तैयारी करते हो तो, और as a citizen of India भी आपको याद रखना चाहिए। दूसरा पॉइंट दिया गया है, प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री एवं प्रधानमंत्री पद से त्याग पत्र देने वाले प्रथम प्रधानमंत्री थे मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई। आगे लोकसभा का सामना ना करवा, मतलब लोकसभा का सामना नहीं कर पाए थे वो कौन? चौधरी चरण सिंह। काफी इंपॉर्टेंट है। चौधरी चरण सिंह लोकसभा का सामना नहीं करने वाले प्रधानमंत्री थे। अविश्वास प्रस्ताव द्वारा हटाए जाने वाले प्रथम प्रधानमंत्री विश्व प्रताप सिंह या विश्व प्रताप राव थे। विश्व प्रताप राव पद ग्रहण करने के समय किसी भी सदन के सदस्य नहीं थे। ये थे पीवी नरसिम्हन, पीवी नरसिम्हन। और सबसे छोटे कार्यकाल, सबसे छोटे कार्यकाल के लिए अटल बिहारी वाजपेयी हो गए। पद ग्रहण करते समय विधानसभा के सदस्य ये थे H D Deve Gowda, H D Deve Gowda. तीन प्रधानमंत्री जैसे कि जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री और श्रीमती इंदिरा गांधी की मृत्यु उनकी पदावधि के दौरान हो गया, मतलब कार्यकाल के दौरान ही इन लोगों का मृत्यु हो गया था। कौन कौन? जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री और श्रीमती इंदिरा गांधी। लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु 11 जनवरी 1966 ईस्वी को भारत से बाहर ताशकंद में हो गया था। काफी इंपोर्टेंट है। लाल बहादुर शास्त्री ताशकंद समझौते में गए थे, वहीं उनकी मृत्यु हो गई थी। कब हुई थी? 11 जनवरी 1966। 1966 वही ईस्वी है जिस वर्ष एशियन डेवलपमेंट बैंक का स्थापना हुआ था, एडीबी का स्थापना हुआ था। ओके, 1966 में 11 जनवरी को लाल बहादुर शास्त्री का मृत्यु ताशकंद में हो गया था। मोरारजी देसाई, मोरारजी देसाई सबसे अधिक उम्र के एवं राजीव गांधी सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री बने थे। देखो मैं क्या करता हूँ ना, बार बार रिपीट करता हूँ ताकि आपको याद हो जाए। आजकल पता नहीं बहुत सारा कमेंट ऐसा आ रहा है कि सर आप इसको एक बार पढ़ो, बहुत टाइम लेते हो आप। तो आप लोग क्या चाहते हो? देखो मैं एक बार पढ़ूँ, अधिक बार पढ़ूँ, वो आप ही के लिए पढ़ रहा हूँ, ठीक ना। तो लेकिन मुझे ये लगता है कि अगर अधिक बार बोलेंगे ना तो आप लोग घर पर नहीं पढ़ना पड़ेगा, याद हो जाएगा। बस एक बार पढ़ के ऐसा नहीं करो कि मैंने लूसेंट कंप्लीट किया, ऐसे पढ़ो कि अगर क्वेश्चन पूछे तो बन भी जाए। ओके, तो मैं अभी तो तीन चार बार बोल के ही पढ़ाऊंगा, क्योंकि कुछ चार पांच बच्चे के बोलने से मैं इस पर नहीं हिलने वाला, क्योंकि इससे पहले कुछ बच्चे बोल रहे थे कि सर जूम आउट करके पढ़ाओ, छोटा करके पढ़ाओ। मैंने पढ़ाया था, बच्चे को कुछ दिखा ही नहीं। तो कुछ बच्चों की बातों में आके ऐसे नहीं करने वाला, अभी मैं तीन चार बार करके ही पढ़ूंगा। आप लोग क्या चाहते हो जरा कमेंट बॉक्स में लिखना। ओके, अधिक लोग क्या चाहते हैं? तो अभी हमने क्या पढ़ा कि मोरारजी देसाई सबसे अधिक उम्र के थे और राजीव गांधी क्या हुए, सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री बने। गुलजारी लाल नंदा 27 मई 1964 से 9 जून 1964 तक एवं 11 जनवरी 1966 से लेकर 24 जनवरी 1966 तक कार्यवाहक प्रधानमंत्री रहे। ये रहे कार्यवाहक। भारत में या भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल लोह पुरुष। इसकी प्रतिमा की ऊंचाई कितनी है? एक मीटर। मैं कभी नहीं भूलता क्योंकि भारतीय RAILWAY का जो इमरजेंसी नंबर है ना, वो भी एक सौ बेरासी ही हेल्प नंबर, तो एक सौ बेरासी मीटर ही है सरदार पटेल की मूर्ति की ऊंचाई। कैबिनेट मंत्रियों में सबसे बड़ा कार्यकाल जगजीवन राम का रहा। कैबिनेट मंत्री में सबसे बड़ा कार्यकाल जगजीवन राम का रहा, जो लगभग बत्तीस वर्ष तक केंद्रीय मंत्रिमंडल में रहे। कौन? जगजीवन राम। जगजीवन राम। सबसे लंबी अवधि तक एक ही विभाग का कार्यभार संभालने वाली कौन थी? राजकुमारी अमृत कौर। राजकुमारी अमृत कौर। आगे आपका मंत्रिमंडल सचिवालय। मंत्रिमंडल सचिवालय भारत सरकार के नियम उन्नीस सौ इकसठ के अंतर्गत प्रत्यक्ष तौर पर प्रधानमंत्री के अधीन कार्य करता है। इसका प्रशासनिक प्रमुख कैबिनेट सचिव होता है। फिर से रिपीट कर लो, मंत्रिमंडल सचिवालय भारत सरकार के नियम उन्नीस सौ इकसठ के अंतर्गत प्रत्यक्ष तौर पर प्रधानमंत्री के अधीन कार्य करता है। किसके अधीन? प्रधानमंत्री के अधीन कार्य करता है। और इसका प्रशासनिक प्रमुख कौन होता है? कैबिनेट सचिव होता है। कैबिनेट सचिव। वर्तमान में कैबिनेट सचिव कौन है, जरा कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। तो आगे आपका एक कैबिनेट सचिव सिविल सर्विसेज बोर्ड का पदेन अध्यक्ष होता है। सिविल सर्विसेज बोर्ड का पदेन अध्यक्ष भी होता है कैबिनेट सचिव। मंत्रिमंडल महा मंत्रिमंडल सचिवालय मंत्रिमंडल बैठकों के लिए कार्यसूची तैयार करता है तथा मंत्रिमंडल समितियों के लिए सचिवालयी सहायता भी प्रदान करता है। यह विभिन्न मंत्रालयों के बीच समन्वय स्थापित करता है। नोट में दिया गया है, मंत्रालय को वित्तीय संसाधनों का आवंटन वित्त मंत्रालय के द्वारा किया जाता है, न कि मंत्रिमंडल सचिवालय के द्वारा किया जाता है। आपका फोर्टीन्थ नंबर एक्सरसाइज है संघीय संसद। संघीय संसद भारत में, भारत की संसद में राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा ये तीनों मिलकर बनता है। ये आपके अनुच्छेद 79 में दिया गया है कि संसद में कौन-कौन आएगा? राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। हमने ऊपर राष्ट्रपति पढ़ लिया है, पहले ही पढ़ा। अभी हम पढ़ेंगे राज्यसभा। राज्यसभा क्या होता है? उच्च सदन होता है। राज्यसभा क्या होता है? उच्च सदन होता है। और लोकसभा क्या हो जाएगा? निम्न सदन होगा। तो पहले हम पढ़ते हैं राज्यसभा उच्च सदन। तो इसमें पहला ही सेंटेंस दिया गया है कि राज्यसभा में अधिकतम कितना सदस्य होगा, संख्या होगा दो सौ पचास। दो सौ पचास हो सकता है। और इसका जो संरचना होता है, राज्यसभा का संरचना, ये किस अनुच्छेद के अंतर्गत होगा? आर्टिकल 80। फिर से रिपीट कर लो, राज्यसभा में मैक्सिमम कितना सदस्य होगा? दो सौ पचास। और अनुच्छेद किसमें है ये? तो अनुच्छेद 80 में है। वर्तमान समय में यह संख्या 245 है, जिसमें 12 सदस्य राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। ये ऐसा व्यक्ति होता है जिन्हें कला, साहित्य, विज्ञान, समाज सेवा, यह सहकारिता के क्षेत्र में विशेष ज्ञान या अनुभव के लिए दिया जाता है। फिर से रिपीट करता हूँ इसको, टोटल 250 सदस्य मैक्सिमम होना चाहिए। वर्तमान में 245 सदस्य है, जिसमें कि 12 सदस्य जो है वो कहाँ से है, राष्ट्रपति चुनेगा, और टोटल जो 233 सदस्य है वो राज्य संघ की इकाई से चुना जाता है। प्रश्न आपको डिफिकल्ट बनाने के लिए पूछ देगा कि राज्यसभा में कितने सदस्य वर्तमान में राज्य संघ से चुन के आते हैं, तो वर्तमान में राज्य संघ से चुन के कितना आता है, 233। आपको गलती से भी 245 पे टिक नहीं करना है। ओके, अगर पूछ दे वर्तमान में टोटल कितना है तब 245, अगर टोटल राज्य संसद सदस्य वाला पूछ दे, संसद संघ वाला, तब आपको क्या करना है, 233 पे टिक करना है। इसमें थोड़ा कंफ्यूज नहीं करना। राष्ट्रपति जो होता है वो राज्यसभा में 12 सदस्यों का और लोकसभा में 2 सदस्यों को मनोनयन करता है। बच्चे कंफ्यूज क्या कर जाते हैं कि लोकसभा में तो 550 सीट है और राज्यसभा में 200 मान लो 45 से 250 है। ओके, तो जिसमें अधिक होगा राष्ट्रपति उसमें अधिक चुनेगा, जो सिंपल एक कॉमन सेंस आदमी यूज करता है। लेकिन ऐसा नहीं होता है। राज्यसभा में राष्ट्रपति अधिक चुनता है, लोकसभा में कम चुनता है। लोकसभा में 2 सदस्यों को चुनता है एंग्लो इंडियन से, और राज्यसभा में साहित्य, कला, विज्ञान, समाज सेवा या सहकारिता से चुनता है 12 सदस्यों को। I think ये क्लियर हो गया होगा। आगे यहाँ पे लिखा गया है शेष 233 सदस्य संघ की इकाइयों का प्रतिनिधित्व करता है। 233 जो होता है वो संघ की इकाई का मतलब अलग-अलग राज्य से आता है वो। राज्यसभा की सदस्य के लिए न्यूनतम आयु कितना होना चाहिए, 23 वर्ष, वेरी इंपॉर्टेंट। राज्यसभा का सदस्य अगर आपको बनना है तो उसके लिए कम से कम कितना आयु चाहिए, 30 वर्ष चाहिए। राज्यसभा एक अस्थायी सदन है। देखो आपको कई तरह के मतलब दे देगा कि राज्यसभा भंग होगा, कब भंग होगा, जब राष्ट्रपति मर जाएगा, प्रधानमंत्री मर जाएगा, देखो कुछ भी हो जाए, ठीक ना, लेकिन फिर भी राज्यसभा भंग नहीं होगा, ये आपको याद रखना है। चाहे कुछ भी हो जाए, भूकंप आ जाए, सुनामी आ जाए, कुछ भी हो जाए, लेकिन राज्यसभा भंग नहीं होगा। राज्यसभा क्या है, अस्थायी सदन है। तो क्या लोकसभा भंग हो जाता है? हाँ, लोकसभा भंग हो जाएगा, लेकिन राज्यसभा भंग नहीं होगा, ठीक ना। आपको ऑप्शन में ऐसा ऐसा ऑप्शन देगा लेकिन लगेगा कि नहीं नहीं ऐसे में तो राज्यसभा भंग हो ही जाएगा, पर नहीं मेरे भाई, राज्यसभा कभी भंग नहीं होगा, इसको गांठ बांध लेना है, ठीक ना। इसके सदस्यों का कार्यकाल 6 वर्षों का होता है। फिर से रिपीट करते हैं कि इसकी न्यूनतम आयु कितनी वर्ष है, 30 वर्ष है। यह एक अस्थायी सदन है, मतलब यह कभी भंग नहीं होगा, और इसके सदस्यों का कार्यकाल क्या होता है, 6 वर्ष का होता है। इसके एक तिहाई सदस्य, वन बाय थर्ड, ठीक ना, इसके एक तिहाई सदस्य प्रत्येक 2 वर्ष के बाद सेवानिवृत्त हो जाते हैं। इसके एक तिहाई सदस्य मतलब राज्यसभा का एक तिहाई सदस्य प्रत्येक 2 वर्ष के बाद सेवानिवृत्त हो जाता है। ये दिया गया है अनुच्छेद 83 के क में, अनुच्छेद 83 के क या 1 में दिया गया है कि राज्यसभा का एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष के बाद जो होगा वो सेवानिवृत्त हो जाएगा। यहाँ राज्यसभा के सदस्यों की संख्या दिया गया है प्रत्येक स्टेट में, इसको कोशिश करो याद करने का। सबसे अधिक है उत्तर प्रदेश का इकतीस, सबसे अधिक उत्तर प्रदेश का इकतीस, उसके बाद महाराष्ट्र का उन्नीस और तमिलनाडु का अठारह। स्टार्टिंग का तीन आपको एक लाइन से याद करना पड़ेगा। पहले जैसे दे देगा असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर में, तो पहले स्थान पे उत्तर प्रदेश इकतीस, दूसरे स्थान पे महाराष्ट्र उन्नीस और तीसरे स्थान पे तमिलनाडु अठारह। फिर से रिपीट करो, उत्तर प्रदेश इकतीस, महाराष्ट्र उन्नीस, तमिलनाडु अठारह, बिहार सोलह, पश्चिम बंगाल में भी सोलह, बिहार और पश्चिम बंगाल दोनों में सोलह, कर्नाटक में बारह, आंध्र प्रदेश ग्यारह, मध्य प्रदेश ग्यारह, गुजरात ग्यारह, ओडिशा में दस, राजस्थान दस, केरल नौ, पंजाब असम इस दोनों में सात, तेलंगाना में भी सात, झारखंड में छः, छत्तीसगढ़ पाँच, हरियाणा भी पाँच, हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड दोनों में तीन तीन और नीचे सब में जैसे कि नागालैंड, मिजोरम, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, गोवा, जो भी सेवन सिस्टर है ना सब में लगभग उसमें क्या है वन राज्यसभा सीट है। आगे आपका दिया गया है संघीय क्षेत्र है, मतलब यूनियन टेरिटरी है, जिसमें कि जम्मू एंड कश्मीर में चार है, पुदुचेरी में एक और दिल्ली में तीन है। अब तो इसमें लद्दाख हो गया तो लद्दाख में कम दिया गया, जम्मू कश्मीर में अधिक, तो ऐसा करके दे दिया गया है। आगे यहाँ पे दिया गया है कि राज्यसभा का प्रथम उपसभापति जो थे वो थे Shri S V Krishnamurthy Rao. Shri S V Krishnamurthy Rao Rajya Sabha के प्रथम उपसभापति थे। वर्तमान में उपसभापति कौन है ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। करंट आपको खुद साथ में लेके चलना है। अगर आपका नहीं चल रहा है करंट सही से तो आप क्या करो, एसपीडी का मैंने बुक डाल दिया है उसको कंप्लीट करो। साथ ही आगामी जब भी कोई एसपीडी बुक निकलेगा उसको मैं कंप्लीट करते रहूँगा, आप लोगों को अपडेट रखूँगा। आगे दिया गया राज्यसभा का सभापति एवं उपसभापति, यह है अनुच्छेद 89 के अंतर्गत। राज्यसभा का सभापति एवं उपसभापति। भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। भारत का जो उपराष्ट्रपति होगा वही क्या होगा, राज्यसभा का सभापति होगा। राज्यसभा यथाशीघ्र अपने किसी कार्य को अपना उपसभापति चुनेगी, किसी सदस्य को अपना उपसभापति चुनेगा और जब जब उपसभापति का पद रिक्त होगा तब तब राज्यसभा किसी अन्य सदस्य को अपना उपसभापति चुनेगा। मतलब जो राज्यसभा का सभापति होगा, मतलब उपराष्ट्रपति होगा, वही क्या करेगा, उपसभापति को चुनेगा। उपसभापति का पद रिक्त होना, पद त्याग और पद से हटाया जाना, ये सब अनुच्छेद 19 में दिया गया है। उपराष्ट्रपति के संबंधित कोई भी जानकारी जैसे कि उसका पद का रिक्त होना, त्यागपत्र, पद से हटाना, वो सब दिया गया है अनुच्छेद 90 के अंतर्गत।
उपसभापति यदि राज्यसभा का सदस्य नहीं रहता है तो अपना पद रिक्त कर देगा। अगर मान लो क्या होता है ना कि उसको राज्यसभा का सदस्य मतलब उपसभापति बना दिया गया, पर उसने राज्यसभा का सदस्यता हासिल नहीं कर पाया, तो उसको क्या कर देगा, उसको हटा दिया जाएगा, उसको रिक्त कर देगा। सभापति को संबोधित त्यागपत्र द्वारा वह अपना त्यागपत्र देगा। सभापति को संबोधित त्यागपत्र के द्वारा वो अपना त्यागपत्र देगा। राज्यसभा के तत्कालीन समस्त सदस्यों के बहुमत से पारित संकल्प द्वारा अपने पद से हटाया जा सकेगा, परंतु इस संकल्प को प्रस्तावित करने के आशय की सूचना कम से कम चौदह दिन पहले देना पड़ेगा। इस चौदह दिन को याद रखना है, उससे पहले उसको बताना पड़ेगा। नोट में दिया गया है, जब सभापति या उपसभापति को पद से हटाने का संकल्प विचाराधीन हो तो वह पीठासीन नहीं होगा। यह अनुच्छेद बानवे में दिया गया है। मंत्री परिषद राज्यसभा के प्रति उत्तरदायी नहीं होता। वेरी इंपॉर्टेंट, मंत्री परिषद जो होता वो राज्यसभा के प्रति उत्तरदायी नहीं होता। मंत्री परिषद राज्यसभा के प्रति उत्तरदायी नहीं होता। आगे अनुच्छेद दो सौ उनचास के अनुसार यदि राज्यसभा उपस्थित तथा मत देने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित कर यह शोधित करती है कि राज्य सूची में उल्लेखित कोई भी विषय राष्ट्रीय महत्व का है तो संसद उस विषय पर अस्थायी कानून का निर्माण कर सकता है। ऐसा प्रस्ताव एक वर्ष से अधिक प्रभावी नहीं रहता, लेकिन यदि राज्यसभा चाहे तो हर बार इसे एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है, लेकिन उसके लिए कितना मत देना पड़ेगा, दो तिहाई, टू बाय थर्ड, मतलब छियासठ परसेंट लोगों ने कह दिया कि ठीक है तो वो पारित होगा। यह है दो सौ उनचास के तहत। केवल राज्यसभा को केवल राज्यसभा को राज्यसभा में उपस्थित तथा मतदान देने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई सदस्यों के बहुमत से अखिल भारतीय सेवा के सृजन करने का अधिकार है। अनुच्छेद तीन सौ बारह काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वर्तमान में कितने अखिल भारतीय सेवा है, तो तीन अखिल भारतीय सेवा है, आईएएस, आईपीएस और आईएफएस। लेकिन अनुच्छेद तीन सौ बारह के अंतर्गत नई अखिल भारतीय सेवा का सृजन कर सकता है। कौन करेगा? राज्यसभा के द्वारा होगा, लेकिन उसमें दो तिहाई बहुमत से वो पारित होना चाहिए, पास होना चाहिए, तभी वो हो पाएगा। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अखिल भारतीय सेवा का सृजन कौन करेगा। आगे आपका दिया गया है धन विधेयक राज्य में पुनः स्थापित नहीं किया जाएगा। धन विधेयक राज्यसभा में पुनः स्थापित नहीं किया जाएगा, ये दिया गया है अनुच्छेद एक सौ नौ के क में या अनुच्छेद एक सौ नौ के फर्स्ट में। धन विधेयक के संबंध में राज्यसभा को केवल सिफारिश करने का अधिकार है, जिसे मानने के लिए लोकसभा बाध्य नहीं है।
धन विधेयक के संबंध में राज्यसभा केवल सिफारिश कर सकता है, लोकसभा मानेगा या नहीं मानेगा वो उसके स्वेच्छा पे है। इसके लिए राज्यसभा को चौदह दिन का समय मिलता है। यदि इस समय में विधेयक पास नहीं होता है तो पारित समझा जाता है। अगर वो विधेयक पास नहीं हुआ तो उसे पारित समझा जाएगा। राज्यसभा धन विधेयक को न अस्वीकार कर सकता है और ना ही उस पर कोई संशोधन कर सकता है। मतलब राज्यसभा ने अगर कोई ये बना दिया, धन विधेयक पास किया, तो चौदह दिन तक अधिकतर वो राज्यसभा में होगा। अगर राज्यसभा उसको पास नहीं किया तो कोई फर्क नहीं पड़ता, वो ऑटोमेटिक पारित समझा जाएगा। ओके, यहाँ पे दिया गया राज्यसभा जो प्रधानमंत्री बने, मतलब राज्यसभा सदस्य जो प्रधानमंत्री बने, तो उससे पहले तो थी इंदिरा गांधी, पहली थी और पहली महिला भी थी इंदिरा गांधी, ये छियासठ से सड़सठ में थी। एच डी देवगौड़ा ये छियानवे से संतानवे में, ये भी राज्यसभा के सदस्य थे। आई के गुल आई के गुजराल संतानवे से अंठानवे तक, और फिर मनमोहन सिंह रहे थे 2014 तक, ये असम से थे राज्यसभा सीट। अगर आगे भी कोई बनता है तो आपको मतलब वो कहाँ से थे वो भी आपको याद करना पड़ेगा, क्योंकि पूछा गया है कई बार। आगे आपका दिया गया राष्ट्रपति वर्ष में कम से कम दो बार राज्यसभा का अधिवेशन बुलाता है या आहूत करता है। राज्यसभा के एक सत्र की अंतिम बैठक तथा अगले सत्र की प्रथम बैठक के लिए नियत तिथि के बीच छः माह से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए। सिंपल भाषा में ये कहे तो वर्ष में कम से कम दो बार जो है राज्यसभा का मीटिंग होना जरूरी है, ठीक ना, तभी तो छः महीने से कम का डिफरेंस रहेगा। अब यहाँ पे संसद भवन के बारे में कुछ दिया गया है, तो यह एक वृत्ताकार भवन है। इसका डिजाइन आर्किटेक्ट सर लुटियंस एवं सर ब्रेकर हवर्ट बेकर ने 1912 से 13 में तैयार किया था। संसद भवन की नींव 1921 में, जिस टाइम हड़प्पा का खुदाई शुरू हुआ था उसी टाइम किया गया था। संरचना की बाहरी परिधि 144 ग्रेनाइट पत्थरों की स्तंभ पर टिकी हुई। अब तो नया संसद भवन डिजाइन हो रहा फिर से, तो देखते हैं कब क्या हो रहा है। राज्यसभा की पहली बार गठन 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को किया गया। इसकी पहली बैठक 13 मई उन्नीस सौ बावन को हुआ था। राज्यसभा का पहला जो गठन हुआ वो 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को किया गया था और इसकी पहली बैठक जो है वो 13 मई उन्नीस सौ बावन को हुआ। अब यहाँ पे नोट में दिया गया है कि राज्यसभा में प्रतिनिधित्व नहीं है, राज्यसभा में प्रतिनिधित्व नहीं है। अंडमान निकोबार, चंडीगढ़, दादर व नागर हवेली, दमन और दीव और लक्षद्वीप, ये सब कुछ है जहाँ पे राज्यसभा प्रतिनिधित्व नहीं करता है। ओके, आगे अब दिया गया है लोकसभा। अभी हम पढ़ रहे थे राज्यसभा, राष्ट्रपति आपका ऑलरेडी हो गया है, अभी हम पढ़ रहे हैं लोकसभा। देखो वीडियो थोड़ा हम लंबा बढ़ा रहे हैं क्योंकि हमको तेजी से कंप्लीट करना है। आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है कि जब हम वीडियो लंबा बना सकते हैं, पढ़ तो हम ही रहे हैं ना, मुंह तो मेरा ही दुख रहा है, ठीक ना, तो आप लोग तो कम से कम सुन तो सकते ही हो ना, तो आप लोग कम से कम सुनो तो आपका भी कंप्लीट हो जाएगा फास्ट में। थोड़ा एफिशिएंसी बढ़ाओ। मैं कई वीडियो में कह चुका हूँ कि विद्यार्थी वही सफल होगा, चाहे आप किसी भी सेक्टर के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जो कम से कम चार से पाँच घंटा बैठना सीख गया ना, अगर आप बैठ के किताब लेके बैठना सीख गए ना, तो समझ लो आपका जो सफलता है ना सुनिश्चित है। तो वो जरूरी है। आप अधिक टाइम पढ़ो, ऐसा नहीं कि दस मिनट पढ़ लिए हो गया, ऐसा नहीं करना है आपको, उसको बढ़ाना है। चलो आगे पढ़ते हैं लोकसभा। लोकसभा की संरचना अनुच्छेद इक्यासी के अंतर्गत आता है। अनुच्छेद इक्यासी, लोकसभा संसद का प्रथम या निम्न सदन है। लोकसभा संसद का प्रथम या निम्न सदन है, जिसका सभापतित्व करने के लिए एक अध्यक्ष होता है, जिसका सभापतित्व करने के लिए एक अध्यक्ष होता है। लोकसभा अपनी पहली बैठक के पश्चात यथाशीघ्र अपने दो सदस्यों को अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के रूप में चुनती है। लोकसभा अपनी पहली बैठक के पश्चात यथाशीघ्र अपने दो सदस्यों को अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के रूप में चुनती है। ये आपका अनुच्छेद तिरानवे के अंतर्गत दिया गया है। मूल संविधान में लोकसभा की सदस्य संख्या पाँच सौ निश्चित की गई है। अभी इसके सदस्यों की अधिकतम सदस्य संख्या पाँच सौ बावन हो गई है। यहाँ पे दिया गया है कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो भारतीय संसद में बोले वो पहले हैं आइजनहॉवर। आइजनहॉवर उन्नीस सौ उनसठ में बोले थे। जिमी कार्टर ये बोले थे उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर में। बिल क्लिंटन दो हज़ार में, बराक ओबामा दो हज़ार दस में, ये सब संसद में आके बोले हुए थे। अमेरिकी राष्ट्रपति जो भारत आए लेकिन संसद नहीं पहुंचे वे थे रिचर्ड निकलसन और जॉर्ज डब्ल्यू बुश। आगे लोकसभा में दिया गया है कि इनमें अधिकतम तीन सौ सॉरी पाँच सौ तीस सदस्य राज्य के निर्वाचित क्षेत्रों से व अधिकतम बीस सदस्य संघीय क्षेत्रों से निर्वाचित किए जा सकते हैं। यहाँ भी प्रश्न आ जाएगा कि मैक्सिमम कितना सदस्य है, आपका पाँच सौ बावन है। दो सदस्य तो आ जाता है कहाँ से, राष्ट्रपति के कोटे से, तो बच गया पाँच सौ पचास। पाँच सौ पचास में बीस सदस्य जो है वो आएगा यूनियन टेरिटरी से, तो बच गया पाँच सौ तीस। ये आता है राज्य से। तो प्रश्न ऐसे करके पूछा जाता है कि लोकसभा में राज्य के कितने प्रतिनिधित्व मतलब प्रतिनिधि होते हैं, तो पाँच सौ तीस पे टिक करना है, पाँच सौ पचास पे नहीं टिक करना है। अब देखो प्रश्न आसानी पूछता है पर थोड़ा उसमें कंफ्यूज करके डालता है, तो आपको सही से थोड़ा पढ़ के क्वेश्चन टिक करना पड़ेगा। तो राज्य से कितना होता है पाँच सौ तीस, यूनियन टेरिटरी से बीस सदस्य निर्वाचित होंगे, ओके। और राष्ट्रपति जो होता है आंग्ल भारतीय वर्ग के अधिकतम दो सदस्यों का मनोनयन करते हैं। क्लियर ये था। वर्तमान में लोकसभा के सदस्य की संख्या कितनी है, पाँच सौ पैंतालीस है। इन सदस्यों में पाँच सौ तीस सदस्य जो है वो अट्ठाईस राज्यों से और तेरह सदस्य सात केंद्र शासित प्रदेश से निर्वाचित होते हैं। पर यहाँ पे थोड़ा समझो, वर्तमान में तेरह सदस्य हैं और ये कितना हो सकता है मैक्सिमम, तो ये बीस हो सकता है, ठीक ना। अगर पूछ ले वर्तमान में कितना है तो तेरह पे टिक करना है, और अगर मैक्सिमम पूछे तब बीस पे टिक करना है। और दो सदस्य तो अपना ये राष्ट्रपति चुन लेगा, ये अनुच्छेद तीन सौ इकतीस में ये शक्ति दिया गया है राष्ट्रपति को। अनुच्छेद तीन सौ इकतीस, तीन सौ इकतीस वही है जितना वायु का स्पीड होता है, वायु मतलब सॉरी साउंड का स्पीड होता है वायु में तीन सौ इकतीस पॉइंट सात, याद है ना। तो वही उसी अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति जो होता है वो लोकसभा में दो प्रतिनिधि को चुन सकता है।
आगे नए परिसीमन के बाद लोकसभा में अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जातियों के लिए चौरासी स्थान और अनुसूचित जनजाति के लिए सैंतालीस स्थान आरक्षित किया गया है। यह है अनुच्छेद तीस में। मतलब लोकसभा में जो सीट का बंटवारा है उसमें चौरासी सदस्य अनुसूचित जाति के लिए और सैंतालीस सदस्य अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित किया गया है। 2001 ईस्वी में संसद द्वारा पारित चौरासीवें संविधान संशोधन विधेयक के अनुसार लोकसभा एवं विधानसभाओं की सीटों की संख्या 2026 ईस्वी में यथावत रखने का प्रावधान किया गया है। जैसा है वैसा ही रखने का प्रावधान किया गया है। लोकसभा के सदस्यों का चुनाव गुप्त मतदान के द्वारा वयस्क मताधिकार 18 वर्ष के आधार पर होता है। लोकसभा के सदस्यों का चुनाव गुप्त मतदान के द्वारा वयस्क मताधिकार 18 वर्ष, मतलब पहले क्या 18 वर्ष था तो नहीं, पहले ये 21 वर्ष था, ठीक ना। लेकिन इकसठवां संविधान संशोधन हुआ जिसमें मताधिकार की आयु जो है 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कह दिया गया और 18 वर्ष की आयु प्राप्त व्यक्ति को वयस्क माना गया। याद रखिएगा, इकसठवां संविधान संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ नवासी में। उन्नीस सौ नवासी से पहले जो था मताधिकार की आयु कितनी थी? 21 वर्ष थी। क्लियर। आगे आपका है लोकसभा में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए राज्यवार जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण का प्रावधान है। यह अनुच्छेद 30 और अनुच्छेद 332 में दिया गया है। यह प्रावधान प्रारंभ में 10 वर्ष के लिए किया गया था, किंतु इसे संविधान संशोधन द्वारा 10-10 वर्ष के लिए आगे बढ़ाया जाता रहा। वर्तमान में पंचानवा संविधान संशोधन जो 2009 में हुआ था, इसके अनुसार अनुच्छेद 334 में संशोधन कर लोकसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के आरक्षण तथा आंग्ल भारतीयों को मनोनीत करने संबंधी प्रावधान को 2020 तक के लिए बढ़ा दिया गया। मतलब यहाँ भी आरक्षण शुरू कर दिया गया। सबसे अधिक मतदाता वाला लोकसभा क्षेत्र जो है वो बाहरी दिल्ली है, जहाँ पे मतदाता कितना है? तैंतीस लाख अड़सठ हजार तीन सौ निन्यानवे। ये 2011 का जनगणना के अकॉर्डिंग है। सबसे कम मतदाता वाला क्षेत्र लक्षद्वीप है, लक्षद्वीप ओनली 39,033 है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा लोकसभा क्षेत्र जो है वो है लद्दाख, लद्दाख। और सबसे छोटा जो है वो है चांदनी चौक, चांदनी चौक। आगे यहाँ दिया गया है कि लोकसभा सदस्य आपको बनना है तो उसके लिए योग्यता क्या सब है, तो उसके लिए आपको भारत का नागरिक होना पड़ेगा, आयु कम से कम 25 वर्ष होना पड़ेगा और भारत सरकार अथवा किसी राज्य सरकार की अंतर्गत वह कोई लाभ पद पर ना हो, मतलब सरकारी नौकरी ना हो। पर याद रखिएगा कोई ऐसे पोस्ट पे हो सकते हैं जैसे कि अगर आप मुखिया के पोस्ट पे हैं ना तो वो हो सकते हैं, कोई मंत्री के पोस्ट पे है ना तब आप बन सकते हैं, क्योंकि मंत्री मुखिया ये सब लाभ का पोस्ट नहीं होता, ये सब सेवा का पोस्ट होता है। ओके, तो इस सब पोस्ट पे है तो आप ये बन सकते हैं। वो पागल और दिवालिया भी ना हो, जैसे कि अगर आप मतलब विजय माल्या को मन होगा कि चलो अब लोकसभा का अध्यक्ष बन जाते हैं तो वो नहीं बन पाएगा। अब हाँ बन सकता है, लेकिन अब वो दिवालिया हो गया ना तो ऑथेंटिकली वो बन नहीं सकता है। अगर लेकिन जान पहचान है तगड़ा उसका बन भी जाए। अब यहाँ पे लोकसभा में सदस्यों की संख्या दिया गया है, तो सबसे अधिक उत्तर प्रदेश में है, कितना है? अस्सी है। उत्तर प्रदेश में अस्सी, महाराष्ट्र में अड़तालीस, महाराष्ट्र में अड़तालीस, पश्चिम बंगाल में बयालीस। तीन तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, और आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हो उसका नंबर भी याद रखना, मतलब उसके आसपास का मतलब स्टेट का नाम। उत्तर प्रदेश का अस्सी, महाराष्ट्र का अड़तालीस, पश्चिम बंगाल का बयालीस, बिहार का चालीस, तमिलनाडु का उनचालीस थर्टी नाइन, मध्य प्रदेश का उनतीस ट्वेंटी नाइन, कर्नाटक का अट्ठाईस, कर्नाटक अट्ठाईस, गुजरात का छब्बीस, राजस्थान और आंध्र प्रदेश दोनों का पच्चीस है, ओडिशा का इक्कीस, केरल में बीस, तेलंगाना सत्रह, झारखंड में चौदह, असम में भी चौदह ही है, पंजाब में तेरह, पंजाब में लोकसभा सीट तेरह, छत्तीसगढ़ में ग्यारह, हरियाणा दस, उत्तराखंड पाँच, हिमाचल प्रदेश में चार, मेघालय में और जो भी सेवन सिस्टर है ना अधिकतर नागालैंड और मिजोरम को छोड़कर, नागालैंड, मिजोरम और सिक्किम, अच्छा इस तीनों में एक है, ठीक ना। और चाहे मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, गोवा, मणिपुर, त्रिपुरा, इस में क्या है, दो दो लोकसभा सीट है। यूनियन टेरिटरी में सबसे अधिक आपका दिल्ली में है सात, जम्मू कश्मीर में पाँच, लद्दाख में एक, पुदुचेरी में एक, चंडीगढ़ में भी एक, दादर नागर हवेली एक, दमन द्वीप में भी एक, लक्षद्वीप में एक और अंडमान निकोबार में भी एक। ये सारा जो है लोकसभा सीट था अलग अलग स्टेटों का। आगे की लोकसभा का अधिकतम कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होता है। मंत्री परिषद जो होता है वो लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से जिम्मेदार होता है या उत्तरदायी होता है, ये दिया गया है अनुच्छेद पचहत्तर के तीन में। प्रधानमंत्री के परामर्श के आधार पर राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा को समय के पूर्व भी भंग किया जा सकता है। ऐसा अब तक आठ बार किया जा चुका है। सत्तर में, सतहत्तर, seventy nine, eighty four, eighty nine, ninety one, ninety seven, ninety nine, इतना बार किया जा चुका है। पर याद रखिएगा, फिर से रिपीट करता हूँ, राज्यसभा कभी भंग नहीं होगा। आपातकाल की घोषणा लागू होने पर विधि द्वारा संसद लोकसभा के कार्यकाल में वृद्धि कर सकती है, जो एक बार में एक वर्ष से अधिक नहीं होगा। आपातकाल की उद्घोषणा समाप्त हो जाने के पश्चात उसका विस्तार किसी भी दशा में छह महीने से अधिक नहीं होगा। उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में लोकसभा का कार्यकाल दो बार एक एक वर्ष के लिए बढ़ाया गया था। जिस वर्ष याद होगा, मतलब ये राष्ट्रपति शासन लगा था इंदिरा गांधी के टाइम में, उस वर्ष ऐसा किया गया था।
लोकसभा एवं राज्यसभा के अधिवेशन राष्ट्रपति के द्वारा ही बुलाए जाएंगे या स्थगित किए जाएंगे। लोकसभा की दो बैठकों के बीच छः महीने का से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए, मतलब एक वर्ष में कम से कम दो बार होना चाहिए। जब तक संसद विधि द्वारा अन्यथा उपबंध ना करे तब तक संसद के प्रत्येक सदन का अधिवेशन गठित करने के लिए गणपूर्ति सदन के सदस्यों की कुल संख्या का दसवां भाग होना चाहिए। अनुच्छेद 100 के 3 में दिया गया है। यदि सदन के अधिवेशन में, मतलब एक बटे दस का मतलब है कि एक बटे दस सदस्य अगर आएगा ना, जैसे 550 सदस्य की बात की जा रही है तो 55 सदस्य अगर आ गया ना तो संसद क्या होगा, सुचारू रूप से चलेगा, लोकसभा चलेगा। ये दिया गया है अनुच्छेद 103 में। आपको वन बाई टेन ये एक, एक बटे दसवां हिस्सा है ना, ये आपको थोड़ा याद करना पड़ेगा। किसी सदन, यदि सदन के अधिवेशन में किसी समय गणपूर्ति नहीं है, गणपूर्ति मतलब एक बटे दस, तो सभापति या अध्यक्ष अथवा उस रूप में कार्य करने वाले व्यक्ति का यह कर्तव्य होगा कि वह सदन को स्थगित कर दे या अधिवेशन को तब तक के लिए निलंबित कर दे जब तक कि गणपूर्ति ना हो। यह अनुच्छेद 100 के 4 में दिया गया है। जब भी गणपूर्ति लोकसभा की बात हो ना तो एक बटे दस सदस्य जरूरी होता है गणपूर्ति के लिए। लोकसभा की गणपूर्ति या कोरम कुल सदस्य की संख्या का एक बटे दस भाग होता है, यानी 55 सदस्य होता है। संविधान के अनुच्छेद 108 के संसद की संयुक्त अधिवेशन की व्यवस्था है। संयुक्त अधिवेशन जो होता है वो दिया गया है अनुच्छेद 108 में। संयुक्त अधिवेशन राष्ट्रपति के द्वारा निम्न तीन स्थिति में बुलाया जाए। कौन कौन सा स्थिति है? तो विधेयक एक सदन में पारित होने के बाद जब दूसरे सदन में जाए तब यदि दूसरे सदन द्वारा विधेयक अस्वीकार कर दिया जाएगा तब क्या होगा, राष्ट्रपति संयुक्त अधिवेशन बुला लेगा। विधेयक पर किए जाने वाले संशोधन के बारे में दोनों सदन अंतिम रूप से अगर असहमत हो जाए, दूसरे सदन को विधेयक प्राप्त होने की तारीख से उसके द्वारा विधेयक पारित किए बिना छह मास से अधिक बीत जाए, मतलब ओवरऑल अगर हम बात करें तो कोई भी विधेयक जो लोकसभा में पारित हो गया है राज्यसभा में अटक रहा है, ठीक है ना, तो उसके लिए राष्ट्रपति क्या करेगा, दोनों को बुलाएगा और पूछेगा भाई तुम दोनों का समस्या क्या है, ठीक है ना, इसके लिए वो दोनों बुलाएगा। आगे आपका है कि सदनों की संयुक्त बैठक में अधिवेशित होने के लिए और आहूत करने के लिए अपने आशय की राष्ट्रपति की सूचना के पश्चात लोकसभा का विघटन बीच में हो जाने पर अनुच्छेद 108 के 5 के अधीन संयुक्त बैठक हो सकती है और उसमें विधेयक पारित हो सके। क्योंकि दोनों साथ बैठ जाएगा तो मनमानी तो नहीं चलेगा ना, थोड़ा रियलिटी बताना पड़ेगा और वो विधेयक क्या होता है रियलिटी में पास हो जाएगा। नोट दिया गया है अनुच्छेद 108 के द्वारा निर्धारित संयुक्त बैठक की प्रक्रिया सामान्य विधेयक तक ही सीमित है। धन विधेयक एवं संविधान संशोधन विधेयक पारित करने के लिए संयुक्त बैठक नहीं हो सकता। संविधान संशोधन विधेयक दोनों सदनों में अलग-अलग पारित होना चाहिए। संविधान संशोधन अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ दो द्वारा शासित होता है। राष्ट्रपति, राज्यसभा के सभापति और लोकसभा के अध्यक्ष के परामर्श करने के पश्चात दोनों सदनों की संयुक्त बैठक से संबंधित और उसमें परस्पर संचार से संबंधित प्रक्रिया के नियम बन सकेंगे। ये दिया गया है आपका अनुच्छेद 118 के तीन में। संयुक्त संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा की जाती है। ये 118 के चार में दिया गया है कि संयुक्त अधिवेशन का अध्यक्षता कौन करेगा, तो लोकसभा का अध्यक्ष करेगा। संयुक्त बैठक की अध्यक्ष की अनुपस्थिति के दौरान सदन के उपाध्यक्ष या यदि वह किस वह भी अनुपस्थित है तो राज्यसभा का उपसभापति या यदि वो भी अनुपस्थित है तो ऐसा अन्य व्यक्ति पीठासीन होगा, मतलब करेगा, जो बैठक में उपस्थित सदस्य द्वारा अवधारित किया जाएगा। मतलब जो उसमें थोड़ा हायर रैंक पे होगा या लोकसभा का सीट जिसको कहेगा कि चलो इसको बना दो तो वो करेगा। ओके, संयुक्त बैठक में कोई विधेयक निर्दिष्ट किया जाता है तो इस विधेयक को दोनों सदनों में उपस्थित या मत देने वाले सदस्यों के साधारण बहुमत से पारित किया जाता है। ये आपका दिया गया है अनुच्छेद 108 के चार में। संयुक्त बैठक की समस्त कार्यवाही लोकसभा की प्रक्रिया के अनुसार ही होता है। संसद में लंबित विधेयक सदनों के सत्रावसान के कारण व्यापक यानी समाप्त नहीं होता। ये आपका अनुच्छेद 107 के तीन में दिया गया है। राज्यसभा में लंबित विधेयक जिसको लोकसभा में पारित नहीं किया जाता है, लोकसभा में विघटन पर व्याप्त नहीं होता। ये आपका 107 के चार में दिया गया है। कोई विधेयक जो लोकसभा में लंबित है या जो लोकसभा द्वारा पारित कर दिया गया है और राज्यसभा में लंबित है, यह अनुच्छेद 108 के उपबंध के अधीन रखता है, रखते हुए लोकसभा के विघटन पर व्यापक हो जाएगा। मतलब लोकसभा में पारित है, लोकसभा में लंबित हो या जो लोकसभा द्वारा पारित किया गया हो और राज्यसभा में लंबित हो, ये आपका अनुच्छेद 108 के अंतर्गत आएगा कोई विधेयक। लोकसभा में एक दिन के तारांकित प्रश्नों की अधिकतम संख्या 20 हो सकती है। लोकसभा में एक दिन में 20 प्रश्न पूछा जा सकता है, मैक्सिमम है। धन विधेयक के संबंध में लोकसभा का निर्णय अंतिम होता है। इस संबंध में संयुक्त अधिवेशन की व्यवस्था नहीं है। धन विधेयक जो होता है उसके लिए संयुक्त अधिवेशन नहीं होता, क्योंकि इसके लिए लोकसभा के पास ही पूरा पावर है कि वही अंतिम निर्णय लेगा, वही बिल पास करवा लेगा। अविश्वास प्रस्ताव केवल लोकसभा में ही पुनः स्थापित किया जा सकता है। अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए कम से कम 50 लोकसभा सदस्यों के समर्थन की जरूरत है, जबकि अविश्वास प्रस्ताव को पारित करने के लिए लोकसभा के सदस्यों की बहुमत की जरूरत होती है। यदि अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है तो सरकार को इस्तीफा देना पड़ेगा। ओके, अब यहाँ पे नोट में दिया गया है कि भारत के संविधान में किसी अविश्वास प्रस्ताव का कोई उल्लेख नहीं है। भारत के संविधान में अविश्वास प्रस्ताव का कोई उल्लेख नहीं किया गया है। आगे अब दिया गया है लोकसभा के पदाधिकारी। देखो इसको मैं अब अगले वीडियो में कवर करूंगा, क्योंकि लोकसभा अभी थोड़ा लंबा है और इसमें खींचेंगे तो काफ़ी लंबा हो जाएगा और अधिक भी मतलब ठीक ठाक है, इतना पढ़ो ताकि याद हो जाए।
तो यहाँ हम वीडियो को एंड करते हैं। सेशन अगर अच्छा लगा हो तो मेरे भाई जरूर लाइक और शेयर कर देना। और पीडीएफ आपको जब ये कंप्लीट हो जाएगा ना संविधान, तो मिल जाएगा Telegram पे। Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होगा, अगर आपको वहाँ से नहीं मिले तो Telegram पे सर्च करोगे ADHYAYAN_KENDRA तो मैं मिल जाऊँगा, लोगों जानते ही हो, तो वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। तो यहाँ हम सेशन को एंड करते हैं। अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, नहीं पसंद आया हो तब तो कोई बात नहीं, डिसलाइक भी कर सकते हैं, पर कारण जरूर बताइएगा ताकि वीडियो को इम्प्रूव कर पाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं संविधान। बुक है लूसेंट सामान्य ज्ञान का, सब्जेक्टिव बुक है। इससे पहले सात से आठ वीडियो आ चुका है जिसमें हम कुछ कंप्लीट कर लिए हैं और आगे भी कंप्लीट जारी रहेगा। पुराना नहीं देखे होगे देख लेना, क्योंकि लूसेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपके एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से, तो पूरा देख लेना। साथ ही बायोलॉजी का MASTER VIDEO डाल दिया गया है, मतलब पूरा उसमें कंप्लीट है, पाँच से छः घंटे का वीडियो है, उसको भी देख लीजिएगा। लिंक आपको मिलेगा Telegram ग्रुप पे। ओके, अभी हम पढ़ेंगे लोकसभा, लोकसभा के पदाधिकारी। लोकसभा के बारे में अभी हम पढ़ रहे हैं, तो इसमें अभी जो दिया गया है वो है अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के बारे में। लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे, ध्यान से देखिएगा। संविधान के अनुच्छेद तिरानवे के अनुसार लोकसभा स्वयं ही अपने सदस्यों में से एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष चुनेगा। वेरी इंपॉर्टेंट है कि लोकसभा का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को कौन चुनता है, तो लोकसभा सदस्य जो होता है वही अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को चुनता है। ये अनुच्छेद तिरानवे आर्टिकल 93 के अंतर्गत दिया गया है। प्रत्येक आम चुनाव के पश्चात जब लोकसभा का पहली बार आयोजन किया जाता है तो प्रोटेम स्पीकर के द्वारा नए निर्वाचित सदस्यों को शपथ दिलाई जाती है। प्रोटेम स्पीकर उस समय तक कार्य करता है जब तक कि नए अध्यक्ष या उपाध्यक्ष चयन नहीं कर लिए जाते हैं। तो प्रोटेम स्पीकर का क्या कार्य हुआ समझ में आ गया होगा। आगे दिया गया है कि अध्यक्ष उपाध्यक्ष को तथा उपाध्यक्ष अध्यक्ष को त्यागपत्र देता है। मतलब एक दोनों दूसरे को, जैसे अध्यक्ष उपाध्यक्ष को त्यागपत्र देगा और उपाध्यक्ष क्या होगा, अध्यक्ष को त्यागपत्र देगा। लोकसभा के अध्यक्ष अध्यक्ष के रूप में शपथ नहीं लेता, बल्कि सामान्य सदस्य के रूप में शपथ लेता है। शपथ वो सामान्य लोकसभा सदस्य के रूप में ही लेगा, पर लास्ट में क्या होता है ना कि लोकसभा का जो सदस्य होता है वही उसको अध्यक्ष बना देता है। चौदह दिन के पूर्व सूचना देकर लोकसभा के तत्कालीन समस्त सदस्यों के बहुमत से पारित संकल्प द्वारा अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष को पद से हटाया जा सकता है। मतलब चौदह दिन पहले क्या करना पड़ेगा, सूचना लेकिन देना पड़ेगा। लोकसभा के भंग होने की स्थिति में अध्यक्ष अपना पद अगली लोकसभा की पहली बैठक होने तक रिक्त नहीं करता है। मतलब लोकसभा भले ही भंग हो गया हो, पर लोकसभा का अध्यक्ष जो है वो बना रहेगा जब तक कि नया बैठक या नया लोकसभा गठित नहीं हो जाता।
लोकसभा के अध्यक्ष की अनुपस्थिति में उपाध्यक्ष, उपाध्यक्ष की अनुपस्थिति में राष्ट्रपति द्वारा बनाए गए वरिष्ठ सदस्यों का पैनल में से कोई भी व्यक्ति पीठासीन होता है। इस पैनल में आमतौर पर छह सदस्य होते हैं। आगे दिया गया है कि लोकसभा अध्यक्ष का क्या कार्य और अधिकार है। तो सदन के सदस्यों के प्रश्नों को स्वीकार करना, उन्हें नियमित करना व नियम के विरुद्ध घोषित करना। किसी विषय को लेकर प्रस्तुत किया जाने वाला कार्य स्थगन प्रस्ताव यानी अध्यक्ष की अनुमति से पेश किया जा सकता है। वह विचाराधीन विधेयक पर बहस रुकवा भी सकता है। कौन? तो लोकसभा का अध्यक्ष जो है विचाराधीन विधेयक पर बहस को रुकवा भी सकता है कि इस इशू में कोई बात नहीं। संसद सदस्यों को भाषण देने की अनुमति देना और भाषणों के क्रम व समय निर्धारण करना, विभिन्न विधेयक व प्रस्तावों पर मतदान करवाना व परिणाम घोषित करना तथा मतों की समानता की स्थिति में निर्णायक मत देने का अधिकार होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है वो निर्णायक मत दे सकता है। संसद व राष्ट्रपति के मध्य होने वाला पत्र व्यवहार करना तथा कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन लेगा? लोकसभा का अध्यक्ष। ये तो बहुत बार पूछा गया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मतलब पाँच छः स्टार जितना लगाना है लगा दो कि कोई भी विधेयक धन विधेयक है या नहीं, ये कौन बताएगा? लोकसभा का अध्यक्ष बताएगा। फिर से रिपीट करता हूँ, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं है, ये कौन बताएगा? लोकसभा का अध्यक्ष बताएगा। गलती नहीं कर लेना इसमें, बहुत बार पूछा गया प्रश्न है ये। अध्यक्ष द्वारा धन विधेयक के रूप में प्रमाणित विधेयक की प्रकृति के प्रश्न पर न्यायालय में या किसी सदन में या राष्ट्रपति के द्वारा विचार नहीं लिया जाएगा। मतलब वो कह दिया तो कह दिया। अब यहाँ लोकसभा के अध्यक्ष का लिस्ट दिया गया है, तो पढ़ लेते हैं पहले उसको हम। पहला लोकसभा का अध्यक्ष कौन थे? जीवी मावलंकर। जीवी मावलंकर, जीवी मावलंकर ही ऑप्शन में रहेगा, हालांकि दो नाम दिया गया है, एम अनंत श्यामन अयंगर, मतलब ए एम ए अयंगर। आप पहला का नाम याद रखो, गणेश वासुदेव मावलंकर या जी वी मावलंकर। दूसरा कौन है? एम अनंत श्यानम। देखो आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है पहला, और जो भी वर्तमान में है ओम बिरला, तो वो, पर पहला भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जी वी मावलंकर। दूसरा है एम अनंत श्याम अयंगर, तीसरा है हुकुम सिंह, चौथा है नीलम संजीव रेड्डी और गुरु दयाल सिंह ढिल्लो, पांचवे है गुरु दयाल सिंह ढिल्लो और बलिराम भगत, छठे में नीलम संजीव रेड्डी और के एस हेगड़े, सातवां बलराम जाखड़, आठवां में बलराम जाखड़, नौवीं रवि राय, दसवां में शिवराज पी पाटिल, ग्यारहवां P M Sangma, P A Sangma, बारहवीं में जी एम सी बालयोगी, तेरहवां में भी जी एम बालयोगी और मनोहर गजानंद जोशी, चौदहवां सोमनाथ चटर्जी, पंद्रहवां मीरा कुमार, सोलहवां सुमित्रा महाजन और सत्रहवां अभी कौन है? ओम बिरला, ओम बिरला। तो प्रेजेंट का और पहला कोशिश करना कि नहीं भूलना, और ये सब जो है कोशिश करना वो भी याद हो जाए। आगे पॉइंट दिया गया है उसके कार्य में, अध्यक्ष का कार्य में, कि यदि उसकी आज्ञा से कोई विधेयक गजट में प्रकाशित हो जाता है तो उसे पेश करने के लिए किसी प्रस्ताव की आवश्यकता नहीं होती है। लोकसभा में विपक्ष के नेता को राजकोष से वेतन प्राप्त होता है, वो उसे कैबिनेट स्तर के मंत्री के समान समस्त सुविधाएं प्राप्त होती है। मतलब लोकसभा के विपक्ष का जो नेता है उसको कैबिनेट मंत्री का पूरा दर्जा प्राप्त है और उसे वेतन भी उसी अधिकार में मिलता है। अब लोकसभा के विपक्ष के नेता मतलब न्यूनतम पचपन संसद वाला दल ही लोकसभा में विपक्ष दल का दावा कर सकता है। पचपन संसद का मतलब हुआ एक बटे दस सदस्य होगा, तभी वह विपक्ष का नेता बन पाएगा। ओके, वर्तमान लोकसभा का कार्यकाल 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन से 4 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन तक रही। प्रथम जो लोकसभा था उसका कार्यकाल लिखा गया है। प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष थे जीवी मावलंकर और उपाध्यक्ष कौन थे? अनंत शयनम थे, अनंत शयनम। आगे यहाँ पे दिया गया है कि संसद और संसद सदस्यों से संबंधित कुछ बातें, तो सभापति या अध्यक्ष या उस रूप में कार्य करने वाला व्यक्ति प्रथमतः मत नहीं देगा, ये ऊपर भी पढ़ लिए हैं, लेकिन जब बराबर हो जाएगा तो निर्णायक मत वो दे सकता है। ये आपका अनुच्छेद 100 के कौ में या अनुच्छेद 100 के फर्स्ट में दिया गया है। क्या दिया गया है कि अगर कोई मतलब जब वोटिंग होगा और मत बराबर हो जाएगा तो निर्णायक मत लोकसभा का अध्यक्ष दे सकेगा। संसद के किसी सदन की सदस्यता में कोई रिक्ति होने पर भी उस सदन की कार्य करने की शक्ति होगी। यदि बाद में यह पता चलता है कि कोई व्यक्ति जो ऐसे करने का हकदार नहीं था कार्यवाहियों में उपस्थित रहा या उसके उसने मत दिया या अन्यथा भाग लिया तो भी संसद की कार्यवाही विधिमान्य होगी। मतलब अननोन तो नहीं कोई, लेकिन कोई अगर आ गया और वो वोट दे के चला गया तो भी वो मान्य होगा। अनुच्छेद दो सौ के दो, एक सौ के दो में ऐसा दिया गया है। संसद में स्थगन प्रस्ताव संसद का कोई भी सदस्य रख सकता है, लेकिन इसके लिए अध्यक्ष की अनुमति आवश्यक है। बिना अध्यक्ष की अनुमति के स्थगन प्रस्ताव नहीं रखा जा सकता है। स्थगन प्रस्ताव लाने का मुख्य उद्देश्य सार्वजनिक महत्व के निश्चित आवश्यक मुद्दे पर बहस करना होता है। सामान्यतः स्थगन प्रस्ताव संध्या चार बजे लाया जाता है। स्थगन प्रस्ताव किसी संसद सदस्य की योग्यता अथवा अयोग्यता से संबंधित प्रश्न का अंतिम विनिश्चय चुनाव आयोग की सलाह पर राष्ट्रपति करता है। काफी इंपॉर्टेंट है कि कोई भी संसद जो है वो योग्य है या अयोग्य घोषित वो कौन करता है? चुनाव आयोग जो इलेक्शन कमीशन है उसके कहने पर राष्ट्रपति करता है। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी सेंटेंस। एक समय एक व्यक्ति केवल एक ही सदन का सदस्य हो सकता है। एक व्यक्ति केवल एक ही सदन का सदस्य हो सकता है। कोई भी सदस्य सदन की अनुमति के बिना 60 दिन की अवधि से अधिक समय के लिए सदन के सभी अधिवेशनों में अनुपस्थित रहता है तो उसकी सदस्यता क्या हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। ये दिया गया है अनुच्छेद 101 के 4 में। अनुच्छेद 101 के 4 में क्या लिखा गया है कि कोई भी सदस्य अगर बिना बताए 60 दिनों तक अनुपस्थित रह गया तो उसकी सदस्यता क्या हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। मतलब लगातार की बात की जा रही है, रुक रुक के आप कर सकते हो। संसद सदस्यों को संसद में बैठक के पूर्व या बाद में 40 दिन की अवधि के दौरान गिरफ्तारी से मुक्ति प्रदान की गई है। गिरफ्तारी से यह मुक्ति केवल सिविल मामलों में है, आपराधिक मामलों में अर्थात निवारक निरोध की विधि के अधीन गिरफ्तारी से छूट नहीं है। देखो, कोई भी मुकदमा दो टाइप का होता है, एक होता है आपराधिक जिसमें आपने किसी को हार्म पहुंचाया है, ठीक है ना। दूसरा होता है सिविल, जैसे कि मान लो मेरा मोबाइल खो गया, हालांकि कभी खोया ना, ऐसी बात नहीं है, बस वैसे ही बता रहा हूँ, ठीक ना। और कोई दूसरा लड़का है, जॉन है, वो बोल रहा है कि मेरा मोबाइल है, मैं बोल रहा हूँ मेरा मोबाइल है, तो ये क्या हो गया, सिविल मामला हुआ, ठीक है ना, इसमें फैसला होगा। लेकिन मैंने किसी का सर फोड़ दिया तो वो क्या हो गया, आपराधिक मामला हो गया। तो वो आपराधिक मामले में है तो उसको छूट नहीं होगा, लेकिन सिविल मामले में है तो उसको छूट मिल जाएगा। क्लियर हुआ। आगे दिया गया भूतपूर्व संसद सदस्यों के लिए पेंशन व्यवस्था 1976 में लागू किया गया। यदि कोई संसद सदस्य अपने पद से संबंधित शपथ लिए बिना संसद की कार्यवाही में भाग लेता है और मतदान करता है तो उसके द्वारा मतदान करने से संसद की कार्यवाही पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। जितने दिन वह मतदान करता है वह कार्यवाही में भाग लेता है तो प्रतिदिन के हिसाब से उसको 500 रुपया दंड स्वरूप देना पड़ेगा। न्यायालय द्वारा अपराधी घोषित किए गए व्यक्ति को चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य करार देने का निर्णय संसद द्वारा किया गया। संसद के द्वारा पारित जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 की धारा 8 के 3 के तहत यह उल्लेखित किया गया है कि किसी जनप्रतिनिधि को दो या उससे अधिक की सजा सुनाई जाती है तो उसकी सदस्यता समाप्त हो जाएगी और वह अगले छः साल तक चुनाव नहीं लड़ेंगे। अब नोट में दिया गया यहाँ पे कि संसद में कार्य हिंदी में या अंग्रेजी में होगा, ये अनुच्छेद 348 में दिया गया है। परंतु राज्यसभा का सभापति या लोकसभा का अध्यक्ष या उस रूप में कार्य करने वाला व्यक्ति किसी सदस्य को जो हिंदी या अंग्रेजी में अपनी पर्याप्त अभिव्यक्ति नहीं कर सकता है, वो अपनी मातृभाषा में सदन को संबोधित कर देगा। यह है अनुच्छेद 120 में। जैसे कि मानो कोई केरल का है, उसको हिंदी इंग्लिश कुछ नहीं आ रहा, या कोई अंडमान निकोबार का उसको नहीं आ रहा, तो वो अपने मातृभाषा में मतलब वो स्पीच दे सकता है। अब यहाँ पे मत मातृभाषा दिवस हम लोग कब मनाते हैं?
इंटरनेशनल 21 फरवरी को, ठीक है ना, 21 फरवरी याद रखना थोड़ा, 21 फरवरी को हम लोग मनाते हैं मातृभाषा दिवस। आगे आपका 15वां एक्सरसाइज है भारत का महान्यायवादी। ये अनुच्छेद जो है ना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद 76 किससे संबंधित है? महान्यायवादी से। फिर से रिपीट करो, महान्यायवादी के बारे में अनुच्छेद 76 में दिया गया है। अनुच्छेद 76 महान्यायवादी से बहुत इंपॉर्टेंट है। महान्यायवादी सर्वप्रथम भारत सरकार का विधि अधिकारी होता है। महान्यायवादी सर्वप्रथम भारत सरकार का विधि अधिकारी होता है। भारत का महान्यायवादी ना तो संसद का सदस्य होता है और ना ही मंत्रिमंडल का सदस्य होता है। भारत का महान्यायवादी ना तो संसद का सदस्य होता है और ना ही मंत्रिमंडल का सदस्य होता है, लेकिन वह किसी भी सदन में अथवा उनकी समितियों में बोल सकता है, परंतु उसे मत देने का अधिकार नहीं है। वेरी इंपॉर्टेंट है ये। अनुच्छेद 88 जो है, आर्टिकल 88, इसके अंतर्गत ये कहा गया है कि महान्यायवादी संसद का ना तो सदस्य होता है ना ही मंत्रिमंडल का सदस्य होता है, लेकिन किसी भी समिति में कहीं भी वो बोल सकता है, लेकिन जब मतदान करने की बात आएगी तो वह निर्णायक मत भी नहीं कर सकता है, मतलब मत देने का अधिकार उसके पास नहीं है। महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा। महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है, तथा वह उसके प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। इसका मतलब ये हुआ कि जब तक राष्ट्रपति चाहेगा या फिर जब तक वो रिटायर का एज नहीं हो जाएगा तब तक वो अपने पोस्ट पर बना रहेगा। महान्यायवादी बनने के लिए जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन जिसको हम कहते हैं उतना ही है जितना उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के लिए होता है। महान्यायवादी को भारत के राज्य क्षेत्र के सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार है। महान्यायवादी को सहायता देने के लिए एक सॉलिसिटर जनरल तथा दो अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल भी नियुक्त किया गया है, मतलब लिया जाता है। वर्तमान में सॉलिसिटर जनरल कौन है? तुषार मेहता है। देखो वर्तमान वाला मैं अधिक नहीं बताऊंगा, वर्तमान में जो है ना वो आप लोग याद रखो। एक बता देता हूँ, जब सॉलिसिटर जनरल बताया तो ये भी समझ लो। महान्यायवादी कौन है? के के वेणुगोपाल है। ओके, जो भी पोस्ट है ना उसका जो पहला वाला था वो भी याद रखो और वर्तमान में जो है वो भी याद रखो, बहुत इंपॉर्टेंट है वो सब। राज्य का महाधिवक्ता, मैं अभी वर्तमान वाला इसलिए नहीं कहता हूँ कि मान लो अभी आप प्रेजेंट में देख रहे हो, जो बच्चे 2023 में ये वीडियो देखेंगे उनको लगेगा नहीं सर तो पूरा गलत ही बोले जा रहे हैं, तो इसीलिए वर्तमान इसमें कहना थोड़ा मतलब अलग होता है, नहीं कहना चाहिए। राज्य का महाधिवक्ता, अनुच्छेद 165 में राज्य के महाधिवक्ता की व्यवस्था की गई है। महाधिवक्ता की व्यवस्था आर्टिकल 165 में किया गया है। यह राज्य का सर्वोच्च कानून अधिकारी होता है। अभी हमने क्या पढ़ा था, जो महान्यायवादी होता है वो क्या था, अनुच्छेद छिहत्तर, सेवेंटी सिक्स था। और यह है आपका महाधिवक्ता, महाधिवक्ता यह है अनुच्छेद 165। महाधिवक्ता किसमें है? अनुच्छेद 165। ये सर्वोच्च कानून अधिकारी होता है, सर्वोच्च कानून अधिकारी।
महाधिवक्ता की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा होता है। राज्यपाल वैसे व्यक्ति को महाधिवक्ता नियुक्त करता है जिसमें उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने की योग्यता हो। वह अपने पद पर राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत बना रहेगा। जैसे ऊपर महान्यायवादी था सेंट्रल में, वैसे महाधिवक्ता क्या होता है, राज्य में होता है। महाधिवक्ता का कार्य क्या है? तो राज्य सरकार के विधि संबंधी ऐसे विषयों पर सलाह दे जो राष्ट्रपति द्वारा सौंपे गए हैं। विधिक स्वरूप से ऐसे अन्य कर्तव्यों का पालन करे जो राज्यपाल द्वारा सौंपे गए हैं। क्लियर। अपने कार्य संबंधी कर्तव्यों के तहत उसे राज्य के किसी न्यायालय के समक्ष सुनवाई का अधिकार है। इसके अतिरिक्त उसे विधानमंडल के दोनों सदनों या संबंधित समिति अथवा उस सभा से जहां के लिए वह अधिकृत है में बिना मताधि बिना मताधिकार बोलने व भाग लेने का अधिकार है। महाधिवक्ता को वे सभी विशेषाधिकार हैं एवं भत्ते मिलते हैं जो विधानमंडल के सदस्यों को मिलते हैं। तो ये था महाधिवक्ता आर्टिकल 165 था और महान्यायवादी का क्या था, छिहत्तर था। अनुच्छेद मेरे भाई काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नहीं भूलना। आगे अब दिया गया सोलहवां एक्सरसाइज है हमारा, भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, comptroller and audit general, CAG जिसको कहते हैं। ये दिया गया अनुच्छेद 148 से लेकर एक सौ इक्यावन तक। तो इसी वीडियो में हम इसको भी कंप्लीट कर लेते हैं क्योंकि जल्दी जल्दी कंप्लीट करना है, एग्जाम सब हो रहा है अभी, ठीक है ना। तो अभी देखो दिया गया है इसमें नियंत्रक महालेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। जो कैग होता है इसका नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति करता है, राष्ट्रपति। किंतु उसके पद से संसद के दोनों सदनों के समावेदन पर ही हटाया जा सकता है। मतलब इसको हटाने के लिए संसद के दोनों सदन मतलब लोकसभा राज्यसभा, वहाँ पे बिल पास करना पड़ेगा, महाभियोग लगाना पड़ेगा, तो कदाचार या असमर्थता होगा तभी उसको हटाया जाएगा। यानी इसे हटाने की प्रक्रिया जो है उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के समान ही है। इसकी पदावधि पद ग्रहण करने की तिथि से छः वर्ष होगी, लेकिन पैंसठ वर्ष की आयु पर भी वो अवकाश ग्रहण कर लेगा। मतलब क्या हुआ कि छः वर्ष या पैंसठ वर्ष जो पहले हो जाए उसको रिटायर करना पड़ेगा। आपको याद रखना है छः वर्ष और पैंसठ वर्ष। यह सेवानिवृत्ति के पश्चात भारत सरकार के अधीन कोई पद धारण नहीं कर सकता है। मतलब जब इस पोस्ट पे आगे रिटायर कर गया उसके बाद वो किसी पोस्ट पे नहीं जाएगा। ये एक मर्यादा हुई कि वो किसी पोस्ट पर नहीं जाएगा। नियंत्रक महालेखा परीक्षक सार्वजनिक धन का संरक्षक होता है, सार्वजनिक धन का संरक्षक होता है कैग। भारत तथा प्रत्येक राज्य एवं प्रत्येक संघ राज्य क्षेत्र की संचित निधि से किए गए सभी व्यय विधि के अधीन ही होते हैं और इस बात का संघ परीक्षा करता है। ये नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक राष्ट्रपति या राज्यपाल के निवेदन पर किसी अन्य प्राधिकरण की लेखाओं की भी लेखा परीक्षा करता है, जैसे स्थानीय निकाय का भी लेखा परीक्षा करेगा। मतलब जो लोकल कुछ होता है उसका भी वो जांच पड़ताल कर सकता है राष्ट्रपति और राज्यपाल के कहने पर। आगे अपना दिया गया है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक केंद्र सरकार के लेखाओं से संबंधित प्रतिवेदनों को राष्ट्रपति को देता है, जिसे वह संसद के प्रत्येक सदन के पटल पर रखता है। यह अनुच्छेद एक सौ इक्यावन के क में दिया गया है। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक सभी राज्य के लेखाओं से संबंधित प्रतिवेदनों को उस राज्य के राज्यपाल को देता है, जिसे वह इस राज्य के विधानमंडल के पटल पर रखता है। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक राष्ट्रपति को तीन लेखा परीक्षा प्रतिवेदन प्रस्तुत करता है। पहला तो है विनियोग लेखाओं पर लेखा परीक्षक रिपोर्ट, दूसरा है वित्त लेखाओं पर लोक परीक्षा रिपोर्ट और तीसरा है सरकारी उपक्रमों पर लेखा परीक्षक रिपोर्ट। राष्ट्रपति इन रिपोर्टों को संसद के दोनों सदनों के सभापटल पर रखता है। इसके उपरांत लोक लेखा समिति इनकी जांच करती है और निष्कर्षी और निष्कर्ष जो निकलता है उसे संसद को अवगत करवाता है। नोट में दिया गया है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक संसद की लोक लेखा समिति की गाइड, मित्र व मार्गदर्शक के रूप में कार्य करता है। अब आगे जो सत्रहवां एक्सरसाइज है वो है भारत के संचित निधि, उसे भी हम इसी वीडियो में कंप्लीट करेंगे। ओके, वीडियो हम कोशिश करते हैं कम से कम तीस मिनट के आसपास तक का जाए। भारत सर, देखो सेशन आपको अच्छा लग रहा हो ना, कुछ सीख, देखो अच्छा से क्या मतलब है, मेरा टारगेट है कि जो भी बुक है ना घर पे आप पढ़ नहीं पाते हो उसको कंप्लीट करवाना। तो अगर थोड़ा भी रहम करो, मेरी मेहनत अगर आपको लग रही हो कि नहीं सर मेहनत कर रहे हैं, तो सर को, भाई को, मित्र को जो कहना है को, अगर आपको लग रहा है तो प्लीज़ यार शेयर करो आप लोग, ठीक ना। आप ही लोगों के शेयर के भरोसे चला चल रहा है ये चैनल, ठीक ना। तो प्लीज़ सपोर्ट करो, शेयर करो। सत्रहवां एक्सरसाइज है अभी हमारा भारत की संचित निधि। भारत सरकार को प्राप्त सभी राजस्व जैसे आयकर, निगम आयकर, सीमा शुल्क, उत्पाद शुल्क, ट्रेजरी बिल जारी करके लिया गया ऋण है, आंतरिक और बाहरी ऋण, दिए गए ऋण, अदायगी से प्राप्त राशि आदि की एक निधि है जिसे भारत की संचित निधि कहा जाता है। संचित निधि में से कोई धनराशि संसद द्वारा विनियोग विधेयक पारित कर दिए जाने के पश्चात ही निकाली या व्यय की जा सकती है, अन्यथा नहीं। अतः विनियोग विधेयक को हर हालात में नए वित्तीय वर्ष को प्रारंभ से पहले पारित करा लेती है। किंतु कभी-कभी ऐसी परिस्थितियां आ जाती है जब बजट प्रक्रिया एक अप्रैल से पहले संपन्न नहीं हो पाती है। इसके लिए जब तक कि बजट प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाती उस दौरान व्यय के लिए लेखानुदान पारित कर धन की व्यवस्था की जाती है। यानी लेखानुदान सरकार के व्यय पक्ष से संबंधित होता है जो बजट प्रक्रिया पूरी न होने के चलते व्यय की व्यवस्था करने के लिए पारित किया जाता है। लेखानुदान का प्रावधान अस्थायी और अस्थायी दोनों प्रकार की सरकारों के द्वारा किया जा सकता है। आगे अब नोट में दिया गया है, चुनावी वर्ष में लोकसभा के विघटन से पहले और नई सरकार के गठन होने तक वित्तीय वर्ष के एक भाग के लिए व्यय की व्यवस्था के लिए अंतरिम बजट का प्रावधान किया जाता है।
अनुदान और अंतरिम बजट के बीच अंतर यह है कि लेखानुदान पारित करने के कारण व्यय के लिए धन की व्यवस्था करना होता है, जबकि अंतरिम बजट में व्यय एवं प्राप्तियों दोनों का विवरण होता है। अंतरिम बजट सामान्य बजट से इस रूप में अलग होता है कि उसे चुनावी वर्ष में नई सरकार के गठन तक की अवधि के लिए किया जाता है। आगे नई सरकार अपने हिसाब से बजट प्रस्तुत करती है। भारत की संचित निधि पर भारतीय व्यय निम्न है। कौन कौन सा निम्न है? मतलब पहला है राष्ट्रपति का वेतन और भत्ता व अन्य व्यय, मतलब संचित निधि से किसको किसको वेतन जाता है, तो बहुत सारा है। आगे राज्यसभा सभापति, उपसभापति, लोकसभा का अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और भत्ते, ये सब संचित निधि से जाता है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश का वेतन, न्यायाधीशों का वेतन, भत्ता और पेंशन, और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का पेंशन। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का वेतन, भत्ता, पेंशन। ऐसा ऋण भार जिसका दायित्व भारत सरकार पर हो, वो भी कहाँ से जाएगा? संचित निधि से जाएगा। भारत सरकार पर किसी न्यायालय द्वारा दी गई डिग्री या पंचाट, मतलब जो भरपाई करना होता है, वो भी कौन देगा? संचित निधि से ही जाएगा। कोई अन्य व्यय जो संविधान द्वारा या संसद निधि द्वारा इस प्रकार भारित घोषित करे, वो भी संचित निधि से ही जाएगा। भारत के लोक वित्त पर संसदीय नियंत्रण की विधियां। संसद के सम्मुख वार्षिक वित्तीय विवरण को प्रस्तुत किया जाना। लोक वित्त पर नियंत्रण रखने के लिए अनुच्छेद 112 में प्रबंधन किया गया है कि राष्ट्रपति प्रत्येक वित्तीय वर्ष के संदर्भ में संसद के दोनों सदनों के समक्ष वार्षिक वित्तीय विवरण प्रस्तुत करवाएगा। विनियोजन विधेयक के पारित होने के बाद ही भारत की संचित निधि से मुद्रा निकाल पाना निकाल पाना भारत की संचित निधि से राशि तभी निकाली जा सकती है जब इसके द्वारा विनियोग विधेयक को पारित करा लिया जाए। तीसरा पॉइंट दिया गया है अनुपूरक अनुदानों और अनुदान का प्रबंधन। अनुपूरक अनुदानों एवं अनुदान के माध्यम से भी लोक वित्त पर प्रभावी नियंत्रण रखा जाता है। अनुपूरक अनुदान की मांग को उस समय सरकार के द्वारा लोकसभा में लाया जाता है जब कभी वित्तीय वर्ष की समाप्ति से पहले सरकार को यह अनुभव होता है कि पहले स्वीकृत किया गया अनुदान उस प्रयोजन के लिए अपर्याप्त है। इसी प्रकार जब एक अप्रैल से पूर्व सरकार विनियोग विधेयक पारित नहीं करा पाती तो सरकार अनुदान लेखक के माध्यम से माध्यम से तब तक के खर्च का प्रबंध करती है जब तक कि पुनः विनियोग पारित विनियोग पारित मतलब ये सॉरी विनियोग विधेयक न पारित करा लिया जाए। ऐसा सामान्यतः चुनावी वर्ष या लोकसभा के विघटन होने की स्थिति में होता है। चौथा पॉइंट दिया गया है कि संसद में वित्त विधेयक का प्रस्तुत किया जाना। संसद में वित्त विधेयक के द्वारा भी लोक वित्त पर नियंत्रण रखा जाता है। वित्त विधेयक को बजट सत्र में विनियोग विधेयकों के साथ साथ पारित किया जाता है। तो चलो अब आगे जो हमारा एक्सरसाइज है वो है भारत की आकस्मिकता निधि। इसको हम मतलब ये जो इमरजेंसी फंड होता है ना वो, तो इसको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे, क्योंकि सेशन थोड़ा ठीक ठाक हो गया, अब थोड़ा लंबा हो गया कि ठीक ठाक है। तो अगर अच्छा लग रहा हो ना तो प्लीज़ मेरे भाई शेयर जरूर करना, और पसंद नहीं आ रहा हो तब तो कोई बात नहीं, उसके लिए डिसलाइक बटन है, लेकिन कारण जरूर बताना, ठीक ना, ताकि हम वीडियो को इम्प्रूव कर पाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं लूसेंट सामान्य ज्ञान, जिसमें हमारा चल रहा है अभी भारतीय संविधान। आज हम पढ़ेंगे अठारहवां एक्सरसाइज। हालांकि अठारहवां तो काफ़ी छोटा है, आगे उन्नीस बीस जो भी होगा इसमें हम कंप्लीट करेंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट देखना, क्योंकि एक ही वीडियो में जब तीन चार एक्सरसाइज कंप्लीट होता है ना, तो बीच में कोई थोड़ा कम इंपॉर्टेंट, कोई अधिक इंपॉर्टेंट, ये सारे एक्सरसाइज आ जाते हैं, तो पूरा देखिएगा। अभी जो हमारा पहला एक्सरसाइज है वो है भारत की आकस्मिकता निधि, मतलब जो इमरजेंसी फंडिंग होता है ना, एक होता है फंडिंग जो फिक्स है कि जैसे राष्ट्रपति का वेतन होगा वो संचित निधि से जाएगा, और कुछ जैसे इमरजेंसी हो गया तो उसके लिए एक आकस्मिकता निधि बना हुआ है, वो है अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के अंतर्गत। दो सौ सड़सठ क्या है तो वो इमरजेंसी फंडिंग से रिलेटेड है। संविधान का अनुच्छेद दो सौ सड़सठ संसद और राज्य विधानमंडल को यथास्थिति भारत या राज्य की आकस्मिकता निधि सृजित करने की शक्ति देता है। ओके, कौन सा अनुच्छेद? अनुच्छेद दो सौ सरसठ, दो सौ सड़सठ। यह निधि भारत की आकस्मिकता अधिनियम 1950 ईस्वी के द्वारा गठित किया गया। यह निधि कार्यपालिका के व्यवाधीन होता है, मतलब कार्यपालिका के अंतर्गत ही यह आता है। जब तक विधानमंडल अनुपूरक अतिरिक्त या अधिक अनुदान द्वारा ऐसे व्यय को प्राधिकृत नहीं करता, तब तक समय समय पर अन्वेक्षक व्यय करने के प्रयोजन के लिए कार्यपालिका इस निधि से अग्रिम धन दे सकता है। इस नदी में, इस निधि में कितनी रकम हो ये समुचित विधानमंडल विनियमित करेगा, मतलब विधानमंडल बताएगा कि इस निधि में आप कितना रख सकते हैं। क्लियर? आपको इसमें इंपॉर्टेंट ये था कि किस अनुच्छेद में ये दिया गया है, दो सौ सड़सठ, ये इसका बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। आगे हमारा उन्नीसवां एक्सरसाइज है, बहुत इंपॉर्टेंट है, संविधान में संशोधन। संविधान में संशोधन, तो संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है। इसमें संशोधन की तीन विधियों को अपनाया गया है। ओके, कौन से अनुच्छेद में संविधान संशोधन की बात की गई है? तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, थ्री सिक्सटी एट।
पहला इसमें दिया गया है, जो तीन विधि है उसमें से पहला विधि है साधारण विधि द्वारा। साधारण विधि मतलब हुआ कानून, तो साधारण कानून द्वारा संसद के साधारण बहुमत द्वारा पारित विधेयक राष्ट्रपति की स्वीकृति मिलने पर कानून बना सकता है। इसके अंतर्गत राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति मिलने पर निम्नलिखित संशोधन किए जा सकते हैं। कौन-कौन सा संशोधन? जैसे कि नए राष्ट्रों का निर्माण, राज्य क्षेत्र, सीमा और नाम में परिवर्तन, संविधान की नागरिकता संबंधी अनुसूचित क्षेत्रों और जनजातियों की प्रशासन संबंधी तथा केंद्र द्वारा प्रशासनिक क्षेत्रों के प्रशासन संबंधी व्यवस्थाएं, ये सब है साधारण विधि के द्वारा किया जा सकता है। आपको ये भी याद रखना होगा कि साधारण कानून द्वारा किन-किन विषयों पर संशोधन कर सकते हैं। ओके, दूसरा है आपका विशेष बहुमत द्वारा संशोधन। विशेष बहुमत द्वारा संशोधन, यदि संसद के प्रत्येक सदन द्वारा कुल सदस्यों के बहुमत तथा उपस्थित या मतदान में भाग लेने वाले सदस्यों का दो तिहाई बहुमत से अगर विधेयक पारित हो जाए तो राष्ट्रपति की स्वीकृति मिलने ही मिलते ही वह संशोधन संविधान का अंग बन जाता है। इसके अंतर्गत न्यायपालिका और राज्य के अधिकारों तथा शक्तियां जैसी कुछ विशिष्ट बातों को छोड़कर संविधान की अन्य सभी व्यवस्थाओं में इसी प्रक्रिया के द्वारा संशोधन किया जा सकता है। मतलब जैसे छोटा मोटा बात है, जैसे कि नया राज्य वाज्य बनाना होगा जिससे मेनली नागरिक पे कोई खास इम्पैक्ट नहीं आएगा, वो आ जाएगा साधारण बहुमत पे। विशेष बहुमत पे जो भी मतलब बस न्यायपालिका को छोड़कर जो हमारे देश में इंडिपेंडेंट बॉडी है ना, जैसे कि न्यायपालिका हो गया या फिर इलेक्शन कमीशन हो गया, जो इंडिपेंडेंट बॉडी है उसको छोड़कर और सब में विशेष बहुमत के आधार पर आप संशोधन कर सकते हैं। तीसरा दिया गया है संसद में या संसद के विशेष बहुमत एवं राज्य विधानमंडलों की स्वीकृति से संशोधन। संविधान के कुछ अनुच्छेदों में संशोधन के लिए विधेयक को संसद के दोनों सदनों के विशेष बहुमत और राज्यों के कुल विधानमंडलों में से आधे द्वारा स्वीकृति आवश्यक है। इसके द्वारा किए जाने वाले संशोधन का प्रमुख विषय क्या है? तो राष्ट्रपति का निर्वाचन, जो कि अनुच्छेद चौवन में दिया गया है, राष्ट्रपति निर्वाचन की कार्य पद्धति जो कि अनुच्छेद पचपन में दिया गया है, संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार, राज्यों की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार, केंद्र शासित क्षेत्रों के उच्च न्यायालय, संघीय न्यायपालिका, राज्यों के उच्च न्यायालय, संघ और राज्यों की विधायी संबंध, सातवीं अनुसूची में कोई विषय जैसे कि राज्य सूची ये सब है ना वो, संसद के राज्यों का प्रतिनिधित्व, और ग्यारहवां है संविधान संशोधन की प्रक्रिया से संबंधित उपबंध। तो ये सब है।
तीसरे तरीके से किया जा सकता है इस सब चीज में संविधान संशोधन। नोट में दिया गया है संविधान संशोधन विधेयक को किसी भी संसद, किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको संविधान संशोधन करना है तो वो जो विधेयक होगा किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है। प्रश्न में ऑप्शन देगा लोकसभा, राज्यसभा, तो किसी भी में वो पेश कर सकता है। आगे हमारा एक्सरसाइज है न्यायपालिका। न्यायपालिका बीसवां एक्सरसाइज है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारी एक्सरसाइज। अच्छा, एसपीडी का मैंने जो पीडीएफ है ना वो Telegram ग्रुप पे डाल दिया है, तो देख लेना और डाउनलोड कर लेना। उसमें जो वर्तमान में कौन क्या है ना वो दिया गया है, तो आपको एग्जाम में आगे हेल्प कर देगा। अभी हम पढ़ रहे हैं न्यायपालिका, जिसमें सर्वोच्च न्यायालय पढ़ेंगे अभी। भारत की न्यायिक व्यवस्था एक हरी और एकीकृत है। कैसी है? एक हरी और एकीकृत है, जिसके सर्वोच्च शिखर पर भारत का सुप्रीम कोर्ट, जिसको कहते हैं सर्वोच्च न्यायालय। सर्वोच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? दिल्ली में स्थित है। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना, गठन, अधिकारिता, शक्ति, शक्तियों की विनियम से संबंधित विधि निर्माण की शक्ति भारतीय संसद को प्राप्त है। सर्वोच्च न्यायालय का गठन संबंधी प्रावधान अनुच्छेद 124 में दिया गया है। सर्वोच्च न्यायालय का गठन संबंधी प्रावधान किसमें दिया गया है? अनुच्छेद 124। काफी इंपॉर्टेंट है, प्रश्न आएगा अनुच्छेद 124 का संबंध किससे है? तो सर्वोच्च न्यायालय के गठन से संबंधित है। इस सेंटेंस को फिर से पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना, गठन, अधिकारिता, शक्तियों के विनि-, विनियम, विनियमन से संबंधित विधि निर्माण की शक्ति किसके पास है? संसद को प्राप्त है। संसद को प्राप्त है कि सर्वोच्च न्यायालय के रिगार्डिंग कोई संशोधन होगा तो वो संसद में ही होगा। सर्वोच्च न्यायालय मतलब न्यायाधीशों की संख्या संशोधन विधेयक 2019 के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश और 33 अन्य न्यायाधीश है। ये आपको याद रखना पड़ेगा। वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? तो 33 आपके ऑप्शन में होगा और एक मुख्य न्यायाधीश है, मतलब टोटल 34 न्यायाधीश है। पर 33 पे ही मतलब एग्जाम में ऐसा आएगा कि न्यायाधीशों की संख्या कितनी है मुख्य न्यायाधीश को छोड़कर, तो 33 पे टिक करना रहता है। ओके, पर प्रश्न को ध्यान से पढ़िएगा, एक मुख्य न्यायाधीश भी होता है। आगे अब नोट में दिया गया है सर्वोच्च न्यायालय में लोक न्यायाधीश सहित कुल 8 न्यायाधीशों की व्यवस्था संविधान में मूलतः की गई है। बाद में काम के बढ़ते दबाव को देखकर 1956 ईस्वी में सर्वोच्च न्यायालय अधिनियम में संशोधन कर न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाकर 11 कर दी गई। तदुपरांत फिर 1960 में यह पुनः बढ़कर 14 हो गया और फिर 1978 में यह 18 हुआ, फिर 86 में कितना हो गया, 26 हो गया और फिर 2019 में यह 31 हो गया। तो इस प्रकार ये आगे ये 19 में, ठीक ना, 31 कर दिया गया।
आगे दिया गया है, इन न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होती है। न्यायाधीशों का नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा। ऊपर हम लोगों ने राष्ट्रपति में पढ़ लिया था कि राष्ट्रपति किसका किसका नियुक्ति करता है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनाने के लिए न्यूनतम आयु सीमा निर्धारित नहीं किया गया है। याद रखिएगा, सर्वोच्च न्यायालय का जो न्यायाधीश बनेगा उसके लिए न्यूनतम आयु सीमा फिक्स नहीं है, लेकिन उसमें इतना सारा कर दिया गया है ना कि आगे हालांकि दिया गया होगा कि 10 साल तक वो कहीं पे काम कर लिया होगा, तो ऐसा ऐसा दे दिया गया कि उसका आयु कम से कम ना मतलब 55-60 से अधिक ही होगा। आगे दिया गया यहाँ पे कि एक बार नियुक्त होने के बाद इनके अवकाश ग्रहण की आयु सीमा जो है पैंसठ वर्ष है, पैंसठ वर्ष है। याद रखिएगा, सर्वोच्च न्यायालय जो है उसमें पैंसठ वर्ष है और आगे पढ़ेंगे उच्च न्यायालय वाले का बासठ वर्ष है, तो कंफ्यूज नहीं करना इसमें। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश साबित कदाचार तथा असमर्थता के आधार पर संसद के प्रत्येक सदन में विशेष बहुमत से पारित समावेदन के आधार पर राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जा सकता है। ये प्रोसेस है कि किस प्रकार आप सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को हटा सकते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को दो लाख अस्सी हजार रुपया प्रति माह और अन्य न्यायाधीश को दो लाख पचास हजार प्रति माह वेतन मिलता है, मतलब तीस हजार का गैप है। ये प्रश्न इस बार एनटीपीसी में पूछा गया था, ये मतलब शायद आठ या दस को जो एग्जाम हुआ था ना दो हज़ार इक्कीस में एनटीपीसी, उसमें पूछा गया था कि मुख्य न्यायाधीश जो होता है सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश, उसका वेतन कितना है, तो दो लाख अस्सी हजार, दो लाख अस्सी हजार और अन्य न्यायाधीश का कितना है दो लाख पचास हजार, राष्ट्रपति का आधा है, राष्ट्रपति को मिलता है पाँच लाख। ओके, सबसे अधिक समय तक मुख्य न्यायाधीश के पद पर रहने वाले न्यायाधीश कौन थे? यशवंत विष्णु चंद्रचूड़, why we Chandrachud, जो कि 1978 से लेकर अठारह मतलब उन्नीस सौ पचासी तक रहे थे। सबसे कम समय तक मुख्य न्यायाधीश के पद पर रहने वाले न्यायाधीश कमल नारायण सिंह थे, जो कि ओनली सत्रह दिन तक रहे थे। इक्यानवे में बने और इक्यानवे में ही हटके पंद्रह मतलब पच्चीस नवंबर से बारह दिसंबर तक। नोट में दिया गया है, जब राष्ट्रीय, जब भारतीय न्यायिक पद्धति में लोकहित मुकदमा जैसे पीआईएल लगाया जाता है तो भारत के मुख्य न्यायमूर्ति कौन थे? पीएन भगवती थे, पीएन भगवती थे। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के लिए क्या सब योग्यता है? मतलब आप लोग अगर चाहते हो कि सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश बन जाए तो आपको पहले भारत का नागरिक बनना पड़ेगा। भारत के नागरिक, वह किसी उच्च न्यायालय अथवा दो या दो से अधिक न्यायालयों में लगातार पाँच वर्षों तक न्यायाधीश के रूप में कार्य कर चुका हो। सबसे टफ यही है कि किसी भी उच्च न्यायालय में, ठीक ना, कम से कम पाँच वर्षों तक, और वो भी दो या दो से अधिक में, एक से नहीं, दो या दो से अधिक उच्च मतलब न्यायालय में वो न्यायाधीश रह चुका हो। किसी उच्च न्यायालय या न्यायालयों में लगातार दस वर्षों तक अधिवक्ता भी रह चुका हो, या राष्ट्रपति की दृष्टि में कानून का उच्च कोटि का ज्ञाता हो, तब वो बन पाएगा सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश।
उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश अवकाश प्राप्त करने के बाद भारत में किसी भी न्यायालय या किसी भी अधिकारी के सामने वकालत नहीं कर सकता है, मतलब वकालत उसके बाद वो नहीं करेगा। ओके, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद एवं गोपनीयता की शपथ राष्ट्रपति दिलाता है। वेरी इंपॉर्टेंट। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश और इसके गोपनीयता की शपथ कौन दिलाएगा? राष्ट्रपति दिलाएगा। और राष्ट्रपति को उसका पद का शपथ कौन दिलाएगा? तो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश दिलवाएगा, ठीक है ना, मुख्य न्यायाधीश दिलवाएगा। तो याद रखिएगा, प्रश्न दे देगा कि वर्तमान का जो कोई राष्ट्रपति है उसको उच्च मतलब कौन शपथ दिलाया था, तो नाम भी पूछा जाएगा आप लोगों से इस प्रकार से, तो याद रखिएगा। आगे है कि मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति की पूर्व स्वीकृति लेकर दिल्ली के अतिरिक्त अन्य किसी स्थान पर सर्वोच्च न्यायालय की बैठकें बुला सकता है। अब तक हैदराबाद और श्रीनगर में इस प्रकार की बैठकें आयोजित की जा चुकी है। ओके, आगे आपका सर्वोच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार, जैसे पहला है प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, तो यह निम्न मामलों से प्राप्त है। जैसे कि पहला है भारत संघ तथा एक या एक से अधिक राज्यों के मध्य उत्पन्न विवादों। दूसरा दिया गया है कि भारतीय संघ तथा कोई एक राज्य या अनेक राज्यों, एक या एक से अधिक राज्यों के बीच विवादों में, दो या दो से अधिक राज्यों के बीच में विवाद हो जिसमें वैधानिक अधिकारों पर प्रश्न चिन्हित हो। सिंपल समझो कि दो स्टेट या दो से अधिक स्टेट के बीच अगर कोई विवाद होगा या सेंट्रल और स्टेट के बीच कोई विवाद होगा तो उसका निपटारा कौन करेगा? सुप्रीम कोर्ट करेगा। ये इसका प्रारंभिक क्षेत्राधिकार आता है। प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय उसी विवाद को निर्णय के लिए स्वीकार करेगा जिसमें किसी तथ्य या विधि का प्रश्न शामिल हो। ओके, कानूनी कार्रवाई जिसमें हो। आगे अपीलीय क्षेत्राधिकार। देश का सबसे बड़ा अपीलीय न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय, ये भी प्रश्न आ गया है कि देश का सर्वोच्च अपीलीय न्यायालय कौन सा है, तो सुप्रीम कोर्ट। देखो कितने सारे प्रश्न आ रहे हैं एनटीपीसी में। प्रश्न ये था कि देश का सर्वोच्च अपीलीय न्यायालय कौन सा है, तो सर्वोच्च न्यायालय है। ओके, इसे भारत के सभी उच्च न्यायालयों के निर्णय के विरुद्ध अपील सुनने का अधिकार है। इसके अंतर्गत तीन प्रकार के प्रकरण आते हैं। पहला आता है संवैधानिक, दूसरा है दीवानी और तीसरा क्या है, फौजदारी। अब तीसरा है परामर्शदात्री क्षेत्राधिकार। इसके अंतर्गत क्या होता है कि राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि वह सार्वजनिक महत्व के विवादों पर सर्वोच्च न्यायालय का परामर्श मांग सकता है। न्यायालय के परामर्श को स्वीकार या अस्वीकार करना राष्ट्रपति के विवेक पर निर्भर करता है। यह इंपॉर्टेंट ये भी है अनुच्छेद 143। इसमें क्या दिया गया है कि राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि वह सार्वजनिक महत्व के विवादों पर सर्वोच्च न्यायालय का परामर्श मांग सकता है। ये किसमें है? अनुच्छेद 143।
चौथा है पुनर्विचार संबंधी क्षेत्राधिकार। संविधान के अनुच्छेद एक सौ सैंतीस के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय को यह अधिकार प्राप्त है कि वह स्वयं द्वारा दिए गए आदेश या निर्णय पर पुनर्विचार कर सके तथा यदि उचित समझे तो उसमें आवश्यक परिवर्तन कर सकता है। ओके, पांचवा है अभिलेख न्यायालय। संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनतीस सर्वोच्च न्यायालय को अभिलेख न्यायालय के स्थान प्रदान करता है, जिसका आशय यह है कि इस न्यायालय के निर्णय सब जगह साक्षी के रूप में स्वीकार किए जाएंगे और इसका प्रामाणिकता के विषय में कोई प्रश्न नहीं किया जाएगा। मतलब वो जो कह दिया वो सही है। ओके, छठा है आपका मौलिक अधिकारों का रक्षक या संरक्षक। भारत का सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मौलिक अधिकारों का रक्षक है। अनुच्छेद बत्तीस सर्वोच्च न्यायालय को विशेष रूप से उत्तरदायी ठहराता है कि मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए आवश्यक कार्रवाई करे। न्यायालय मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार परीक्षा लेख और उत्प्रेषण का लेख जारी कर सकता है। यह आर्टिकल 32 के अंतर्गत वो पांच रिट जारी करता है, जिसमें ये सब है बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार परीक्षा और उत्प्रेषण। ओके, ये पांच रिट है। इसे ही भीमराव अंबेडकर ने संविधान का आत्मा कहा था। अब नोट में यहाँ पे दिया गया है कि सर्वोच्च न्यायालय में संविधान के निर्वाचन से संबंधित मामलों की सुनवाई करने के लिए न्यायाधीशों की संख्या कम से कम पाँच होनी चाहिए। ये दिया गया है आपका आर्टिकल 145 के थ्री में। ये हो गया सुप्रीम कोर्ट वाला। अब है हाई कोर्ट, उच्च न्यायालय। तो इसको भी हम इसी वीडियो में कवर करेंगे। उच्च न्यायालय संविधान के अनुसार प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय होगा, ये अनुच्छेद 214 में दिया गया है। लेकिन संसद विधि द्वारा दो या दो से अधिक राज्यों या किसी संघ क्षेत्र में के लिए एक ही उच्च न्यायालय स्थापित कर सकता है, ये दिया गया 231 में। जैसे कि देखे हुए गोवा का महाराष्ट्र में है, तो ऐसा बहुत सारे राज्य का एक जगह पे होगा, ये आपका 231 में दिया गया है। और 214 में क्या दिया गया है कि हर राज्य का अपना एक उच्च न्यायालय होगा। वर्तमान में पंजाब एवं हरियाणा, असम, नागालैंड, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, गोवा, दादर और नागर हवेली और दमन और द्वीप और पश्चिम बंगाल, अंडमान निकोबार द्वीप समूह आदि के लिए एक ही उच्च न्यायालय है। मतलब अलग अलग है, जैसे पंजाब हरियाणा का चंडीगढ़ में है, ऐसे करके है अलग अलग। वर्तमान में भारत में 24 उच्च न्यायालय है और 33 क्या है, मुख्य न्यायाधीश है, ठीक ना, याद रखिएगा इसको, न्यायाधीश है, सॉरी न्यायाधीश है और एक मुख्य न्यायाधीश है। 24 उच्च न्यायालय, ये काफी इंपॉर्टेंट है। केंद्र शासित प्रदेश में केवल दिल्ली में उच्च न्यायालय, केंद्र शासित प्रदेश में एकमात्र दिल्ली है जहां पे उच्च न्यायालय है और वहां पे उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट भी है। प्रत्येक उच्च न्यायालय का गठन एक मुख्य न्यायाधीश तथा अन्य न्यायाधीश से मिलकर बन जाता है। इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होता है। अनुच्छेद 217। भिन्न भिन्न उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों की संख्या अलग अलग होती है, मतलब वो डिपेंड करता है उस राज्य का पॉपुलेशन कितना है, उस सब के आधार पर। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की योग्यता क्या होनी चाहिए, तो देखो मैंने जिक्र किया था ना कि बासठ वर्ष उच्च न्यायालय में है और सुप्रीम कोर्ट में क्या था, पैंसठ वर्ष है। अभी इसमें प्रस्तावित है, इसको भी पैंसठ वर्ष करने की बात की जा रही है पिछले तीन से चार सालों से, तो अभी तक हुआ नहीं है। बट प्रश्न काफ़ी अधिक आता है उच्च न्यायालय का मैक्सिमम आयु कितना है, तो बासठ वर्ष, इसमें गलती नहीं करना। ओके, चलो फिर से पढ़ते हैं इसको। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का जो योग्यता है वो क्या सब है, तो भारत का नागरिक हो, भारत का नागरिक हो ये तो पहला ही है, कम से कम दस वर्ष तक न्यायिक पद धारण कर चुका हो अथवा किसी उच्च न्यायालय में या एक से अधिक उच्च न्यायालय में लगातार दस वर्षों तक अधिवक्ता हो। क्लियर। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को उस राज्य उसमें उच्च न्यायालय स्थित हो का राज्यपाल उसके पद का शपथ दिलाता है। मतलब उच्च न्यायालय का जो न्यायाधीश होगा उसको शपथ कौन दिलाएगा, राज्यपाल दिलवाएगा। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का अवकाश ग्रहण करने की अधिकतम उम्र बासठ वर्ष है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश अपने पद से राष्ट्रपति को संबोधित कर कभी भी त्यागपत्र दे सकते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, देखो उच्च न्यायालय का जो न्यायाधीश होगा उसको शपथ कौन दिलवा रहा है, राज्यपाल, ठीक ना, राज्यपाल शपथ दिलवा रहा है, लेकिन वो अपना त्यागपत्र किसको दे रहा है, राष्ट्रपति को दे रहा है। यहाँ पे गलती मत कर लेना, त्यागपत्र देगा राष्ट्रपति को और शपथ किससे लेगा, राज्यपाल से। एक प्रश्न यहाँ पे ये आता है कि जैसे पंजाब, ठीक है ना, पंजाब का जो मतलब हाई कोर्ट है वो कहाँ पे है, चंडीगढ़ है, चंडीगढ़। तो पंजाब का जो हाई कोर्ट का अगर हम कहेंगे कि उसका न्यायाधीश को शपथ कौन दिलवाएगा, तो चंडीगढ़ का जो लेफ्टिनेंट गवर्नर होगा ना, राज्यपाल होगा ना, वो दिलवाएगा इसको। तो यहाँ पे थोड़ा अंतर होता है, मतलब जिस राज्य में हाई कोर्ट है ना वहाँ का राज्यपाल उसको शपथ दिलवाएगा। अब यहाँ पे उच्च न्यायालय का लिस्ट दिया गया है, ठीक ना। आपको इसमें याद क्या रखना है कि जैसे कलकत्ता का है तो उसका स्थापना कब हुआ था, उसके अधिकार क्षेत्र में कौन कौन सा आता है और उसका मूल स्थान कहाँ पे, ओके, ये आपको याद करना है। जैसे कोलकाता, मद्रास और बम्बई वाला, इस तीनों का स्थापना एक ही साथ हुआ था अठारह सौ बासठ में, ओके। तो कलकत्ता का मूल कलकत्ता में है, इसके अंतर्गत पश्चिम बंगाल, अंडमान निकोबार द्वीप समूह आता है। बम्बई वाले का स्थापना अठारह सौ बासठ में हुआ, बम्बई में है, इसमें महाराष्ट्र, गोवा, दादर और नागर हवेली, दमन और द्वीप आता है। मद्रास अठारह सौ बासठ में हुआ, इसका हेडक्वार्टर यानी जहाँ पे वो चेन्नई में है, इसमें तमिलनाडु और पुदुचेरी आता है। इलाहाबाद वाले का इलाहाबाद प्रयागराज में है, स्थापना अठारह सौ छियासठ में हुआ था, उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश। कर्नाटक अठारह सौ चौरासी में स्थापना हुआ था, बेंगलुरु में है, कर्नाटक के अंतर्गत है। पटना, बिहार पटना में है, उन्नीस सौ सोलह में स्थापना हुआ था। देखो आप जिस स्टेट से हो ना उसका स्थापना वर्ष तो आपको पूरा टिप्स पे याद रहना चाहिए। ओडिशा वाले का उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस ओडिशा में है, कटक, कटक ओडिशा। गुवाहाटी उन्नीस सौ अड़तालीस, आज़ादी के एक साल बाद उन्नीस सौ अड़तालीस में, इसके अंतर्गत असम, नागालैंड, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश आता है। गुवाहाटी सेवन सिस्टर का अधिकतर इसी में आ जाता है। राजस्थान का जोधपुर में है, राजस्थान उन्नीस सौ पचास में स्थापना हुआ था। मध्य प्रदेश उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था स्थापना, जबलपुर में है, जबलपुर।
RAILWAY, सॉरी केरल है यहाँ पे, केरल 1956 में इसका स्थापना हुआ, जिसमें केरल और लक्षद्वीप दोनों आता है। एर्नाकुलम में इसका वो ऑफिस है, मतलब हेडक्वार्टर वहीं पे, उच्च न्यायालय वहीं पे है। जम्मू कश्मीर में अब लेह भी आता है, लद्दाख जिसको कहते हैं, तो जम्मू कश्मीर में है, उन्नीस सौ सत्तावन में इसका स्थापना हुआ। गुजरात 1960 में हुआ, अहमदाबाद में है। दिल्ली 1966 में, बहुत बार पूछा गया प्रश्न है, दिल्ली उच्च न्यायालय का स्थापना 1960 में हुआ, दिल्ली में है। पंजाब हरियाणा का चंडीगढ़ में है, पंजाब हरियाणा चंडीगढ़ आता है, 1966 में स्थापना हुआ। हिमाचल प्रदेश का 1971 में हुआ, हिमाचल प्रदेश शिमला में है। सिक्किम का 1975 में हुआ, सिक्किम गंगटोक में है। छत्तीसगढ़ का 2000 ईस्वी में हुआ, छत्तीसगढ़ बिलासपुर। उत्तराखंड का 2000 में हुआ है, उत्तराखंड नैनीताल में है। झारखंड 2000 में हुआ, झारखंड रांची में है, मतलब छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड तीनों का 2000 में हुआ था। मेघालय, मणिपुर और त्रिपुरा, इस तीनों का 2013 में हुआ था। मेघालय का मेघालय में, मणिपुर मणिपुर और त्रिपुरा त्रिपुरा में, तीनों की राजधानी में ही है। तेलंगाना 2019 में अलग हुआ था, 2 जून को, सॉरी 2 जून 2014 को ही अलग हुआ। तेलंगाना हैदराबाद में है इसका, और आंध्र प्रदेश का भी अमरावती में है, आंध्र प्रदेश में। क्लियर। अब जब आंध्र प्रदेश और तेलंगाना एक ही राज्य थे तब उसका उच्च न्यायालय हैदराबाद में हुआ था, इसका स्थापना उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। ले और फिर जब वो अलग हुआ तो अलग अलग हो गया। नोट में दिया गया केरल उच्च न्यायालय ने उन्नीस सौ संतानवे में सबसे पहले बंद को असंवैधानिक घोषित किया था। जैसे बिहार बंद होता है ना, तो उस सबको क्या किया, अस मतलब जैसे देश बंद होता है तो वो असंवैधानिक मतलब घोषित किया था कि ये करना गलत है, ठीक ना। और ये बंद तो पूरी तरह से गलत है, मतलब क्या बताऊं आप लोग भी अगर कभी ऐसा होता है कि कोई स्टेट बंद होता है, सेंटर बंद होता है ना, तो उसमें कभी भी पार्टिसिपेट ना करें। वो रियलिटी ये होता है कि पॉलिटिकल पार्टी जो होता है ना, वो अपना पावर दिखाना चाहता है कि हम, हमारे अंदर कितना कैपेसिटी है कि हम भारत बंद करवा दें, और कुछ नहीं होता उसका मतलब। उससे काफ़ी लोग परेशान होते हैं। मैं अपना एक थोड़ा एक मिनट टाइम लूँगा। एक बार मतलब पूरा इंडिया बंद था और मैं कोई एग्ज़ाम दे के आ रहा था, बहुत पहले की बात है, मतलब मध्य प्रदेश में गया हुआ था, दो दिन मुझे जाने में लगा था, दो दिन आने में लगा हुआ था, और जब मैं पहुंचने वाला था ना उस दिन वो पूरा बंद था। तो एक दिन मुझे पूरा मतलब सुबह से लेकर रात तक स्टेशन में बैठना पड़ गया था फालतू में, बिना किसी रीज़न का। तो ऐसा बहुतों के साथ होता होगा, समझ रहे हो। पाँच दिन में घर से बाहर था, और जब भी आप स्टूडेंट लाइफ में ही हो गए आप लोग भी, तो लोग ट्रेन में कितना खाते हैं, कैसे रहते हैं, तो काफ़ी गलत इम्पैक्ट पड़ता है। तो कभी भी अगर इस सब में आप पार्टिसिपेट करते हैं तो नहीं कीजिए, ओके, क्योंकि इससे फ़ायदा होना कुछ नहीं है। जो यात्री होते हैं उनको काफ़ी अधिक नुकसान और काफ़ी अधिक प्रॉब्लम होता है। आगे यहाँ पे दिया गया लोक अदालत। लोक अदालत कानूनी विवादों के मैत्रीपूर्ण समझौते के लिए वैधानिक मंच है। विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस संशोधन 2000 में हुआ था, द्वारा लोक उपयोगी सेवाओं के विवादों के संबंध में मुकदमेबाजी पूर्व सुलह और निर्धारण के लिए अस्थायी लोक अदालतों की स्थापना के लिए प्रावधान करता है। ऐसे फौजदारी विवादों को छोड़कर जिनमें समझौता नहीं किया जा सकता, दीवानी फौजदारी राजस्व अदालतों से लंबित सभी कानून विवाद मैत्रीपूर्ण समझौते के लिए लोक अदालत में लाए जा सकते हैं। कानूनी विवादों को लेकर अदालतें मुकदमा दायर होने से पूर्व भी अपने यहाँ स्वीकार कर सकती है। लोक अदालत के निर्णय अन्य किसी दीवानी न्यायालय के समान ही दोनों पक्षों पर लागू होते हैं। यह निर्णय अंतिम होता है। लोक अदालतों द्वारा दिए गए निर्णयों के विरुद्ध अपील नहीं की जा सकती। देश के लगभग सभी जिलों में अस्थायी और सतत लोक अदालत स्थापित की गई है। लोक अदालत पाँच लाख रुपए तक दावे पर विचार कर सकती है। ओके, लोक अदालत जो है मैक्सिमम पाँच लाख रुपए तक के दावे पर कर सकता है, उससे अधिक के लिए आपको हाईकोर्ट जाना पड़ेगा। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को उसी प्रकार उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को उसी प्रकार अपदस्थ किया जा सकता है जिस प्रकार उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को पदमुक्त किया जाता है। मतलब जैसे सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को हटाते हैं ना, वैसे ही उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को भी हटाएंगे, ठीक ना। मतलब उसमें भी राष्ट्रपति को ही वो अपना त्यागपत्र देगा और उच्च न्यायालय का भी क्या होगा, राष्ट्रपति को ही त्यागपत्र देगा। बस नियुक्ति का प्रोसेस दोनों का अलग है। जिस व्यक्ति ने उच्च न्यायालय में अस्थायी न्यायाधीश के रूप में कार्य किया है वह उस न्यायालय में वकालत नहीं कर सकता, किंतु वह किसी दूसरे उच्च न्यायालय अथवा उच्चतम न्यायालय में वकालत कर सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने ऊपर क्या पढ़ा था कि सुप्रीम कोर्ट का जो न्यायाधीश होगा वो इंडिया के किसी भी कोर्ट में वकालत नहीं करेगा, दुनिया में भी उसको नहीं करना चाहिए कहीं भी, क्योंकि अगर वो हार जाता है ना तो काफ़ी गलत इंपैक्ट पड़ता है कि यह इस देश का सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश रह चुका और यहाँ पे ये हार गया, ठीक है ना। और इंडिया में कहीं करेगा तो उसको कोई हारने नहीं देगा, क्योंकि एक तजुर्बा जो होता है ना कि इतना बड़ा आदमी है उसको मैं कैसे हराऊं, तो ये हो जाता है, तो वो कहीं पे नहीं लड़ेगा, एक पोस्ट की गरिमा होती है। लेकिन जो उच्च न्यायालय का न्यायाधीश होगा ना, जैसे मान लो कि एमपी का ये मतलब न्यायाधीश है तो वो एमपी में केस नहीं लड़ेगा, लेकिन हाँ अगर चाहेगा कि वो महाराष्ट्र में केस लड़ ले तो हाँ लड़ सकता है, सुप्रीम कोर्ट में लड़ सकता है, लेकिन मध्य प्रदेश में वो नहीं लड़ेगा। ओके, ये था यहाँ पे। आगे आपका राष्ट्रपति आवश्यकता अनुसार किसी भी उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि कर सकता है अथवा अतिरिक्त न्यायाधीशों की नियुक्ति भी कर सकता है। ये कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा, याद रखना। राष्ट्रपति उच्च न्यायालय के किसी अवकाश प्राप्त न्यायाधीश को भी उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में कार्य करने का अनुरोध कर सकता है। ये सब आता है राष्ट्रपति के अंतर्गत। तो राष्ट्रपति जान पहचान करवा लो अपना। आगे यहाँ दिया गया उच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय होता है, इसके निर्णय आधिकारिक माने जाते हैं तथा उसके आधार पर न्यायालय अपना निर्णय देता है। ये अनुच्छेद 215 में दिया गया है। भारत के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श कर राष्ट्रपति उच्च न्यायालय के किसी भी न्यायाधीश का स्थानांतरण किसी दूसरे उच्च न्यायालय में कर सकते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट है, जो मुख्य न्यायाधीश होगा उसके परामर्श पर राष्ट्रपति हाईकोर्ट का जो न्यायाधीश सब है उसको एक जगह से दूसरे जगह स्थानांतरण कर सकता है।
आगे यहाँ पे वेतन दिया गया है तो या, याद रखना चाहिए आपको। राष्ट्रपति का पाँच लाख है, उपराष्ट्रपति का चार लाख, लोकसभा अध्यक्ष इसका चार लाख, राज्यपाल राज्यपाल का साढ़े तीन लाख, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश दो लाख अस्सी हज़ार, सर्वोच्च न्यायालय का जो अन्य न्यायाधीश होगा उसको होगा दो लाख पचास हज़ार, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को भी उतना ही होगा दो लाख पचास हज़ार, और उच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीश को इससे पच्चीस हज़ार कम दो लाख पच्चीस हज़ार। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक दो लाख पचास हज़ार, मुख्य चुनाव आयुक्त को भी दो लाख पचास हज़ार और महान्यायवादी को भी दो लाख पचास हज़ार। सबसे कम यहाँ पे कौन है? उच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीश को दो लाख पच्चीस हज़ार। ओके, आगे आपका अन्य न्यायालय का क्षेत्राधिकार, जिसे पहला है प्राथमिक क्षेत्राधिकार। प्रत्येक उच्च न्यायालय को नौकाधिकरण, इच्छापत्र, तलाक, विवाह या मतलब कंपनी कानून, न्याय की अवमानना तथा कुछ राजस्व संबंधी प्रकरणों, नागरिकों के मौलिक अधिकारों के क्रियान्वयन के लिए आवश्यक निर्देश, विशेषकर बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, निषेध, उत्प्रेषण और अधिपरीक्षा, ये बार बार रिपीट किया गया है। बत्तीस में जो पांच रीट जारी किया गया यही सब है। तो इसके रिगार्डिंग जो अधिकार प्राप्त है वो प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में। दूसरा है अपीलीय क्षेत्राधिकार। इसमें फौजदारी मामले में अगर सत्र न्यायाधीश ने मृत्यु दंड दिया हो तो उच्च न्यायालय में उसके विरुद्ध अपील कर सकते हैं। फिर अगर उच्च न्यायालय भी नहीं दे दिया तब सुप्रीम कोर्ट जाओ, सुप्रीम कोर्ट ने भी दे दिया तो फिर राष्ट्रपति के पास जाओ। दूसरा दिया गया दीवानी मामलों में उच्च न्यायालय के उन सब मामलों की अपील हो सकती है जो पाँच लाख या उससे अधिक संपत्ति से संबंधित हो। पाँच लाख तक में आपको लोकल पे जाना पड़ेगा। उच्च न्यायालय पेटेंट और डिजाइन, उत्तराधिकारी, भूमि प्राप्ति, दिवालियापन और संरक्षता आदि मामलों की अपील सुनता है। तीसरा दिया गया उच्च न्यायालय में मुकदमे का हस्तांतरण। यदि किसी उच्च न्यायालय को ऐसा लगे कि जो अभियोग अधीनस्थ न्यायालय से विचाराधीन है वह विधि के किसी सरगर्भित प्रश्नों से संबंधित है तो वह उसे अपने यहाँ स्थानांतरित कर सकता है, या तो उसका निपटारा स्वयं देगा या विधि से संबंधित प्रश्न को निपटारा अधीनस्थ न्यायालय के निर्णय के लिए वापस भेज देगा, जो उसे छोटा न्यायालय ना डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो होता है उसके पास वो भेज देगा। तीसरा प्रशासनिक अधिकार। उच्च न्यायालयों को उसके उच्च न्यायालयों को अपने अधीनस्थ न्यायालयों में नियुक्ति, पदवानति, पदोन्नति तथा छुट्टियों से संबंधित नियम बनाने का अधिकार है। आगे नोट में दिया गया है कि उच्च न्यायालय राज्य में अपील का सर्वोच्च न्यायालय नहीं है। राज्य सूची से संबंध विषयों में भी उच्च न्यायालय के निर्णय के विरुद्ध उच्चतम न्यायालय की अपील हो सकती है। मतलब राज्य में भी उच्चतम न्यायालय का ही हेड है, उच्च न्यायालय नहीं है, याद रखना इस चीज को।
उपभोक्ता संरक्षण। भारत सरकार ने उपभोक्ताओं के हितों के संरक्षण के लिए उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 पारित किया। उपभोक्ता समस्याओं से निपटारा के लिए जिला स्तर पर जिला फोरम, राज्य स्तर पर राज्य उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग तथा राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग का गठन किया गया है। जिला फोरम जो डिस्ट्रिक्ट फोरम होता है 20 लाख तक के मामलों की, राज्य फोरम निवारण 20 लाख से लेकर 1 करोड़ तक का, और जो राष्ट्रीय होता है वो 1 करोड़ से लेकर अधिक तक का सुनवाई करेगा। केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण जो स्कैट होता है, तो संविधान के अनुच्छेद 323 का ए के प्रावधानों से केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण का गठन 1985 में प्रशासनिक अधिकरण अधिनियम 1985 के तहत किया गया। इस समय भारत के प्रधानमंत्री राजीव गांधी थे, जिस टाइम 1985 में कौन थे? राजीव गांधी थे। कैट के अध्यक्ष उच्च न्यायालय के वर्तमान तथा सेवानिवृत्त न्यायाधीश होते हैं। उच्च न्यायालय के अलावा इसमें 16 उपाध्यक्ष और उनचास सदस्य होते हैं। ये सदस्य न्यायिक और प्रशासनिक दोनों क्षेत्रों के लिए जाते हैं। इक्कीसवां हमारा एक्सरसाइज है, अब है राज्य की कार्यपालिका। सेंट्रल पूरा खत्म हो गया, अब आपका स्टेट शुरू हो गया, ठीक है ना। तो यहाँ वीडियो को एंड करते हैं, वीडियो भी अप्रॉक्स तीस मिनट का हो गया। देखो मेरे भाई, वीडियो पूरा देखते हो तो आपको हंड्रेड परसेंट हेल्प मिलेगा, ठीक ना। मेरा जो मेहनत था वो तो मैंने कर लिया है, अब आप लोगों को मेहनत करना है, आप उसको पढ़ना है, ओके। पढ़ना भी नहीं है, पढ़ना तो मुझे था, मेरा मुँह दुखा या जो भी हुआ वो तो हो गया, आपको बस सुनना है, ठीक है ना। तो मेरे भाई सुन लो, क्योंकि अभी अगर मेहनत कर लोगे ना तो लाइफ, देखो काम तो करना ही पड़ता है, आगे भी जॉब हो जाएगा तब भी, पर ना काफ़ी अधिक सुगम लाइफ हो जाएगा, तो इसलिए पूरा सही से पढ़ो। चलो यहाँ मैं वीडियो को एंड करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं लूसेंट सामान्य ज्ञान, जिसमें हमारा चल रहा है भारतीय संविधान यानी Indian Constitution. आज हम पढ़ेंगे इक्कीसवां एक्सरसाइज, भारत की कार्यपालिका। साथ ही कल से कम से कम दिन में फिर से कोशिश करेंगे चार से पांच वीडियो आ जाए ताकि बुक जल्दी कंप्लीट हो जाए। तो आप लोग थोड़ा कोऑपरेट करना, मीन्स शेयर वेयर कर देना, देखना, ताकि मेरा मेहनत थोड़ा लगे कि नहीं सही मेहनत कर रहे हैं, ठीक ना। तो चलो अभी हम पढ़ते हैं राज्य की कार्यपालिका। ऊपर जो संघ का सब कुछ होता है ना वो कंप्लीट हो गया, आगे है राज्य का। तो पहला इसमें दिया गया है राज्यपाल। राज्यपाल संविधान के भाग छह में राज्य शासन के लिए प्रावधान किया गया। वह यह प्रावधान जम्मू कश्मीर को छोड़कर सभी राज्य के लिए लागू होता है, पर अब ये जो है जम्मू कश्मीर में भी हो जाएगा। आपको याद रखना है कि राज्यपाल के बारे में कौन से भाग में दिया गया है, भाग छह में, भाग छह में, ओके। राज्य की कार्यपालिका का प्रमुख राज्यपाल होता है। यह प्रत्यक्ष रूप से अथवा अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से इसका उपयोग करता है। अर्थात राज्यों में राज्यपाल की स्थिति कार्यपालिका की प्रधान होती है, किंतु वास्तविक शक्ति किसमें होता है, मुख्यमंत्री के नेतृत्व में मंत्री परिषद में होता है। जैसा कि संघ में क्या था, कि संवैधानिक तौर पर जो हेड होता है वो तो राष्ट्रपति होता है, लेकिन जो रियलिटी में होता है कार्य करने के दृष्टिकोण से वो कौन होता है? प्रधानमंत्री में होता है और उसके मंत्री परिषद में होता है, मंत्रिमंडल में होता है। तो सेम राज्य में भी ऐसा ही होता है, प्रेसिडेंट समझो राज्यपाल को और प्रधानमंत्री समझो मुख्यमंत्री को। मूल संविधान में अनुच्छेद एक सौ तिरपन में यह उल्लेखित था कि प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा। काफी इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद एक सौ तिरपन क्या कहता है कि प्रत्येक राज्य में एक राज्यपाल होगा। किंतु सातवें संविधान संशोधन जो उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था, इसके द्वारा कहा गया कि इनमें एक परंतु जोड़ दिया गया, जिसके अनुसार एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों के लिए भी राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है। मतलब हमेशा देखते होंगे कि कोई ना कोई व्यक्ति ऐसा होता है जिसको एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त कर दिया जाता है। अगर यहाँ पे राज्यपाल की योग्यता कैसा है कि आप अगर राज्यपाल बनना चाहते हो तो उसके लिए आपको भारत का नागरिक होना पड़ेगा, पैंतीस वर्ष की आयु पूरी करनी पड़ेगी, किसी प्रकार के लाभ के पद पर नहीं हो, वह राज्य विधानसभा का सदस्य चुने जाने योग्य हो। मैं बार बार रिपीट करता हूँ, लाभ के पद का मतलब ये हुआ कि आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं हो, ठीक ना। लेकिन अगर आप कहीं पे मुखिया हो ना, तो क्या हम लड़ सकते हैं? हाँ बिल्कुल लड़ सकते हो। जो नेतागिरी वाला पोस्ट होता है ना, समझ रहे हो ना नेतागिरी क्या होता है, तो वो पोस्ट सेवा का होता है, वो पोस्ट लाभ का नहीं होता है। मतलब कोई मान लो कोई मंत्री है, उसको मन हुआ कि नहीं अब हम ना राज्यपाल बनेंगे, तो क्या वो बन पाएगा? बिल्कुल बन पाएगा, क्योंकि वो मंत्री ना लाभ का पद नहीं हुआ, वो सेवा का पद हुआ। मन में तो आपको भी आ रहा होगा कि मुझे भी ऐसा ही सेवा करने का मौका मिल जाता क्या। चलो आगे आते हैं। राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा पांच वर्षों की अवधि के लिए की जाती है, परंतु यह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। यह दिया गया अनुच्छेद एक सौ छप्पन के क में, या वह पद त्याग कर सकता है, अनुच्छेद एक सौ छप्पन के दो में दिया गया है। कार्यकाल पांच वर्षों का होता है। नोट में है कि भारत के संविधान में राज्यपाल को उसके पद से हटाने हेतु किसी भी प्रक्रिया का उल्लेख नहीं किया गया। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न दे देगा कि भारत के संविधान में राज्यपाल को हटाने का क्या प्रोसेस है, तो उसका कोई प्रोसेस नहीं है, उसको वैसे ही राज्यपाल इधर से उधर कर देता है, मतलब प्रधानमंत्री के कहने पे। राज्यपाल का वेतन तीन लाख पचास हजार मासिक है, सॉरी प्रधानमंत्री के ज़्यादा प्रधानमंत्री के कहने पे नहीं होता, राष्ट्रपति करता है वो। राज्यपाल का वेतन तीन लाख पचास हजार मासिक है। यदि दो या दो से अधिक राज्यों का एक ही राज्यपाल हो तब उसे दोनों राज्यपाल का वेतन उस अनुपात में दिया जाएगा जैसा कि राष्ट्रपति निर्धारित करे। क्लियर।
राज्यपाल पद ग्रहण करने से पूर्व उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश अथवा वरिष्ठतम न्यायाधीश के सम्मुख अपने पद का शपथ लेता है। ये वेरी इंपॉर्टेंट है कि राज्यपाल जो है उसको शपथ कौन दिलवाएगा, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, मतलब हाई कोर्ट का जो मुख्य न्यायाधीश होगा वो, या नहीं तो वरिष्ठतम न्यायाधीश। एक तो यह याद रखो, और दूसरा कि राज्यपाल का जैसे वेतन है ना साढ़े तीन लाख रुपया, तो अगर वो दो स्टेट का रहेगा तो उसको कितना वेतन देना है वो कौन निर्धारित करेगा, राष्ट्रपति निर्धारित करेगा। क्लियर। आगे है आपका राज्यपाल की उन्मुक्तियां और विशेष अधिकार। वह अपने पद की शक्तियों का प्रयोग अथवा कर्तव्यों के पालन के लिए किसी न्यायालय के प्रति उत्तरदायी नहीं होता। राज्यपाल की पदावधि के दौरान उसके विरुद्ध किसी भी न्यायालय में किसी प्रकार का आपराधिक कार्रवाई नहीं प्रारंभ की जा सकती है। हमारे देश में राष्ट्रपति हुआ, राज्यपाल हुआ, जब वो कार्य कर रहा होता है ना, उस टाइम उसके खिलाफ कोई कार्यवाही नहीं होता, उसको हटा देगा, फिर कार्रवाई किया जाएगा। क्लियर, क्योंकि वो एक नोबेल पोस्ट होता है हमारे देश में। जैसे ब्रिटेन का प्रधानमंत्री का ये क्राउन का पोस्ट होता है, प्रधानमंत्री का भी, तो वो गलत काम नहीं करेगा, ऐसा माना जाता है। जब वह पद पर हो तब उसकी गिरफ्तारी का आदेश किसी न्यायालय द्वारा जारी नहीं किया जा सकेगा, क्योंकि कार्यपालिका का वो हेड ही होता है ना। राज्यपाल का पद ग्रहण करने से पूर्व या पश्चात उसके द्वारा किए गए कार्य के संबंध में कोई सिविल कार्रवाई करने से पहले उसे दो मास पूर्व सूचना देना पड़ता है। ये क्लियर हो गया ना, दो महीना पहले सूचना देना पड़ता है। आगे राज्यपाल की शक्तियां और कार्य, तो कार्यपालिका संबंधी कार्य क्या सब है? राज्य के समस्त कार्यपालिका कार्य राज्यपाल के नाम से किया जाएगा। जैसे सेंट्रल में राष्ट्रपति के नाम से, वैसे ही राज्य में राज्यपाल के नाम से किया जाएगा। राज्यपाल मुख्यमंत्री को तथा राज्यपाल मुख्यमंत्री को तथा मुख्यमंत्री की सलाह से उसकी मंत्री परिषद के सदस्यों की नियुक्ति करता है तथा उसे पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाता है। राज्यपाल राज्य के उच्च अधिकारी जैसे कि मुख्य सचिव, महाधिवक्ता, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति करता है। नोट में दिया गया है, राज्यपाल राज्य लोक सेवा के सदस्यों को नहीं हटा सकता। आयोग के सदस्य राष्ट्रपति द्वारा निर्देशित किए गए उच्च न्यायालय के प्रतिवेदन पर कुछ निर्भरताओं से होने पर ही राष्ट्रपति द्वारा हटाए जा सकते हैं। ये आपका अनुच्छेद 117 में दिया गया है। राज्य के उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में राष्ट्रपति को परामर्श देता है। यह अनुच्छेद 217 का वेरी इंपॉर्टेंट है कि राज्य के उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में राष्ट्रपति को परामर्श देगा। कौन देगा परामर्श? तो राज्यपाल देगा, पर नियुक्ति कौन कर रहा है यहाँ पे? राष्ट्रपति कर रहा है। क्लियर, ये अनुच्छेद 217 के क में है। राज्यपाल का अधिकार है कि वह राज्य के प्रशासन के संबंध में मुख्यमंत्री से सूचना प्राप्त करे। राष्ट्रपति शासन के समय राज्यपाल केंद्र सरकार के अधिकर्ता के रूप में राज्य का प्रशासन चलाता है। राज्यपाल राज्य के विश्वविद्यालयों का कुलाधिपति होता है तथा कुलाधिपति को भी नियुक्त करता है।
वह राज्य विधान परिषद की कुल सदस्य संख्या का एक बटे छः भाग सदस्यों को नियुक्त करता है, मतलब वन बाई सिक्स सदस्यों को नियुक्त करता है, जिसका संबंध विज्ञान, साहित्य, कला, समाज सेवा, सहकारी आंदोलन आदि से रहता है। यह ध्यान देने योग्य है कि राज्यसभा से संबंधित तत्समान सूची में सहकारी आंदोलन सम्मिलित नहीं है। आगे दूसरा पॉइंट दिया गया विधायी अधिकार, वो था कार्यपालिका अधिकार, आगे विधायी अधिकार। राज्यपाल विधानमंडल का अभिन्न अंग है। राज्यपाल विधानमंडल का अभिन्न अंग है, यह है अनुच्छेद एक सौ चौंसठ में। राज्यपाल विधानमंडल का सत्रावासन करता है, उसका सत्रावासन करता है तथा उसका विघटन करता है। राज्यपाल विधानसभा के अधिवेशन अथवा दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशन को संबोधित भी करते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट है। देखो, राज्यपाल विधानमंडल का सत्राहन करता है एवं सत्रावासन दोनों करता है। राज्यपाल विधानसभा के अधिवेशन अथवा दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन को संबोधित भी करता है। राज्य विधानसभा के किसी सदस्य पर अयोग्यता का प्रश्न उत्पन्न होता है तो अयोग्यता संबंधी विवाद का निर्धारण राज्यपाल चुनाव आयोग से परामर्श करके करता है। राज्य विधानमंडल द्वारा पारित विधेयक राज्यपाल के हस्ताक्षर के बाद ही अधिनियम बनता है। वेरी इंपॉर्टेंट, जब वो राज्यपाल सिग्नेचर कर देगा तभी वो क्या बनता है, अधिनियम यानी एक्ट बनता है। सेम प्रश्न प्रेसिडेंट के रिगार्डिंग भी आता है कि जैसे सी ए ए जो था सी ए बी बन गया, मतलब बिल जो था सॉरी एक्ट बन गया, तो वो प्रेसिडेंट ने सिग्नेचर कर दिया उस पर। यदि विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय को पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं प्राप्त है तो राज्यपाल उस समुदाय के एक व्यक्ति को विधानसभा में मनोनीत कर सकता है। यह है आपका अनुच्छेद 133, ये राज्यपाल को एक्स्ट्रा शक्ति देता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। राज्यपाल के बारे में ना सारे तथ्य भी इंपॉर्टेंट ही है कि राज्यपाल को एक अलग मतलब किसी समुदाय से जहाँ पे मेंबर नहीं आ रहा है तो वो एक को चुन सकता है, यह है आर्टिकल 333 में, जबकि राष्ट्रपति के पास दो को चुनने का अधिकार होता है। नोट दिया गया है कि जम्मू कश्मीर राज्य विधानसभा में दो महिलाओं को प्रवेश का राज्यपाल नामजद करता है। जब विधानमंडल का सत्र नहीं चल रहा हो तो राज्यपाल को ऐसा लगे कि तत्कालीन तत्काल कार्रवाई की आवश्यकता है तो वह अध्यादेश जारी करता है जिसे वह जिसे वही स्थान प्राप्त है जो विधानमंडल द्वारा पारित किसी अधिनियम का है। ऐसा अध्यादेश छह सप्ताह के भीतर विधानमंडल द्वारा स्वीकृत होना आवश्यक है। यदि विधानमंडल छह सप्ताह के भीतर उसे स्वीकृत नहीं करता है तो उस अध्यादेश का वैधता क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। यह है आपका अनुच्छेद 213 में। राज्यपाल धन विधेयक के अतिरिक्त किसी विधेयक को पुनः विचार के लिए राज्य विधानमंडल के पास भेज सकता है, लेकिन याद रखिएगा धन विधेयक को वो नहीं भेजेगा। परंतु राज्य विधानमंडल द्वारा इसे दोबारा पारित किए जाने पर वह उस पर अपनी सहमति देने के लिए बाध्य होता है। राष्ट्रपति के लिए आरक्षित विधेयक जब राष्ट्रपति के निर्देश पर राज्यपाल पुनर्विचार के लिए पुनर्विचार के लिए विधानमंडल को लौटा दे, ऐसे लौटाए जाने पर विधानमंडल छः मास के भीतर ही विधेयक पर पुनर्विचार करेगा और यदि उसे पुनः पारित किया जाता है तो विधेयक राष्ट्रपति को पुनः प्रस्तुत किया जाएगा, किंतु इस पर भी राष्ट्रपति की अनुमति देना अनिवार्य नहीं है। वो मतलब समझो पास हो गया है। ये आपका अनुच्छेद 201 में है। राज्यपाल किसी विधेयक को राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित रख सकता है। यह आरक्षित विधेयक तभी प्रभावी होगा जब राष्ट्रपति उसे अनुमति प्रदान कर दे। राज्यपाल को राष्ट्रपति के एक विधेयक आरक्षित करना उस समय अनिवार्य है जब विधेयक उच्च न्यायालय की शक्तियों का अल्पीकरण करता है, जिससे यदि विधेयक विधि बन जाएगा तो उच्च न्यायालय की संवैधानिक स्थिति को खतरा होगा। आगे अब राष्ट्र मतलब राज्यपाल का जो वित्तीय अधिकार है वो दिया गया है। राज्यपाल प्रत्येक वित्तीय वर्ष में वित्त मंत्री को विधानमंडल के सम्मुख वार्षिक वित्तीय विवरण प्रस्तुत करने के लिए कहता है। विधानसभा में धन विधेयक राज्यपाल के पूर्व अनुमति से ही पेश किया जाता है। राज्यपाल की संतुति के बिना अनुदान की किसी मांग को विधानमंडल के सम्मुख नहीं रखा जा सकता। ऐसा कोई विधेयक जो राज्यपाल की संचित निधि से खर्च निकालने की व्यवस्था करता हो, उस समय तक विधानमंडल द्वारा पारित नहीं किया जा सकता जब तक कि राज्यपाल उसकी संस्तुति ना कर दे। अब आगे नोट दिया गया है कि राज्य वित्त आयोग किसी राज्य के राज्यपाल को उस विशेष राज्य के पंचायतों द्वारा विनियोजित हो सकने वाले करों और शुल्कों के निर्धारण के सिद्धांतों के विषय में संतुति करता है। क्लियर? फिर से इसको रिपीट कर देते हैं। राज्य वित्त आयोग किसी राज्य के राज्यपाल को उस विशेष राज्य की पंचायत द्वारा विनियोजित हो सकने वाले करों और शुल्कों के निर्धारण के सिद्धांत के विषय में संतुति करता है। आगे राष्ट्र मतलब राज्यपाल का जो न्यायिक अधिकार है वो राज्यपाल किसी को दंड को क्षमा कर सकता है, पर याद रखिएगा जो होता है मृत्यु दंड उसको ओनली राष्ट्रपति माफ कर सकता है, राज्यपाल नहीं कर सकता। उसका प्रविलंबन, विराम या प्रतिहार कर सकता है। किसी दंडादेश का निलंबन, परिहार या लघुकरण कर सकता है। ऐसे व्यक्ति के संबंध में होगा जिसे ऐसी विधि के अधीन अपराध के लिए सिद्ध सिद्ध दोष ठहराया गया है जिसके संबंध में राज्यपाल की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार है। यह आता है आपका अनुच्छेद 161 के अंतर्गत। राष्ट्रपति को सभी प्रकार के मृत्यु दंडादेश के मामले में क्षमादान की शक्ति प्राप्त है, जबकि राज्यपाल को मृत्यु दंडादेश के मामले में ऐसी शक्ति प्राप्त नहीं है। वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया प्रश्न ये कि राष्ट्रपति कर सकता है पर राज्यपाल नहीं कर सकता ये। इसी प्रकार राष्ट्रपति को सेना नायक यानी कोर्ट मार्शल के दंडादेश के मामले में भी क्षमादान की शक्ति प्राप्त है, पर राज्यपाल को ऐसा नहीं है। किसी और कोर्ट मार्शल का भी पड़ेगा तो राष्ट्रपति उसको मना कर सकता है। अच्छा, साउंड तो सही आ रहा है ना? बगल में पता नहीं काफ़ी हल्ला हो रहा है, लोग काफ़ी चीख रहे हैं, भोज है तो हल्ला हो रहा है। आप लोगों को I think disturb नहीं होना चाहिए। मैंने गेट वोट सब कुछ बंद कर दिया है। वैसे ठंडा है, गेट तो बंद ही कर देंगे, पर फिर भी थोड़ा मैं जोर जोर से बोल रहा हूँ। अभी आपात शक्ति, आपात शक्ति, जब राज्यपाल को यह समाधान हो जाता है कि किसी ऐसी परिस्थिति उत्पन्न हो गई है जिनमें राज्य का शासन संविधान के उपबंधों के अनुसार नहीं चलाया जा सकता, तो राष्ट्रपति को प्रतिवेदन भेजकर वह कहता है कि राष्ट्रपति राज्य के शासन के सभी या कोई कृत्य स्वयं ग्रहण कर ले। इसे हम कहते हैं राष्ट्रपति शासन, जो कि अनुच्छेद 356 के अंतर्गत आता है। ये बताएगा कौन? तो राज्यपाल कहेगा राष्ट्रपति को, भाई मेरे यहाँ पे अब ना राष्ट्रपति शासन लगा दो, मेरे से नहीं संभालने वाला। राज्यपाल की स्थिति उसमें क्या होती है कि यदि हम राज्यपाल के उपयुक्त अधिकारों पर दृष्टिपात करें तो ऐसा लगता है कि राज्यपाल एक बहुत शक्तिशाली अधिकारी है, किंतु वास्तविकता इससे सर्वथा भिन्न है। हमने संसदीय शासन प्रणाली को अपनाया है जिसमें मंत्रिपरिषद विधानमंडल के प्रति उत्तरदायी होता है, अतः वास्तविक शक्तियां मंत्रिपरिषद के से प्राप्त होती है, न कि राज्यपाल को। राज्यपाल एक संवैधानिक प्रमुख के रूप में कार्य करता है, किंतु असाधारण स्थिति में उसे इच्छा अनुसार कार्य करने के अवसर प्राप्त होते हैं। जब स्थिति नॉर्मल ना हो तब। देखो होता क्या है ना कि जिसको जनता चुन के भेजती है सबसे अधिक पावर उसके पास है, क्योंकि जनता के पास सबसे अधिक पावर, तो जनता जिसको चुनेगी उसके पास क्या होगा, सबसे अधिक पावर होगा। तो जो मंत्री परिषद होता है ना, जनता उसको डायरेक्ट चुनती है, और उसके बाद जो भी है ना वो तो अप्रत्यक्ष रूप से चुना जाता है, तो उसके पास उतनी शक्तियां नहीं होती। ओके, आगे आपका है विधान परिषद। राज्यपाल अपना हो गया है, आगे है विधान परिषद। किसी राज्य में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति का प्रावधान अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में किया गया है। विधान परिषद राज्य विधानमंडल का उच्च सदन होता है। राज्य परिषद राज्य विधानमंडल का उच्च सदन होता है। यदि किसी राज्य की विधानसभा अपने कुल संसदों के पूर्ण बहुमत तथा उपस्थित मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित करे तो संसद उस राज्य में विधान परिषद स्थापित कर सकती है अथवा उसका लोप कर सकती है। वर्तमान में केवल छह राज्य जैसे कि उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, बिहार, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, इन सब राज्यों में विधान परिषद उपस्थित है। ये याद कर लो, उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक निन्यानवे, कर्नाटक में पचहत्तर, महाराष्ट्र 78, बिहार में पचहत्तर, आंध्र प्रदेश पचास और तेलंगाना में चालीस विधान परिषद है। विधान परिषद के कुल सदस्यों की संख्या उस राज्य के विधानसभा के कुल सदस्यों की संख्या का एक तिहाई से अधिक नहीं हो सकता, किंतु किसी भी अवस्था में विधान परिषद के सदस्यों की कुल संख्या 40 से कम नहीं हो सकती। कुछ कुछ एक्सेप्शन है, पर 40 याद रखना। ये आपका एसआई का जो एग्जाम हुआ था ना उसमें पूछा गया था, कम से कम कितना हो सकता है, तो 40 से। क्लियर। विधान परिषद का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु 30 वर्ष है। विधान परिषद की प्रत्येक सदस्य का कार्यकाल 6 वर्ष का होता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि विधान परिषद का जो कार्यकाल होता है वो कितने वर्षों का होता है, 6 वर्षों का होता है। परंतु प्रत्येक दूसरे वर्ष एक तिहाई सदस्य अवकाश ग्रहण करते हैं।
वह उसके स्थान पर नवीन सदस्य निर्वाचित होते हैं। यदि कोई व्यक्ति किसी सदस्य की मृत्यु या त्यागपत्र दे दिया या आकस्मिक रिक्त को भरने के लिए निर्वाचन होता है तो वह सदस्य शेष अवधि के लिए ही सदस्य रहता है, छः वर्ष के लिए नहीं। मतलब समझ रहे हो ना, किसी का चार वर्ष काम कंप्लीट किया और उसका देहांत हो गया तो फिर जो आगे बनेगा ना वो दो वर्ष के लिए ही रहेगा, जिसके कारण क्या होता है ना वो कभी मतलब विफल नहीं होता है, मतलब हमेशा उस पर मेंबर रहेंगे, वो अस्थाई होता है, वो अस्थाई नहीं होता। आगे आपका दिया गया विधान परिषद के सदस्यों का निर्वाचन अनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय मत पद्धति द्वारा होता है, जैसे प्रेसिडेंट का होता है वैसा ही। विधान परिषद के कुल सदस्यों के एक तिहाई सदस्य राज्य की स्थानीय स्वशासी संस्थानों के एक निर्वाचन मंडल द्वारा निर्वाचित होता है। एक तिहाई सदस्य राज्य की विधानसभा के सदस्यों द्वारा निर्वाचित होता है और एक बटे बारह सदस्य उन स्नातकों द्वारा निर्वाचित होता है जिनमें कम से कम तीन वर्ष पूर्व स्नातक की उपाधि ग्रहण कर ली हो। एक बटे बारह सदस्य उन अध्यापकों के द्वारा निर्वाचित होते हैं जो कम से कम तीन वर्षों से माध्यमिक पाठशालाओं में अथवा ऊंची कक्षाओं में शिक्षण ग्रहण कर रहे हो और एक बटे छह सदस्यों का राज्यपाल उन व्यक्तियों को मनोनीत करता है जो साहित्य, कला, विज्ञान, सहकारिता, आंदोलन, सामाजिक सेवा से आए हों। क्लियर। विधान परिषद की किसी भी बैठक के लिए कम से कम दस विधान परिषद में कुल सदस्यों का संख्या एक बटे दस, मतलब गण कोरम पूर्ति होता है ना, वो एक बटे दस होना चाहिए। विधान परिषद अपने सदस्यों में से दो को क्रमशः सभापति और उपसभापति चुनता है। सभापति एवं उपसभापति को विधानमंडल द्वारा निर्धारित वेतन एवं भत्ते प्राप्त होते हैं। सभापति उपसभापति को संबोधित कर व उपसभापति सभापति को संबोधित कर त्यागपत्र दे सकता है अथवा परिषद के सदस्यों के बहुमत से पारित प्रस्ताव द्वारा उसे अपदस्थ भी कर सकता है, किंतु ऐसे किसी प्रस्ताव को लाने के लिए चौदह दिनों की पूर्व सूचना आवश्यक होती है। विधानसभा विधानसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, किंतु विशेष परिस्थिति में राज्यपाल को यह अधिकार है कि वह इससे पूर्व भी उसको विघटित कर सकता है। विधानसभा का सत्रावासन के आदेश राज्यपाल के द्वारा दिए जाते हैं। विधानसभा में निर्वाचित होने के लिए न्यूनतम आयु 25 वर्ष है। विधानसभा में कितना है? कम से कम 25 वर्ष। प्रत्येक राज्य की विधानसभा में कम से कम 60 और अधिक से अधिक 500 सदस्य होते हैं। अपवाद गोवा है जहाँ पे 40 है, मिजोरम में भी 40 है, सिक्किम में 32 है। इसे अनुच्छेद 371 के तहत विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त किया गया है। कमेंट बॉक्स में बताना है वर्तमान में विशेष राज्य का दर्जा कितने राज्यों को प्राप्त है। पूछा गया प्रश्न है ये भी।
विधानसभाओं में जनसंख्या के आधार पर अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए स्थानों का आरक्षण किया गया है, यह 332 में। विधानसभा के अध्यक्षता करने के लिए एक अध्यक्ष का चुनाव करने का अधिकार सदन को प्राप्त है, किंतु इसकी बैठकों का संचालन करता है। साधारणतः विधानसभा अध्यक्ष सदन में मतदान नहीं करता, किंतु यदि सदन के मत बराबरी में बट जाए तो वह निर्णायक मत दे सकता है विधानसभा का अध्यक्ष। क्लियर। जब कभी अध्यक्ष को उसके पद से हटाने का प्रस्ताव विचाराधीन हो, उस समय वो संसद की बैठकों की अध्यक्षता नहीं करता। किसी विधेयक को धन विधेयक माना जाए अथवा नहीं, उसका निर्णय विधानसभा का अध्यक्ष करता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, ये कौन बताएगा? विधानसभा का अध्यक्ष बताएगा। संसद की बैठकों के सदन में कुल सदस्यों का जो होना चाहिए एक बटे दस होना चाहिए, उसी को गणपूर्ति कहा जाता है, चाहे वो लोकसभा हो राज्यसभा हो, हर जगह वही एक बटे दस है। विधानसभा के अधिकार और कार्य दिया गया है, तो विधि निर्माण के लिए क्या सब है उसके पास? तो ऐसे राज्य सूची से संबंधित, राज्य सूची याद रखना स्टेट लिस्ट जो है उसमें, तो ऐसे राज्य सूची से संबंधित विषय पर विधि निर्णय व अनन्य अधिकार प्राप्त है। दूसरा है समवर्ती सूची से संबंधित विषयों पर संसद की तरह राज्य विधानमंडल भी विधि निर्माण कर सकता है, किंतु यदि दोनों द्वारा निर्मित विधियों पर परस्पर विरोध हो गया तब संसदीय विधि वर्णीय होगा। मतलब वो जो लोकसभा करेगा ना, सांसद, राज्यसभा, लोकसभा, उसको अधिक प्रायोरिटी मिलेगा। सातवां मतलब सॉरी दूसरा पॉइंट दिया गया, वित्तीय विषयों से संबंधित प्रक्रिया क्या सब है? तो राज्य विधानमंडल राज्य सरकार की वित्तीय अवस्था को पूर्णतः नियंत्रित करता है। प्रत्येक वित्त वर्ष के प्रारंभ में विधानमंडल के सम्मुख वार्षिक वित्तीय विवरण अथवा बजट प्रस्तुत किया जाता है, जिसमें शासन की आय और व्यय का विवरण रहता है। बजट वित्त मंत्री द्वारा रखा जाता है। कोई धन विधेयक प्रारंभ में विधान परिषद में प्रस्तुत नहीं किया जा सकता। जब विधानसभा किसी धन विधेयक को पारित कर देता है तब वो विधान परिषद के पास भेज दिया जाता है। विधान परिषद को चौदह दिन के भीतर विधानसभा को लौटाना पड़ता है। विधान परिषद उस विधेयक के संबंध में संस्तुति तो दे सकता है, किंतु वह ना तो उसे अस्वीकार कर सकता है और ना ही उसमें संशोधन कर सकता है। काफी इंपॉर्टेंट है, चौदह दिन के अंदर उसको लौटाना है, उसको वो ना तो अस्वीकार कर सकता है ना ही उसमें संशोधन कर सकता है, बस सिग्नेचर करेगा वो। विधानसभा द्वारा पारित किए जाने के चौदह दिनों के बाद विधेयक को दोनों सदनों द्वारा पारित समझा जाएगा और राज्यपाल उस पर अपनी सहमति दे देगी तो वो क्या बन जाएगा, एक्ट बन जाएगा, अधिनियम बन जाएगा। आगे कार्यपालिका पर नियंत्रण, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। जब कभी मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित किया जाता है तो समूचा मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र देना पड़ता है। काफी इंपॉर्टेंट है, सामूहिक रूप से मंत्रिपरिषद जो होता है वो विधायक विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। संवैधानिक लोकसभा सॉरी संवैधानिक संशोधन है।
संघीय स्वरूप को प्रस्तावित करने वाला कोई संविधान संशोधन विधेयक यदि संसद के दोनों सदनों के द्वारा पारित हो जाता है तो आधे से अधिक राज्यों की विधानमंडलों द्वारा उसकी पुष्टि आवश्यक है। आगे यहाँ लिस्ट दिया गया है विधानसभा और विधान परिषद के सदस्यों की संख्या। तो विधानसभा और विधान परिषद दोनों, याद रखना विधानसभा अधिक होता है और विधान परिषद कम होता है, जैसे लोकसभा लोकसभा अधिक होता है, राज्यसभा कम होता है, तो ऐसे याद करना है। ओके, तो ये लिस्ट ला के मैं पीडीएफ भेज दूंगा Telegram ग्रुप पे, अभी बस देख लो, कोशिश करो याद कर ले, क्योंकि अपने राज्य का तो कम से कम याद करो ही, दूसरे राज्य का भी पड़ोसी जो है ना उसका याद कर लो। उत्तर प्रदेश सबसे अधिक है 403, विधान परिषद 99 है, विधान परिषद 6 या 7 में ही होगा तो उसको दिक्कत नहीं है। पश्चिम बंगाल दो सौ चौरानवे है, महाराष्ट्र दो सौ अट्ठासी, यहाँ पे विधान परिषद भी है 78, बिहार में 243, 75 विधान परिषद है, तमिलनाडु 234, मध्य प्रदेश 230, कर्नाटक 224 75। अच्छा ये 224 कहता हूँ, इसको 224 कहूँ या 224, ये जरा कमेंट बॉक्स में बताना। मैं मैथ में बारे में सोचता रहता हूँ कि क्या कहूँ ताकि आप लोगों को अच्छा लगे। ये राजस्थान 200, गुजरात एक सौ बेरासी, आंध्र प्रदेश 175 और 50 विधानसभा है यहाँ पे, ओडिशा में एक सौ सैंतालीस, केरल 140, असम 126, तेलंगाना 119 और यहाँ पे विधान परिषद भी है, विधानसभा दोनों है। पंजाब में 117, पंजाब 117, हरियाणा 90, छत्तीसगढ़ भी 90, उत्तराखंड सॉरी झारखंड है इक्यासी, उत्तराखंड 70 है, हिमाचल प्रदेश 68, मणिपुर में 60, मेघालय में 60, त्रिपुरा में 60, अरुणाचल प्रदेश 60, नागालैंड भी 60। ओके, और ये तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता क्योंकि कम से कम होना चाहिए ना जितना, उसे भी कम, अच्छा कम से कम 40 होना चाहिए, यहाँ पे 32 है, सिक्किम एक्सेप्शन है ये, ठीक ना, तो ये थोड़ा याद रखना, इसमें 32 है। गोवा में 40 और मिजोरम में भी 40 है। ये जो संघीय प्रदेश है, जम्मू कश्मीर में 114, पुदुचेरी में 30 और दिल्ली में 70 है। जम्मू कश्मीर की विधानसभा में उपराज्यपाल दो महिला सदस्यों का मनोनयन कर सकता है। निर्वाचन संबंधी अधिकार में है, राष्ट्रपति के निर्वाचन में जितना मताधिकार संसद के दोनों सदनों के सदस्यों को प्राप्त है, उतना ही राज्य के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों को भी प्राप्त है। ये पढ़े होंगे राज्य राष्ट्रपति जब हम पढ़ रहे थे। अब यहाँ पे शपथ ग्रहण, शपथ कौन दिलवाता है और त्यागपत्र कौन दिलवाता है? तो राष्ट्रपति को मुख्य न्यायाधीश शपथ दिलवाएगा और उपराष्ट्रपति को वो त्यागपत्र दे देगा। काफी अच्छा ये लिस्ट है, इसको स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक ना, एक दो बार देखोगे याद रहेगा। उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति शपथ दिलाएगा और ये सब मतलब त्यागपत्र भी राष्ट्रपति को ही देगा। राज्यपाल इसका जो शपथ है वो मुख्य न्यायाधीश दिलवाएगा या वरिष्ठ न्यायाधीश दिलवाएगा, लेकिन शपथ ये ये त्यागपत्र राष्ट्रपति को देता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये राज्यपाल वाला। मुख्य न्यायाधीश दोनों राष्ट्रपति है, प्रधानमंत्री दोनों राष्ट्रपति है। लोकसभा का अध्यक्ष शपथ ही नहीं होता, लोकसभा के अध्यक्ष का शपथ नहीं होता, वो प्रधानमंत्री के रूप में या डायरेक्ट नियुक्त किया जाता है, उसको शपथ नहीं लेता। और ये जो अपना त्यागपत्र है वो देगा उपाध्यक्ष को। आगे आपका है मुख्यमंत्री, उसको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। ठीक है, सेशन अगर अच्छा लग रहा है ना तो लाइक और शेयर मेरे में जरूर कर दो, ताकि आगे भी हमारा मोटिवेशन बना रहे। और अभी तबीयत तो खराब था इसलिए दो दिन से वीडियो नहीं आ रहा था आप लोगों को, और थोड़ा काम भी था। ओके, तो चलो वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं लूसेंट सामान्य ज्ञान, जिसमें हमारा चल रहा है भारतीय संविधान। और आज का जो एक्सरसाइज है हमारा वो है प्रधानमंत्री के बारे में। साथ ही आगे जो भी टॉपिक होगा उसको कंप्लीट करेंगे। वीडियो एवरेज थर्टी मिनट के आसपास का होगा। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले बायोलॉजी का MASTER VIDEO मैंने डाल दिया है और अभी संविधान चल रहा है। साथ में दो तीन दिन में हम इकोनॉमिक्स भी स्टार्ट कर देंगे ताकि वो भी चले और संविधान भी चले। दिया गया है मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। मुख्यमंत्री का नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साधारणतः वैसे व्यक्ति को मुख्यमंत्री नियुक्त किया जाता है जो विधानसभा में बहुमत दल का नेता होता है। बहुमत दल का नेता जो होगा विधानसभा का, उसे ही राज्यपाल क्या करेगा? मुख्यमंत्री नियुक्त करेगा। मुख्यमंत्री ही शासन का प्रमुख प्रवक्ता है और मंत्री परिषद की बैठकों की अध्यक्षता करता है। ये सेंटेंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि मंत्री परिषद की बैठक का अध्यक्षता कौन करता है? मुख्यमंत्री करता है। मुख्यमंत्री। मंत्री परिषद के निर्णयों को मुख्यमंत्री ही राज्यपाल तक पहुंचाता है। मंत्री परिषद जो कोई निर्णय लेगा उसको राज्यपाल तक पहुंचाने का काम कौन करेगा? मुख्यमंत्री। नोट में दिया गया है इक्यावन नंबर का जो संविधान संशोधन अधिनियम 2003 था उसके अनुसार मुख्यमंत्री सहित संपूर्ण मंत्री परिषद का आकार राज्य की विधानसभा की कुल सदस्य की संख्या के 15% से अधिक नहीं होगी, लेकिन मुख्यमंत्री सहित संपूर्ण मंत्री परिषद की कुल संख्या 12 से कम नहीं होनी चाहिए। मतलब संपूर्ण मंत्री परिषद का जितना आकार होगा उसका 15% से अधिक विधानसभा में मेंबर नहीं होना चाहिए, लेकिन मिनिमम जो है वो 12 से भी कम नहीं होना चाहिए। क्लियर? ये कौन सा संविधान संशोधन है? इक्यावन, नाइन्टी वन, इक्यानवे नंबर का, जो कब हुआ था? 2003 में हुआ था। जब कभी राज्यपाल कोई बात मंत्री परिषद तक पहुंचाना चाहता है तो वह मुख्यमंत्री के द्वारा ही कार्य करता है, यह कार्य करता है। राज्यपाल के सारे अधिकारों का प्रयोग मुख्यमंत्री ही करता है। राज्यपाल के सारे अधिकारों का प्रयोग कौन करता है? मुख्यमंत्री करता है। अनुच्छेद एक सौ सड़सठ बताता है कि मुख्यमंत्री के कार्यों को परिभाषित करता है। वो मुख्यमंत्री क्या सब कार्य करेगा ये दिया गया आपका अनुच्छेद एक सौ सड़सठ में, 167।
आगे आपका केंद्र शासित प्रदेश, वर्तमान में आठ केंद्र शासित प्रदेश है। ओके, केंद्र शासित प्रदेश का शासन राष्ट्रपति द्वारा चलाया जाता है और वह इस बारे में जहां तक उचित समझे अपने द्वारा नियुक्त प्रशासक के माध्यम से कार्य करता है। अंडमान निकोबार, दिल्ली और पुदुचेरी के प्रशासकों को उपराज्यपाल कहा जाता है, लेफ्टिनेंट गवर्नर कहा जाता है इसको, जबकि चंडीगढ़ प्रशासक मुख्य आयुक्त कहलाता है। चंडीगढ़ का जो प्रशासक होगा उसे हम क्या कहेंगे? मुख्य आयुक्त। इस समय पंजाब का राज्यपाल ही चंडीगढ़ का प्रशासक यानी मुख्य आयुक्त है। दादर और नागर हवेली का प्रशासन दमन और दीव, अब तो कोई बात ही नहीं है, ये दोनों क्या हो गया, एक ही हो गया, तो एक ही आदमी देख रहा है। लक्षद्वीप का अपना अलग है, तो इसका अब कोई औचित्य ही नहीं है। आगे नोट में दिया गया है कि अनुच्छेद दो सौ उनचालीस क के पाँच के तहत विधायी व्यवस्था को संघ राज्य क्षेत्र, जो दिल्ली और पुदुचेरी है, पुदुचेरी के मुख्यमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति मुख्यमंत्री की सलाह पर करते हैं तथा मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करता है। मंत्रिपरिषद विधानसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होता है। ये दिया गया अनुच्छेद उनचालीस के क के छह में। आगे अब आपका आता है केंद्र राज्य संबंध, स्टेट सेंट्रल का जो रिलेशन है वो दिया गया है। भारत में केंद्र राज्य संबंध संघवाद की ओर उन्मुख है और संघवाद की इस प्रणाली को कनाडा के संविधान से लिया गया। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस सेंटेंस को फिर से पढ़ो कि भारत में केंद्र राज्य संबंध संघवाद की ओर उन्मुख है और संघवाद का प्रणाली कहाँ से लिया गया? कनाडा। बहुत बार पूछा गया प्रश्न है कि संघवाद कहाँ से लिया गया है? कनाडा से। देखो संसदीय प्रणाली लिया गया है ब्रिटेन से, लेकिन संघवाद जो है ना वो लिया गया कनाडा से। कभी भी गलती से ब्रिटेन पे टिक नहीं कर देना इसमें, संघवाद कनाडा। भारतीय संविधान में केंद्र और राज्य के मध्य विधायी, प्रशासनिक तथा वित्तीय शक्तियों का विभाजन किया गया है, लेकिन न्यायपालिका को विभाजन की परिधि से बाहर रखा गया है। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची में केंद्र और राज्य की शक्तियों का बंटवारा से संबंधित तीन सूची दिया गया है। कौन कौन सा है? पहला तो है संघ सूची, दूसरा है राज्य सूची और तीसरा क्या है? समवर्ती सूची। एक हो गया सेंट्रल लिस्ट, दूसरा स्टेट लिस्ट और तीसरा को कंकरेंट लिस्ट कहा जाता है, समवर्ती सूची, जिसमें राज्य और केंद्र दोनों का होता है।
औपचारिक रूप से और कानूनी दृष्टि से इन सूचियों के विषय की संख्या वही बनी हुई है जो मूल संविधान में थी। पर याद रखिएगा, नंबर ऑफ जो लिस्ट होता है वो चेंज हुआ है, मतलब कुछ जो सेंट्रल में था वो स्टेट में गया है, समवर्ती में गया है, तो ऐसा ऐसा चेंज हुआ है। ओके, नोट में दिया गया यहाँ पे, भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच किए गए शक्तियों का विभाजन भारत सरकार अधिनियम 1935 में उल्लेखित योजना पर आधारित है। यहाँ पे याद रखना कि जैसे कोई नियम होगा और स्टेट और सेंट्रल दोनों बना रहा है तो किसका अधिक प्रभावी होगा वहाँ पे, केंद्र का प्रभावी होगा, संघ का। आगे पहला यहाँ पे संघ सूची दिया गया, सेंट्रल लिस्ट। संघ सूची उन विषयों को शामिल किया गया है जो राष्ट्रीय महत्व के हैं और जिन पर कानून बनाने का एकमात्र अधिकार केंद्रीय विधायिका अर्थात संसद को है। ओके, इस सूची में इस समय कुल 100 विषय हैं, जो स्टार्टिंग में कितना था, उनतीस मतलब संतानवे था। मूल संविधान में 97 था, वर्तमान में केंद्र के पास कितना है, 100 सब्जेक्ट है। जिसमें प्रमुख क्या सब है, तो रक्षा, विदेशी मामला, युद्ध, अंतर्राष्ट्रीय संधि, अणुशक्ति, सीमा शुल्क, जनगणना, विदेशी ऋण, डाक एवं तार, प्रसारण, टेलीफोन, विदेशी व्यापार, रेल तथा वायु एवं जल परिवहन आदि। ये सब किस में आता है, संघ सूची में, सेंट्रल लिस्ट में। आगे आपका दिया गया राज्य सूची। इसे कई सारे प्रश्न हर एग्जाम में बनते हैं, तो इसको सही समझना है। राज्य सूची आ गया, इनमें उन विषयों को शामिल किया गया है जो स्थानीय महत्व के हैं और जिन पर कानून बनाने का एकमात्र अधिकार राज्य विधानमंडल को है, लेकिन कुछ विशेष परिस्थितियों में संसद भी कानून बना सकता है। क्लियर? इस सेंटेंस को फिर से पढ़ो। इनमें उन विषयों को शामिल किया गया है जो स्थानीय महत्व के हैं तथा जिन पर कानून बनाने का एकमात्र अधिकार राज्य विधानमंडल को है, लेकिन यहाँ पे देखो, लेकिन कुछ विशेष परिस्थिति में संसद भी कानून बना सकता है। संसद जो सेंट्रल का है, ठीक ना, वो भी यहाँ पे कानून बनाएगा। इस सूची में शामिल विषयों की संख्या इस समय इकसठ है, जो पहले कितना था, छियासठ था। इसके प्रमुख कौन कौन से हैं, तो लोक सेवा, कृषि, कारागार, भू राजस्व, लोक व्यवस्था, पुलिस। देखो पुलिस हमेशा ना राज्य में आएगा, चाहे वो RAILWAY पुलिस ही क्यों ना हो, जो भी पुलिस है वो राज्य में आएगा, लेकिन फोर्स अलग है, ठीक ना। फोर्स आ जाता है संघ में, पर पुलिस जो है ना वो किस में आता है, राज्य में आता है। लोक स्वास्थ्य, स्थानीय शासन, क्रय विक्रय तथा सिंचाई आदि, ये सब किस में आ गया, राज्य सूची में आ गया। आगे आपका है समवर्ती सूची, कंकरेंट लिस्ट।
इसमें शामिल विषय पर संसद तथा राज्य विधानमंडल दोनों द्वारा कानून बनाया जाता है और यदि दोनों कानूनों में विरोध हो तो संसद द्वारा निर्मित कानून लागू होगा। देखो कितना इंपॉर्टेंट ये फैक्ट है कि अगर इस दोनों कानूनों में विरोध हो गया कि एक दूसरे का एंटी हो गया, अगेंस्ट हो गया, तो वहाँ पे किसका बात चलेगा? संसद का चलेगा, मतलब संघ का चलेगा। समझ रहे हो इसको? यहाँ पे संघ का पावर अधिक है। इसमें इस समय बावन विषय है, जो कि मूल में कितना था? सेवन फोर्टी सेवन था, सैंतालीस था। इनमें प्रमुख कौन कौन सा है? राष्ट्रीय जलमार्ग, परिवार नियोजन, जनसंख्या नियंत्रण, समाचार पत्र, कारखाना, शिक्षा, आर्थिक एवं सामाजिक योजना और फॉरेस्ट। ये सब आता है समवर्ती सूची में। इसके रिगार्डिंग कोई बनेगा तो दोनों मिलके नियम बनाएगा। आगे नोट में दिया गया कि संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन जो हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर में, इंदिरा गांधी थी उस टाइम में प्रधानमंत्री, इसके द्वारा वन, शिक्षा, जनसंख्या नियंत्रण व परिवार नियोजन, बाढ़ व माप, जानवर तथा पक्षियों की सुरक्षा आदि विषय को समवर्ती सूची में शामिल किया गया। ये हुआ बयालीसवें संविधान संशोधन में। आगे अवशिष्ट विधायी शक्तियाँ, जिन विषयों को संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में नहीं शामिल किया गया है उन पर कानून बनाने का अधिकार संघ के पास होता है, यानी संसद के पास होता है। अब यहाँ पे कुछ फैक्ट दिया गया है, मतलब ये हो गया आपका जो पहले था संघ सूची वाला, ये है राज्य सूची का और यह है समवर्ती सूची का। ओके, तो क्योंकि ऊपर एक पॉइंट यहाँ पे दिखाते हैं आपको, कहाँ गया ये, यही पढ़ रहे थे ना, थोड़ा और नीचे। जैसे यहाँ पे देखो, जैसे मूल संतानवे था ना, जहाँ पे एक लगा हुआ है ना, तो ये एक किससे हो गया? संघ सूची से। ऐसे दो था राज्य सूची से, सब मैंने ध्यान देखा था, यहाँ पे दो है ना, ये राज्य सूची से था और तीसरा जो है वो समवर्ती सूची से था। तो यहाँ पे सबका फैक्ट दिया गया है कि अब भी अंतिम प्रविष्टि की संख्या 97 है, लेकिन कुल संख्या कितना है? 100 है। प्रविष्टि संख्या दो का क, बिरानवे का क और बिरानवे का ख जोड़ा गया और प्रविष्टि 33 को हटाया गया। मतलब इसमें भी यही है कि प्रविष्टि 11, 19, 20, 29 को 36 को हटा दिया गया और अभी भी इसमें सैंतालीस है, इसमें क ख क ख करके जोड़ दिया गया। इतना डीप से पूछने का चांस कम रहता है, ठीक ना। आगे यहाँ दिया गया केंद्र राज्य संबंधों से जुड़े कुछ प्रमुख अनुच्छेद। तो यहाँ पे अनुच्छेद दिया गया है। पहला दिया गया दो सौ सैंतालीस नंबर अनुच्छेद, कुछ अतिरिक्त न्यायालयों की स्थापना का उपबंध करने की संसद की शक्ति है। न्यायालय का जो करेगा वो कौन करेगा? संसद करेगा, अनुच्छेद दो सौ सैंतालीस के अंतर्गत। दो सौ उनचास है, राष्ट्रीय हित में राज्य सूची से संबंधित किसी मामले में संसद कानून बनाने की शक्ति है।
राष्ट्रहित के लिए अगर देश की बात होगी तो उसके लिए राज्य के लिए भी कोई कानून कौन बनाएगा, संसद बना देगा। यह है दो सौ उनचास में। दो सौ पचास में दिया गया है कि राज्य सूची के विषय पर, किसी भी विषय पर आपातकाल की स्थिति में संसद की कानून बनाने की शक्ति है। जैसा कि अभी आप जम्मू एंड कश्मीर में देखे होंगे तीन सौ सत्तर जो हटा था तो उसमें यही हो गया था कि आपातकाल लगा दिया गया और संसद के द्वारा वहाँ पे संशोधन कर दिया गया। आगे आपका दो सौ बावन, दो या अधिक राज्यों के लिए उनकी सहमति के पश्चात संसद द्वारा कानून बनाने की शक्ति तथा किस अन्य किसी अन्य राज्य द्वारा इस विधायक को अंगीकार करना, यह है दो सौ बावन में। दो सौ तिरपन में है संसद को किसी अन्य देश तथा देशों के साथ की गई किसी संधि, करार या अभिसमय अथवा किसी अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, संगम या अन्य निकाय में किए गए किसी विनिश्चय के क्रियान्वयन के लिए भारत के संपूर्ण राज्य क्षेत्र या किसी भी भाग के लिए विधि बनाने की शक्ति है। दो सौ सत्तावन में दिया गया कुछ मामलों में संघ को राज्यों के ऊपर नियंत्रण है, दो सौ सत्तावन के अंतर्गत। दो सौ बासठ में है कि अंतर्राज्यीय नदियां तथा नदी घाटी के पानी से संबंधित विवादों का संबंध में न्यायनीकरणीय होगा, मतलब न्याय निर्णीय होगा, मतलब जो ये होता है ना न्यायाधीश वो करेगा इसका सबका फैसला। और याद रखिएगा ये सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, हाई कोर्ट में नहीं जाएगा। दो सौ अड़सठ ये पूछा गया था प्रश्न दो सौ अड़सठ एनटीपीसी में, संघ द्वारा आरोपित किंतु राज्य द्वारा संघीकृत एवं उपयोग किए गए कर के बारे में संसद कानून बनाएगा। दो सौ अड़सठ का ये संघ द्वारा आरोपित, मतलब प्रश्न ये था एनटीपीसी में इतना हार्ड तो नहीं था, प्रश्न ये था कि दो सौ अड़सठ का संबंध है, दिया गया था पंचायती राज से, सूची के बंटवारे से, तो इस टाइप का था, तो आप आसानी से टिक कर पाते। दो सौ अड़सठ का ये है कि संघ द्वारा आरोपित तथा राज्य द्वारा संघीकृत एवं उपयोग किया गया सेवा कर। दो सौ उनहत्तर केंद्र द्वारा लगाए गए एवं संघीकृत संग्रहित किए गए किंतु राज्य को दिए जाने वाले कर। दो सौ सत्तर केंद्र और राज्य के बीच लगाए गए कर एवं संघ तथा राज्यों का जो वितरण होगा वो। दो सौ पचहत्तर में है कुछ राज्यों को संघ से अनुदान। दो सौ तिरासी में संचित निधियां, आकस्मिकता निधियां तथा लोक सेवा में जमा धनराशियों की अभिरक्षा। दो सौ छियासी वस्तुओं की बिक्री अथवा खरीद पर करारोपण का प्रति मतलब पर प्रतिबंध। दो सौ सतासी में है बिजली पर करों की छूट, करों से छूट। दो सौ नवासी किसी राज्य की संपत्ति एवं आय का संघीय करारोपण से छूट। दो सौ नब्बे कुल व्यय और पेंशनों के संबंध में समायोजन। दो सौ बिरानवे भारत सरकार द्वारा किए गए उधार। दो सौ तिरानवे में राज्यों द्वारा किया गया उधार।
ये आपका मेन अनु, मतलब अनुच्छेद सब था। आगे दिया गया राज्य सूची के विषय पर कानून बनाने की संसद की शक्तियाँ। संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचास में यह प्रावधान किया गया है कि यदि राज्यसभा अपने उपस्थित तथा मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से यह पारित कर दे कि राष्ट्र हित को ध्यान में रखकर संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बनाए, तो संसद को राज्य सूची में वर्णित विषय पर कानून बनाने की शक्ति प्राप्त हो जाती है। संसद द्वारा इस प्रकार बनाया गया कानून एक वर्ष के लिए परिवर्तनीय होता है, लेकिन राज्यसभा द्वारा पारित इससे बार-बार कई वर्षों के लिए बढ़ाया जा सकता है। क्लियर? अच्छा, एक चीज़ और आप लोगों से कहना था कि देखो, कमेंट में जो आप लिखते हो ना, तो अगर मेरे से कुछ कमेंट ऐसा होता है जिसमें आप लोग चाहते हो कि मेरे से बात करना, कुछ पूछना, तो उसके लिए ना आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, तब मैसेज की तरह बात हो पाता है। कमेंट में मतलब बात नहीं हो पाएगा। होता क्या है ना कि आज मुझे दुख हुआ, मतलब उस जिन्होंने कमेंट किया था उनको ग्यारह बजे कोई काम था और उसने मुझे बहुत पहले ही कमेंट किया, मुझे जवाब देना था और मैं उनका जवाब दे पाया एक बजे के आसपास, तो कुछ काम का ही नहीं हुआ मेरा कमेंट उनके लिए। तो अगर कोई ऐसा बात होता है ना तो इंस्टाग्राम पे भेजिए, इंस्टाग्राम का लिंक ऑलरेडी दिया रहता है, वहाँ फॉलो कर लीजिए, मैसेज कीजिएगा और रिप्लाई जरूर मिल जाएगा। वहाँ पे वहाँ पे नोटिफिकेशन आता है ना, पता चल जाता है। कमेंट बहुत सारा आता है ना, पता नहीं चल पाता। आगे देखिए, राष्ट्रीय आपात एवं राष्ट्रपति शासन के समय भी संसद को राज्य सूची पर कानून बनाने का अधिकार होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय आपात एवं राष्ट्रपति शासन के समय भी संसद को राज्य सूची पर का मतलब बनाएगा कानून। राज्यों की सहमति से भी संसद राज्य सूची पर कानून बना सकता है। अनुच्छेद दो सौ तिरपन के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय समझौते को प्रभावी बनाने हेतु संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकता है। संघ की प्रमुख राजस्व स्रोत है निगम कर, सीमा शुल्क, निर्यात शुल्क, कृषि भूमि को छोड़कर अन्य संपत्ति पर संपदा शुल्क, विदेशी ऋण, रेल, रिजर्व बैंक और शेयर बाजार। इस सब पे है संघ का स्रोत। लेकिन भूमि जो होता है ना, भूमि, इसका जो टैक्स होता है वो किसका होता है? राज्य का होता है। आगे राजस्व स्रोत क्या सब है राज्य का? तो व्यक्ति कर, कृषि, भूमि पर कर, संपदा शुल्क, भूमि एवं भवनों पर कर, पशुओं और नौकायान पर कर, विक्रय कर, वाहनों की चुंगी पर कर, तो ये सब कर किसका है? राज्य का कर है। केंद्र व राज्य के मध्य विवाद को सुलझाने के लिए मुख्यतः चार आयोग गठित किया गया है, जो इस प्रकार है: प्रशासनिक सुधार आयोग, राजमन्नार आयोग, भगवान सहाय समिति और सरकरिया आयोग, जिसमें सरकरिया आयोग का दिया गया ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में केंद्र सरकार ने उच्चतम न्यायालय में सेवानिवृत्त न्यायाधीश आर एस सरकरिया की अध्यक्षता में केंद्र राज्य संबंधों पर एक तीन सदस्यीय आयोग का गठन किया।
बी शिवरामन और एम आर सेन आयोग के दो अन्य सदस्य थे। आयोग ने, आयोग से कहा गया कि वह केंद्र और राज्य सरकार के बीच सभी व्यवस्थाओं व कार्य पद्धतियों का परीक्षण करे और इस संबंध में उचित परिवर्तन व प्रमाणिक सिफारिश प्रदान करे। इसे अपने काम को पूरा करने के लिए एक वर्ष का समय दिया गया, यद्यपि इसका कार्यकाल चार बार बढ़ाना पड़ा। रिपोर्ट अंतिम रूप से अक्टूबर उन्नीस सौ सतासी में पेश किया गया और इसका सार आधिकारिक तौर पर जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में जारी किया गया। आयोग ने केंद्र राज्य संबंधों के सुधार की दिशा में दो सौ सैंतालीस सिफारिश प्रस्तुत किया था। ये लागू कब हुआ? उन्नीस सौ अट्ठासी, याद रखिएगा आप लोग। पुंछी आयोग, पुंछी आयोग अप्रैल दो हज़ार सात ईस्वी में केंद्र सरकार ने केंद्र राज्य संबंधों की समीक्षा के लिए उच्चतम न्यायालय के भूतपूर्व मुख्य न्यायाधीश मदन मोहन पुंछी की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया। इस आयोग के अन्य चार सदस्य थे Dhirendra Singh, Vinod Kumar, professor N R Madhav Menon और डॉक्टर अमरेश बागची। फरवरी दो हज़ार आठ ईस्वी में डॉक्टर बागची का निधन के पश्चात विजय शंकर को आयोग के एक सदस्य के रूप में अक्टूबर दो हज़ार आठ ईस्वी में नियुक्त किया गया। इस आयोग का गठन इसलिए किया गया ताकि दो दशक पहले गठित मतलब गठित सरकारिया आयोग के बाद बदलते राजनीतिक एवं आर्थिक परिदृश्य के कारण काफ़ी परिवर्तन हो चुके थे। अतः नई परिस्थितियों में केंद्र राज्य संबंधों का पुनः आकलन किया जाना आवश्यक था, इसीलिए बनाया गया था। आगे अंतर्राष्ट्र अंतर्राज्यीय परिषद, अंतर्राज्यीय परिषद तेईसवां एक्सरसाइज है। संविधान के देखो मेरे भाई, अगर अच्छा लग रहा हो ना, कुछ सीखने का मौका मिल रहा हो तो लाइक और शेयर कर देना। मुझे मतलब काफ़ी कभी कभी ना काफ़ी ये हो जाता है कि बुक इतना मेहनत से पढ़ा रहा हूँ, देखो नहीं कहना चाहिए, जितना यहाँ पे हो रहा है ना, मेरा मेहनत हो रहा है, ये हो रहा है, उधर से अगर आउटपुट भी उतना अच्छा आता है ना तो अच्छा लगता है। मतलब मैं तीस मिनट चालीस मिनट का वीडियो बनाता हूँ, कुछ बच्चे हैं पढ़ने वाले, कमेंट करते हैं कि सर लंबा वीडियो बनाइए, ये वो जल्दी ख़त्म होगा, लेकिन देखने वाले हैं जो पाँच मिनट देखते हैं तो फिर क्या फ़ायदा तीस मिनट बनाने का, समझ रहे हो ना इस बात को। तो थोड़ा पूरा देखिए, शेयर कीजिए, थोड़ा सपोर्ट कीजिए, ओके। तो चलिए आते हैं। तेईसवा है अंतर्राज्यीय परिषद। संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के अंतर्गत केंद्र एवं राज्यों के बीच समन्वय स्थापित करने के लिए राष्ट्रपति एक अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना कर सकता है। पहली बार जून उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना की गई, जिसकी पहली बैठक दस अक्टूबर उन्नीस सौ नब्बे को हुआ था। इनमें निम्न सदस्य होते हैं। पहला तो है प्रधानमंत्री तथा उसके द्वारा मनोनीत छह कैबिनेट स्तर का मंत्री, सभी राज्यों के संघ राज्य क्षेत्रों के मुख्यमंत्री और संघ राज्य क्षेत्रों के प्रशासक। याद रखिएगा, इसमें राष्ट्रपति नहीं होता, ठीक है ना। अंतर्राज्यीय परिषद का यह प्रश्न पूछा गया था कि इसमें कौन नहीं होता है।
अंतर्राज्यीय परिषद की बैठक वर्ष में तीन बार की जाएगी, जिसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री या उसकी अनुपस्थिति में प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त कैबिनेट स्तर का मंत्री करता है। परिषद की बैठक के लिए आवश्यक है कि कम से कम दस सदस्य अवश्य उपस्थित हो। आगे आपका चौबीसवां एक्सरसाइज है नीति आयोग, जिसको पहले प्लानिंग कमीशन कहा जाता था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त 2014 को लाल किले की प्राचीर से राष्ट्र के नाम अपने संबोधन की संबोधन में योजना आयोग के स्थान पर एक नई संस्था लाने की घोषणा की। 1 जनवरी 2015 को मंत्रिमंडल ने एक प्रस्ताव के तहत एक नई संस्था, जिसे राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्था मतलब national institute for transforming India NITI कहा गया, अस्तित्व में आई। आमतौर पर इसे नीति आयोग के नाम से जाना जाता है, जिसका हेड कौन होता है? अध्यक्ष प्रधानमंत्री ही होते हैं। प्रधानमंत्री की अध्यक्षता यह आयोग सरकार के थिंक टैंक के रूप में कार्य करेगा। वह केंद्र सरकार के साथ साथ राज्य सरकारों के लिए भी नीति निर्माण करने वाली संस्था की भूमिका निभाएगा। केंद्र व राज्य सरकारों को राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय महत्व के महत्वपूर्ण मुद्दे पर यह रणनीतिक और तकनीकी सलाह भी देगा। यहाँ पे कुछ और फैक्ट दिया गया है कि 15 अगस्त 2014 ईस्वी को इसे समाप्त करने की घोषणा की गई। योजना आयोग है ये, प्लानिंग कमीशन, नीति नहीं, नीति आयोग तो नया वाला है ना, पुराना। 15 अगस्त 2014 को इसे समाप्त करने की घोषणा की गई। भारत में योजना आयोग के संबंध में कई संवैधानिक प्रावधान नहीं है, कोई संवैधानिक प्रावधान नहीं है। प्रश्न ऐसे आ जाएगा कि इसमें से कौन सा संवैधानिक बॉडी है, तो नीति आयोग नहीं है, प्लानिंग कमीशन भी नहीं था। ओके, 15 मार्च 1950 ईस्वी को केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा पारित प्रस्ताव के द्वारा योजना आयोग की स्थापना की गई थी। योजना आयोग का जो अध्यक्ष है वो प्रधानमंत्री होता था। प्रथम योजना आयोग के उपाध्यक्ष कौन थे? गुलजारी लाल नंदा। अभी राजीव कुमार है और सीईओ अमिताभ कांत है। तो ये दो हज़ार बीस का है, मतलब इक्कीस का है। आगे चेंज वेंज होता रहे तो अपना याद करते रहिएगा एग्जाम के टाइम कौन है, ठीक ना। आगे यहाँ लिस्ट भी दिया गया है कि अध्यक्ष तो हमेशा प्रधानमंत्री ही होगा, तो पहले अध्यक्ष मोदी ही हो जाएंगे, नरेंद्र मोदी। उपाध्यक्ष राजीव कुमार, उपाध्यक्ष राजीव कुमार। पूर्वकालीन संसद में B K Paul, B K Saraswat, professor Ramesh Chandra. पदेन अध्यक्ष में अमित शाह जो कि गृह मंत्री थे, निर्मला सीतारमण वित्त मंत्री, राजनाथ सिंह रक्षा मंत्री और नरेंद्र सिंह तोमर कृषि मंत्री। विशेष आमंत्रित नितिन गडकरी, पीयूष गोयल, थावरचंद गहलोत, राव इंद्रजीत सिंह। अधिशासी परिषद मतलब गवर्निंग काउंसिल में अन्य सदस्य सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और केंद्र शासित प्रदेशों के उपराज्यपाल था। मुख्य कार्यकारी अधिकारी अभी अमिताभ कांत है, सीईओ, ठीक है ना। इन लोगों का नाम याद रखिएगा जो नया नया कोई बने तो। पंचवर्षीय योजनाओं के भावी स्वरूप आदि के संबंध में यह योजना मतलब ये आयोग जो है सरकार को सलाह देगा। नीति आयोग का प्रथम उपाध्यक्ष अरविंद पनगढ़िया थे, अरविंद पनघटिया। आगे है नेशनल राष्ट्रीय विकास परिषद। राष्ट्रीय विकास परिषद योजना के निर्माण में राज्यों की भागीदारी होनी चाहिए। इस विचार को स्वीकार करते हुए सरकार ने एक प्रस्ताव द्वारा 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन ईस्वी को राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन हुआ। अतः यह ना तो संवैधानिक निकाय है, ना ही संविधिक निकाय है, ना ही संवैधानिक है और ना ही संविधिक है। प्रधानमंत्री परिषद का अध्यक्ष होता है, योजना आयोग का सचिव इसका सचिव होता है। भारतीय संघ के सभी राज्यों के मुख्यमंत्री एवं योजना आयोग के सभी सदस्य इसके पदेन सदस्य होते हैं। राष्ट्रीय विकास परिषद का मुख्य कार्य केंद्र व राज्य सरकार और योजना आयोग के बीच सेतु की तरह कार्य करना होता है। नोट में दिया गया है के संथानम ने राष्ट्रीय विकास परिषद को सुपर कैबिनेट की संज्ञा दी। नाम याद रखना, के संथानम, इन्होंने राष्ट्रीय विकास परिषद को सुपर कैबिनेट का संज्ञा दिया। आगे जो छब्बीसवां एक्सरसाइज है वित्त आयोग, इसको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है ना। सेशन मेरे भाई अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक और शेयर जरूर करना, अच्छा नहीं लग रहा हो ना तब कोई बात नहीं है, लेकिन आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि क्यों नहीं अच्छा लगा, ताकि इसको इम्प्रूव कर पाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं संविधान, लूसेंट ऑब्जेक्टिव का बुक है। छब्बीसवां एक्सरसाइज पढ़ेंगे आज हम वित्त आयोग, और भी कुछ अगर एक्सरसाइज आगे आएगा तो उसको हम पढ़ लेंगे। साथ ही आपका अब हम इकोनॉमिक्स भी स्टार्ट करेंगे लूसेंट का ही, पर एक दो दिन के बाद शुरू करेंगे उसको। और एसपीडी का सामान्य अध्ययन जो है ना अब वो चलेगा, क्योंकि करंट अफेयर का बुक पूरी तरह से आपका कंप्लीट हो गया। तो चलो पढ़ते हैं अभी संविधान। संविधान के अनुच्छेद 280 में वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है, काफी इंपॉर्टेंट है। प्रश्न आ जाएगा कि अनुच्छेद 280 का संबंध किससे है, तो वित्त आयोग के गठन से। वित्त आयोग के गठन से संबंधित है अनुच्छेद 280। वित्त आयोग के गठन का अधिकार राष्ट्रपति को दिया गया है। वित्त आयोग के गठन का अधिकार किसके पास है? राष्ट्रपति के पास है। वित्त आयोग में राष्ट्रपति द्वारा एक अध्यक्ष एवं चार अन्य सदस्य नियुक्त किए जाते हैं। वित्त आयोग में राष्ट्रपति द्वारा एक अध्यक्ष एवं चार अन्य सदस्य नियुक्त किए जाते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 281 के तहत राष्ट्रपति वित्त आयोग की सिफारिश को संसद सदन के समक्ष रखता है। राज्य वित्त आयोग का गठन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 243 क के द्वारा किया जाता है। राज्य, अच्छा ये सेंटेंस काफी इंपॉर्टेंट था। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 281 के तहत राष्ट्रपति वित्त आयोग की सिफारिश को संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखता है। वित्त आयोग वित्त प्रशासन में पारदर्शिता सुनिश्चित करता है। वित्त आयोग वित्तीय प्रशासन में पारदर्शिता सुनिश्चित करता है। अब आगे यहाँ पे जो वित्त आयोग है वो दिया गया है। वर्तमान में जो चल रहा है वो पंद्रहवां वित्त आयोग चल रहा है, इसके एन के सिंह है। इससे पहले चौदहवां था तो उसका Why we Reddy जो कि पहले गवर्नर भी था आरबीआई का शायद। देखो अभी पहला कौन सा आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? के सी नियोगी। के सी नियोगी कब नियुक्त हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन में। उन्नीस सौ इक्यावन में पहला वित्त आयोग का स्थापना ही हुआ था और इसके कौन थे अध्यक्ष? के सी नियोगी। दूसरा का के के संथानम, तीसरा ए के चंदा, चौथा डॉक्टर पी वी राजमन्नार, पांचवा महावीर त्यागी, छठा पी ब्रह्मानंद रेड्डी, सातवां जे पी सेटल जे पी सेलट, आठवां वाई पी चौहान, नौवां एन के पी साल्वे, दसवां के सी पंत, ग्यारहवां प्रोफेसर एन एम खुसरो, बारहवां डॉक्टर सी रंगराजन। बारहवां कई बार पूछा गया है, बारहवां यानी सी रंगराजन दो हज़ार तीन में थे। तेरहवां विजय केलकर, जिसमें राष्ट्रमंडल खेल सब हुआ था, विजय केलकर। और चौदहवां why we Reddy और पंद्रहवां कौन है अभी वर्तमान में? एन के सिंह। वित्त आयोग के प्रमुख कार्य क्या सब है? तो वित्त आयोग के द्वारा संघ व राज्य के बीच करों की शुद्ध आगमों का वितरण तथा राज्यों के बीच ऐसे आगमों का आवंटन किया जाता है। दूसरा पॉइंट है, वित्त आयोग भारत की संचित निधि में से राज्यों के राजस्व में सहायता अनुदान को शामिल करने वाले सिद्धांतों के बारे में बताता है। राज्य वित्त आयोग द्वारा की गई सिफारिशों के आधार पर राज्य के न्यायपालिकों और पंचायतों के संसाधनों की पूर्ति के लिए राज्य के संचित निधि के संवर्धन के लिए जरूरी उपाय करता है। राष्ट्रपति के द्वारा वित्त आयोग को सुदृढ़ वित्त के हित में निर्दिष्ट कोई अन्य विषय सौंपे जाने पर वित्त आयोग अपनी सलाह देता है। नोट में दिया गया है, राष्ट्रपति वित्त आयोग द्वारा की गई प्रत्येक सिफारिशों को उस पर की गई कार्रवाई के स्पष्टीकरण ज्ञापन सहित संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखवाता है। यह आता है अनुच्छेद दो सौ इक्यासी के अंतर्गत। आगे आपका दिया गया है सत्ताईसवां एक्सरसाइज है लोक सेवा आयोग। लोक सेवा आयोग टारगेट है मेरा अधिक से अधिक एक्सरसाइज एक दिन में कंप्लीट करें ताकि आपका बुक तेजी से कंप्लीट हो जाए और अच्छे से आप रिवीजन भी कर पाओ। देखो सेशन अच्छा लग रहा हो ना तो लाइक और शेयर कर दिया करें मेरे भाई, अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाइए। अभी देखते हैं लोक सेवा आयोग। भारत में उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में भारत सरकार अधिनियम के अधीन सर्वप्रथम उन्नीस सौ छब्बीस में लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई थी। लोक सेवा आयोग की स्थापना के लिए उन्नीस सौ चौबीस में विधि आयोग ने सिफारिश किया था। लोक सेवा आयोग की स्थापना के लिए उन्नीस सौ चौबीस में विधि आयोग ने ही सिफारिश किया था। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है।
संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों की संख्या निर्धारण करने की शक्ति भी राष्ट्रपति के पास है। वर्तमान में इसकी संख्या कितनी है? दस है। ये हम राष्ट्रपति का जब शक्ति पढ़ रहे थे उसमें ये सब पढ़े हुए थे। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति छह वर्षों के लिए किया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट है कि संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष या सदस्यों की नियुक्ति कितने वर्ष के लिए होता है? छह वर्ष के लिए होता है। यदि वह छह वर्ष के अंदर पैंसठ वर्ष की आयु पूरी कर लेता है तो वह पद से मुक्त हो जाएगा। मतलब यूँ कह ले छह वर्ष या पैंसठ वर्ष जो पहले पूरा हो जाएगा उनको रिजाइन देना पड़ेगा। राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा किया जाता है, परंतु इसे हटाने का अधिकार राज्यपाल को नहीं है, बस ओनली ये नियुक्त करेगा। राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष का या बासठ वर्ष की उम्र तक होता है। यहाँ पे समझो, केंद्र का अगर होगा तो पैंसठ वर्ष था और राज्य का अगर होगा तो बासठ वर्ष होगा। इन दोनों में जो पहले पूरा होता है उसी के तहत वे अवकाश ग्रहण करते हैं, परंतु उन्हें कार्यकाल के बीच उच्चतम न्यायालय के प्रतिवेदन पर तथा कुछ निहारता होने पर संविधान के अनुच्छेद 317 के अंतर्गत राष्ट्रपति हटा सकता है। समझो इस सेंटेंस को फिर से। राज्य लोक सेवा आयोग का तो कार्यकाल ये हो गया छह वर्ष या बासठ वर्ष जो पहले हो जाए, इसकी नियुक्ति करता है राज्यपाल, ठीक ना, लेकिन इसको हटाने के लिए राष्ट्रपति हटाएगा, लेकिन उसके लिए उच्चतम न्यायालय का प्रतिवेदन आएगा तब, यह अनुच्छेद 317 में दिया गया है। आगे हमारा अट्ठाईसवां एक्सरसाइज है निर्वाचन आयोग। निर्वाचन आयोग इलेक्शन कमीशन। संविधान के भाग 15 के अनुच्छेद 324 से तीन सौ उनतीस में निर्वाचन से संबंधित उपबंध दिया गया है। कौन सा अनुच्छेद है? 324 से लेकर तीन सौ उनतीस, 324 से लेकर तीन सौ उनतीस भाग 15। इसको रिपीट करो बार बार, बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रश्न आ जाएगा, निर्वाचन आयोग भारत के संविधान के किस भाग में वर्णित है? तो भाग 15 में है, 324 से लेकर तीन सौ उनतीस के बीच। ओके, भारत निर्वाचन आयोग का स्थापना 25 जनवरी 1950 को हुआ था। यह एक अस्थायी संवैधानिक निकाय, परमानेंट संवैधानिक निकाय। निर्वाचन आयोग का गठन मुख्य निर्वाचन आयुक्त एवं अन्य निर्वाचन आयुक्तों से किया जाता है, जिनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। निर्वाचन आयोग का नियुक्ति कौन करेगा? मतलब निर्वाचन आयोग का जो वो आयुक्त होता है उसकी नियुक्ति कौन करेगा? तो राष्ट्रपति करेगा। मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो पहले हो जाए तब तक होगा, और अन्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल छह वर्ष या बासठ वर्ष तक होगा या उसे जो पहले कंप्लीट हो जाए। मुख्य चुनाव आयुक्त व अन्य चुनाव आयुक्त को सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के बराबर वेतन मिलता है, मतलब नब्बे हजार रुपया उसको मासिक वेतन मिलेगा और भत्ते भी अलग से मिलेंगे।
पहले चुनाव आयोग, पहले चुनाव आयोग एक संसदीय आयोग था, परंतु अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में तीन सदस्यीय आयोग बन गया। पहले ये एक सदस्य था, बाद में क्या हुआ, तीन सदस्यीय बन गया। निर्वाचन आयोग का प्रमुख कार्य क्या सब है? तो चुनाव क्षेत्र का परिसीमन, मतदाता सूचियों को तैयार करवाना, विभिन्न राजनीतिक दलों को मान्यता प्राप्त करवाना, राजनीतिक दलों को आरक्षित चुनाव चिन्ह प्रदान करवाना, चुनाव करवाना, राजनीतिक दलों के लिए आचार संहिता तैयार करवाना। इसको फिर, फिर से रिपीट करेंगे क्योंकि कई सारा प्रश्न आ जाएगा, ऐसे करके देगा कि इसमें से कौन सा काम निर्वाचन आयोग का नहीं है। तो जब आपको पूरा ये छह काम याद रहेगा तभी आप टिक कर पाओगे। फिर से रिपीट करता हूँ, चुनाव क्षेत्रों का परिसीमन जो जांच वांच होता है वो करवाएगा, मतदाता सूची वोटर कार्ड जो होता है, वोटर लिस्ट जो बनता है वो तैयार करवाएगा, राजनीतिक जो पार्टी होता है जो किस स्तर का पार्टी है वो भी राजनीतिक दल मान्यता देना वो कर भी करवाएगा, राजनीतिक दल को आरक्षित चुनाव चिन्ह भी प्रोवाइड करवाएगा, चुनाव करवाना और राजनीतिक दल के लिए आचार संहिता जो होता है, जो प्रचार करवाना बंद करेगा, ये करेगा वो करेगा, वो सब जो है वो सब काम निर्वाचन आयोग का ही काम है। निर्वाचन आयोग की स्वतंत्र, याद रखिएगा ये एक इंडिपेंडेंट है, स्वतंत्र है, ठीक ना। और जो भी इंडिपेंडेंट बॉडी है उसका हेड का नियुक्ति कौन करेगा, राष्ट्रपति करेगा। मतलब इस पे किसी का लोकसभा राज्यसभा का प्रेशर नहीं होता इस पे। निर्वाचन आयोग की स्वतंत्रता के लिए संवैधानिक प्रावधान क्या सब है? पहला है कि निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक संस्था है, अर्थात इसका निर्माण संविधान ने किया है। मुख्य चुनाव आयुक्त एवं अन्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। मतलब इंडिपेंडेंट इसी से हो जाता है। अगर मान लो इसका नियुक्ति पर ये कर देता ना, प्रधानमंत्री करता, तो प्रधानमंत्री का जो पार्टी होता वो उसको ये सपोर्ट करता, लेकिन राष्ट्रपति करता है इसको नियुक्त, तो कोई ऐसा है ही नहीं। मुख्य चुनाव आयुक्त को महाभियोग जैसी प्रक्रिया से हटाया जा सकता है। मुख्य चुनाव आयुक्त का दर्जा सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के समान ही होता है। नियुक्ति के पश्चात मुख्य चुनाव आयुक्त एवं अन्य चुनाव आयुक्तों की सेवा शर्तों में कोई अलाभकारी परिवर्तन नहीं किया जा सकता, मतलब कोई संशोधन करके कि नहीं अब इसको ये फायदा नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं होगा। मुख्य चुनाव आयुक्त एवं अन्य चुनाव आयुक्त का वेतन भारत के संचित निधि से दिया जाता है। आगे यहाँ पे ईवीएम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के बारे में कुछ कुछ दिया गया है। तो केरल के परावूर विधानसभा के 50 बूथ पर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का प्रयोग पहली बार उन्नीस सौ बेरासी ईस्वी में किया गया। तो वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न आएगा, ईवीएम का पहला प्रयोग भारत में किस राज्य ने किया था? केरल ने किया था। ओके, और ये विधानसभा का इलेक्शन था, कब हुआ था? उन्नीस सौ बेरासी में हुआ था। नवंबर उन्नीस सौ अंठानवे के मध्य मध्य प्रदेश के पांच, राजस्थान के पांच एवं दिल्ली के छह विधानसभाओं के चुनाव में बड़े पैमाने पर ईवीएम का प्रयोग किया गया। ईवीएम का प्रयोग करके उन्नीस सौ निन्यानवे में पूरा चुनाव कराने वाला प्रथम राज्य गोवा बना। ये प्रश्न कई बार आ गया है।
ईवीएम का पूरी तरह से प्रयोग जो है कौन किया? गोवा करवाया था उन्नीस सौ निन्यानवे में। ईवीएम का प्रयोग करके पहली बार 2004 में संपूर्ण आम चुनाव करवाया गया। 2009 में आम चुनाव एवं सभी विधानसभाओं के चुनाव में ईवीएम का प्रयोग होने लगा 2009 वाले से। ईवीएम की विश्वसनीयता कायम करने के लिए वीवीपीएटी यानी voter verifiable paper audit trail, मतलब voter verifiable paper audit trail, थोड़ा इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा। इसी बार एनटीपीसी 2021 जो है उसमें पूछा गया था कि वीवीपीएटी में पहले भी का मतलब क्या है, तो वोटर है, ठीक ना, voter verifiable paper audit trail, याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसकी मदद ली जा रही है। वीवीपैट व्यवस्था के तहत वोट डालने के तुरंत बाद कागज की पर्ची बनती है जिस पर इस उम्मीदवार का वोट दिया है उसका नाम और चुनाव चिन्ह छपा होता है। सबसे पहले इसका इस्तेमाल नागालैंड के चुनाव में 2013 में हुआ था। नोट में दिया गया है भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड और इलेक्ट्रॉनिक्स कॉरपोरेशन लिमिटेड ने वीवीपीटी मशीन को 2013 में बनाया था। किसने बनाया था? तो भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड और इलेक्ट्रॉनिक्स कॉरपोरेशन इंडिया लिमिटेड ने। आगे यहाँ पे चुनाव चिन्ह है, वो भी आपको याद करना पड़ेगा। तेलुगु देशम का साइकिल, देखो स्टेट उतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि अब तेलुगु देशम का भी दिल्ली में भी तो आ सकती है ना, तो ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है राज्य वाला, ये आपको अपडेट रहना पड़ेगा, ये इंपॉर्टेंट है चुनाव चिन्ह। तेलुगु देशम का साइकिल, ये क्षेत्रीय दल है, ठीक ना, आगे प्रमुख दल है मेनली, केंद्रीय दल। समाजवादी पार्टी का साइकिल, असम गण परितंत्र हाथी, उत्तरा सॉरी झारखंड मुक्ति मोर्चा तीर कमान, लोक जनशक्ति पार्टी बंगला छाप, तेलंगाना राष्ट्र car, Panthers party cycle, national conference हल, राष्ट्रीय जनता दल लालटेन, शिवसेना तीर कमान, ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक शेर, अन्ना द्रविड़ मुत्रे कट मतलब कटगम दो पत्ती, महाराष्ट्रवादी गोमांतक पार्टी शेर, सिक्किम संग्राम परिषद हाथी, द्रविड़ मुन्नेत्र काडगम उगता सूरज, नागालैंड पीपुल्स काउंसिल मुर्गा, अकाली दल बादल तराजू, जनता दल यू तीर, मुस्लिम लीग का सीढ़ी और एक पीपुल्स पार्टी आया है शतरंज, ठीक ना। सरकारी दल का दर्जा हासिल करने के लिए आवश्यक शर्तें, कई बार पूछा गया प्रश्न है ये, बिहार ऐसे में पूछा था एक बार, मतलब 2019 वाले में शायद। लोकसभा आम चुनाव अथवा अन्य विधानसभा चुनाव में किन्हीं चार अथवा अधिक राज्यों में कुल डाले गए वैध मतों का छः प्रतिशत प्राप्त करना आवश्यक है। देखो राष्ट्रीय दल वही बनेगा जो चार से अधिक, चार व चार से अधिक राज्य में कम से कम टोटल वैध मतों का छह प्रतिशत वो प्राप्त करे। समझ रहे इस चीज़ को। इसके अलावा आपको ये स्टेट का नंबर याद करना होता है, चार या पाँच ऐसी तरह का, तीन स्टेट में, चार स्टेट में ऐसे, तो चार या उससे अधिक। इसके अलावा इसे किसी एक राज्य अथवा राज्यों में विधानसभा की कम से कम चार सीट जीतनी होगी, मतलब एक या एक से अधिक में कम से कम चार सीट जीत लेना चाहिए। लोकसभा में दो प्रतिशत सीट हो और कम से कम तीन विभिन्न राज्यों में हासिल की गई हो। तीन क्राइटेरिया अगर उसको किसी में से एक को भी फुलफिल कर रहा है ना, तो वो राष्ट्रीय पार्टी हो जाता है। वर्तमान में जो राष्ट्रीय पार्टी है तो भारतीय जनता पार्टी है जिसका कमल छाप है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है जिसका पंजा है, कम्युनिस्ट पार्टी है हंसिया और बाली है, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी घड़ी छाप, बहुजन समाज पार्टी हाथी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी हंसिया हथौड़ा और तारा, तृणमूल कांग्रेस पार्टी जोड़ा फूल। आगे दिया गया मतदाता का फोटो युक्त पहचान पत्र। निर्वाचन आयोग द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे में चुनावों में जाली मतदान और कुछ मतदाताओं पर नियंत्रण के लिए मतदाता के फोटो युक्त पहचान पत्र की उपयोगिता की गई है, उपयोग किया गया है। पंजीकृत मतदाताओं को फोटो युक्त पहचान पत्र जारी करने का आधार मतदाता सूची है। सामान्य रूप से प्रतिवर्ष इस मतदाता सूची में संशोधन किया जाता है और नवंबर में पहली तारीख पात्रता तिथि मानी जाती है। इस तिथि को 18 वर्ष की आयु पूरी करने वाले या इससे अधिक आयु का प्रत्येक भारतीय नागरिक मतदाता सूची में शामिल होने का पात्र होता है और वह इसके लिए आवेदन कर सकता है। एक बार सूची में पंजीकृत हो जाने के बाद वह फोटो युक्त पहचान पत्र प्राप्त करने का पात्र हो जाता है। क्लियर। आगे आपका दिया गया परिसीमन आयोग, मतलब उनतीसवां एक्सरसाइज है परिसीमन आयोग। कोशिश करते हैं कम से कम तीस एक्सरसाइज तक आज कंप्लीट कर लें। संविधान में परिसीमन आयोग के संबंध में कोई स्पष्ट निर्देश दिया गया है। अनुच्छेद बेरासी में प्रत्येक जनगणना की समाप्ति पर लोकसभा एवं राज्य के निर्वाचन क्षेत्रों के विभाजन पर पुनः समायोजन का कार्य संसद द्वारा विहित अधिकारी द्वारा किए जाने का प्रावधान है। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा संविधान के अनुच्छेद बेरासी में संशोधन कर परिसीमन पर वर्ष 2000 ईस्वी तक के लिए रोक लगा दिया गया था। चौरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2001 के द्वारा संविधान में संविधान के अनुच्छेद बेरासी और 170 के तीन की शर्तों में संशोधन किया गया, जिसके अनुसार देश में लोकसभा एवं विधानसभा की सीटों की संख्या में वर्ष 2026 ईस्वी तक कोई वृद्धि अथवा कमी नहीं की जाएगी। यहाँ पे दिया गया है अभी तक चार बार परिसीमन आयोग का गठन किया गया है। पहला उन्नीस सौ बावन में, फिर उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ और उन्नीस सौ मतलब 2002 में। स्रोत ये जो बुक है मतलब भारत 2016 बुक एक आता है, उसमें से आया था। हर साल वो बुक आता है। परिसीमन आयोग 2020 का गठन 12 जुलाई 2020 को न्यायमूर्ति कुलदीप सिंह की अध्यक्षता में किया गया और इस आयोग की सिफारिशों को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 10 जनवरी 2008 को मंजूरी प्रदान की। नए परिसीमन से लोकसभा में आरक्षित सीटों की संख्या बढ़ जाएगी। नया परिसीमन 2001 की जनगणना के आधार पर किया गया है। परिसीमन आयोग में देश के मुख्य निर्वाचन आयुक्त सहित सभी राज्य व केंद्रशासित प्रदेशों के निर्वाचन आयुक्त इस आयोग के सदस्य हैं। परिसीमन आयोग का प्रमुख कार्य हाल की जनगणना के आधार पर विभिन्न विधानसभाओं एवं लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों की सीमा का पुनः सीमांकन करना है। परिसीमन आयोग के आदेशों को किसी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। परिसीमन आयोग के आदेशों को किसी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। परिसीमन आयोग के आदेशों को लोकसभा एवं संबंधित राज्य विधानसभाओं में रखा जाता है, किंतु लोकसभा एवं राज्य विधानसभाएं परिसीमन आयोग के आदेशों में कोई सुधार या संशोधन नहीं कर सकती। परिसीमन आयोग के द्वारा प्रत्येक राज्य के प्रदत्त प्रतिनिधित्व में कोई बदलाव नहीं किया जाता है, किंतु जनगणना के आधार पर अनुसूचित जाति व एवं अनुसूचित जनजाति से संबंधित सीटों में परिवर्तन किया जा सकता है। आगे दिया गया नई परिसीमन के बाद आरक्षित सीट, तो जिसमें जाति है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति। अनुसूचित जाति का पहले आरक्षित सीट था 79, अब हो गया है 84। अनुसूचित में पहले था 41, अब हो गया है 47। अनारक्षित सीटों की संख्या 412 है। नोट में दिया गया वैसे राज्य जिनका परिसीमन आयोग 2002 के द्वारा परिसीमन नहीं हो सका वह है असम, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड एवं झारखंड। पूर्वोत्तर के चारों राज्यों में स्थानीय विरोध एवं अदालतों के स्थगन आदेश के कारण परिसीमन नहीं हो सका, जबकि झारखंड में सरकारी नीति के विपरीत आरक्षित सीटें कम होने के कारण यह परिसीमन पूरा नहीं हो सका। आगे जो हमारा एक्सरसाइज है 30 नंबर, काफ़ी छोटा छोटा एक्सरसाइज है। हम सोचते मतलब 30 तक कर लें और वीडियो भी करीब 30 मिनट का हो जाएगा, पर अभी तो 18-19 पे अटका हुआ है। भारतीय राज्य व्यवस्था में वरीयता अनुक्रम। भारतीय राज्य व्यवस्था में विभिन्न पदाधिकारियों की वरीयता अनुक्रम इस प्रकार है। पहले स्थान पर राष्ट्रपति, ये आपको क्रम याद करना पड़ेगा अगर आप अच्छे एग्जाम मतलब स्टेट पीसीएस हुआ, यूपीएससी, ये सब की तैयारी कर रहे हो ना, एन मतलब एनडीए, सीडीएस, इसमें पूछा जाता है इसका क्रम। पहला स्थान पर राष्ट्रपति है, फिर उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्य का राज्यपाल अपने राज्य में, भूतपूर्व राष्ट्रपति, उप प्रधानमंत्री, भारत का मुख्य न्यायाधीश और लोकसभा अध्यक्ष, केंद्रीय कैबिनेट मंत्री, राज्य के मुख्यमंत्री अपने अपने राज्य में, योजना आयोग के उपाध्यक्ष, पूर्व प्रधानमंत्री तथा संसद विपक्ष का नेता, भारत रत्न सम्मान के धारक, राजदूत, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश। याद रखना जिनको भारत रत्न मिला है ना, उससे नीचे होता है उच्चतम उच्च न्यायालय का न्यायाधीश, ठीक ना।
मुख्य निर्वाचन आयुक्त और भारत का निर्वाचन महालेखा परीक्षक, राज्यसभा का उपसभापति, लोकसभा का उपसभापति, योजना आयोग का सदस्य और केंद्र के राज्य मंत्री। भारत रत्न एकमात्र ऐसा पुरस्कार है जिसकी वरीयता अनुक्रम में स्थान दिया गया है, ठीक है ना। ये काफी इंपॉर्टेंट है भारत रत्न के बारे में। नोट दिया गया यहाँ पे कि मुख्य चुनाव आयुक्त श्री शेषन के आग्रह पर सरकार के मुख्य चुनाव आयुक्त को नौ की कोई स्थिति प्रदान की गई है, यानी उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के समकक्ष दर्जा। यह संशोधन अगस्त तिरानवे में किया गया। आगे इकतीसवां है राज्यसभा, इसको भी पढ़ ही देते हैं, ठीक है ना, क्योंकि जितना जल्दी कंप्लीट हो जाएगा ना अच्छा रहेगा, आप लोग अच्छे से रिवाइज भी कर पाओगे, ठीक ना। देखो बार बार देखते रहना, ऐसा नहीं कि अभी एनटीपीसी चल रहा है तो ग्रुप डी वाले में <laughs> दूसरा लूसेंट आ जाएगा, ऐसा नहीं होगा। ये आपके आगामी किसी भी एग्जाम के लिए ना काफ़ी हेल्प करता है। तो कोई भी एग्जाम हो ना, एक बार तो रिवाइज कर ही रहे हो, एक दो बार और रिवाइज कर लोगे तो आपको याद हो जाएगा। अब आसान हो गया ना, पढ़ना नहीं पड़ेगा आपको, मुँह नहीं दुखेगा, बस कान में लगाना है ईयरफोन और सुन लेना है। चलो अभी पढ़ते हैं राज्य भाषा। अनुच्छेद 343 काफ़ी इंपॉर्टेंट है, राज्य भाषा हिंदी से संबंधित है और ये 343 से 317 तक है, भाग 17 में, ओके, 351 तक है। संविधान के भाग 17 के अनुच्छेद 343 के अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी। ये देखना यहाँ पे संघ लिखा गया, ठीक ना, यहाँ पे देश नहीं लिखा है, संघ लिखा है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 344 में राष्ट्रपति को राज्यभाषा से संबंधित कुछ विषयों में सलाह देने के लिए एक आयोग की नियुक्ति का प्रावधान है। राष्ट्रपति ने इस अधिकार का प्रयोग करते हुए 1955 में श्री बीजी खारे की अध्यक्षता में प्रथम राज्यभाषा आयोग का गठन किया। इस आयोग ने 1956 में अपना प्रतिवेदन दिया। संविधान की आठवीं अनुसूची के अनुसार निम्नलिखित भाषाओं राजभाषाओं के रूप में मान्यता प्राप्त है, जो इस प्रकार है। पहला है असमिया, बंगला, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, मलयालम, मराठी, उड़ीसा, पंजाबी, संस्कृति, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, कोंकणी, मणिपुर, नेपाली, मैथिली, संथाली, डोगरी, बोडो। टोटल 22 भाषा है आठवीं अनुसूची में। याद रखना इसमें इंग्लिश और भोजपुरी नहीं है। ये इस बार एनटीपीसी दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया था, जिसमें ऑप्शन में भोजपुरी था, तो बताना था कि इसमें से कौन सी भाषा आठवीं अनुसूची में नहीं है, तो इंग्लिश और भोजपुरी नहीं है। आगे नोट में दिया गया है कि उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में संविधान के इक्कीसवां संविधान संशोधन के द्वारा सिंधी को आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया। उन्नीस सौ बिरानवे में इकहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ, जिसे मणिपुरी, कोंकणी, नेपाली को जोड़ा गया। और फिर बिरानवा संविधान संशोधन हुआ 2003 में, जिसमें मैथिली, संथाली, डोगरी और बोडो को जोड़ा गया। आगे है राज्य की भाषा। संविधान के अनुच्छेद 345 के अधीन प्रत्येक राज्य की विधानमंडल को यह अधिकार दिया गया है कि वह विधि द्वारा राज्य की राजकीय प्रयोजन में से सब या किसी के प्रयोग के लिए उस राज्य में प्रयुक्त होने वाली भाषाओं में से किसी एक या अनेक, मतलब एक या अनेक, ठीक ना, को या हिंदी को अंगीकार कर सकता है। परंतु जब तक राज्य का विधानमंडल विधि द्वारा अन्यथा उपबंध ना करे तब तक राज्य के भीतर उन शासकीय शासकीय प्रयोजन के लिए अंग्रेजी भाषा का प्रयोग किया जाता रहेगा, जिसके लिए उसका इस संविधान के प्रारंभ से ठीक पहले प्रयोग किया जा रहा था। इस उपबंध के अंतर्गत अधिकांश राज्यों ने मुख्य क्षेत्रीय भाषा को अपनी राजभाषा के रूप में अंगीकृत किया, जैसे दिया गया आंध्र प्रदेश का तेलुगु, केरल का मलयालम, असम का असमिया, पश्चिम बंगाल का बंगाली, ओडिशा का ओडिया, गुजरात का गुजराती। इसके अतिरिक्त हिंदी भी है। गोवा में कोंकणी, इसके अतिरिक्त मराठी व गुजराती भी है। जम्मू कश्मीर ने उर्दू, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड ने अंग्रेजी, पुदुचेरी ने फ्रांसीसी, त्रिपुरा ने त्रिपुरा ने केक्वेरोड व मिजोरम ने मिजो। ध्यान देने योग्य बात यह है कि राज्यों द्वारा भाषा का चुनाव संविधान की आठवीं अनुसूची में उल्लेखित भाषाओं तक ही सीमित नहीं है। बिल्कुल यहाँ पे देख रहे हो मेघालय, अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड का अंग्रेजी है जो कि आठवीं अनुसूची में नहीं है। पुदुचेरी का फ्रांसीसी है, ये भी नहीं है, तो ऐसा कोई फिक्स नहीं है। राज्यों के परस्पर संबंधों में तथा संघ तथा राज्यों के परस्पर संबंधों में संघ की राजभाषा को ही प्राधिकृत भाषा माना जाएगा, परंतु यदि दो या अधिक राज्य यह करार करते हैं कि उन राज्यों के बीच पत्रादि की राज्यभाषा हिंदी भाषा होगी तो इसे पत्रादि के लिए उस भाषा का प्रयोग किया जा सकेगा। यह है आपके अनुच्छेद 346 में। उच्चतम और उच्च न्यायालयों तथा विधानमंडलों की भाषा। संविधान में प्रावधान किया गया है कि जब तक संसद द्वारा कानून बनाकर अन्यथा प्रावधान ना किया जाए तब तक उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों की भाषा अंग्रेजी होगी और संसद तथा राज्य विधानमंडलों द्वारा पारित कानून भी क्या होगा, अंग्रेजी में होगा। नोट में दिया गया संविधान के अधीन किसी भाषा को राष्ट्रीय भाषा के रूप में नहीं अपनाया गया। इसके अधीन हिंदी को केवल राज्यभाषा के रूप में रखा गया है, अर्थात भारत की कोई राष्ट्रीय भाषा नहीं है। मैं स्टार्टिंग में रिपीट किया था, ये क्या है, राजभाषा है, ना कि राष्ट्रीय भाषा है, ठीक ना। तो आगे जो आपका एक्सरसाइज है वो है बत्तीसवां आपात उपबंध। इसको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे क्योंकि थोड़ा ये एक्सरसाइज लंबा होगा आपात उपबंध, और वीडियो भी काफ़ी लंबा हो जाएगा। देखो सेशन मेरे अगर अच्छा लग रहा हो ना तो रिपीट करता हूँ, लाइक और शेयर जरूर कर दें। कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, उसको दूर किया जाएगा। सबका पीडीएफ आपको बाद में Telegram ग्रुप पे मिलेगा। Telegram ग्रुप नहीं ज्वाइन किए हैं तो ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ मैं सारे वीडियो का लिंक भी शेयर करता हूँ। और Instagram पे फॉलो कर लीजिएगा, मेरे से बातचीत होता रहेगा। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं लूसेंट सामान्य ज्ञान, जिसमें हमारा चल रहा है भारतीय संविधान। बत्तीसवां एक्सरसाइज और उससे आगे अभी हम पढ़ेंगे। पहला हमारा एक्सरसाइज है आपात उपबंध और इकोनॉमिक्स का बुक भी आपका स्टार्ट हो जाएगा। थोड़ा इसका तीन चार पार्ट होने देते हैं, मतलब थोड़ा ये लगे कि कंप्लीट होने वाला है ना, तब उसको शुरू कर देंगे, नहीं तो इसमें टाइम लग जाएगा और हम कोशिश करते हैं इसको पहले कंप्लीट कर दें, ये अधिक इंपॉर्टेंट है। ओके, और थोड़ा ही बचा ही हुआ है, तो अभी हम चलो पढ़ते हैं आपात उपबंध। दिया गया है भारतीय संविधान में तीन प्रकार के आपातकाल की व्यवस्था की गई है, राष्ट्रीय आपात, राष्ट्रपति शासन और वित्तीय आपात। बहुत इंपॉर्टेंट, जैसे कि M T S, L D C, इस समय पूछेगा कि भारतीय संविधान में कितने प्रकार के आपात की व्यवस्था की गई है, तो तीन प्रकार के। कौन कौन सा? राष्ट्रीय आपात, राष्ट्रपति शासन और वित्तीय आपात। पहला दिया गया राष्ट्रीय आपात, ये आता है आपका अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत। सबका अनुच्छेद आपको याद करना पड़ेगा, जैसे राष्ट्रपति शासन तीन सौ छप्पन होता है, वित्तीय आपात तीन सौ साठ होता है, तो ऐसे ही जो राष्ट्रीय आपात है यहाँ पे वो क्या है, तीन सौ बावन। इसकी घोषणा निम्नलिखित में से किसी भी आधार पर राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। कौन कौन सी स्थिति में? युद्ध की स्थिति में, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह, ये तीन स्थिति होगा तब क्या लगाएगा राष्ट्रपति, राष्ट्रीय आपात लगाएगा। ये कौन लगाएगा? राष्ट्रपति लगाएगा। राष्ट्रीय आपात की घोषणा राष्ट्रपति मंत्रिमंडल के लिखित सिफारिश पर करता है। राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा को न्यायालय में प्रसंगत किया जा सकता है। क्लियर। चौवालीसवां संविधान संशोधन द्वारा अनुच्छेद तीन सौ बावन के अधीन उद्घोषणा संपूर्ण भारत में या उसके किसी भाग में की जा सकती है। मतलब राष्ट्रीय आपात जो होगा वो या तो पूरे देश में या किसी भी एक पार्ट में किया जा सकता है। ये हुआ चौवालीसवां संविधान संशोधन के अकॉर्डिंग। आगे अच्छा एक चीज़ और समझ लो, अगर आपको पीडीएफ या किसी वीडियो का लिंक विंक नहीं मिल रहा है तो आप Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लो। Telegram पे सर्च करोगे ADHYAYAN_KENDRA, नहीं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पे हमको थोड़ा भेजना आसान होता है और बातचीत करने के लिए ना कमेंट में बहुत लंबा बात हो नहीं पाता, मेरे पास फिर नोटिफिकेशन नहीं आ पाता है, तो आप इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दिया करो तो आसान है। सबका लिंक दिया गया है इंस्टाग्राम मतलब ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो ज़रूर ज्वाइन कर लो उस सब जगह पे। राष्ट्रीय आपात के समय राज्य सरकार निलंबित नहीं की जाती है। याद रखना, जब राष्ट्रीय आपात लगता है तब राज्य सरकार निलंबित नहीं किया जाता है, अपितु वह संघ की कार्यपालिका के पूर्ण नियंत्रण में आ जाता है। मतलब जो राष्ट्रपति ये मुख्यमंत्री होता है वो कार्यपालिका के पूर्ण नियंत्रण में आ जाता है। राष्ट्रपति द्वारा की गई आपात की घोषणा एक माह तक प्रवर्तन में रहता है और यदि इस दौरान इसे संसद के दो तिहाई बहुमत से अनुमोदन करवा लिया तो वह छह माह तक परिवर्तन में रहता है। संसद इसे पुनः छह महीने के लिए बढ़ा सकती है।
मतलब संसद में अगर कह लिया तो फिर छः महीना, फिर छः महीना ऐसे बढ़ेगा। यदि आपात की उद्घोषणा तब की जाती है जब लोकसभा का विघटन हो गया हो या लोकसभा का विघटन एक मास के अंतर्गत आपात उद्घोषणा का अनुमोदन किए बिना हो जाता है, तो आपात उद्घोषणा लोकसभा की प्रथम बैठक की तारीख से तीस दिन के अंदर अनुमोदित होना चाहिए, अन्यथा तीस दिन के बाद यह प्रवर्तन में नहीं रहेगा। यदि लोकसभा साधारण बहुमत से आपात उद्घोषणा को वापस लेने का प्रस्ताव पारित कर देता है तो राष्ट्रपति को उद्घोषणा वापस लेना पड़ता है। आपात उद्घोषणा पर विचार करने के लिए लोकसभा का विशेष अधिवेशन तब आहूत किया जाता है जब लोकसभा के सदस्य की संख्या एक बटे दस यानी कोरम पूर्ति जो होता है के द्वारा लिखित सूचना लोकसभा अध्यक्ष को जब सत्र चल रहा हो या राष्ट्रपति को जब सत्र नहीं चल रहा हो दिया जाता है। जब सत्र चल रहा होगा तब लोकसभा के अध्यक्ष को और जब सत्र नहीं चल रहा होगा तब राष्ट्रपति को दिया जाएगा। लोकसभा अध्यक्ष या राष्ट्रपति सूचना प्राप्ति के चौदह दिन के अंदर लोकसभा का विशेष अधिवेशन आहूत करता है, चौदह दिन के अंदर। आगे है आपातकाल की उद्घोषणा का प्रभाव। जब कभी संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत आपातकाल की उद्घोषणा होती है तो क्या सब प्रभाव होता है देखते हैं। पहला दिया गया है, राज्य की कार्यपालिका शक्ति संघीय कार्यपालिका के अधीन हो जाता है। देखो सारे पॉइंट इसके इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। किसी भी अच्छे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो उसे पूछता है इससे प्रश्न। संसद की विधायी शक्ति राज्य सूची से संबंधित विषयों तक विस्तृत हो जाती है, अर्थात संसद को राज्य सूची में वर्णित विषयों पर कानून बनाने का अधिकार प्राप्त हो जाता है। मैंने कई बार रिपीट किया है कि धारा तीन सौ सत्तर जो जम्मू कश्मीर से हटाया गया, निष्क्रिय किया गया, तो उसमें संसद ने कैसे कर लिया, वहाँ पे राष्ट्रपति शासन लगा दिया, जिसके अंतर्गत राज्य का जो भी कार्यपालिका शक्ति होता है वो संसद के पास आ जाता है और वो आसानी से कर लेता है। अतः केंद्र तथा राज्यों के मध्य विधायी शक्तियों के सामान्य वितरण का निलंबन हो जाता है, यद्यपि राज्य विधायिका निलंबित नहीं होती। संक्षेप में संविधान संघीय की जगह एकात्मक हो जाता है। संसद द्वारा आपातकाल में राज्य के विषय पर बनाए गए कानून आपातकाल की समाप्ति के छह महीने बाद तक प्रभावित रहेगा, मतलब प्रभावी रहेगा। जब राष्ट्र जब राष्ट्रीय आपात की घोषणा लागू हो तब राष्ट्रपति केंद्र तथा राज्य के मध्य करों के संवैधानिक वितरण को संशोधित कर सकता है। इसका तात्पर्य यह है कि राष्ट्रपति केंद्र से राज्यों को दिए जाने वाले धन को कम अथवा समाप्त कर सकता है। ऐसे संशोधन उस वित्त वर्ष की समाप्ति तक जारी रखता है जिसमें आपातकाल समाप्त होता है।
चौथा पॉइंट है, राष्ट्रीय आपातकाल की स्थिति में लोकसभा का कार्यकाल उसके सामान्य कार्यकाल यानी पाँच वर्ष से आगे संसद द्वारा विधि बनाकर एक समय में एक वर्ष के लिए, ठीक ना, कितने भी समय तक बढ़ाया जा सकता है। किंतु यह विस्तार आपातकाल की समाप्ति के छः महीने से ज़्यादा नहीं हो सकता। उदाहरण के लिए पांचवी लोकसभा जो था, जो इकहत्तर से सतहत्तर तक का कार्यकाल दो बार एक एक समय के लिए बढ़ाया गया था, मतलब एक समय में एक वर्ष के लिए बढ़ाया गया था। पांचवा पॉइंट है, अनुच्छेद तीन सौ अंठावन और तीन सौ उनसठ राष्ट्रीय आपात के मूल अधिकार पर प्रभाव का वर्णन करता है। अनुच्छेद तीन सौ अंठावन अनुच्छेद उन्नीस द्वारा दिए गए मूल अधिकारों के निलंबन से संबंधित है, जबकि अनुच्छेद तीन सौ उनसठ अन्य मूल अधिकारों को निलंबित करता है, जैसे अनुच्छेद बीस, अनुच्छेद इक्कीस जो हमारा मूल अधिकार है उसको छोड़कर और सारे हमारे मूल अधिकार को निलंबित करता है। अनुच्छेद बीस और इक्कीस हमेशा चालू रहता है। अनुच्छेद तीन सौ अंठावन के अनुसार जब राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा की जाती है तब अनुच्छेद उन्नीस द्वारा प्रदत्त छह मूल अधिकार जो हैं वो स्वतः निलंबित हो जाता है। दूसरे शब्दों में राज्य अनुच्छेद उन्नीस द्वारा प्रदत्त छह मूल अधिकारों को कम करने अथवा हटाने के लिए कानून बना सकता है अथवा कोई कार्यकारी निर्णय ले सकता है। ऐसा किसी कानून अथवा कार्य को इस आधार पर कि यह अनुच्छेद उन्नीस द्वारा प्रदत्त छह मूल अधिकारों का उल्लंघन है, चुनौती नहीं दी जा सकती। जब राष्ट्रीय आपातकाल समाप्त हो जाता है तो अनुच्छेद उन्नीस जो होगा फिर स्वतः पुनर्जीवित हो जाएगा। यह अनुच्छेद उन्नीस बहुत पूछा जाता है। उन्नीस सौ अठहत्तर के चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम में अनुच्छेद तीन सौ अंठावन की संभावना को दो प्रकार से प्रतिबंध लगा दिया गया है। प्रथम अनुच्छेद उन्नीस द्वारा प्रदत्त छह मूल अधिकारों को युद्ध अथवा बाह्य आक्रमण के आधार पर घोषित आपातकाल में ही निलंबित किया जा सकता है, न कि सशस्त्र विद्रोह के आधार पर। मतलब हुआ यह था ना कि बयालीसवां संविधान संशोधन या इंदिरा गांधी के टाइम में जो आपातकाल लगा था ना, उसमें लोगों को उन्नीस वाला भी बंद कर दिया गया, मतलब काफ़ी दिक्कत हो रहा था। तब फिर चौवालीसवां संविधान संशोधन मोरारजी देसाई के टाइम में उन्होंने कहा कि अगर आपातकाल लगाना है तो लगाओ, पर आर्टिकल नाइनटीन जो हमारा मूल अधिकार है वो तभी मतलब निलंबित होगा जब कोई बाह्य आक्रमण हो गया है। सिंपल अगर देश में विद्रोह हो रहा है तो उसके आधार पर उसको नहीं किया जाएगा, ठीक है ना। दूसरे, केवल उन विधियों को जो आपातकाल से संबंधित है चुनौती नहीं दी जा सकती तथा ऐसे विधियों के अंतर्गत दिए गए कार्यकारी निर्णय को भी चुनौती नहीं दी जा सकती। अन्य मूल अधिकारों का निलंबन, जैसे अनुच्छेद उन्नीस तीन सौ उनसठ राष्ट्रपति को आपातकाल में मूल अधिकार को लागू करने के लिए न्यायालय जाने के अधिकार को निलंबित करने के लिए अधिकृत करता है। अतः तीन सौ उनसठ के अंतर्गत मूल अधिकार नहीं अपितु उनका लागू होना निलंबित होता है। वास्तविक रूप से ये अधिकार जीवित रहते हैं, केवल इनके तहत उपचार निलंबित होता है। बात तो वही हो गया ना, मतलब काम होगा ही नहीं तो फिर क्या फायदा।
यह निलंबन उन्हीं मूल अधिकारों से संबंधित होता है जो राष्ट्रपति के आदेश में वर्णित होता है। जब राष्ट्रपति का आदेश प्रभावी होता है तो राज्य उस मूल अधिकार को रोकने व हटाने के लिए कोई भी विधि बना सकता है या कार्यालय कदम, कार्यकारी कदम उठा सकता है। ऐसे किसी भी विधि या कार्य को इस आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती कि यह संबंधित मूल अधिकार से साम्य नहीं रखता। इस विधि के प्रभाव में किए गए विधायी या कार्यकारी कार्यों को आदेश समाप्ति के उपरांत चुनौती नहीं दी जा सकती। बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर अनुच्छेद तीन सौ उनचालीस, तीन सौ उनसठ के क्षेत्र में दो प्रतिबंध लगाता है। प्रथम, राष्ट्रपति अनुच्छेद 20 तथा अनुच्छेद 21 के अंतर्गत दिए गए अधिकारों को लागू करने के लिए न्यायालय में जाने के अधिकार को निलंबित नहीं कर सकता, यानी अपराध के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण का अधिकार तथा प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार आपात से भी प्रभावित होता है। द्वितीय, केवल इन्हीं विधियों को चुनौती से संरक्षण प्राप्त है जो आपातकाल से संबंधित है, इन विधियों व कार्यों को नहीं जो उसके तहत बनाए गए हैं। अब यहाँ आगे अनुच्छेद तीन सौ अंठावन और तीन सौ उनसठ में क्या अंतर है वो दिया गया है। तो अनुच्छेद तीन सौ अंठावन केवल अनुच्छेद 19 के अंतर्गत मूल अधिकार से संबंधित है, जबकि तीन सौ उनसठ उन सभी मूल अधिकारों से संबंधित है जिनका राष्ट्रपति के आदेश द्वारा निलंबन हो जाता है। अनुच्छेद तीन सौ अंठावन स्वतः ही आपातकाल की घोषणा होने पर अनुच्छेद 19 के अंतर्गत के मूल अधिकारों को निलंबित कर देता है। वहीं दूसरी ओर अनुच्छेद तीन सौ उनसठ जो है वो मूल अधिकारों का निलंबन स्वतः नहीं करता, यह राष्ट्रपति को शक्ति देता है कि वह मूल अधिकारों को निलंबन को लागू करे, मतलब जिस चीज को कहेगा राष्ट्रपति उसको कर दिया जाएगा। अनुच्छेद तीन सौ अंठावन केवल बाह्य आपातकाल, मतलब जब कोई दूसरा देश आक्रमण कर दे, में लागू होगा, न कि आंतरिक आपातकाल जैसे कि सशस्त्र विद्रोह के कारण, तो ऐसा नहीं होगा। दूसरी ओर अनुच्छेद तीन सौ उनसठ जो है बाह्य तथा आंतरिक दोनों आपातकाल में लागू होता है। अनुच्छेद तीन सौ अंठावन अनुच्छेद 19 को आपातकाल की संपूर्ण अवधि के लिए निलंबित कर देता है, जबकि अनुच्छेद तीन सौ उनसठ मूल अधिकारों के निलंबन को राष्ट्रपति द्वारा उल्लेखित की गई अवधि के लिए लागू करता है। यह अवधि संपूर्ण आपातकालीन अवधि या अल्पावधि भी हो सकता है। अनुच्छेद तीन सौ अंठावन संपूर्ण देश में तथा अनुच्छेद तीन सौ उनसठ संपूर्ण देश अथवा किसी भी भाग में लागू हो सकता है। अनुच्छेद तीन सौ अंठावन सीधा समझो, अनुच्छेद तीन सौ अंठावन होगा वो उन्नीस से रिगार्डिंग है मूल अधिकार से, और तीन सौ उनसठ वाले में बीस और इक्कीस निलंबित लागू नहीं होता है।
अनुच्छेद तीन सौ अंठावन राज्य को अनुच्छेद 19 के अंतर्गत मूल अधिकारों से साम्य नहीं रखने वाले नियम बनाने का अधिकार देता है, जबकि अनुच्छेद तीन सौ उनसठ केवल उन्हीं मूल अधिकारों के संबंध में ऐसा कार्य करने का अधिकार देता है जिसे राष्ट्रपति के आदेश द्वारा निलंबित किया गया है। अनुच्छेद तीन सौ बावन के अधीन बाह्य आक्रमण के आधार पर आपातकाल की प्रथम घोषणा चीनी आक्रमण के समय 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में किया गया था। यह उद्घोषणा 10 जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ को वापस लिया गया, मतलब बासठ से अड़सठ, कितना लंबा समय तक था। दूसरी बार आपात की उद्घोषणा 3 दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को पाकिस्तान के युद्ध के समय लिया गया था। तीसरी बार राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा 26 जून 1975 को आंतरिक गड़बड़ी की आशंका के आधार पर किया गया था। ये वह इंदिरा गांधी के टाइम में इलाहाबाद से फैसला आया था, अगर हिस्ट्री पढ़े होगे तो समझते होगे। दूसरी तथा तीसरी उद्घोषणा को मार्च 1977 में वापस लिया गया था। आगे राज्य में राष्ट्रपति शासन, तीन पढ़े थे ना, अब राष्ट्रपति शासन, अब पढ़ेंगे उसके बाद वित्तीय आपात। तो अभी हमारा राष्ट्रपति शासन जो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अधीन राष्ट्रपति किसी राज्य में यह समाधान हो जाने पर कि राज्य की संवैधानिक तंत्र विफल हो गया है अथवा राज्य संघ की कार्यपालिका में किन्हीं निर्देशों के अनुपालन करने में असमर्थ रहता है तो आपात स्थिति की घोषणा की जाती है। राज्य में आपात की घोषणा के बाद संघ न्यायिक कार्य छोड़कर राज्य प्रशासन के कार्य अपने हाथ में ले लेता है। राज्य में आपात उद्घोषणा की अवधि दो मास होती है, इससे अधिक के लिए संसद से अनुमति लेनी होगी, तब यह छः मास तक होगी। अधिकतम तीन वर्ष तक यह एक राज्य में परिवर्तन रह सकता है, इससे अधिक के लिए संविधान में संशोधन करना पड़ता है, मतलब तीन वर्ष मैक्सिमम है। सर्वप्रथम 20 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन में पंजाब राज्य में अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का प्रयोग किया गया था। ये भार्गव मंत्रिमंडल के पतन के कारण। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि पहली बार राष्ट्रपति शासन कहाँ लगा था, तो पंजाब में लगा था उन्नीस सौ इक्यावन में। सर्वाधिक समय तक अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का प्रयोग जम्मू कश्मीर राज्य में रहा, नब्बे से लेकर छियानवे तक। आगे आपका वित्तीय आपात अनुच्छेद तीन सौ साठ। वित्तीय आपात अनुच्छेद तीन सौ साठ के तहत वित्तीय आपात की उद्घोषणा राष्ट्रपति द्वारा तब की जाती है जब उसे विश्वास हो जाता है कि ऐसी स्थिति विद्यमान है जिसके कारण भारत में वित्तीय स्वतंत्रता या साख को खतरा है। वित्तीय आपात की घोषणा के दो महीने के भीतर संसद के दोनों सदनों के सम्मुख रखना होगा, उनकी स्वीकृति प्राप्त करना आवश्यक है। याद रखिएगा दो महीना पहले, ये एनटीपीसी में पूछ लिया प्रश्न है, कितने महीना पहले, तो दो महीना पहले। वित्तीय आपात की घोषणा उस समय की जाती है जब लोकसभा विघटित हो तो दो महीने के भीतर राज्यसभा की स्वीकृति मिलने के उपरांत वो आगे भी लागू रहेगी, किंतु नवनिर्वाचित लोकसभा द्वारा उसकी प्रथम बैठक के आरंभ से तीस दिन के भीतर ऐसी घोषणा की स्वीकृति आवश्यक है। इसकी अधिकतम समय सीमा निर्धारित नहीं की गई है। यानी एक बार यदि इसे संसद के दोनों सदनों में मंजूरी प्राप्त हो जाए तो वित्तीय आपात अनिश्चित काल के लिए तब तक प्रभावी रहेगा जब तक इसे वापस ना लिया जाए। राष्ट्रपति वित्तीय आपात की घोषणा को किसी समय वापस ले सकता है। वित्तीय आपात का प्रभाव। उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश और संघ तथा राज्य सरकार के अधिकारियों के वेतन में कमी की जा सकती है। राष्ट्रपति आर्थिक दृष्टि से किसी भी राज्य सरकार के निर्देश को निर्देश देता है। राष्ट्रपति को यह अधिकार प्राप्त हो जाता है कि वह राज्य सरकारों को यह निर्देश दे कि राज्य के समस्त वित्त विधेयक उसकी स्वीकृति से विधानसभा में प्रस्तुत किया जाए। राष्ट्रपति केंद्र और राज्य में धन संबंधी विभाजन के प्रावधानों में आवश्यक संशोधन कर सकता है। आगे अब देखो दिया गया है यहाँ पे अनुच्छेद 370 के बारे में, ठीक ना, इसको हटा दिया गया है। तो ये एक्सरसाइज हमारे तैंतीसवां एक्सरसाइज जो है हमारे लिए अब थोड़ा भी इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इसको हम स्किप करते हैं। पर अगर आप लोगों को लगे कि इसको कंप्लीट किया जाए तो कमेंट कर देना, हम इसको फिर से कंप्लीट कर देंगे, ठीक ना। अभी हम चौंतीसवें एक्सरसाइज पे आते हैं। चौंतीसवां एक्सरसाइज है भारत के राष्ट्रीय चिन्ह। भारत के राष्ट्रीय चिन्ह, राष्ट्रीय प्रतीक मतलब नेशनल सिंबल भारत का। चलो इसको हम यहाँ पे स्किप कर देते हैं, ठीक ना, मतलब ये जो है ना अगले वीडियो में कवर कर लेंगे। आज का जो हमारा नेशनल वाला था ना वो आपातकाल वो सब काफ़ी टफ था उसको याद करना, तो हो सकता है बहुत बच्चे स्टार्टिंग में दो मिनट देखे होंगे और उसको छोड़ दिए होंगे, तो उनको ये लेसन छूट जाएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसको हम अगले वीडियो में कवर कर लेते हैं। ओके, यहाँ वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज आपका दो वीडियो आ जाएगा, शाम में डाल देंगे हम, और ताकि फास्ट में कंप्लीट हो जाए। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं लूसेंट सामान्य ज्ञान, जिसमें हमारा चल रहा है संविधान, भारतीय संविधान। चौंतीसवां एक्सरसाइज पढ़ेंगे हम, जो कि है भारत के राष्ट्रीय चिन्ह। साथ ही आगे भी कोई एक्सरसाइज होगा उसको भी हम कंप्लीट करेंगे और तीन से चार वीडियो आपका बनेगा, आपका संविधान कंप्लीट हो जाएगा, फिर MASTER VIDEO आ जाएगा, उसको भी देख लेना। साथ ही आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो नहीं मिल पाता है, पीडीएफ नहीं मिल पाता है, तो Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। और अगर मेरे से बातचीत करना हो ना, कुछ कहना हो, तो उसके लिए आप Telegram, सॉरी Telegram पे तो मैसेज नहीं होता, Instagram पे होता है, Instagram पे फॉलो कर लो, वहाँ आप मुझे मैसेज कर पाओगे, मैं भी रिप्लाई दूंगा, ठीक ना। तो यहाँ पे भारत के राष्ट्रीय चिन्ह पढ़ते हैं। अभी दिया गया राष्ट्रीय प्रतीक, राष्ट्रीय प्रतीक नेशनल सिंबल।
ये कहाँ से लिया गया है? तो सारनाथ स्थित अशोक के सिंह स्तंभ के शीर्ष भाग से लिया गया है, जो कि भारत सरकार ने इसे 26 जनवरी 1950 में अपनाया। बहुत इंपॉर्टेंट है। एट फर्स्ट तो ये कि राष्ट्रीय प्रतीक कहाँ से लिया गया है, तो अशोक स्तंभ से, सारनाथ स्थित जो है। और ये भारत सरकार या संविधान सभा ने इसे 26 जनवरी 1950 को अपनाया। प्रतीक के नीचे मुंडको उपनिषद में लिखा सूत्र सत्यमेव जयते देवनागरी लिपि में अंकित है। क्या लिखा है? सत्यमेव जयते, जो कहाँ से लिया गया है? मुंडको उपनिषद से। शासकीय कार्यों में प्रयोग के लिए के लिए जाने वाला जो राष्ट्रीय प्रतीक अलग-अलग रंग के होते हैं। नीला राष्ट्रीय प्रतीक भारत के मंत्रियों द्वारा, लाल राष्ट्रीय प्रतीक राज्यसभा के सदस्यों के व अधिकारियों के द्वारा, हरा राष्ट्रीय प्रतीक लोकसभा के सदस्यों द्वारा उपयोग किया जाता है। इसको फिर से रिपीट करेंगे हम। नीला राष्ट्रीय प्रतीक जो होगा वो मंत्री के द्वारा, लाल राष्ट्रीय प्रतीक जो होगा वो राज्यसभा का सदस्य व अन्य अधिकारी के द्वारा, और हरा रंग का लोकसभा के लिए उपयोग किया जाता है। क्लियर। आगे नोट में दिया गया है, भारत के राज्य चिन्ह का उपयोग भारत के राजकीय अधिनियम 2005 के तहत नियंत्रित होता है। आगे आपका दूसरा है राष्ट्रीय ध्वज, नेशनल फ्लैग। तीन पट्टियों वाला तिरंगा गहरा केसरिया जो कि ऊपर में है, बीच में सफेद और गहरा रंग, गहरा हरा रंग ये नीचे होता है। सफेद पट्टी के बीच में नीले रंग का चक्र है जिसमें 24 तिलियां हैं तथा इसे सारनाथ ने अशोक के सिंह स्तंभ पर बने चक्र से लिया है। ध्वज की लंबाई चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ध्वज की लंबाई चौड़ाई का अनुपात कितना है? तीन अनुपात दो है। भारत के संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप 22 जुलाई 1947 को अपनाया। राष्ट्रीय ध्वज का केसरिया रंग जागृति, शौर्य व त्याग का, सफेद रंग सत्य एवं पवित्रता और हरा रंग जीवन समृद्धि का प्रतीक है। राष्ट्रीय ध्वज को संविधान सभा में हंसा मेहता ने प्रस्तुत किया था। काफी इंपॉर्टेंट है ये। राष्ट्रीय ध्वज को संविधान सभा में किसने प्रस्तुत किया था? हंसा मेहता, हंसा मेहता। भारतीय ध्वज संहिता 2002 के अनुसार सभी भारतीय नागरिकों एवं निजी संस्थानों आदि को भी राष्ट्रीय ध्वज प्रदर्शन करने का अधिकार है। कुछ कुछ रूल है, ठीक ना, लेकिन फहराने का अधिकार है। जनवरी 2014 ईस्वी को एक महत्वपूर्ण विनिर्माण में उच्चतम न्यायालय, उस टाइम में मुख्य न्यायाधीश वी एन खरे थे, उनकी अध्यक्षता में यह घोषणा किया गया कि संविधान के अनुच्छेद 19 के फर्स्ट के अ के अधीन राष्ट्रीय ध्वज फहराना नागरिकों का मूल अधिकार है, नागरिकों का मूल अधिकार है।
राष्ट्रीय ध्वज को राष्ट्रीय शोक के समय झुका दिया जाता है। राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति के निधन हो जाने पर संपूर्ण देश में राष्ट्रीय ध्वज को 12 दिनों तक झुका दिया जाता है। पूर्व राष्ट्रपति, पूर्व प्रधानमंत्री एवं पूर्व उपराष्ट्रपति के निधन हो जाने पर सात दिनों के लिए राष्ट्रीय ध्वज को झुका दिया जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि जो कार्यरत प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति या ये मरेंगे तो चौ बारह दिनों तक, और जो भूतपूर्व रहेंगे उनके लिए सात दिनों तक झुकाया जाएगा। प्रसिद्ध झंडा गीत ऊंचा सदा रहे हमारा झंडा ऊंचा सदा रहे हमारा, ये किसने लिखा था? श्यामलाल गुप्त प्रसाद ने या श्यामलाल प्रसाद गुप्त ने। भारत के राष्ट्रीय ध्वज का पहली बार प्रदर्शन 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की मध्य रात्रि में हुआ था, 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। आगे अब हमारा राष्ट्रीय गान है, नेशनल एंथम। राष्ट्र रविंद्रनाथ ठाकुर द्वारा मूल रूप से बंगला में रचित जनगण मन की हिंदी संस्करण को संविधान ने 24 जनवरी 1950, ये 24 जनवरी 1950 को है, जबकि नेशनल सिंबल जो हम पढ़े वो कब लिया गया? 26 जनवरी 1950, ठीक ना। और जो झंडा था ना वो 22 जुलाई को लिया गया, इसलिए 22 जुलाई को हम लोग मनाते हैं झंडा दिवस। तो सबका डेट थोड़ा याद रखना। तो 24 जनवरी 1950 को भारत का राष्ट्रीय गान स्वीकार किया गया। इसके गायन में बावन सेकेंड तथा संक्षिप्त अवधि 20 सेकेंड है, जिससे इसकी प्रथम और अंतिम पंक्ति गाई जाती है। यह सर्वप्रथम 27 दिसंबर 2011 को भारतीय कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता पंडित विशन नारायण दत्त ने किया था, उस टाइम गाया गया था। इसे रविंद्रनाथ ठाकुर ने 1912 में तत्वबोधिनी में भारत भाग्य विधाता शीर्षक से प्रकाशित किया तथा 1919 ईस्वी में मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया के नाम से अंग्रेजी में अनुवाद किया, वही जनगण मन को। राष्ट्रीय गान के वाता राष्ट्रीय गान के वर्तमान संगीतमय धुन को बनाने का श्रेय कैप्टन राम सिंह ठाकुर, जो कि आईएनए के सिपाही थे, इनको जाता है। अब आया राष्ट्रीय गीत, नेशनल सॉन्ग। बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास आनंद मठ में इन्हीं के द्वारा रचित वंदे मातरम को राष्ट्रीय गीत के रूप में 26 जनवरी 1950 को स्वीकार किया गया। इसे सर्वप्रथम अठारह सौ छियानवे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन, जिस टाइम में अध्यक्षता रहमतुल्लाह सयानी कर रहे थे, उस टाइम ये गाया गया था। इस गीत को गाने के समय एक मिनट और पाँच सेकंड है। किसी भी व्यक्ति को राष्ट्रीय गीत गाने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। क्लियर? आगे नोट में दिया गया है कि भारतीय संसद के अधिवेशन का प्रारंभ जनगण मन से और समापन वंदे मातरम से होता है। काफी इंपॉर्टेंट है यह प्रश्न, दोनों में कंफ्यूज नहीं करना कि जब प्रारंभ होगा तब होता है जनगण मन राष्ट्रीय गान, और जब समापन होता है तब होता है वंदे मातरम राष्ट्रीय गीत।
आगे राष्ट्रीय कैलेंडर, जो कि ग्रेगोरियन कैलेंडर जो हमारा अभी जनवरी फरवरी वो है, ठीक ना। तो ग्रेगोरियन कैलेंडर के साथ देश भर के लिए शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग को सरकारी प्रयोग के लिए 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी को अपनाया गया, जिसका पहला महीना चैत होता है। प्रश्न आपसे ऐसे आएगा कि शक संवत को सरकारी प्रयोग के लिए कब अपनाया गया या मान्यता कब मिला, तो उन्नीस सौ सत्तावन, बाईस मार्च उन्नीस सौ सत्तावन। इसका पहला महीना कौन सा आता है? चैत आता है। यह सामान्यतः सामान्य वर्ष में 22 मार्च को एवं लिप वर्ष में 21 मार्च को प्रारंभ होता है। कौन सा? शक संवत वाला। और जनवरी फरवरी तो पता ही है, पहला महीना जनवरी, ये होता है ग्रेगोरियन कैलेंडर। जापान में चलता है विक्रम संवत, सॉरी जापान नहीं, नेपाल में चलता है विक्रम संवत। आगे हमारा राष्ट्रीय पुष्प है, राष्ट्रीय पुष्प, सबका बॉटनिकल नेम याद कर लेना। भारत का राष्ट्रीय पुष्प क्या है? कमल है, दिया गया है यहाँ पे। नीलम्बो न्यूसीफेरा गार्टन, हमको नीलम्बो न्यूसीफेरा बस याद रहता है, गार्टन में भूल जाता हूँ। नीलम्बो न्यूसीफेरा, नीलम्बो न्यूसीफेरा जो है वो कमल का बॉटनिकल नेम है। राष्ट्रीय पक्षी पावो क्रिस्टेटस मयूर है, मयूर। राष्ट्रीय पशु बाघ, पैंथेरा टिग्रिस, पैंथेरा टिग्रिस। ये जो आगे लीनियस लिखा है ना, लीनियस इसका खोज किया था इसलिए लीनियस लिखा है, एल I N English में लिखा रहता है। राष्ट्रीय फल मैग्नीफेरा इंडिका यानी आम। राष्ट्रीय वृक्ष बरगद, फाइकस, फाइकस भी याद रखो काम चल जाएगा, फाइकस बेथालेसिस, फाइकस बेथालेंसिस ये राष्ट्रीय वृक्ष है बरगद। राष्ट्रीय नदी जो है वो गंगा नदी को घोषित किया गया 4 नवंबर 2008 को। और साथ ही राष्ट्रीय जलीय जीव काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, ये 2009 में लिया गया गंगा डॉल्फिन जो है उसको कहा जाता है राष्ट्रीय जलीय जीव। राष्ट्रीय जलीय जीव जो है गंगा डॉल्फिन, उसका बोटनिकल नाम क्या है? प्लाटिनिस्टा गैंगेटिक। यहाँ पे गंगा लिखा है ना, गंगे, तो काम चल जाएगा आपका, प्लास्टिनिटा गैंगेटिक, ठीक ना। ऐसी याद रखना, गंगा में बहुत प्लास्टिक हो गया तो प्लास्टिनिटा गैंगेटिक, ठीक ना। 2009 में घोषित किया गया था, ये भी इंपॉर्टेंट है। अभी जो एनटीपीसी एग्जाम हो रहा था ना, उसमें ये सब पूछ रहा है कि व्हाट्सएप इंडिया में कब आया, इस टाइप का प्रश्न सब, तो इस भी सब इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय विरासत पशु हाथी भारत का विरासत पशु है, जिसका क्या होता है? एलिफाइस इंडिका, एलिफाइस इंडिका। आगे पैंतीसवां एक्सरसाइज है हमारा, संसद की वित्तीय समितियां। संसद की वित्तीय समितियां जो अलग अलग बनाया जाता है। सबसे पहला इसे प्रकलन समिति है, सबसे बड़ा समिति यही होता है प्रकलन समिति, जिसमें सबसे अधिक मेंबर होते हैं, तीस मेंबर। तो इस समिति में लोकसभा के तीस सदस्य होते हैं, जिसमें राज्यसभा के सदस्यों को शामिल नहीं किया जाता। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न आज ऐसे आ जाएगा कि कौन सी संसद की समितियों में राज्यसभा का कोई सदस्य नहीं होता है, तो प्रकलन समिति, और सबसे बड़ा भी है तो इसलिए इंपॉर्टेंट तो बन ही जाता है ये। प्रकलन समिति सबसे बड़ी संसदीय समिति है। समिति के सदस्यों का चुनाव प्रत्येक वर्ष अनुपातिक प्रतिनिधित्व के अनुसार एकल संक्रमणीय मत के माध्यम से किया जाता है। इसके सदस्यों का कार्यकाल एक वर्ष का होता है। प्रत्येक वर्ष मई में सीमित मई में समिति का कार्यकाल प्रारंभ होता है तथा अगले वर्ष 30 अप्रैल को यह समाप्त हो जाता है। ये हुआ प्रकलन समिति।
समिति का अध्यक्ष लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा मनोनीत किया जाता है, किंतु यदि लोकसभा का उपाध्यक्ष इस समिति में चुना जाता है तो फिर वही समिति का अध्यक्ष होता है। समझ गए? अगर उपाध्यक्ष जो होगा लोकसभा का, उसी को हम प्रकलन समिति का सदस्य बना देंगे तो ऑटोमेटिक वो उसका अध्यक्ष बन जाएगा। लेकिन अगर उपाध्यक्ष नहीं गया है तो लोकसभा अध्यक्ष जिसको चुनेगा उसको बना दिया जाएगा। यह समिति सरकारी खर्च में कैसे कमी लाई जाए, संगठन में कैसे कुशलता लाई जाए और तथा प्रशासन को कैसे सुधार किया जाए, इस विषयों पर रिपोर्ट देती है। प्रकलन समिति के प्रतिवेदन पर सदन में बहस नहीं होता, परंतु यह समिति अपने कार्य वर्ष भर रहती है और अपना दृष्टिकोण संसद के समक्ष रखती है। तो मतलब ये कहता है, ठीक ना, संसद उसका माने नहीं माने वो अलग बात है, इसका काम है इसको आगाह कर देना कि भाई ऐसा प्रॉब्लम चल रहा है, आप संभल जाओ, ठीक है ना, संभाल लो। आगे दूसरा है आपका लोक लेखा समिति, काफ़ी इंपॉर्टेंट है लोक लेखा समिति। प्रकलन समिति का जुड़वा बहन के रूप में ज्ञात इस समिति में 22 सदस्य होते हैं, जिसमें 15 सदस्य लोकसभा द्वारा तथा 5 सदस्य राज्यसभा द्वारा एक वर्ष के लिए निर्वाचित किए जाते हैं। इसे लघु लोकसभा भी कहते हैं। इसे लघु लोकसभा कहते हैं किसको? लोक लेखा समिति को। समिति के सदस्यों का संसद द्वारा प्रतिवर्ष अनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर एकल संक्रमणीय मत प्रणाली की सहायता से चयन हो, जैसे राष्ट्रपति को होता है ना वैसे ही होता है। इस समिति के अध्यक्ष का मनोनयन लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है तथा लोकसभा सचिवालय इस समिति के कार्यकाल की कार्यालय की भूमिका अदा करते हैं। उन्नीस सौ सड़सठ में प्रथम बार श्री मनु मसानी विरोधी दल के नेता बने थे, जो उन्हें लोक लेखा समिति का अध्यक्ष भी मनोनीत कर लिया गया तथा या और उसी समय से विरोधी दल के सदस्यों में से किसी सदस्य को इस समिति का अध्यक्ष मनोनीत करने की परंपरा शुरू हो गई। मतलब ये कोई संविधान में नहीं है, बस शुरू हो गया। लोक लेखा समिति में राज्यसभा के सदस्यों को सह सदस्य माना जाता है तथा उसे मत देने का अधिकार प्राप्त नहीं है। फिर से रिपीट कर लो इसको, लोक लेखा समिति में राज्यसभा के सदस्यों को सह सदस्य तो बनाया जाता है पर उसे मत देने का अधिकार नहीं होता। आगे दिया गया अपना लोक लेखा समिति का मुख्य कार्य, मतलब इसका काम क्या है। यह समिति भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक द्वारा दिया गया लेखा परीक्षण संबंधी प्रतिवेदनों की जांच करता है। भारत सरकार के व्यय के लिए सदन द्वारा प्रदान की गई राशियों का विनियोग दर्शाने वाली लेखाओं की जांच करना, संसद द्वारा प्रदान की गई धनराशि के आंतरिक धनराशि को व्यय किया गया हो तो समिति उन परिस्थितियों की जांच करता है जिसके कारण अतिरिक्त व्यय करना पड़ा हो। समिति राष्ट्रपति के वित्तीय मामलों की संचालन में अपव्यय, भ्रष्टाचार और कुशलता की कमी लाने का प्रमाण को खोज सकती है। नोट दिया गया है, लोकलेखा समिति अपना प्रतिवेदन लोकसभा को देता है, जिससे कि जो अनियमितताएं जिसके ध्यान में आई है उन पर संसद में बहस हो और उस पर तबाही कदम मतलब उस पर प्रवाही कदम उठा सके। आगे आपका तीसरा पॉइंट दिया गया, सरकारी उपक्रमों की समिति।
कृष्ण मेनन समिति की संस्तुति पर उन्नीस में सार्वजनिक उपक्रमों पर नियंत्रण के लिए लोकसभा ने सार्वजनिक उपक्रम समिति की व्यवस्था की। इस समिति में 22 सदस्य होते हैं, जिनमें से 12 लोकसभा तथा 7 राज्यसभा द्वारा अनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय मत पद्धति द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। कोई भी मंत्री इस समिति का सदस्य नहीं होता। प्रत्येक वर्ष मई के प्रारंभ में इस समिति का गठन किया जाता है। समिति का अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष द्वारा नामजद किया जाता है। समिति का अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष द्वारा नामजद किया जाता है। इस समिति के निम्न कार्य है। पहला है सरकारी उपक्रमों के प्रतिवेदनों और लेखाओं की तथा उन पर नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के प्रतिवेदनों की जांच करना, ऐसे विषयों की जांच करना जो सदन या अध्यक्ष द्वारा निर्दिष्ट किया जाए। चौथा दिया गया पॉइंट इसमें कुछ अन्य प्रमुख समितियां, जिसमें पहला है कार्य मंत्रणा समिति। लोकसभा की कार्य मंत्रणा समिति के अध्यक्ष सहित पंद्रह सदस्य होते हैं। लोकसभा का अध्यक्ष इसका पदेन अध्यक्ष होता है। राज्यसभा का कार्य मंत्रणा समिति में अपनी सभा का सभापति इसका पदेन सभापति होता है। गैर सरकारी सदस्यों के विधायकों तथा संकल्प संबंधी समिति, इसका गठन लोकसभा में किया जाता है। इस समिति में पंद्रह सदस्य होते हैं। लोकसभा का उपाध्यक्ष इस समिति का अध्यक्ष होता है। नियम समिति, लोकसभा की लोकसभा की नियम समिति में लोकसभा अध्यक्ष सहित पंद्रह सदस्य होते हैं, जबकि राज्यसभा की नियम समिति में सभापति एवं उपसभापति सहित पंद्रह सदस्य होते हैं। लोकसभा अध्यक्ष एवं राज्यसभा के सभापति अपने अपने सदन की समितियों का पदेन अध्यक्ष होते हैं। क्लियर। अनुसूचित जातियां और अनुसूचित जनजातियों के कल्याण संबंधी समिति है, जिसमें तीस सदस्य शामिल किए जाते हैं, जिसमें बारह सॉरी बीस जो होता है वो लोकसभा से और दस होता है राज्यसभा से, टोटल तीस होता है। ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। ग्रंथालय समिति, इसमें नौ सदस्य होते हैं, लोकसभा से छह मनोनीत होता है और राज्यसभा के द्वारा तीन मनोनीत होता है। इस समिति का गठन प्रत्येक वर्ष किया जाता है। आगे जो हमारा एक्सरसाइज है वो है पंचायती राज। इसको भी हम इसी में कंप्लीट करेंगे, क्योंकि मेरा टारगेट है बुक को जितना फास्ट हो सके ना, जितना भी बुक हो सके मैं उसको उतना फास्ट चाहता हूँ कंप्लीट कर ले, ताकि मतलब कोई भी बुक ढूंढो आप यहाँ पे मिल जाए आपको, ठीक ना। तो अभी छत्तीसवां पढ़ते हैं पंचायती राज। लॉर्ड रिपन का बहुत इंपॉर्टेंट है ये पंचायती राज, ठीक ना। तो जो पीछे छोड़ दिए हो गया ना आधा वीडियो देख के कि इंपॉर्टेंट नहीं है, तो समझो उसका पंचायती राज इंपॉर्टेंट टॉपिक छूट गया। लॉर्ड रिपन का अठारह सौ बेरासी ईस्वी का संकल्प स्थानीय स्वशासन के लिए मैग्ना कार्टा की हैसियत रखता है। रिपन को भारत में अस्थायी स्वशासन का पिता कहा जाता है, काफी इंपॉर्टेंट है। भारत में स्थानीय स्वशासन का पिता किसे कहा जाता है? लॉर्ड रिपन को। लॉर्ड रिपन को इन्होंने पंचायती राज्य मतलब स्थानीय स्वशासन के लिए अठारह सौ बेरासी में मैग्ना कार्टा लाया था।
पंचायती राज व्यवस्था का मूल उद्देश्य विकास की प्रक्रिया में जन भागीदारी को सुनिश्चित करना तथा लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण को बढ़ावा देना है। पंचायती राज का शुभारंभ स्वतंत्र भारत में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा राजस्थान राज्य के नागौर जिले में हुआ था। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ। ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने आंध्र प्रदेश राज्य में पंचायती राज प्रारंभ किया। कहाँ पे? आंध्र प्रदेश। यहाँ पे कुछ पंचायती राज व्यवस्था में सुधार के लिए समिति है, बलवंत राय मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, पीवी के राय समिति, एल एम सिंघवी समिति, चौसठवां संविधान संशोधन, तिहत्तरवां संविधान संशोधन। ये सब पंचायती राज से संबंधित है। तिहत्तरवां हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में और चौसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी में। पंचायत को यदि किसी विधि के अधीन पहले ही विघटित नहीं कर दिया जाता है तो उसकी अवधि अपने प्रथम अधिवेशन के लिए नियत तारीख के पाँच वर्ष होगी। नियत तारीख से पाँच वर्ष होगी। ये दिया गया अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के डॉ में। यदि किसी पंचायत को समय पूर्व विघटित कर दिया जाता है तो इसका गठन निर्वाचन छः महीने के भीतर शेष बचे हुए अवधि में कराया जाता है। किंतु यदि पंचायत ऐसे समय भी विघटित किया जाता है जब उसकी अवधि छः महीने से कम बची हो तो शेष अवधि के लिए निर्वाचन कराना जरूरी नहीं होता। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस का पहले तो ये याद करो कि ये पंचायती राज से संबंधित है, दो सौ तैंतालीस, ठीक ना। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस चौ के अनुसार पंचायत का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितना है? इक्कीस वर्ष है। ये एनटीपीसी में पूछ लिया था, दो हज़ार इक्कीस वाले एनटीपीसी में पूछा गया प्रश्न है ये कि पंचायती राज का सदस्य बनने के लिए मिनिमम आयु कितना है, तो इक्कीस वर्ष है, इक्कीस वर्ष। आगे यहाँ पे दिया गया तिहत्तरवां संविधान संशोधन, जो भी पढ़े हैं, तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायती राज से संबंधित है। इसके द्वारा संविधान के भाग नौ अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के क से लेकर नौ तक कुल सोलह अनुच्छेद हैं और अनुसूची ग्यारह में प्रावधान किया गया। अनुसूची ग्यारह का संबंध किससे है? तो पंचायती राज से। नोट दिया गया वर्ष उन्नीस सौ छियासी में गठित एल एम सिंघवी समिति की सिफारिश के आधार पर तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। काफी इंपॉर्टेंट है। कौन से संविधान संशोधन के अंतर्गत पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा प्राप्त हुआ? तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के अकॉर्डिंग। वर्तमान में पंचायती राज व्यवस्था नागालैंड, मेघालय, मिजोरम राज्य को छोड़कर अन्य सभी राज्यों में तथा दिल्ली को छोड़कर अन्य सभी केंद्र शासित प्रदेशों में लागू है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन की मुख्य बातें दी गई है, जिसे पहला बात यह है कि इसके द्वारा पंचायती राज्य के त्रिस्तरीय ढांचे का प्रावधान किया गया है। ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत, प्रखंड स्तर पर पंचायत समिति, जिला स्तर पर जिला पार्षद का गठन वाली व्यवस्था की गई है। पंचायती राज संस्था के प्रत्येक स्तर में एक तिहाई स्थानों पर महिलाओं के लिए आरक्षण व्यवस्था की गई है। इसका कार्यकाल पाँच वर्ष निर्धारित किया गया है। पंचायत भंग होने पर छह माह के अंदर निर्वाचन होगा। राज्य की संचित निधि से इन संस्थाओं के अनुदान देने की व्यवस्था की गई है।
अब नोट में है कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन के बाद पंचायती राज अधिनियम का निर्माण करने वाला प्रथम राज्य कौन सा है? कर्नाटक। बहुत इंपॉर्टेंट। तिहत्तरवां संविधान संशोधन के बाद पंचायती राज अधिनियम निर्माण करने वाला पहला राज्य कौन सा बना? कर्नाटक। आगे है चौहत्तरवां संविधान संशोधन। तो चौहत्तरवां संविधान संशोधन नगर पालिकाओं से संबंधित है, जिसके द्वारा संविधान के भाग नौ के क अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस में तो से लेकर छह तक, मतलब यह भी, तथा बारहवीं अनुसूची में प्रावधान किया गया है। नगर पालिकाओं को बारहवीं अनुसूची में कुल अठारह विषयों पर कानून बनाने की शक्ति प्रदान की गई है। कितने विषयों पर? अठारह विषयों पर। चौहत्तरवां संविधान संशोधन का प्रमुख बात क्या सब है? तो नगर पालिकाओं में महिलाओं की संख्या एक बटे तीन जो होगा आरक्षित होगा। नगर पालिकाओं में अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए भी आरक्षण की व्यवस्था की गई है। नगरीय संस्थानों का कार्यकाल पाँच वर्ष का होगा। विघटन की स्थिति में छः माह के अंदर चुनाव कराना होगा। नगर पालिका के प्रभाव, नगर पंचायत ऐसे ग्रामीण क्षेत्र में जो नगर क्षेत्र में परिवर्तित हो रहा हो। दूसरा नगर परिषद छोटे नगर क्षेत्र के लिए, नगर निगम बड़े नगर क्षेत्र के लिए। नोट में दिया गया है, नगर निगम की स्थापना सर्वप्रथम मद्रास में 29 सितंबर सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी में किया गया था। सोलह सौ सतासी में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने मद्रास में नगर निगम बनाने की अनुमति दी। अब यहाँ सैंतीसवां एक्सरसाइज दिया गया है, महत्वपूर्ण शब्दावली। देखो है तो ये बहुत बड़ा एक्सरसाइज, लेकिन कंप्लीट करते हैं आज, ठीक ना। वन मिनट। सैंतीसवां एक्सरसाइज महत्वपूर्ण शब्दावली, काफी इंपॉर्टेंट है। आज का वीडियो में ना तीनों एक्सरसाइज जो हम देख रहे हैं तीनों इंपॉर्टेंट ही है। पहला है शून्यकाल। शून्यकाल संसद के दोनों सदनों में प्रश्नकाल के ठीक बाद के समय को शून्यकाल कहा जाता है। यह बारह बजे प्रारंभ होता है और एक बजे दिन तक चलता है। शून्यकाल का लोकसभा या राज्यसभा की प्रक्रिया तथा संचालन नियम में कोई उल्लेख नहीं है। इस काल अर्थात बारह बजे से एक बजे तक के समय को शून्यकाल का नाम समाचार पत्रों द्वारा दिया गया। इस काल के दौरान सदस्य अविलंबनीय महत्व के मामलों को उठाते हैं तथा इस पर तुरंत कार्यवाही चाहते हैं। नोट में दिया गया वर्तमान में शून्यकाल एक बजे से लेकर दो बजे तक चलता है। शून्यकाल एक बजे से लेकर दो बजे तक चलता है। संसद का स्थगन, ऑप्शन मतलब ये दो दिया गया पॉइंट। संसद के स्थगन द्वारा संसद के कामकाज को विनिर्दिष्ट समय के लिए स्थगित कर दिया जाता है। यह कुछ घंटे, दिन या सप्ताह का भी हो सकता है, जबकि सत्रावसान द्वारा सत्र की समाप्ति होती है। तीसरा है विघटन। विघटन केवल लोकसभा का ही हो सकता है, इसके लोकसभा का अंत हो जाता है। विघटन जो होता है वो लोकसभा का ही होगा, इससे लोकसभा क्या होता है, अंत होता है। राज्यसभा तो विघटित होता ही नहीं ना।
चौथा दिया गया पॉइंट अनुपूरक प्रश्न। अनुपूरक प्रश्न संसद में किसी सदस्य द्वारा अध्यक्ष की अनुमति में किसी विषय जिसे संबंधित में उत्तर दिया जा चुका है कि स्पष्टीकरण हेतु अनुपूरक प्रश्न पूछने की अनुमति प्रदान करता है। पांचवा है तारांकित प्रश्न। जिस प्रश्न का उत्तर सदस्य तुरंत सदन में चाहता हो उसे तारांकित प्रश्न कहा जाता है। तारांकित प्रश्नों का उत्तर मौखिक दिया जाता है तथा तारांकित प्रश्नों के अनुरूपक प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं। इस प्रश्न पर तारा लगाकर अन्य प्रश्नों से इसका भेद किया जाता है। और तारांकित प्रश्न, जिस प्रश्नों का उत्तर सदस्य लिखित चाहता हो उसे हम अतारांकित प्रश्न कहते हैं। अतारांकित प्रश्न का उत्तर सदस्य में सदन में नहीं दिया जाता और इन प्रश्नों को अनुपूरक प्रश्न नहीं पूछे जाते, अनुपूरक प्रश्न नहीं पूछे जाते। सातवां है स्थगन प्रस्ताव। ऐसा ऐसा वर्ड लिखा है ना उस टाइम में, पता नहीं कहाँ से वो सब हिंदी पढ़ के आए थे। स्थगन प्रस्ताव। स्थगन प्रस्ताव पेश करने का प्रमुख उद्देश्य किसी अविलंबनीय लोक महत्व के मामले की ओर सदन का ध्यान आकर्षित करना है। जब इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर लिया जाता है तब सदन अलंबनीय लोक महत्व के निश्चित मामलों पर चर्चा करने के लिए सदन का नियमित कार्य रोक देता है। इस प्रस्ताव को पेश करने के लिए न्यूनतम 50 वर्ष की स्वीकृति आवश्यक है स्थगन प्रस्ताव के लिए। आठवां पॉइंट है आपका अल्प सूचना प्रश्न। अल्प सूचना प्रश्न, जो प्रश्न अविलंबनीय लोक महत्व का हो तथा जिन्हें साधारण प्रश्न के लिए निर्धारित 10 दिन की अवधि से कम सूचना देकर पूछा गया हो उसे हम कहते हैं अल्प सूचना प्रश्न। नौवां है संचित निधि, कंसोलिडेटेड फंड। संविधान के अनुच्छेद दो सौ छियासठ में संचित निधि का प्रावधान है। संचित निधि से धन सदन की संस्तुति अनुदान मांगों के द्वारा ही व्यय किया जाता है। राज्यों को करों एवं शुल्कों में से उसका अंश देने के बाद जो धन बचता है निधि में डाल दिया जाता है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक आदि के वेतन तथा भत्ते भी इसी निधि पर भारित है। मतलब ये प्रश्न पढ़े हुए हैं हम लोग ऊपर। दसवां दिया गया आकस्मिक निधि, कंटिजेंसी फंड। संविधान के अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के अनुसार भारत सरकार का आकस्मिक निधि की स्थापना करेगी, जिसमें जमा धनराशि का व्यय विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुरूप किया जाता है। संसद की स्वीकृति के बिना इस मद से धन नहीं निकाला जा सकता। विशेष परिस्थिति में राष्ट्रपति अग्रिम रूप से इस निधि के धन को निकाल सकते हैं। ये एक तरह से इमरजेंसी फंड हुआ। आधे घंटे की चर्चा। जिन प्रश्नों का उत्तर सदन में दे दिया गया हो उस प्रश्न से उत्पन्न होने वाले मामलों पर चर्चा लोकसभा में सप्ताह के तीन दिन यथा सोमवार, बुधवार और शुक्रवार की बैठक के अंतिम आधे घंटे में की जा सकती है। राज्यसभा में ऐसी चर्चा किसी दिन जिसे सभापति नियत करे, सामान्यतः पाँच बजे से लेकर साढ़े पाँच बजे के बीच हो सकता है।
ऐसी चर्चा का विषय पर्याप्त लोक महत्व में होना चाहिए तथा विषय हाल के किसी तारांकित, अतारांकित या अल्प सूचना का प्रश्न रहा हो और उसके उत्तर में किसी तथ्यात्मक मामले का स्पष्टीकरण आवश्यक हो। ऐसी चर्चा को उठाने की सूचना कम से कम तीन दिन पहले करना पड़ेगा। आगे हमारा अल्पकालीन चर्चाएं, देखो यहाँ पे एक सौ बिरानवे लिखा है ना, टोटल पेज इसमें एक सौ संतानवे है, तो पांच पेज और है। अल्पकालीन चर्चाएं भारत में इस प्रथा की शुरुआत उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी के बाद हुई, जिसमें लोक महत्व के प्रश्न पर सदन का ध्यान आकर्षित किया जाता है। ऐसी चर्चा के लिए स्पष्ट कारणों सहित सदन के महासचिव को सूचना देना आवश्यक है। इस सूचना पर कम से कम दो अन्य सदस्यों का हस्ताक्षर होना आवश्यक है। विनियोग विधेयक। विनियोग विधेयक में भारत की संचित निधि पर भारित व्यय की पूर्ति के लिए आपेक्षिक धन तथा सरकार के खर्च हेतु अनुदान की मांग शामिल होती है। भारत की संचित निधि में से कोई धन विनियोग विधेयक के अधीन ही निकाला जा सकता है। चौथा है लेखानुदान। जैसा कि विदित है, विनियोग विधेयक के पारित होने के बाद ही भारत की संचित निधि से कोई रकम निकाली जा सकती है, किंतु सरकार को इस विधेयक के पारित होने से पहले भी रुपये की आवश्यकता हो सकती है। अनुच्छेद 116 का क के अंतर्गत लोकसभा लेखा अनुदान पारित कर सरकार के लिए एक अग्रिम राशि मंजूर कर सकती है, जिसके बारे में बजट विवरण देना सरकार के लिए संभव नहीं है। पंद्रहवां है वित्त विधेयक, फिनांस बिल। संविधान के अनुच्छेद 112 वित्त विधेयक को परिभाषित करता है। जिन वित्तीय प्रस्तावों को सरकार आगामी वर्ष के लिए सदन में प्रस्तुत करता है, उस वित्तीय प्रस्तावों को मिलाकर वित्त विधेयक की रचना होती है। सामान्यतः वित्त विधेयक उस विधेयक को कहते हैं जो राजस्व या व्यय से संबंधित होता है। सदन में प्रस्तुत सभी वित्त विधेयक धन विधेयक नहीं हो सकते। वित्त विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसे प्रमाणित कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष। बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं है, वो कौन बताएगा? लोकसभा का अध्यक्ष। सोलहवां है धन विधेयक। संसद में राजस्व एकमात्र एकत्र करने अथवा अन्य प्रकार से धन के संबंध विधेयक को धन विधेयक कहते हैं। संविधान के अनुच्छेद 110 के क में उपखंड यानी क और से छह तक उल्लेखित विषयों से संबंधित विधेयकों को धन विधेयक कहा जाता है। धन विधेयक केवल लोकसभा में ही पेश किया जाता है। धन विधेयक को राष्ट्रपति पुनः विचार के लिए नहीं लौटा सकता। अनुपूरक अनुदान। यदि विनियोग विधेयक द्वारा किसी विशेष सेवा पर चालू वर्ष के लिए व्यय किए जाने के लिए प्राधिकृत कोई राशि अपर्याप्त पाई जाती है या वर्ष के बजट में उल्लेखित न की गई हो और किसी नई सेवा पर खर्च की आवश्यकता उत्पन्न हो जाती है तो राष्ट्रपति एक अनुपूरक अनुदान संसद के समक्ष पेश करवाएगा। अनुपूरक अनुदान और विनियोग विधेयक दोनों के लिए एक ही प्रक्रिया विधित की होगी।
अठारहवां शब्द जो है बजट सत्र। यह सत्र फरवरी के दूसरे या तीसरे सप्ताह के सोमवार को आरंभ होता है। इसे बजट सत्र इसलिए कहते हैं कि इस सत्र की आगामी वित्तीय वर्ष का अनुमानित बजट प्रस्तुत, विचरित और पारित किया जाता है। नौवां है सामूहिक उत्तरदायित्व। अनुच्छेद पचहत्तर के तीन के अनुसार मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होता है। इसका अभिप्राय यह है कि वो अपने पद पर तब तक बना रह सकता है जब तक कि उसे निम्न सदन अर्थात लोकसभा के बहुमत का समर्थन प्राप्त है। लोकसभा का विश्वास प्रस्ताव खोते ही उन्हें अपने पद से त्यागपत्र देना पड़ेगा। बीसवां है कटौती प्रस्ताव। कटौती प्रस्ताव सत्ता पक्ष द्वारा सदन की स्वीकृति के लिए प्रस्तुत अनुदान की मांगों में से किसी भी प्रकार की कटौती के लिए विपक्ष द्वारा रखे गए प्रस्ताव को कटौती प्रस्ताव कहा जाता है। सरकार की निधियों की अस्वीकृति को दर्शाने के लिए विपक्ष द्वारा प्रायः एक रुपया की कटौती का प्रस्ताव किया जाता है, जिसका अर्थ यह होता है कि प्रस्ताव मांग के मुद्दे का स्पष्ट उल्लेख किया जाए। इक्कीसवां है आपका अविश्वास प्रस्ताव। अविश्वास प्रस्ताव सदन के विपक्षी दल के किसी सदस्य के द्वारा रखा जाता है। प्रस्ताव के पक्ष में कम से कम पचास सदस्यों का होना आवश्यक है तथा प्रस्ताव प्रस्तुत किए जाने के दस दिन के अंदर इस पर चर्चा होना भी आवश्यक है। चर्चा के बाद अध्यक्ष मतदान द्वारा निर्णय की घोषणा करता है। आगे शब्द है हमारा मूल प्रस्ताव। मूल प्रस्ताव अपने आस में संपूर्ण प्रस्ताव लेता है जो सदन के अनुमोदन के लिए पेश किए जाते हैं। मूल प्रस्ताव को इस तरह से बनाया जाता है कि उससे सदन के फैसले की अभिव्यक्ति हो सके। निम्नलिखित प्रस्ताव मूल प्रस्ताव होते हैं, जैसे कि राष्ट्रपति के अभिभाषण का धन्यवाद प्रस्ताव, अविश्वास प्रस्ताव। इस प्रस्ताव के माध्यम से सदन का कोई सदस्य मंत्री परिषद में अपना अविश्वास व्यक्त करता है और यदि यह प्रस्ताव पारित कर दिया जाता है तो मंत्री परिषद को त्यागपत्र देना पड़ता है। लोकसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष या राज्यसभा के उपसभापति के निर्वाचन के लिए या हटाने के लिए यह प्रस्ताव जारी होता है। मेनली अविश्वास प्रस्ताव। विशेषाधिकार प्रस्ताव। यह प्रस्ताव संसद के किसी सदन द्वारा पेश किया जाता है जब उसे यह प्रतीत होता है कि मंत्री परिषद के किसी सदस्य ने सदन में झूठा तथा प्रस्तुत करने के सदन के विशेषाधिकार का उल्लंघन किया है तब। तेईसवां है स्थानापन्न प्रस्ताव। जो प्रस्ताव मूल प्रस्ताव के स्थान पर और उसके विकल्प के रूप में पेश किया जाता है उसे हम कहते हैं स्थापन्न प्रस्ताव कहा जाता है स्थानापन्न प्रस्ताव को। आगे अनुषंगी प्रस्ताव। इस प्रस्ताव को विभिन्न प्रकार के कार्यों तथा अगली कार्यवाही के लिए नियमित उपाय के रूप में पेश किया जाता है। प्रतिस्थापन प्रस्ताव। यह किसी अन्य प्रश्न पर विचार विमर्श के दौरान पेश किया जाता है। कोई संसद किसी विधेयक पर विचार करने के प्रस्ताव से प्रस्ताव के संबंध में प्रस्तावित मतलब प्रस्ताव पेश कर सकता है।
छब्बीसवां है संशोधन प्रस्ताव। यह प्रस्ताव मूल प्रस्ताव के संविधान करने के लिए पेश किया जाता है। सत्ताईसवां है अनियमित दिन वाले प्रस्ताव। जिस प्रस्ताव को अध्यक्ष द्वारा स्वीकार या अस्वीकार किया जाता है लेकिन उस प्रस्ताव पर विचार विमर्श के लिए कोई समय निश्चित नहीं किया जाता, उसे हम कहते हैं अनियमित दिन वाला प्रस्ताव। अट्ठाईसवां अध्यादेश काफी इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रपति या राज्यपाल संसद या विधानमंडल के सत्रावसान की स्थिति में आवश्यक विषय से संबंधित अध्यादेश का प्रख्यान करते हैं, प्रख्यापन करते हैं। अध्यादेश में निहित विधि संसद या विधानमंडल के अगले सत्र की शुरुआत के छह सप्ताह के बाद प्रवर्तन योग्य नहीं रह जाता यदि संसद अथवा विधानमंडल द्वारा उनका अनुमोदन नहीं कर दिया जाता है तो। आगे आपका है निंदा प्रस्ताव। निंदा प्रस्ताव मंत्री परिषद अथवा किसी एक मंत्री के विरुद्ध उसकी विफलता पर खेद अथवा रोष व्यक्त करने के लिए किया जाता है। निंदा प्रस्ताव में निंदा के कारणों का उल्लेख करना आवश्यक होता है। निंदा प्रस्ताव नियमानुसार है या नहीं, इसका अध्यक्ष ही निर्णय लेगा। तीसवा है धन्यवाद प्रस्ताव। मतलब ये पूरा क्लियर है, कोई अगर मतलब संसद अच्छा काम करेगा ना, उसके लिए वो क्या करेगा, धन्यवाद प्रस्ताव, धन्यवाद देगा लिख के। आगे विश्वास प्रस्ताव। बहुमत का समर्थन प्राप्त होने के संदेह होने की स्थिति में सरकार द्वारा लोकसभा में विश्वास प्रस्ताव लाया जाता है। यह प्रस्ताव का उद्देश्य यह सिद्ध करना होता है कि सदन का बहुमत उसके साथ है या नहीं है। विश्वास प्रस्ताव के पारित न होने की दशा में सरकार को त्यागपत्र देना आवश्यक हो जाता है। बत्तीसवां है बैंक वेंचर, बैक वेंचर। सदन के आगे के स्थान प्रायः मंत्रियों, संसदीय सचिव और विरोधी दल के नेताओं से आरक्षित रहता है। गैर सरकारी सदस्यों के लिए पिछला स्थान नियत होता है। पीछे पीछे बैठने वाले सदस्यों में से ही बैंक वेंचर कहा जाता है। गुलेटिन। गुलेटिन यह संसदीय प्रक्रिया है जिसमें सभी मांगों को जो नियत तिथि तक ना निपटाई गई हो, बिना चर्चा के ही मतदान के लिए रखा जाता है। आगे हमारा दिया गया है संविधान के कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद। तो इसको हम ना अब अगले वीडियो में कवर करेंगे, क्योंकि अनुच्छेद जो भी इंपॉर्टेंट है टोटल 400 के आसपास है, तो उसमें जो इंपॉर्टेंट है हालांकि वही इसमें लिया गया है, तो उसको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। उसके बाद मतलब जो इंपॉर्टेंट संशोधन है ना वो भी दिया गया है, उस सबको अगले वीडियो में कवर करेंगे। सेशन अगर अच्छा लगा हो ना जरूर लाइक मेरे जरूर कर देना और जितना हो सके उसको शेयर करो ताकि अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच पाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं लूसेंट सामान्य ज्ञान, जिसमें हमारा चल रहा है भारतीय संविधान और 38 और 39 एक्सरसाइज बच गया है। 38 में दिया गया है महत्वपूर्ण अनुच्छेद और जो इससे आगे वाला एक्सरसाइज है उसमें संविधान संशोधन। तो देखते हैं आज के इस वीडियो में हम कंप्लीट कर पाते हैं या नहीं। जब कंप्लीट हो जाएगा फिर इसका आपको पीडीएफ मिल जाएगा Telegram ग्रुप पे। Telegram ग्रुप नहीं ज्वाइन किए हो तो जरूर ज्वाइन कर लेना, वहाँ मैं अन्य कभी कभी फोटो भी शेयर कर देता हूँ, अच्छा लगता है उसमें। ओके, और मेरे से बात करने के लिए Instagram पे फॉलो कर लेना, लिंक दोनों का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो महत्वपूर्ण अनुच्छेद ध्यान से देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद एक ये कहता है कि भारत जो है राज्यों का संघ है। भारत राज्यों का संघ है, ये कहता है अनुच्छेद एक। अनुच्छेद दो, नए राज्य के प्रवेश या स्थापना का प्रावधान है। नए राज्य के प्रवेश या स्थापना का जो जिक्र है वो दिया गया है अनुच्छेद दो में। अनुच्छेद तीन, संसद विधि द्वारा नए राज्य बना सकती है तथा पहले से अवस्थित राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं एवं नामों में परिवर्तन कर सकता है। यह है अनुच्छेद तीन। अनुच्छेद पाँच, संविधान के प्रारंभ होने के समय भारत में रहने वाले वे सभी व्यक्ति यहाँ के नागरिक होंगे जिनका जन्म भारत में हो, जिनके पिता या माता-पिता दोनों भारत के नागरिक हो या संविधान के प्रारंभ के समय भारत में रह रहे हो। तो ये दिया गया आपका अनुच्छेद पाँच में। अनुच्छेद तिरपन, संघ की कार्यपालिका संबंधी शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है। संघ की कार्यपालिका संबंधी शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है, ये दिया गया है अनुच्छेद तिरपन में। देखो इसके बीच भी कुछ इंपॉर्टेंट है मतलब अनुच्छेद, लेकिन जब हम मूल अधिकार पढ़े थे ना उसमें या नीति निर्देशक तत्व है, वहाँ पे एक लाइन से पूरा संविधान दिया गया था तो वहाँ हम लोग पढ़ लिए थे, इसलिए यहाँ पे बुक में भी नहीं दिया गया है। वो आप एक बार MASTER VIDEO देख लोगे ना, पूरा एक जगह मतलब क्लियर हो जाएगा। अनुच्छेद चौंसठ, उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है। अनुच्छेद चौहत्तर, एक मंत्री परिषद होगी जिसके शीर्ष पर प्रधानमंत्री रहेगा, जिसकी सहायता एवं सुझाव के आधार पर राष्ट्रपति अपने कार्य संपन्न करेगा। राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद के लिए किसी सलाह के पुनर्विचार को आवश्यक समझ सकता है, पर पुनर्विचार के पश्चात दी गई सलाह के अनुसार वह कार्य करेगा, जिसे संबंधित किसी विवाद की परीक्षा किसी न्यायालय में नहीं दी जाएगी। अनुच्छेद छिहत्तर काफी इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रपति द्वारा महान्यायवादी की नियुक्ति की जाएगी। राष्ट्रपति ही महान्यायवादी का नियुक्ति करेगा, यह है अनुच्छेद छिहत्तर। प्रश्न ऐसे आ जाएगा, अनुच्छेद छिहत्तर का संबंध किससे है, तो महान्यायवादी की नियुक्ति से। अनुच्छेद अठहत्तर, प्रधानमंत्री का यह कर्तव्य होगा कि वह देश के प्रशासनिक एवं विधायी मामलों तथा मंत्री परिषद के निर्णय के संबंध में राष्ट्रपति को सूचना दे। यदि राष्ट्रपति इस प्रकार की सूचना प्राप्त करना मतलब आवश्यक समझे तो वो सूचना देगा। यह है अनुच्छेद अठहत्तर। अनुच्छेद छियासी यानी छियासी, इसके अंतर्गत राष्ट्रपति द्वारा संसद को संबोधित करने तथा संदेश भेजने के अधिकार का उल्लेख है। अनुच्छेद उनासी, राज्यसभा के सभापति एवं उपसभापति। राज्यसभा का सभापति और उपसभापति के बारे में दिया गया है उनासी, नवासी में।
अनुच्छेद 108, यदि किसी विधेयक के संबंध में दोनों सदनों में गतिरोध उत्पन्न हो गया तो संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान है, अनुच्छेद 108 के अंतर्गत। अनुच्छेद 110, धन विधेयक को इसमें परिभाषित किया गया है। धन विधेयक को परिभाषित किया गया 110, बहुत इंपॉर्टेंट है। 110 क्या है? धन विधेयक को परिभाषित किया गया है। अनुच्छेद 111, संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक राष्ट्रपति के पास जाता है। राष्ट्रपति इस विधेयक को सम्मति प्रदान कर सकता है या अस्वीकृत कर सकता है। वह संदेश के साथ या बिना संदेश के संसद को उस पर पुनर्विचार के लिए भेज सकता है, पर यदि दोबारा विधेयक को संसद द्वारा राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है तो वो उसे अस्वीकृत नहीं कर सकता। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद आपका 111, अनुच्छेद 111। अनुच्छेद 112, प्रत्येक वित्तीय वर्ष हेतु राष्ट्रपति द्वारा संसद के समक्ष बजट पेश किया जाएगा। अनुच्छेद 123, संसद के अवकाश में राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने का अधिकार है। जब सत्र नहीं चलेगा तब भी वो अध्यादेश जारी कर सकता है। अनुच्छेद 124, इसके अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय के गठन का वर्णन है। सर्वोच्च न्यायालय के गठन का वर्णन किसमें है? 124 में। 123 भी काफी इंपॉर्टेंट था, अध्यादेश जारी करने का अधिकार है। अनुच्छेद 129, सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है। सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है, यह है अनुच्छेद 129। अनुच्छेद 148, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। 148 के अंतर्गत 148 में क्या दिया गया है? नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की नियुक्ति के बारे में। अनुच्छेद 163, राज्यपाल के कार्यों में सहायता एवं सुझाव देने के लिए राज्यों में एक मंत्री परिषद एवं इसके शीर्ष पर मुख्यमंत्री होगा, पर राज्यपाल के स्वविवेक संबंधी कार्यों में वह मंत्री परिषद के सुझाव लेने के लिए बाध्य नहीं होगा। देखो होता क्या है ना, मतलब अभी आपको लग रहा हो कि याद ही नहीं हो रहा है, आप अगर एक दो बार इसको देखते हो ना, एक बार ही पूरा देख लोगे ना तो एक आइडिया लग जाता है कि इस अनुच्छेद में अच्छा ऐसा है, एग्जाम में टिक कर पाओगे, ठीक है ना। तो इसीलिए बोरिंग भी लग रहा है ना, देखो देखो याद करना हमेशा बोरिंग ही होता है, ठीक है ना। तो देखो अनुच्छेद 169, 169, राज्यों में विधान परिषद की रचना या उनकी समाप्ति विधानसभा द्वारा बहुमत से पारित प्रस्ताव तथा संसद द्वारा इसकी स्वीकृति से संभव है। अनुच्छेद 200, राज्य की विधायिका द्वारा पारित विधेयक राज्यपाल के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा। वह इस पर अपनी सम्मति दे सकता है या इसे अस्वीकृत कर सकता है। वह इस विधेयक को संदेश के साथ या बिना संदेश के पुनर्विचार हेतु विधायिका को वापस भेज सकता है, पर पुनर्विचार के बाद दोबारा विधेयक अगर आ जाएगा तो उसको अस्वीकृत नहीं कर पाएगा। जैसे सेंट्रल में राष्ट्रपति नहीं कर पाएगा, वैसे राज्य में राज्यपाल नहीं कर पाएगा। इसके अतिरिक्त वह विधेयक को राष्ट्रपति के पास विचार के लिए भेज सकता है।
आगे अनुच्छेद 213, राज्य विधायिका के सत्र में नहीं रहने पर राज्यपाल अध्यादेश जारी कर सकता है। अनुच्छेद 214, सभी राज्यों के लिए उच्च न्यायालय की व्यवस्था की गई है, सभी राज्य में उच्च न्यायालय होगा। अनुच्छेद 226, मूल अधिकारों के प्रवर्तन के लिए उच्च न्यायालय को लेख जारी करने की शक्ति है। और अनुच्छेद 233, जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा उच्च न्यायालय के परामर्श से की जाएगी। अनुच्छेद 235, उच्च न्यायालय का नियंत्रण अधीनस्थ न्यायालय पर रहेगा। उच्च न्यायालय का नियंत्रण अधीनस्थ न्यायालय पर रहेगा। अनुच्छेद दो सौ उनचालीस, केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासन राष्ट्रपति द्वारा होगा। वह यदि उचित समझे तो बगल के किसी राज्य के राज्यपाल को इसके प्रशासन का दायित्व सौंप सकता है या एक प्रशासक की नियुक्ति भी कर सकता है। अनुच्छेद 243, इसमें पंचायत एवं नगरपालिका का गठन है। संरचना, आरक्षण, शक्तियां, प्राधिकार एवं उत्तराधिकार से संबंधित प्रावधान किया गया है पंचायत एवं नगरपालिका के बारे में। अनुच्छेद 243 बहुत इंपॉर्टेंट है। 243 वही नंबर है जितना बिहार में विधानसभा सीट है। इसके अंतर्गत क्या है, फिर से रिपीट कर लो। पंचायत और नगरपालिका के गठन, संरचना, आरक्षण, शक्ति, प्राधिकार, उत्तरदायित्व, इस सबसे संबंधित प्रावधान है अनुच्छेद 243। अनुच्छेद 245, अनुच्छेद 245, संसद संपूर्ण देश या इसके किसी भी हिस्से के लिए तथा राज्य विधायिका अपने राज्य या उसके किसी भी हिस्से के लिए कानून बना सकती है। अनुच्छेद 248, विधि निर्माण संबंधी अवशिष्ट शक्तियां संसद में निहित है। विधि निर्माण संबंधी अवशिष्ट शक्तियां संसद में निहित है। अनुच्छेद दो सौ उनचास, राज्यसभा विशेष बहुमत द्वारा राज्य सूची के किसी विषय पर लोकसभा को एक वर्ष के लिए कानून बनाने के लिए अधिकृत कर सकता है। यदि वो इसे राष्ट्रहित में आवश्यक समझे तो वो ऐसा करेगा। अनुच्छेद दो सौ उनचास के अंतर्गत है। अनुच्छेद दो सौ बासठ, अंतर्राज्यीय नदियां एवं नदी घाटियों के जल के वितरण एवं नियंत्रण से संबंधित विवादों के लिए संसद विधि द्वारा निर्णय कर सकती है। अनुच्छेद दो सौ तिरसठ, केंद्र राज्य संबंधों में विवादों का समाधान करने एवं परस्पर सहयोग के क्षेत्रों में विकास के उद्देश्य से राष्ट्रपति एक अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना कर सकता है। अनुच्छेद दो सौ छियासठ, भारत की संचित निधि जिसमें सरकार के सभी मौद्रिक अवशिष्टियां मतलब एकत्र होगी रहेगी, विधि सम्मत प्रक्रिया के बिना इससे कोई भी राशि नहीं निकाल सकता। यह है अनुच्छेद दो सौ छियासठ। अनुच्छेद दो सौ सड़सठ, संसद विधि द्वारा एक आकस्मिक निधि स्थापित कर सकता है जिसमें अकस्मात उत्पन्न परिस्थिति के लिए राशि एकत्र की जाएगी। अनुच्छेद दो सौ पचहत्तर, केंद्र द्वारा राज्यों को सहायक अनुदान दिए जाने का प्रावधान है। अनुच्छेद दो सौ अस्सी, राष्ट्रपति हर पांचवें वर्ष एक वित्त आयोग की स्थापना करेगा, जिसमें अध्यक्ष के अतिरिक्त चार अन्य सदस्य होंगे, जो राष्ट्रपति के पास केंद्र और राज्यों के बीच करों के वितरण के संबंध में अनुशंसा करेगा। अनुच्छेद 300 का क, राज्य किसी भी व्यक्ति को उसकी संपत्ति से वंचित नहीं करेगा। पहले यह प्रावधान मूल अधिकारों के अंतर्गत था, पर संविधान के चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 द्वारा इसे अनुच्छेद 300 के क में एक सामान्य वैधानिक कानून के रूप में अवस्थित कर दिया गया, अनुच्छेद 300 के क के अकॉर्डिंग। अनुच्छेद 312, राज्यसभा विशेष बहुमत द्वारा नई अखिल भारतीय सेवाओं का गठन या स्थापना कर सकता है। 312। अनुच्छेद 315, संघ एवं राज्यों के लिए एक लोक सेवा आयोग की स्थापना की जाएगी। संघ एवं राज्यों के लिए एक लोक सेवा आयोग की स्थापना की जाएगी, यह है अनुच्छेद 315। अनुच्छेद 324, चुनावों के पर्यवेक्षण, निर्देशन एवं नियंत्रण संबंधी समस्त शक्तियां चुनाव आयोग में निहित रहेगी। अनुच्छेद 326, लोकसभा तथा विधानसभाओं में चुनाव वयस्क मताधिकार के आधार पर होगा। अनुच्छेद 330, लोकसभा में अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों के लिए आरक्षण है। लोकसभा में अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों के लिए आरक्षण है। अनुच्छेद 331, आंग्ल भारतीय समुदाय के लोगों का राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में मनोनयन संभव है यदि वो समझे तो उसका उनका उचित प्रतिनिधित्व नहीं है। यह है अनुच्छेद 331, काफी इंपॉर्टेंट है। आंग्ल भारतीय समुदाय के लोगों का राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में मनोनयन संभव है यदि वो समझे कि उनका उचित प्रतिनिधित्व नहीं है। मतलब आंग्ल भारतीय से जो दो सदस्यों का मनोनयन करता है लोकसभा में राष्ट्रपति, वो आता है अनुच्छेद 331 के अंतर्गत। अनुच्छेद 332 में है कि अनुसूचित जातियां एवं जनजातियों का विधानसभा में आरक्षण का प्रावधान। अनुच्छेद 333, आंग्ल भारतीय समुदाय के लोगों का विधानसभाओं में मनोनयन। अनुच्छेद 335, अनुसूचित जातियों, जनजातियों एवं पिछड़े वर्ग के लिए विभिन्न सेवाओं में पदों पर आरक्षण का प्रावधान है। अनुच्छेद 338, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग। अनुसूचित सॉरी अनुच्छेद 338 का क राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के बारे में है। अनुच्छेद 340, पिछड़े वर्गों की दशाओं में अन्वेषण के लिए आयोग की नियुक्ति है 340 में। 343, संघ की आधिकारिक भाषा देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदी होगी। संघ की, याद रखिएगा, देश की या राष्ट्र की नहीं लिखा है, संघ की आधिकारिक भाषा क्या होगी? हिंदी होगी। ये दिया गया अनुच्छेद 343 में। अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस, थ्री हंड्रेड फोर्टी सेवन, यदि किसी राज्य में पर्याप्त संख्या में लोग किसी भाषा को बोलते हो और उनकी आकांक्षा हो कि लोग द्वारा बोली जाने वाली भाषा को मान्यता दी जाए तो उसकी अनुमति राष्ट्रपति दे सकता है। अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन, यह संघ का कर्तव्य होगा कि वह हिंदी भाषा का प्रसार एवं उत्थान करे ताकि वह भारत की मिश्रित संस्कृति के सभी अंगों के लिए अभिव्यक्ति का माध्यम बन सके। वो है हिंदी के लिए अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में।
मतलब 343 से लेकर इक्यावन तक जो है वो भाषा से रिलेटेड हम लोग ऊपर पढ़े हुए थे। अनुच्छेद तीन सौ बावन, राष्ट्रपति द्वारा आपात शक्ति की घोषणा यदि वो समझता हो कि भारत या उसके किसी भी भाग की सुरक्षा युद्ध, बाह्य आक्रमण और सैन्य विद्रोह के फलस्वरूप खतरे में है तो क्या लगेगा? आपात स्थिति लगेगा तीन सौ बावन के अंतर्गत। फिर तीन सौ छप्पन क्या था? इसमें राष्ट्रपति शासन लगेगा। और तीन सौ साठ क्या था? वित्तीय आपात। ये सब पढ़े हुए हैं, ठीक ना। अभी हम तीन सौ पचपन पढ़ते हैं। इसमें बाह्य आक्रमण और आंतरिक अशांति से राज्य की रक्षा करने के लिए कर्तव्य का उल्लेख किया गया है। चलो इतना पढ़े, छप्पन ही पढ़ ही लेते हैं। यदि किसी राज्य के राज्यपाल द्वारा राष्ट्रपति को यह रिपोर्ट दिया जाए कि राज्य में संवैधानिक तंत्र असफल हो गया है तो वो राष्ट्रपति शासन लागू कर देगा। तीन सौ साठ में यह राष्ट्रपति यह समझता है कि भारत या इसके किसी भी भाग में वित्तीय स्थिरता या साख को खतरा है तो वह वित्तीय आपात स्थिति को घोषणा कर सकता है। इस बारे में काफ़ी डिटेल पढ़े एक वीडियो में, मतलब शायद इससे पहले से पहला वाले वीडियो में, शायद बारहवां वीडियो था कि तेरहवां था उसमें। अनुच्छेद तीन सौ पैंसठ, यदि कोई राज्य केंद्र द्वारा भेजे गए किसी कार्यकारी निदेशक का पालन करने में असफल रहता है तो राष्ट्रपति द्वारा यह समझा जाना विधि सम्मत होगा कि उस राज्य में संविधान तंत्र के अनुरूप प्रशासन चलाने की स्थिति नहीं है और वह राष्ट्रपति शासन वहां लागू कर सकता है। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, संसद को संविधान के किसी भी भाग का संशोधन करने का अधिकार है। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ क्या कहता है कि संविधान के किसी भी भाग में संशोधन कौन कर सकता है? संसद कर सकता है। अनुच्छेद तीन सौ सत्तर, ये जम्मू एंड कश्मीर को विशेष राज्य की दर्जा का वर्णन था, इसको तो अब मतलब निष्क्रिय कर दिया गया है। अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर, कुछ राज्यों के विशेष क्षेत्रों के विकास के लिए राष्ट्रपति बोर्ड स्थापित कर सकता है, जैसे कि महाराष्ट्र, गुजरात, नागालैंड और मणिपुर के लिए। अनुच्छेद तीन सौ चौरानवे का को राष्ट्रपति अपने अधिकार के अंतर्गत इस संविधान का हिंदी भाषा में अनुच्छेद करवाएगा। राष्ट्रपति अपने अधिकार के अंतर्गत इस संविधान का हिंदी भाषा में अनुवाद करवाएगा। अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस और इसके अन्य पूरक अधिनियमों को जिसमें विपरीत कौंसिल कार्यक्षेत्र अधिनियम शामिल होते हैं, यहाँ रद्द किया जाता है। मतलब यहाँ से भारतीय संविधान हमारा चालू होता है। आगे दिया गया है उनचालीसवां एक्सरसाइज है संविधान में किए गए प्रमुख संशोधन, ठीक है ना। इसको भी हम इसी वीडियो में कंप्लीट कर लेते हैं ताकि जल्दी से हमारा बुक ना कंप्लीट हो जाए, बहुत दिन हो गया अब। पहला संशोधन है उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था, पहला संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन। इसके माध्यम से स्वतंत्रता, समानता एवं संपत्ति से संबंधित मौलिक अधिकारों को लागू किए जाने संबंधी कुछ व्यवहारिक कठिनाइयों को दूर करने का प्रयास किया गया है। भाषण एवं अभिव्यक्ति के मूल अधिकार पर उसमें उचित प्रतिबंध की व्यवस्था की गई है। साथ ही इस संशोधन द्वारा संविधान की नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया है, जिसमें उल्लेखित कानूनों को सर्वोच्च न्यायालय के न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति के अंतर्गत परीक्षा नहीं की जा सकती है। ओके, दूसरा संशोधन है उन्नीस सौ बावन में हुआ था। इसके अंतर्गत उन्नीस सौ इक्यावन की जनगणना के आधार पर लोकसभा में प्रतिनिधित्व को पुनर्व्यवस्थित किया गया। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से हम अभी पढ़ रहे हैं लूसेंट का संविधान। ये एक्सरसाइज हम पहले वाले वीडियो में कंप्लीट कर लेते हैं, पर जब यहाँ तक पढ़े ना तो पता नहीं क्या हुआ, ऑटोमेटिक मेरा सिस्टम ही ऑफ हो गया। तो थर्टी नाइन नंबर एक्सरसाइज जो है ना फिर से पढ़ते हैं। ये संविधान का, ये लूसेंट का जो बुक है ना उसका ये लास्ट वीडियो होगा। इसके बाद MASTER VIDEO आ जाएगा, उसको भी देख लीजिएगा, रिवीजन प्रोस्पेक्टिव से अच्छा होता है वो। और इसके बाद हम इकोनॉमिक्स स्टार्ट करने वाले हैं, इंडियन इकोनॉमी, सो लूसेंट का ही। उनचालीस नंबर एक्सरसाइज है प्रमुख संशोधन, प्रमुख संशोधन अमेंडमेंट जिसको कहते हैं। पहला संशोधन हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में, पहला संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था, जिसके माध्यम से स्वतंत्रता, समानता एवं संपत्ति से संबंधित मौलिक अधिकार को लागू किए जाने संबंधी कुछ व्यवहारिक कठिनाइयों को दूर करने का प्रयास किया गया। भाषण एवं अभिव्यक्ति के मूल अधिकार पर इसमें उचित प्रतिबंध की व्यवस्था की गई। साथ ही इस संशोधन द्वारा संविधान की नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया, जिसमें उल्लेखित कानूनों को सर्वोच्च न्यायालय के न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति के अंतर्गत परीक्षा नहीं की जा सकती है। ओके, यह है आपका पहला संशोधन। दूसरा संशोधन तीन सौ सॉरी उन्नीस सौ बावन में हुआ, जिसके अंतर्गत उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी की जनगणना के आधार पर लोकसभा में प्रतिनिधित्व को पुनर्व्यवस्थित किया गया। अब ये जो होगा दो हज़ार छब्बीस में होगा। ओके, तीसरा संशोधन उन्नीस सौ चौवन में होता है। तीसरा संशोधन उन्नीस सौ चौवन, इसके अंतर्गत सातवीं अनुसूची को समवर्ती सूची की तैंतीसवीं प्रविष्टि में स्थान दिया गया, जिसमें खाद्यान्न, पशुओं के लिए चारा, कच्चा कपास, जूट आदि को रखा गया। इसके उत्पादन एवं आपूर्ति को लोकहित में समझने पर सरकार उन पर नियंत्रण लगा सकती है। चौथा संशोधन उन्नीस सौ पचपन में हुआ, जिसके अंतर्गत व्यक्तिगत संपत्ति को लोकहित में राज्य द्वारा मतलब हस्तगत किए जाने की स्थिति में न्यायालय इसकी क्षतिपूर्ति के संबंध में परीक्षा नहीं कर सकती। पांचवा संशोधन उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में हुआ। संविधान को यह शक्ति प्रदान की गई कि वह राज्यों के क्षेत्र, सीमा और नामों को प्रभावित करने वाले प्रस्तावित केंद्रीय विधान पर उसके मत देने के लिए राज्य मंडल हेतु समय सीमा निर्धारित करे। यह है पांचवा संशोधन उन्नीस सौ पचपन का। छठा संशोधन उन्नीस सौ छप्पन में जो हुआ था, इस संशोधन द्वारा सातवीं अनुसूची के संघ सूची में परिवर्तन कर अंतर्राज्यीय बिक्री कर के अंतर्गत कुछ वस्तुओं पर केंद्र को कर लगाने का अधिकार दिया गया, छठवें संविधान संशोधन के अंतर्गत। अब है सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन। इस संशोधन द्वारा भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन किया गया, जिसमें पहले वे तीन श्रेणियों में राज्यों के वर्गीकरण को समाप्त करते हुए राज्यों एवं केंद्रशासित प्रदेश में उन्हें विभाजित किया गया। साथ ही उसके अनुरूप केंद्र और राज्य की विधान पालिकाओं में सीटों की पुनर्स्थापित की गई।
आठवां संशोधन था उन्नीस सौ उनसठ में। इसके अंतर्गत केंद्र और राज्य के निम्न सदनों में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और आंग्ल भारतीय समुदाय के आरक्षण संबंधी प्रावधान को 10 वर्षों के लिए अर्थात 1970 तक बढ़ा दिया गया। नौवां संशोधन 1960, इसके द्वारा संविधान की प्रथम अनुसूची में परिवर्तन कर भारत और पाकिस्तान के बीच उन्नीस सौ अंठावन की संधि की शर्तें के अनुसार बेरूबाड़ी खुलना क्षेत्र पाकिस्तान को दे दिया गया। दसवां संशोधन 1961, जिसके अंतर्गत भूतपूर्व पुर्तगाली अंतःक्षेत्र दादर और नागर हवेली को भारत में शामिल कर उन्हें केंद्रशासित प्रदेश का दर्जा दिया गया। यह था दसवां संशोधन। ग्यारहवां संशोधन, इसके अंतर्गत उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के प्रावधानों में परिवर्तन कर इस संदर्भ में दो सदनों के संयुक्त अधिवेशन को बुलाया गया। साथ ही यह भी निर्धारित किया गया कि निर्वाचन मंडल के पद की रिक्तियों के आधार पर राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन को चुनौती नहीं दी जा सकती। बारहवां संशोधन, जिसके अंतर्गत जिसके अंतर्गत संविधान की प्रथम अनुसूची में संशोधन कर गोवा, दमन व द्वीप को भारत के केंद्रशासित प्रदेश के रूप में शामिल कर लिया गया। तेरहवां संशोधन उन्नीस सौ बासठ में हुआ, जिसके अंतर्गत नागालैंड के संबंध में विशेष प्रावधान अपनाकर इसे एक राज्य का दर्जा दिया गया। तेरहवां उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। चौदहवां संशोधन हुआ उन्नीस सौ तिरसठ में, जिसके द्वारा केंद्रशासित प्रदेश के रूप में पुदुचेरी और भारत में शामिल किया गया। साथ ही इसके द्वारा हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, गोवा, दमन और द्वीप के साथ पुदुचेरी केंद्रशासित प्रदेश की विधान पालिका एवं मंत्री परिषद की स्थापना की गई थी। पंद्रहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरसठ में हुआ, जिसके अंतर्गत उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवा मुक्ति की आयु साठ से बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दी गई तथा अवकाश प्राप्त न्यायाधीश को उच्च न्यायालय में नियुक्ति से संबंधित प्रावधान बनाए गए। याद रखिएगा ये हाई कोर्ट का है, सुप्रीम कोर्ट का कितना है? पैंसठ है। आगे हमारा है सोलहवां संशोधन उन्नीस सौ तिरसठ, इसके द्वारा देश की संप्रभुता एवं अखंडता के हित में मूल अधिकारों पर कुछ प्रतिबंध लगाने के प्रावधान रखे गए हैं। साथ ही तीसरी अनुसूची में भी परिवर्तन कर शपथ ग्रहण करने के अंतर्गत मैं भारत की स्वतंत्रता एवं अखंडता को बनाए रखूंगा, ये जोड़ा गया है। सत्रहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ चौंसठ में हुआ, जिसमें संपत्ति के अधिकारों में और में और भी संशोधन करते हुए कुछ अन्य भूमि सुधार प्रावधानों को नौवीं अनुसूची में रखा गया, जिसकी वैधता की परीक्षा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा नहीं की जा सकती। आगे अठारहवां संविधान संशोधन, इसके द्वारा मतलब ये उन्नीस सौ छियासठ में हुआ था, जिस पर एडीबी का स्थापना हुआ था उन्नीस सौ छियासठ। इसके अंतर्गत पंजाब का भाषाई आधार पर पुनर्गठन करते हुए पंजाब भाषी क्षेत्र को पंजाब एवं हिंदी भाषा क्षेत्र को हरियाणा के रूप में गठित किया गया। पर्वतीय क्षेत्र हिमाचल प्रदेश को दिया गया और चंडीगढ़ को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। यह हुआ उन्नीस सौ छियासठ।
उन्नीसवां संशोधन उन्नीस सौ छियासठ में हुआ, जिसके अंतर्गत चुनाव आयोग के अधिकारों में परिवर्तन किया गया एवं उच्च न्यायालय को चुनाव याचनाएं सुनाने का अधिकार दिया गया। आगे आपका बीसवां संशोधन उन्नीस सौ छियासठ का, जिसके अंतर्गत अनियमितता के आधार पर नियुक्त कुछ जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति को वैधता प्रदान की गई। इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ, इसके द्वारा सिंधी भाषा को संविधान की आठवीं अनुसूची के अंतर्गत पंद्रहवीं भाषा के रूप में दर्जा मिला। याद रखिएगा, सिंधी भाषा आठवीं अनुसूची में कब जोड़ा गया? उन्नीस सौ सड़सठ में। इक्कीसवां संविधान संशोधन। बाईसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ, जिसके द्वारा असम से अलग करके नया राज्य मेघालय बना। तेईसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ उनहत्तर में ही हुआ, जिसके अंतर्गत विधान पालिकाओं में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के आरक्षण एवं आंग्ल भारतीय समुदाय के लोगों का मनोनयन और दस वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया। चौबीसवां संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ। इस संशोधन के अंतर्गत संसद की इस शक्ति को स्पष्ट किया गया कि वह संविधान के किसी भी भाग को, जिसमें भाग तीन के अंतर्गत आने वाले मूल अधिकार भी संशोधित कर सकती है। साथ ही यह भी निर्धारित किया गया कि संशोधन संबंधी विधेयक जब दोनों सदनों से पारित होकर राष्ट्रपति के समक्ष जाएगा तो उस पर राष्ट्रपति द्वारा सम्मति दिया जाना बाध्यकारी होगा। पच्चीसवां संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर का संपत्ति के मूल अधिकार में कटौती, यानी अनुच्छेद थर्टी नाइन का क से लेकर ग तक में वर्णित, मतलब ख से लेकर ग तक में वर्णित निदेशक तत्वों को प्रभावी करने के लिए बनाई गई किसी भी विधि को अनुच्छेद चौदह, उन्नीस और इकतीस द्वारा अभिनिश्चित अधिकारों का उल्लंघन के आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती है। आगे आता है आपका छब्बीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर का, जिसके अंतर्गत भूतपूर्व देसी राज्यों के शासकों को विशेष उपाधियों एवं उसके प्रीवी पर्स को समाप्त कर दिया जाएगा। सत्ताईसवां संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर का, जिसके अंतर्गत मिजोरम एवं अरुणाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश के रूप में स्थापित किया गया। उनतीसवां संशोधन उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ, जिसके अंतर्गत केरल भू सुधार संशोधन अधिनियम बिल उन्नीस सौ उनहत्तर में जो आया था तथा केरल भू सुधार बिल अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर को संविधान की नौवीं अनुसूची में रखा गया, जिससे इसकी संवैधानिक वैधता को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सके। इकतीसवां संविधान संशोधन, जिसके द्वारा लोकसभा के सदस्यों की संख्या 525 से लेकर 545 कर दी गई तथा केंद्र शासित प्रदेश की संख्या 25 से घटाकर 20 कर दिया गया। बत्तीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ, जिसके द्वारा सदन एक विधिक पालिकाओं के सदस्यों द्वारा दबाव में या जबरदस्ती दिए जाने पर इस्तीफा देना अवैध घोषित किया गया एवं अध्यक्ष को यह अधिकार दिया गया कि वह सिर्फ स्वेच्छा से दिए गए उचित त्यागपत्र को ही स्वीकार करे।
चौंतीसवां संविधान संशोधन 1974 में हुआ, जिसके अंतर्गत विभिन्न राज्यों द्वारा पारित 20 भूमि सुधार अधिनियम को नौवीं अनुसूची में प्रवेश देते हुए उन्हें न्यायालय द्वारा संवैधानिक वैधता के परीक्षण से मुक्त कर दिया गया। पैंतीसवां संशोधन 1974 में हुआ, जिसके अंतर्गत सिक्किम को संरक्षित राज्य का दर्जा समाप्त कर उसे संबद्ध राज्य के रूप में भारत में प्रवेश दिया गया। छत्तीसवां संशोधन 1975 में हुआ, जिसके अंतर्गत सिक्किम को भारत का बाईसवां राज्य बनाया गया। सैंतीसवां संविधान संशोधन 1975 का, जिसके तहत आपात स्थिति की घोषणा और राष्ट्रपति, राज्यपाल एवं केंद्र शासित प्रदेशों के प्रशासनिक प्रधानों द्वारा अध्यादेश जारी किए जाने को अविवादित बनाते हुए न्यायिक पुनर्विचार के लिए उन्हें मुक्त रखा गया। उनचालीसवां संविधान संशोधन 1975 का, इसके द्वारा राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री एवं लोकसभा अध्यक्ष के निर्वाचन संबंधी विवादों को न्यायिक परीक्षण से मुक्त कर दिया गया। इकतालीसवां संविधान संशोधन 1976, जिसके द्वारा इस राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की सेवा मुक्ति की आयु 60 से बढ़ाकर बासठ कर दी गई, पर लोक सेवा आयोग के सदस्यों की सेवानिवृत्ति की अधिकतम आयु पैंसठ वर्ष ही रहने दिया। बयालीसवां संविधान संशोधन, मतलब ये तो सबको याद ही होगा, इसके द्वारा संविधान में व्यापक परिवर्तन लाए गए, जिससे मुख्य निम्नलिखित है। पहला था संविधान की प्रस्तावना में सामाजिक धर्मनिरपेक्ष सॉरी समाजवादी धर्मनिरपेक्ष एवं एकता और अखंडता आदि शब्द जोड़े गए। सभी नीति निर्देशक सिद्धांत को मूल अधिकारों पर सर्वोच्च सुनिश्चित की गई। इसके अंतर्गत संविधान में 10 मौलिक कर्तव्य को इक्यावन के क में जोड़ा गया, भाग चार के क में है ये। इसके द्वारा संविधान में न्यायिक परीक्षण को मुक्त किया गया। सभी विधानसभाओं एवं लोकसभा सीटों की संख्या को इस शताब्दी के अंत तक के लिए स्थिर कर दिया गया। लोकसभा और विधानसभा की अवधि को पाँच से छः वर्ष तक कर दिया गया, पाँच से छः वर्ष तक कर दिया गया था। इसके द्वारा यह निर्धारित किया गया था कि किसी केंद्रीय कानून की वैधता पर सर्वोच्च न्यायालय और राज्य के कानून की वैधता पर उच्च न्यायालय का परीक्षण करेगा। साथ ही यह भी निर्धारित किया गया कि किसी संवैधानिक वैधता के प्रश्न पर पाँच से अधिक न्यायाधीशों की बेंच द्वारा दो तिहाई बहुमत से निर्णय लिए जाने चाहिए और यदि न्यायाधीशों की संख्या पाँच तक हो तो निर्णय सर्वसम्मति से होना चाहिए। इसके द्वारा वन संपदा, शिक्षा, जनसंख्या नियंत्रण आदि विषयों को राज्य सूची से समवर्ती सूची के अंतर्गत डाल दिया गया। इसके अंतर्गत निर्धारित किया गया कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद एवं प्रमुख प्रधानमंत्री की सलाह के अनुसार कार्य करेगा। इसके संसद, इसने संसद को राष्ट्र विरोधी गतिविधियों से निपटने के लिए कानून बनाने के अधिकार दिए एवं सर्वोच्च स्थापना की। इंदिरा गांधी के टाइम में होता, काफ़ी मतलब इरिलेवेंट कहा जाता है इस बयालीसवें संविधान संशोधन को।
आगे आता है चौवालीसवां संविधान संशोधन मोरारजी देसाई के टाइम में उन्नीस सौ अठहत्तर। इसके अंतर्गत राष्ट्रीय आपात स्थिति लागू करने के लिए आंतरिक अशांति के स्थान पर सैन्य विद्रोह का आधार रखा गया और आपात स्थिति संबंधी अन्य प्रावधानों में परिवर्तन लाया गया जिसके उनका दुरुपयोग ना हो। इसके द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार के भाग से हटाकर कानूनी अधिकार की श्रेणी में रख दिया गया। लोकसभा और राज्य विधानसभाओं की अवधि छह वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दी गई। उच्चतम न्यायालय को राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधी विवाद को हल करने की अधिकता प्रदान की गई थी। आगे पचासवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ चौरासी का। इसके द्वारा अनुच्छेद तैंतीस में संशोधन कर सैन्य सेवाओं को पूरक सेवाओं में कार्य करने वालों के लिए आवश्यक सूचनाएं एकत्रित करने, देश की संपत्ति की रक्षा करने और कानून द्वारा व्यवस्था से संबंधित दायित्व भी निभाने के दिया गया। साथ ही इन सेवाओं द्वारा उचित कर्तव्य पालन हेतु संसद को कानून बनाने के अधिकार भी दिए गए। आगे बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी का। इस संशोधन के द्वारा राजनीति दल बदल पर अंकुश लगाने का लक्ष्य रखा गया, जिसके अंतर्गत संसद या विधानमंडल को उन सदस्यों को अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा जो उस दल को छोड़ते हैं जिसके चुनाव चिन्ह पर उन्होंने चुनाव लड़ा था। पर यदि किसी दल की संसदीय पार्टी के एक तिहाई सदस्य अलग दल बनाना चाहते हैं तो उन पर अयोग्यता लागू नहीं होगा। दल बदल विरोधी इन प्रावधानों को संविधान की दसवीं अनुसूची के अंतर्गत रखता है। तिरपनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छियासी में हुआ, जिसके अंतर्गत अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर में खंड जी जोड़कर मिजोरम को राज्य का दर्जा दिया गया, जो कि पहले केंद्र शासित प्रदेश था। आगे चौवनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छियासी में हुआ, जिसके द्वारा संविधान की दूसरी अनुसूची के भाग डी में संशोधन कर न्यायाधीशों के वेतन में वृद्धि का अधिकार संसद को दिया गया। पचपनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छियासी, जिसके अंतर्गत अरुणाचल प्रदेश को राज्य बनाया गया। छप्पनवां संविधान संशोधन, जिसके अंतर्गत गोवा को एक राज्य का दर्जा दिया गया और दमन और दीव को केंद्र शासित प्रदेश के रूप में ही रहने दिया गया उन्नीस सौ सतासी में। आगे है संतावन, फिफ्टी सेवन, उन्नीस सौ सतासी में हुआ था, जिसके अंतर्गत अनुसूचित जनजाति के आरक्षण के संबंध में मेघालय, मिजोरम, नागालैंड एवं अरुणाचल प्रदेश की विधानसभा सीटों का परिसीमन इस शताब्दी के अंत तक कर दिया गया। अंठावनवां, फिफ्टी एट, उन्नीस सौ सतासी में हुआ था, जिसके द्वारा राष्ट्रपति को संविधान का प्रमाणिक हिंदी संस्करण प्रकाशित करने के लिए अधिकृत किया गया। साठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अट्ठासी में हुआ, जिसके अंतर्गत व्यवसाय कर की सीमा दो सौ पचास रुपये से बढ़ाकर पच्चीस सौ रुपये प्रति व्यक्ति प्रतिवर्ष कर दिया गया, व्यवसाय कर सीमा। आगे आपका इकसठवां, सिक्सटी फर्स्ट, इसके द्वारा मतदान मताधिकार की आयु जो है इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष कर दिया गया, वेरी इंपॉर्टेंट। पैंसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नब्बे में हुआ, जिसके अंतर्गत अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस में संशोधन करके अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग के गठन की व्यवस्था की गई। उनहत्तरवां, सिक्सटी नाइन्थ, उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। दिल्ली को दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनाया गया और दिल्ली संघ राज्य क्षेत्र में के लिए विधानसभा और मंत्री परिषद का उपबंध किया गया। सत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बिरानवे वाला, दिल्ली और पुदुचेरी संघ राज्य क्षेत्र की विधानसभाओं के सदस्यों को राष्ट्रपति के लिए निर्वाचन मंडल में सम्मिलित होने का अधिकार दिया गया। यह उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था। सत्तरवां संविधान संशोधन काफी इंपॉर्टेंट है। आगे है इकहत्तरवां सेवेंटी फर्स्ट उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था। आठवीं अनुसूची में कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली भाषा को सम्मिलित किया गया। याद रखिएगा ये नेपाली इंटर मतलब ये दूसरे देश की लैंग्वेज है और ये हमारे आठवीं अनुसूची में है, जबकि इंग्लिश नहीं है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बिरानवे से तिरानवे में हुआ था, जिसके अंतर्गत संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई, पंचायती राज संबंधी प्रावधानों को सम्मिलित किया गया और इसी के द्वारा भाग नौ जोड़ा गया, जिसमें अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस का क से लेकर नौ तक अनुच्छेद जोड़ा गया। चौहत्तरवां संविधान संशोधन तिरानवे में हुआ था। इसके अंतर्गत संविधान में बारहवीं अनुसूची शामिल की गई, जिसमें नगरपालिका, नगर निगम और नगर परिषद से संबंधित प्रावधान किए गए। इस संशोधन के द्वारा संविधान के भाग नौ का क जोड़ा गया और अनुच्छेद 243 से लेकर 243 य तक अनुच्छेद है। नोट में दिया गया है कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन 25 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर चौहत्तरवां संविधान संशोधन एक मतलब एक इक्यासी के सत्य छठवां महीना उन्नीस सौ तिरानवे तक परिवृत्त रहा। आगे छिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ चौरानवे वाला। इस संविधान अधिनियम द्वारा संविधान की नौवीं अनुसूची में संशोधन किया गया और तमिलनाडु सरकार द्वारा पारित पिछड़े वर्गों के लिए सरकारी नौकरी में 69% आरक्षण उपबंध करवाने वाली अधिनियम को नौवीं अनुसूची में शामिल किया गया। आगे अठहत्तरवां सेवेंटी एट संविधान संशोधन जो कि उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था, जिसके द्वारा नौवीं अनुसूची में विभिन्न राज्यों द्वारा पारित सत्ताईस भूमि सुधार विधियों को समाविष्ट किया गया। इस प्रकार नौवीं अनुसूची का सम्मिलित अधिनियम की कुल संख्या कितनी हो गई? दो सौ चौरासी हो गई। आगे है आपका उन्नीसवां, उन्नासीवां, सेवेंटी नाइन। इसमें अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण की अवधि 25 जनवरी 2010 तक के लिए बढ़ा दी गई। इस संशोधन के माध्यम से व्यवस्था की गई कि अब राज्यों में प्रत्यक्ष केंद्रीय करों को प्राप्त कुल धनराशि 29% का हिस्सा मिलेगा। आगे आपका बेरासीवा संविधान संशोधन, अच्छा हुआ उस वीडियो में कंप्लीट नहीं हुआ, नहीं तो वीडियो काफी लंबा हो जाता वो वाला ना। बेरासीवा संविधान संशोधन 2000 ईस्वी में हुआ था। इस संशोधन के द्वारा राज्यों को सरकारी नौकरी में आरक्षित रिक्त स्थानों की भर्ती हेतु पदोन्नति प्रोन्नति के मामले में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम प्राप्तांकों में छूट प्रदान करने की अनुमति प्रदान की गई।
तिरासीवा संविधान संशोधन जो कि 2000 में हुआ था, इस संशोधन द्वारा पंचायती राज स्थानों में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षण का प्रावधान न करने की छूट प्रदान की गई। अरुणाचल प्रदेश में कोई भी अनुसूचित जाति न होने के कारण उसे यह छूट प्रदान की गई है। चौरासीवा संशोधन 2001, इस संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा तथा विधानसभाओं की सीटों की संख्या में वर्ष 2026 ईस्वी तक कोई परिवर्तन न करने का प्रावधान किया गया है। पचासीवां संविधान संशोधन 2001 में सरकारी सेवाओं में अनुसूचित जाति जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए पदोन्नति में आरक्षण की व्यवस्था की गई है। छियासीवां संशोधन 2002, इस संविधान अधि इस संशोधन अधिनियम द्वारा देश के 6 से लेकर 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा को मौलिक अधिकार के रूप में मान्यता देने संबंधी प्रावधान किया गया है। इस अनुच्छेद यानी इक्कीस के क के अंतर्गत जोड़ा गया है। इस अधिनियम द्वारा संविधान के अनुच्छेद 45 और अनुच्छेद इक्यावन के क में संशोधन का प्रावधान किया गया था। मतलब ये 2002 में हुआ था, एट्टी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट। आगे आपका सतासीवा संशोधन 2003 में जो हुआ था, इसमें परिसीमन की परिसीमन में जनसंख्या के आधार पर उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में जनगणना के स्थान पर 2001 कर दिया गया। अठासीवां संशोधन 2003 में जो होगा उसमें सेवाएं कर का प्रावधान किया गया। नवासीवा 2003 में हुआ, जिसमें अनुसूचित जनजाति के लिए पृथक राष्ट्रीय आयोग की स्थापना की गई। नब्बे नंबर का जो था 2003 में हुआ था, असम विधानसभा में अनुसूचित जनजाति और गैर अनुसूचित जनजातियों के प्रतिनिधित्व बरकरार रखते हुए बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल क्षेत्र गैर जनजातीय के लिए मतलब अधिकारों की सुरक्षा के बारे में बात की गई। आगे नाइन्टी वन इक्यानवे दो हज़ार तीन में हुआ था, दल बदल व्यवस्था में संविधान संशोधन केवल संपूर्ण दल के विलय को मान्यता, केंद्र और राज्य में मं, में मंत्री परिषद के सदस्य संख्या क्रमशः लोकसभा तथा विधानसभा के सदस्य संख्या का पंद्रह प्रतिशत होगा, जहां सदन की सदस्य की संख्या चालीस से चालीस है या अधिकतम बारह होगी। आगे नाइन्टी टू दो हज़ार तीन में हुआ था, इसमें आठवीं अनुसूची में बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली भाषा जोड़ा गया और बाईस भाषा टोटल हो गया। आगे है 93 नंबर का तिरानवा, ये 2006 में हुआ था। शिक्षा संस्थानों में अनुसूचित जाति, जनजाति और अन्य पिछड़े वर्गों के नागरिकों के दाखिल के लिए सीटों के आरक्षण की व्यवस्था संविधान के अनुच्छेद 15 की धारा 4 के प्रावधानों के तहत किया गया था। चौरानवे नंबर का था 2006 में, इस संशोधन द्वारा बिहार राज्य की एक जनजातीय कल्याण मंत्री नियुक्त करने के उत्तरदायित्व से मुक्त कर दिया गया तथा इस प्रावधान को झारखंड व छत्तीसगढ़ राज्य में लागू करने की व्यवस्था की गई। मध्य प्रदेश एवं ओडिशा राज्य में यह प्रावधान पहले से ही लागू है। अब है पंचानवे नंबर का जो 2009 में हुआ था। इस संशोधन के द्वारा 324 में संशोधन कर लोकसभा में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के आरक्षण एवं आंग्ल भारतीयों को मनोनीत करने संबंधी प्रावधान 2020 तक के लिए बढ़ा दिया गया।
96 नंबर का 2011 में हुआ था। इसमें आठवीं अनुसूची में उड़िया भाषा के स्थान पे ओडिया लिखा गया, मतलब उड़िया लिखा गया तो उसको ओडिया लिखा गया। संतानवे नंबर का जो संविधान संशोधन 2011 में, इस संशोधन के द्वारा सहकारी समिति को एक संवैधानिक संस्थान एवं संरक्षण प्रदान किया गया। संशोधन द्वारा संविधान में तीन बदलाव किए गए। पहला तो था सहकारी समिति बनाने का अधिकार एक मौलिक अधिकार बनाया गया उन्नीस के क के अंतर्गत। दूसरा था राज्य के नीति, राज्य की नीति में सहकारी समिति को बढ़ावा देने के लिए नया नीति निर्देशक सिद्धांत का समावेश किया गया तैंतालीस के ख के अंतर्गत। और तीसरा था सहकारी समिति नाम पर नया भाग नौ के ख संविधान भाग में जोड़ा गया, ये दो सौ तैंतालीस य से ज तक या दो सौ तैंतालीस य नौ है। 98 नंबर का संविधान संशोधन 2012 में हुआ था। संविधान में अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर जे शामिल किया गया। इसका उद्देश्य कर्नाटक के राज्यपाल को हैदराबाद कर्नाटक क्षेत्र के विकास हेतु कदम उठाने के लिए सशक्त करना था। निन्यानवे नंबर का था 2014 में हुआ, जिसमें राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग की स्थापना की गई। 100 नंबर का हुआ 2015 में, इसमें भारत बांग्लादेश का भूमि हस्तांतरण हुआ। और दो मतलब 2017 में हुआ 101 संविधान संशोधन, जिसमें जीएसटी लगाया गया। ओके, तो ये आपका लुसेंट का जो है ना समापन हो गया POLITY के लिए, संविधान के लिए। अभी तो बहुत बचा है, साइंस का कुछ पास बचा हुआ है और कुछ बचा हुआ है, इकोनॉमिक्स बचा हुआ है, तो उसको हम अगले वीडियो में करते रहेंगे। यहाँ सेशन को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।